मिल जाएगा ही थे हमने land revenue systems को पड़ा है आपने देखा कैसे कौन वाले से एक अलग system लाता है उसके बाद फिर महलवारी रहियतवारी यह सब अलग अलग systems आते हैं तो कई जगे systems change हो रहे थे कई जगे जमिनदार उको हटा दिया जाता था आप जानते ही है पर्मनेंट settlement में अगर जमिनद holders थे वो polygers थे they were during the time of vision अगर empire के time पर मैसूर kingdom में polygers जो हैं यह revenue collect किया करते थे तो polygers को आप कह सकते हैं कि south में जमिनदार का equivalent है तो कई जमिनदार और polygers अपने estate से हाथ दो चुके थे और क्यों क्योंके वो tax को समय पर नहीं दे पाए और कई बड़े बड़े जमिनदार थ रहा था rank में due to by the EIC officials कुछ जमिनदार movements में religious angle भी था तो religious leaders भी investigate कर रहे थे foreign rule के खिलाफ बगावत करी जाए तो ये angle भी कुछ हमें areas में देखने को मिला है राजा महराजा नवाब और जमिनदारों के revolt में सबसे पहला नाम आता है अंगलो मैसूर wars का क्योंके देखो मैसूर के जो नवाब थे हैदर अली और टीपू सुल्तान इन दोनों ने बगावत करी थी एक तरसे East India Company के खिलाफ अब बगावत आप टेक्निकली देखो first और second वाले को नहीं कह सकते हो क्योंके वो दोनों लड़ाईों में बराबरी की लड़ाई थी लेकिन third अंगलो मैसूर war जब हुआ था उस समय क्या हुआ था कि मैसूर हार गया था तो technically fourth मैसूर war जो है वो एक प्रकार की बगावत थी वो East India Company के खिलाफ सीधे तोर पर बगावत थी क्योंके वो कह रहे थे कि अब तो पूरी गुलामी में आ जाओ ये पूरी गुलामी में आने को तयार नहीं थे आज का जो विशाकट पत्नम वाला एरिया है उसके पास में सित है विजिया नगरम की राजा ने रिवोल्ट किया 1794 में ये एरिया कौन साथा याद है आपको Northern सरकार इस map में देखो याद आया Northern सरकार वाला ये area है तो अब यहाँ के राजा आनन्द गजपती राजू और AIC के बीच में 1758 में संधी हो गई थी दोनोंने मिलके तेह कि अदा कि French के खिलाफ हम एक हो जाते हैं और French को Northern सरकार से भगा देंगे जो इन्होंने कर भी दिया आनन्द गजपती राजू की मृत्यू के बाद विजय रामा राजू बनते हैं उनके अगले राजा और East India Company ने इनसे मांगे 3 लाख रुपे कि 3 लाख रुपे का आपको ट्रिब्यूट देना पड़ेगा और आप अपनी आर्मी को पूरी तरह से डिस्बैंड कर दो हटा दो तो इसके कारण विजय राजू रामा राजू नाराज हो गए उन्होंने कहा कि नहीं हमारा कोई ड्यू बाकी नहीं है जो पहले पैसा तैय हुआ था उतना हम दे रहे हैं और हम अमारी आर्मी को खत्म नहीं करेंगे 1793 में इस्ट इंडिया कंपनी ने अपनी आर्मी भेजी और इनका जो कैपिटल था वहाँ पर आर्मी पहुंच जाती है राजा से विजयम रामा राजू से कहा जाता है कि आप रिटायर हो जाओ राजगदी छोड़ दो क्योंकि वह आपने बगावत तो करी दिये आपको पेंशन दे देंगे जाकर कैलकटा में रहो आपको घरबार पूरा मिल जाएगा पर अब आप अपने राज्य में नहीं रहोगे तो विजयम रामा राजू उनको फिर से राजा बना दिया उफर दे एस्टेट तो दे लेट राजा से सन एंड रिदिउस दे दिमांड फो ट्रिबूट तो जो ट्रिबूट उन्हें मांगा था तीन लाग रुपे का वो थोड़ा सा कम कर दिया और फिर से डानस्टी को एक तरह से इस्टाबलिश कर दिया विजयन अगरम से जुड़ा हुआ एक छोटा सा ट्रिविया है यहां के जो भविश्य के माराजा थे in 1930s, he became the second captain test captain of Indian cricket team first captain कौन थे? C.K. Naidu C.K. Naidu was the first captain of Indian team उस समय test cricket ही होता था महराज कुमार और विजयन अगरम इनका यही नाम लिखा जाता था हर जगे महराज कुमार और विजयन अगरम विजी कहते थे इन्हे यह बने थे second test captain of Indian team फिर उसके बाद Anglo-Maisur War, chronology के लिए अगर मैं चलूं तो उसके बाद मैसूर Wars खत्म हो जाते हैं हम पढ़ चुके हैं उसके बारे में अगला है revolt of धोंडिया वाग इन बिदनूर यह थोड़ा सा important है खास करके अगर कोई करनाटा का PCS देना चाता है तो वहाँ के लिए या महराश्ट्रे वाले PCS में भी इस पर सवाल पूछा जा सकता है तो देखो यह जो फोर्थ एंगलो मैसूर वार खत्म हुआ था इसके बाद मैसूर के आर्मी को disband कर दिया गया था लेकिन टीपू सुल्तान की आर्मी में एक soldier था जिसका नाम था धोंडिया वाग तो धोंडिया वाग की भी अलगी कहानी है बहुत interesting story है जो अभी मैं पूरी बता नहीं सकता है यहाँ पर बस shorter में बता देता हूँ कि पहले टीपू सुल्तान के खिलाफ था फिर टीपू सुल्तान के पास आकर उनकी आर्मी में शामिल हो गया he adopted Islam फिर टीपू सुल्तान की हार के बाद में ही again went off और इन्होंने अपना एक अलग kingdom बनाना शुरू कर दिया तो इन्होंने यहाँ western guards वाले area में जो यह शिमोगा district है जो basically western guards वाला पूरा area यहाँ पर इन्होंने अपना एक independent kingdom बनाना शुरू कर दिया right after anglo-messor war इनको लगा कि यह अंग्रेज तो busy रहेंगे मैसूर में पहाडों में आकर कहां लड़ाई लड़ेंगे तो ढोंडिया वाग ने अपने under soldiers को लेकर और यह एक अलग capital बेदुनूर नाम की जगे है शिमोगा में आती है यह वहाँ पर एक अलग kingdom अपना start कर दिया बनाना लेकिन British इतने आसानी से पीछा नहीं छोड़ते हैं तो Arthur Wellesley जिसने हराया था टीपो सुल्तान को Arthur Wellesley को भेजा जाता है western guards में चड़ाई करके और डोंडिया वाग को हराने के लिए और ultimately यह लड़ाई होती है यहाँ पर डोंडिया वाग लड़कर हार जाते है डोंडिया वोस डिफीटेट बाई East India Company और यह हार ने के बाद इनको पकड में नहीं है he fled to Maratha territory यह उरिजनली है Maratha यह मतलब थे Maratha यह Maratha armies के लिए इनोंने लड़ाई लड़ी भी मनें बताया ना काफी colorful character हैं हर तरफ से लड़ाईयां लड़ी है तो यह जगे बस नाम याद रख लेना बेदनूर जगे का नाम western guards में यह kingdom मराने की कोशिश करी थी इतना याद रखना और यह event fourth anglo messur war के बाद का है यह point आपको याद रखना है धोंडियावाग का नाम ज़रूर याद रखेगा ultimately September 1800 में धोंडियावाग को East India Company की सैनिकों के द्वारा माल दिया जाता है अगली बगावात है केरला में तो केरल में एक area है कोटायम नाम का कोटायम तो कोटायम का जो area है यह वैसे त्रावन कौर kingdom के अधीन था क्योंकि त्रावन कौर यहाँ पर उसका capital है त्रुवनंत पुरम लेकिन त्रावन कौर के अधीन यह semi independent था थोड़ा सा autonomous था जैसे कि आर्कौर्ट और हैदराबाद वारी relationship थी कुछ उसी प्रकार से कोटायम का भी status था तो यहाँ के राजा को कहा जाता था केरला वर्मा पड़ाशी राजा पड़ाशी राजा उस राजा का नाम था तो केरल वर्मा टाइटल हुआ करता था पड़ाशी राजा अपने आपको केरला सिमम कहा करते थे तो इस समय भारत में दो सिमम थे, दो शेर थे, एक तो था वो रिजड वेलेसली, टाइगर ओफ बेंगॉल और एक थे ये केरला सिमम, लायन ओफ केरला अब कोटायम ने initially East India Company की साहता करी थी, दोनों के बीच में अंडरस्टैंडिंग अच्छी थी, मैसूर के खिलाफ इन्होंने help करी थी तो ये माना गया था कि East India Company एनेक्स नहीं करेगी परिशान नहीं करेगी लेकिन क्या होता है कि 3rd Anglo मैसूर के बाद में East India Company इनको एनेक्स करने की कोशिश करती है और इससे राजा नाराज हो जाते हैं और East India Company क्या करती है राजा के अंकल को अपने साइट कर लेती है उनको बना देती है नया राजा तो इसके साथ तुरंथ क्या होता है कि Tax Collection बढ़ जाता है किसानों से और उस समय पढ़ाशी राजा जो है ये किसानों की मदद से अपने अंकल और East India Company के khlaaf गुरिला वारफेर छेड़ देते हैं, तो आज का जो वायनाड वाला एरिया है, जो पहाड़ी एरिया है, पूरा केरल का, ठीक है, वेस्टन घाट्स वाला, वहाँ पर ये गुरिला वारफेर चलता है, अब ये लड़ाई जो है ना, इसका कोई exact year नहीं है, ये basically 1794 से ही इसका शुरू हो गया था और 1806 तक ये चलती रही थी, किसी ना किसी condition में, तो क्या होता है कि कुछ सालों में लड़ाई थोड़ी जादा होती है, तो जैसे 1797 में काफी लड़ाई होई, फिर एक बार peace treaty हो गई दोनों के बीच में, लेकिन फिर से वायनाड को लेकर dispute होता है, 1800 में फिर से लड़ाई शुड़ गई, और इसमें कई और लोग शामिल थे, जैसे कि टिपू सुल्तान की आर्मी से जो unemployed पठांस थे, वो भी इस लड़ाई में शामिल हो गए, फाइनली 1805 में जाकर पड़ाशी राजा की जब डेथ होती है लड़ाई में, उसके बाद ये पूर अब अवध तो इनका दोस्त था, इस्ट इंडिया कंपनी का, याद है न, 1765, ट्रीटी ओफ इलाबाद, तब से अवध से इनकी दोस्ती थी, 1797 में वजीर अली खान बन जाते हैं, नवाब अवध, और इनके इस्ट इंडिया कंपनी के साथ रिष्टे इतने अच्छे नही ये कहा जाता है, लेकिन बनारस में वजीर अली खान क्या करते हैं, कि वहाँ के लोकल ब्रिटिश रेजिडेंट की हत्या कर देते हैं, जॉर्ज फ्रेडरिक चेरी इसका नाम था, तो वजीर अली खान को इन्होंने लंच पर बुलाया है तो और वजीर अली खान नहीं को मा गया, तो ये तो वजीर अली की बगावत की शुरुआत थी, उसके बाद वजीर अली के आर्मी की लडाई होती है, इस्ट इंडिया कंपनी के साथ, यहां पर जनरल अर्सकाइन को बेजा जाता है, और वजीर अली हार जाते हैं, वजीर अली भाग कर जाते हैं, जैपूर, कि वजीर अली को हमें लोटा दो, एक्स्रडाइट कर लो तो वजीर अली को एक्स्रडाइट कर दिया जाता है लेकिन जैपूर के राजा एक डिमांड रखने है कि मैं एक शर्त पर इनको लोटा हूँगा एक तो इनको हत्कड़िया नहीं पहना ही जाएगी नवाब ऑफ अवद को भेज दिया गया तो वहाँ पर एक पूरी प्रिंसेस कॉलोनी मेरे खाल से बन गई होगी उस समय अगली बगावद है गुमसूर में गुमसूर कहां पर सित है आज के समय में जो ओडिशा का गंजम डिस्टिक्ट है ये वाला जो बिलकुल आंदरप्रदेश के बॉर्डर के पास में सित है तो ये नॉर्दन सिरकार का हिस्सा हुआ करता था उस समय तो नॉर्दन सिरकार के एरिया में ही आता था गुमसूर गुमसूर में जमिनदार थे स्त्रीकर भांज अगर मैं नाम सही प्रनाउंस नहीं कर रहा हूँ तो ओडिशा से अगर कोई है तो प्लीज मेरा प्रनसियेशन करेक्ट कर दे कमेंट सेक्शन में इस्ट इंडिया कंपनी के दिन बदिन बढ़ते रेवेन्यूस के कारेंट यहां के जो लोकल जमिनदार थे गुमसूर के स्त्रीकर भांज इन्होंने रेवेन्यू दिने से मना कर दिया अगर मैं नाम गलत प्रनाउंस कर रहा हूँ तो अगर ओडिशा से कोई है तो मुझे करेक्ट कर सकता है मैं शौर नहीं हूँ कि इसका करेक्ट प्रनेंसियेशन क्या है मेरे खाल से स्त्रीकर भांज ही होना चाहिए अगर गलत हूँ तो बता दीजेगा क्या करेक्ट होगा तो स्त्रीकर भांज ने ओपन रेवेलियन कर दिया तो उसके एरिया का क्या करोगे तो जबरदस्ती इस्ट इंडिया कंपनी को स्त्रीकर भांज जो उनके खिलाफ अल्रेडी लड़ाई लड़ रहे थे उनको कुछ एरिया और जादा देना पड़ा फिर 1807-1808 में क्या होता है कि स्त्रीकर देव को उनके खुद के बेटे धननजय भांज डिपोस कर देते हैं बोलते हैं कि पिताजी आप बहुत लड़ाई यहां लड़ रहे हो आप हट जाओ वक्त आगया है कि अब हम गद्धी पर बैठें 1815 में धननजय भांज लड़ाई में हार जाते हैं East India Company से और वो सरेंडर कर देते हैं East India Company कहती है कि तुम्हें नहीं रखेंगे हम जमिनदारी पर तुम्हारे पिताजी को हम फिर से बिठाएंगे तो स्त्रीकर भांज को जमिनदारी दे दी जाती है बेटे को साइड लाइन कर दिया जाता है 1830 में इस त्रीकर भांज रिटायर हो जाते हैं उनकी मृत्ति हो जाती है लेकिन उस समय तक इस जमिनदारी पर बहुत सारा करजा हो गया था बहुत सारा पैसा ड्यू था करजा इन दे सेंस की इस इंडिया कंपनी को इने पैसा देना था बहुत सारा तो जैसे इस त्रीकर के बाद फिर से धननजे पावर में आते हैं तो पैसा वो दे नहीं पाते हैं इस इंडिया कंपनी क्या करती है कि गुमसूर वाले एरिया को occupy कर लेती है ये कहकर कि revenue हम खुद वसूल लेंगे तुम यहां से हट जाओ तो धरहन जैभांच फिर से बगावत कर देते हैं ये second time rebellion हो रहा है लेकिन इस बार लड़ाई लड़ते समय उनकी death हो जाती है लेकिन इनकी नृत्यू के बाद भी ये revolt जारी रहता है इस इंडिया कंपनी यहां पर एक रसल नाम के officer को बेजती है ये वो लगान वाला रसल नहीं है ठीक है दूसरा रसल है इसको बेजा जाता है यहां पर rebellion के लिए finally 1837 में जो इस rebellion को lead करने के कुछ leaders थे दूरा विसाई last powerful leader था उसको arrest कर लिया जाता है और finally गुमसूर की जो जमिनदारी है वो हमेशा के लिए खत्म पूरा area इस्ट इंडिया कंपनी के direct control में ले लिया जाता है अगला rebellion है polygers revolt polygers कौन थे सबसे पहले तो यह समझ लो आपको यह वाला area याद है आर्कॉर्ट का तो इस आर्कॉर्ट के area में विजयनगर empire के समय से polygers हुआ करते थे अब यह polygers जो है यह अपनी area में independent ruler थे छोटे छोटे तो मैंने शुरुआत में आपको कहा था कि यह जमिनदार के parallel structure है लेकिन यह जमिनदार से थोड़े से जादा powerful है यह armies भी भेजते थे जब भी जैसे विजयनगर empire या मैसूर kingdom को army की जरूत है तो polygers अपनी army लेकर भी जाते थे तो यह जो polygers है यह land owning भी कह सकते हो आप इनको community है प्लस यह ruling community है लेकिन polygers के हाथ से जमीन चिननी शुरू हो जाती है जब 1781 में नवाब of our court तिनने valley का area या आज का जो तिननल valley है वहाँ का area इनके हाथ से चीन कर इस्ट इंडिया company को दे देती है इससे polygers नाराज हो जाते हैं अब नवाब of our court तो practically इस्ट इंडिया company का गुलाम ही बन चुका है क्योंकि याद इना आपको Carnatic Wars में मदद करी थी नवाब of our court की तो नवाब of our court के सामने कुछ नहीं कर सकते तो polyger जो है इनको लड़ाई लड़नी पड़ी किस से इस्ट इंडिया company से तो यहाँ पर एक main character है जिसका नाम आपको याद रखना है कटबोमन नायकन कटबोमन नायकन जो है यह पंजलन कुरीची नाम की एक जगे के polyger थे वहाँ के यह polyger थे इन्होंने इस बगावत की शुरुवात करी 1795 में कटबोमन के नित्रतों में शुरुवात में इनको काफी सफलता भी मिली इस इंडिया company की armies को इन्होंने हरा भी दिया इस इंडिया company ने इनके सर पर एक bounty रखी दी bounty समझते हो आप लोग कि अगर उसको पकड़ लिया तो 1000 डॉलर सरकार देगी वो होती है bounty यानि कि सरकारी इनाम रखा गया इनके सर पर लेकिन दीरे दीरे कटबोमन के साथ आसपास के कई पॉलिगर्स जुड़ते गए और फाइनली इस इंडिया company काफी मशक्यत के बाद इनके revolt को दबा देती है हराने में इनको successful होती है कटबोमन को पकड़ा गया फांसी पर लटका दिया गया और ऐसा कहा जाता है कि इनको बिट्रे किया था राजा ओफ पॉलिगर्स को बिट्रे कर दिया था उनको धुका दे दिया था और इसलिए कटबोमन पकड़े गया और उन्हें फांसी चड़ा दी जाती है इसके साथ साथ कई पॉलिगर्स को execute किया गया कई हों को जेल में डाला गया और इनमें से और पॉलिगर्स के estate उनसे छीन लिए गए तो दिरे दिरे इनके हाथ से सारी जमीन चली गई तो ये main reason था पॉलिगर्स के रिवोल्ट का और रिवोल्ट इनका unsuccessful था तो इनके हाथ से जो बची कुची जमीने थे हैं वो भी लेना शुरू हो गई तो सन अठारा सो तक इस रिवोल्ट के पहले phase का जो time period है वो खत्म हो जाता है लेकिन अभी ये रिवोल्ट खत्म नहीं हुआ है इसमें आता है round 2 round 2 में क्या होता है जो पॉलिगर्स जेल में थे वो जेल से भाग जाते हैं Fort of Palamkota में इन्हें रखा गया था कुछ याद ना रहे तो रहे ठीक है कम से कम नाम याद रखेगा लेकिन इस बार क्या होता है फिर से इस इंडिया कंपनी आर्मी भेजती है Rebellion को दबा दिया जाता है और जो इनकी दोनों भाईयों की जो hereditary seat थी यानि के जहां पर ये belong करते थे जहां से पंजलन कुरीची वहां के किले को पूरी तरह से raise to the ground कर दिया था raise to the ground मतलब उसकी इटे हटा कर उसको पूरी तरह से जमीन में निस्तनाबूद कर दिया जाए इसको कहते है raising a fort to the ground ये कारवाई जनरली तब करी जाती है जब जो आपका दुश्मन है वो आपसे बहुत जाबा नराज हो तब इस तरह की गतिविदियां लड़ाई में हमेशा करी जाती थी बाकि आम तोर पर इतना किसके पास time होता है कि एक एक इट हटा कर पूरा सामने वाले का किला तोड़ो हराने के बाद क्योंकि आपको भी तुम्हाँ राज करना है तो आपको भी तो किले की जरुत होगी लेकिन अंग्रेजों ने पंजलन कुरीची का जो किला है उसको पूरी तरह से जमीन में मिट्टी में मिला दिया पूरा उसको तहस नैस किया और फाइनली नवाब अफ आर्कॉर्ट को भी ये कहा कि अब आपसे संभल तो रहा नहीं एड्मिनिस्टेशन अपने पॉलिगर्स को आप संभाल नहीं पारे तो सारा सिविल मिलेटरी अड्मिस्टेशन हमें दे दो और इस्ट इंडिया कंपनी के पास ये आर्कॉर्ट का जो पूरा एरिया है ये हमेशा के लिए चला गया इसी रेबैलियन के पैरलल आर्कॉर्ट के उत्तर हिस्से में पॉलिगर्स ने एक अलग रेबैलियन किया था उसका रीजन ये था कि तमिल नडु में एक पुरानी परंपरा है कवाल तो कवाल जो है ये village police heredatory village police होती है उनकी कुछ जिम्मेदारिया होती है तो कवाल के लिए एक tax लिया जाता है तो जो north aorport के पॉलिगर्स थे उनको मना कर दिया गया कि आप ये कवाल अब यह जो पुलेस वलेस का काम है यह सब हम करेंगे अंग्रेस करेंगे आपको नहीं करना है इसके कारण पॉलिगर्स बगावत करते हैं और यहाँ पर उत्तरी एरिया में पॉलिगर्स का जो रिवोल्ट एसको लीड किया था पॉलिगर ओफ चरागुलू और पॉलिगर ओफ येदरांग गुंटा के द्वारा I'm sorry थोड़ा सा नाम प्रणाउस करने में मेरे को भी दिक्कत आ रही है Tamil नाम है बहुत टिपिकल इसलिए ठीक है कोई ओफेंड हो रहा हो तो उससे अभी मैं माफी चाहता हूँ ये rebellion भी खत्म कर दिया गया इसको आसानी से East India Company ने हरा दिया और जो polygers हैं उनको बुला गया कि अब आप जाकर सब मदरास में रो आप अपने अपने एरिया में गाउं में नहीं रोगे क्योंकि वहाँ पर फिर से बगावत करने का डर है तो आप लोग सब जाईए और चन्नाई में जाकर रही है आपको हम पैसे दे देंगे जो भी आपके एरिया का revenue था उसका 18% आपको as allowance दे दिया जाएगा अगला है uprising in भिवानी तो भिवानी जो हर्याणा में स्थित है रह तक के पास एक जगह है वहाँ पर जाट rebel कर देते हैं 1809 में और इन्होंने भिवानी के area को अपने कंट्रोल में ले लिया अंग्रेजों को महाँ से हटा दिया और यहाँ पर अंग्रेज आर्मी आती है बहुत समय तक siege चलती है और उसके बाद यह revolt समाप कर दिया जाता है तो unsuccessful ही रहे जितने भी revolt हैं सारे आप देख रहे हो unsuccessful रहे लेकिन फिर भी उनके बारे में जानना हमारे लिए important है अगला और काफी important है इसको थोड़ा star mark कर लेना यह पूछे जाने की संभावना इसकी जादा है revolt in Travancore या दिवान वेलू थंपी का revolt 1808-1809 वेलू थंपी कौन है वेलू थंपी is the दलावा of Travancore state दलावा क्या होता है दिवान या prime minister तो राजा के बाद second most important position तो इस position पर वेलू थंपी नाम के एक व्यक्ति थे इनको लगता था कि East India company Travancore के उपर बहुत extra tax का burden डाल रही है Travancore state East India company का दोस्त था अल्रड़ी इनके साथ संधी साइन हो रखी थी लेकिन वेलू थंपी को लगता था कि financial burden हमारे राज़े पर बहुत जारा डाला जा रहा है इस subsidiary alliance के आने के बाद तो वेलू थंपी ने ये बात raise करनी शुरू करी कि अंग्रेजों का tax जादा है इस बात से जो East India company का resident था आपको याद है ने एक resident की विवस्था करी गई थी subsidiary alliance में तो उस resident ने राजा को कहा कि ये तुमारा जो प्राइम मिनिस्टर है ये बहुत tax tax चिल्ला रहा है इसको हटाने का वक्त आ गया है तुम इसको हटाओ इस बात से वेलू थंपी नाराज हो गए वेलू थंपी के supporters नाराज हो गए और इन्होंने क्या करा कि सब लोगों को बोला कि वक्त आ गया है armed rebellion का तो चाए हमारे राजा हमारे साथ ना हो हो सकता है कि हमारे राजा हमारा साथ ना दे लेकिन time आ गया है कि हम बगावत कर दे तो वेलू थंपी ने अपनी एक अलग आर्मी रेज करी इसमें जो नायर्स हैं उन्होंने इनका साथ दिया लेकिन दूसरी ओर जो त्रावन कॉर के राजा है वो इस्ट इंडिया कंपनी के favor में थे तो उन्होंने वेलू थंपी को अपनी position से हटा दिया इन्हें बरखास्त कर दिया गया दलावा की post से और जो state army थी official उसक ने और इस्ट इंडिया कंपनी की सैनिकों ने मिलकर वेलू थंपी के इस विद्रो को surprise कर दिया कई जगे आप ये देखोगे कि ये rebellion crush कर वाया with the help of East India Company अगला विद्रो है बुंदेल खंड का तो बुंदेल खंड का जो ये area है ये Maratha suzerainty में आ गया था लेकिन यहाँ पर traditionally जो rule करते थे वो थे बुंदेला local kings तो बुंदेला kings जो है वो Maratha suzerainty में आ चुके थे और East India Company के खिलाफ इन्हों ने लगाता लड़ाई लड़ी 2-3 साल और इस area में ऐसा कहा जाता है बुंदेल खंड में 1.500 किले हैं और ये कहा जाता है कि उस समय 1.500 के 1.500 किलों से बुंदेला local chiefains ने ये लड़ाई लड़ी थी तो जो important जो characters है उनके नाम याद रख लेना लक्षमन्ट दावा ये अजेगर किले के किलेदार थे दर्या सिंग he was the किलेदार of Kalenger Kalenger का किला क्यों important है आपको पता है यहाँ पर एक एतिहासिक घटना होई थी एक बहुत important ruler है जो Kalenger के किले के बाहर जिसकी death होती है उसका नाम अगर पता हो तो आप मुझे कमेंट में बताओ तो लक्षमन्ट दावा, दर्या सिंग, गोपाल सिंग ये लीडर्स थे और ये सब मर गए इस rebellion के अंदर सब को मार दिया गया इस इंडिया कंपनी के द्वारा बहुती brutal campaign चलाया था इस इंडिया कंपनी ने और हराने के बाद भी कंपनी को इतना डर था कि भविश्य में फिर से बगावत न हो जाए तो सारे बुंदेला चीफ से एकरार नामे साइंग करवाएगे एकरार नामा का मतलब है कि आप साइंग करके दो पेपर पे लिखके दो स्टैम पेपर पे कि आज के बाद कभी बगावत नहीं करोगे हमारे अधीन रहोगे सुजरेंटी में रहोगे ये सब बाते उनसे स्टैम पेपर पे लिखवाएगे इकरार नामे के तहत अगला रिवोल्ट है उडिशा के अंदर पारला की मेडी का 1813 से 1834 ये भी गंजम डिस्ट्रिक का ही हिस्सा है यादेना आपको गंजम में हम अलड़ी एक रिबेलियन पड़ चुके हैं तो ये उसके पडोसी वाला ही एरिया है तो पारला की मेडी में क्या होता है कि वहाँ के जो राजा थे नारायंड देो उन्होंने इस बात पर रिवोल्ट किया कि गंजम को इस्ट इंडिया कंपनी क्यों अक्वायर कर रही है यादेना आपको गंजम को क्यों अक्वायर किया गया था जोर्ज रसल के द्वारा अब देखो सारे Rebellions में East India Company के Officer कौन थे उनका नाम important नहीं है लेकिन कुछ-कुछ में है जहाँ पर होगा Especially 1857 में जो revolt है वहाँ पर नाम important है वहाँ पर मैं आपको बता दूँगा अगली बगावत है गुजरात के कच्च में तो कच्च में एक अलग राजा होते थे आज का जो भुझ डिस्टिक्ट है यह इस भुझ डिस्टिक्ट में एक अलग राजा हुआ करते थे 1816 में कच्च के राजा और East India Company के बीच में समझोता हुआ था जिसके देद राजा भारमल the second कच्च के राजा रेकेगनाईस किये गए थे बदले में ये इनको सालाना कुछ पैसे देंगे लेकिन East India Company जो है वो इनके इंटर्नल मैटरस में जो दखल अंदाजी देने लग गई थी उसके कारण भारमल नाराज हो जाते हैं और वो एक आर्मी तयार करते हैं जिसमें Arabs और Africans भी शामिल तयाद रखे ये ट्रेडिंग वाला एरिया है इनके ट्रेड रिलेशन्स थे Arabs के साथ, Africans के साथ तो उनकी साहता से बनाई गई एक आर्मी मतलब साहता नहीं उनकी उन लोगों को employ किया गया आर्मी में और East India Company को कच से हमेशा के लिए भगाने का इनका प्लान था लेकिन होता उल्टा है East India Company भारमल को हरा देती है और भारमल को हटा दिया जाता है राजगंदी से भारमल की जगे उनका जो छोटा सा बच्चा था उसको गदी पर बिठा देते हैं और British Resident जो है अब वो एक तरह का D-Factor ruler बन चुका है तो जो भी निर्ण होगा वो British Resident करेगा बच्चा तो बस केवल नाम के लिए वहाँ पर बैठा है Rebellion एक बार फिर से भढ़क जाता है क्योंकि East India Company ने Taxation काफी जादा रखा था और बहुत सारे administrative changes किये थे फिर से एक लड़ाई होती है लेकिन अगेन इस बार stalemate होता है और East India Company इस बार समझाता कर लेती है conciliatory policy follow करती है क्योंकि उनको लगता है कि यहाँ पर इतनी लड़ाई में हम अपने time और resources क्यों waste करें तो ultimately 1830 में यहाँ पर समझाता हो जाता है और rebellion खत्म हो जाता है अगला है rising at barely rising तो इसको ऐसे कह रहे हैं मतलब यह भी भगावाती है revolt कहलो rising कहलो यह सब एक ही होता है तो 1816 में जो barely का शेत्र है यह कौन सा एरिया है western उत्तरप्रदेश यहाँ पर East India Company पुलिस tax लगाती है अब पुलिस tax से नाराज हो जाते हैं यहाँ के जो religious leaders थे जैसे मुफ्ती मुहमद एवाज और यह कहते हैं magistrate को कि तुम यहाँ पर मत रहो तुम चले जाओ पुलिस tax collect करने की कोई आवशकता नहीं है उसी समय क्या होता है कि पुलिस एक महिला को इंजर कर देती यह tax collect करते समय और यह एक local cause बताया गया immediate cause बताया गया था कि लड़ाई शुरू क्यों ही थी तो इसके कारण पुलिस अंग्रेजों की जो पुलिस थी और मुफ्ती के followers के बीच में एक जंग चड़े जाती है और धीरे धीरे यह पूरे western उत्तरक्रदेश वाला जो एरिया है पीली भीच, शाजापूर, रामपूर यहाँद पर यह rebellion शुरू हो जाता है अप्रेल 1816 में जो यह rebels थे जो बागी थे इन्होंने British judge के बेटे की हत्या कर दी judge का नाम था लेसेस्टर और यह बरेली के अदालत में judge था उसके बेटे की हत्या कर दी गई इस पर अंग्रेज नाराज हो गए अंग्रेज जो है वो हत्या हत्या से बहुत नाराज हो जाते थे कि मार काट मत मचाओ, लड़ाई लड़ो काइदे से, अंग्रेज खुद तो कितने ही मार काट कर दे लेकिन उनका अगर कोई मर जाता था तो फिर वो बहुत जादा उसका response, extra response दिखाते थे यह हर जगे हमने देखा है हिस्ट्री में तो इसलिए आर्मी बेजी गई, बड़ी आर्मी बेजी गई बेंगॉल वाले एरिया से और फाइनली यह rebellion suppress कर दिया गया अगली बगावत है हात्रस पे 1817 में हात्रस नाम की जो जगे है western उत्रप्रदेश में कुछ समय पहले यह जगे काफी news में थी because of a rape case तो यहाँ पर हात्रस वाला जो एरिया है यह अलिगड के पास में स्तित है उत्तरप्रदेश का एरिया है आगरा अलिगड वाला जो रीजन है यह नई दिल्ली है यह हात्रस है और हात्रस जो है यहाँ का किला काफी strong था तो यहाँ पर एक तालुकदार थे जिनका नाम था दयाराम अब दयाराम जो हैं ये टैक्स नहीं दे रहे थे इस्ट इंडिया कंपनी को उन्होंने टैक्स देने से मना कर दिया और साथी साथ जो कंपनी से भागे हुए लोग थे फ्यूजिटिव थे जिनकी कंपनी तलाश कर रही थी उनको ये शरण दे रहे थे तो इसके कारण इस्ट इंडिया कंपनी नाराज हो जाती है दयाराम क्या करते हैं कि हात्रस का किला जो की काफी मजबूत किला था उसमें अपने आपको बंद करके पैक कर लेते हैं कि हम तो यहाँ पर safe and secure हैं आओ जिसको आना है लड़ाई लड़नी है लेकिन East India Company की forces finally attack करती हैं और यह हार जाते हैं दयाराम जो है वो 15 दिन की लड़ाई के बाद भाग निकलते हैं यहां से ultimately he had to surrender और इनको भी pension देके बोला कि जाओ जाके आराम से अपने घर में बैठो अब तालोगदारी और यह revenue वगेरा सब तुमारे हाथ से हमने छीन लिया है और एक और local राजा थे जो इनको support करे थे भगवन सिंग राजा ओफ मूर्शन इन्होंने भी surrender कर दिया अगला important rebellion है पायक rebellion तो एक तो वेलू थंपी वाला याद रखना और एक ये याद रखना ये काफी important है पायक rebellion 1817 में यह हुआ था ओडिशा में पायक कौन होते थे basically paddle cynic इसलिए उनको पायक कहते थे जो पाओ पर चलते हैं यह उस समय की inventory थी तो पायक वो ओडिशा के traditional cynic हैं जिनको disband कर दिया गया था जब East India Company ने ओडिशा को अपने control में लिया Second Anglo-Maratha War के बाद नादपुर के साथ जब संजोता किया था तो यह ओडिशा वाला area इनके पास आ गया तो उस समय पायक को आर्मी से हटा दिया गया unemployed हो गए पायक दूसरी ओर taxation बढ़ता जा रहा था कौडी करेंसी जो इनकी local करेंसी थी कौडियों के नाम तो वो कौडी करेंसी इस्तमाल करी जाती थी उसको अटा दिया गया इस India Company ने अपने सिक्के चलवा दिये और यह कहा कि payment अब silver में करोगे चांदी के सिक्कों के रूप में payment होगा इसके गारण लोग काफी नाराज थे और पायक्स जो है यह थोड़े जादा नाराज थे अब यहाँ पर ओडिशा में एक एरिया है कटक और पूरी के आसपास का जो एरिया है वहाँ पर खुरदा नाम की एक जगह है क्या होता है कि जगबंदू का जो ancestral estate है जो गाव है किलार ओरांग उसको इस्ट इंडिया कंपणी ने अपने कबजे में ले लिया तो इसके बाद जगबंदू ने बगावत कर दी जगबंदू ने पायक्स को अपने साथ लिया मुकंद देव को अपने साथ लिया जो राजा अपने कंट्रोल में ले लिया उसके बाद कुछ सालों तक पायक्स गुरिला टैक्टिक के माध्यम से अपना लड़ाई को अंजाम देते हैं जगबंदू ने कुछ समय के लिए पूरी शहर को कैप्चर कर दिया था पूरी की religious importance है लेकिन अठारा सो अठारा में अंग्रेज कंपनी ने ये कहकर कि आपने एक fugitive को शरण दिये क्योंकि बक्षी जगबंदू के सर्क पर इनाम रखा गया था अठारा सो पत्चिस में फाइनली गुरिला वारफै लड़ते लड़ते बक्षी जगबंदू ने surrender कर दिया under negotiated terms और इसका finally result क्या निकलता है कि एक तो देखो जो tax आपका था वो हम कुछ समय के लिए cancel कर देते हैं जो भी tax के assessment है वो फिर से हम करेंगे थोड़ा कम कर देंगे आपका tax ये अंग्रेजों ने कहा और जितने भी लोगों के estate बेचे गए थे उनको अभी हम नहीं बेचेंगे वो उनको फिर से दे दिये जाएंगे मान लो क अगर कोई किसी का estate है जो revenue नहीं दे पाए उसको बेच दिया गया था तो उसको नहीं बेचेंगे और जितने भी fixed tenure है उनको नया settlement होगा basically काफी हद तक PIEX को शांत करने के लिए इन्होंने policy अपना ही कि उनकी demands को मान लिया जाए अगली बगावत है वागेरा rising 1818 से 1800 बीच क पे आता है द्वार का तो द्वार का के पास में ही ओखा स्थे थे तो ये ओखा पोर बंदर ये सब जगे नसदीग नसदीग में है तो ये जो त्टिया इलाका है गुजरात का यहाँ पर स्थे थे ओखा यहाँ के local chief teams थे वागेरास न वागेरास के द्वारा ये uprising होती है य यह पहले Gaequard of Baroda के अंदर आते थे, क्योंकि यह पूरा गुजरात वाला area Marathas के अधीन था, Under the Gaequards of Baroda, तो उनके अधीन थे, लेकिन बाद में, 3rd Anglo Marathas War के बाद, किसके अधीन चले जाते हैं, अंग्रेज़ों के अधीन, Heavy Tax Collection by the Gaequards under the EIC pressure, this was the cause of the revolt और ये revolt जो है एक साल डेड़ साल चलता है उसके बाद 1820 में शांती समझाता है यहाँ पर कर लिया जाता है छोटा revolt है इतना important नहीं है एक्जाम में पूछे जाने की संभावना काफी कम है ये वाला थोड़ा सा important है जिनके उपर मैं स्टार मात करवा रहा हूँ उनको अच्छे से याद रखना अहोम रिबेलियन अहोम्स कौन थे असाम के रूलर्स थे ये लगबग 600 साल तक अहोम असाम में ब्रह्मपुत्र वैली वाले एरिया में रूल करते हैं ये अहोम्स का किंग्डम था अहोम्स की बगावत के कारण अहोम्स थोड़े से कमजोर हो गए इस कमजोरी का फायदा उठाया अब बर्मा ने यहां से बर्मा की जो आर्मी है बर्मीस किंग्डम ने अहोम्स को अपने अधीन कर लिया लेकिन East India Company ने जब बर्मा को हराया तो बर्मा से इन्हों ने ये का कि अब Ahom Kingdom हमें देदो, Assam हमें देदो इस तरह से Treaty of Yandabo के तहट Assam आ जाता है East India Company के control में लेकिन जैसे East India Company ये control में आया तो Ahom जो थे वो कहते हैं कि यार देखो हम आप से हा रहे थे बर्मा से, आपने हमको अपनी सुजरेंटी में लिया, that was okay अब हम कोई commodity थोड़ना है जो आप हमें ट्रेड करके East India Company को दे रहे हो आप East India Company को नहीं दे सकते हैं आप हार गए मतलब हम अजाद हैं ये Ahombs ने कहा था कि we are independent बिकोज आप हार चुके हो तो आप हमारे उपर कोई overlord नहीं है, हम किसी की सुजरेंटी में किसी की गुलामी में नहीं जिएंगे लेकिन East India Company तो कहती थी के भाई साव हम तो बर्मा के राजा से लिखवा के लाएं यार्णाबो की ट्रेटी के तहत कि आप East India Company के अधीन आ जाओगे तो एक छोटा सा रिवोल्ट होता है और इस रिवोल्ट में अहूम्स की हार होती है ठीक है, लेकिन यहाँ पर जो रेबेलियन के लीडर्स है उनके नाम इंपोर्टेंट है तो प्रिंस गोमदर कॉमर धन्जवय बॉंगोहाइन बॉर्गोहाइन होना चाहिए बॉर्गोहाइन नी बॉर्गोहाइन जैराम, खरगरिया, फुकन I'm sorry if I'm pronouncing the name a little incorrectly I think मैं सही प्रणाउस कर रहा हूँ असाम के लोग बता सकते हैं यह तो बॉर्गोहाइन होता है और यह बॉर्फुकन यह फुकन इस तरह से प्रणाउस होते हैं यह नाम तो गोमदोर कमर जो हैं इन्होंने अपने आपको राजा प्रोक्लेम कर दिया he was a prince, राजा के बेटे थे लेकिन इन्होंने अपने आपको राजा प्रोक्लेम कर दिया और कहा कि हम इस इंडिया कमपनी के अधीन नहीं जाएंगे इस इंडिया कमपनी ने क्या करा concilatory policy बनाई concilatory policy का क्या मतलब है कि चलो ठीक है थोड़ा बहुत एरिया आप रखलो अभी पूरा नहीं लेते हैं यह जो अपर असाम वैली है या आप अपने पास रखलो बाकी के हमें दे दो इतना कर लो इससे मामला एक बार के लिए ठंडा पड़ गया धीरे धीरे उन्होंने वो पूरी अपर असाम वैली भी अपने कंट्रोल में ले दी फिर आते हैं सूरत salt agitation पे तो महत्मा गांधी द्वारा किये गए salt सत्या ग्रह से लगभग 100 साल पहले सूरत के पास में एक और salt agitation हुआ था इसमें क्या हुआ था कि इस इंडिया कंपनी ने नमक के ओपर duty बना दी भी रिजन बिल्कुल सेम था गांधी जी वाले के इस टाइम पर अटैक करना शुरू कर दिया इस इंडिया कंपनी ने ये duty विड्रॉ कर दिया और 48 में इस इंडिया कंपनी ने जो बेंगॉल स्टैंडर्ड वेट्स और मेजर्स कानून है उसको भी वापिस ले लिया ये लोगों ने इसके खिलाफ एक passive resistance और boycott गोशित कर दिया था तो ये शुरुवाती boycotts और शुरुवाती resistance movements आप देख रहे हैं ये शुरुवाती सत्यागरे हैं प्रोटो सत्यागरे हैं आप इनको कह सकते हो तो ये सूरत salt agitation 1840 के दशक में होता है और इसमें कुछ कानूनों की वापसी और salt वाला जो tax है ये बापिस ले लिया गया अगला revolt है कोलापुर और सावन्तवाडी का revolt तो आपको अगर याद हो मैंने एक और revolt के बारे में बताया था आपको जहां पर सैनिक जो Maratha सैनिक थे जो disband कर दिये गए थे उन्होंने एक और rebellion किया था कुछ उसी प्रकार से मिलता जुलता ये वाला भी revolt है एक traditional class होती थी military class जिनको गड़करी कहा जाता था अब तो ये सरनेम famous हो गया है हमारे मंत्री है नितिन गड़करी जी तो ये military class जो है ये Maratha force में traditionally रहा करती थी force की रक्षा करती थी लेकिन 1844 में ये सारे garrisons को disband कर दिया गया तो पहले तो रामोशी थे चलो मैं नहीं बता दिया पहले तो रामोशी थे उन armies को disband किया गया था फिर दिरे दिरे इन garrisons को जो एक किलेदार होते थे इनको भी disband कर दिया गया जब कोलापूर स्टेट में reorganization होता है अब ये जो unemployed गड़करी soldiers थे इन्होंने बगावत कर दी और कुछ किलों को अपने control में ले लिया 1836 और 38 में सावंतवाडी area में revolt होता है और East India Company ने सावंतवाडी के ruler को हटा दिया था उसके खिलाफ ये जो local एकदम reason था उस समय का वो ये था कि ruler को हटा दिया गया है उसके बाद नए कानून बनाए गए और इस revolt को भी control में ला दिया गया आज का second last revolt है वहाभी movement अब वहाभी movement एक revolt नहीं है in the terms of actual revolt यानि कि यहाँ पर armed rebellion भी था but it was more of a social movement तो दोनों का mixture है ये social reformist movement भी कह सकते हो हाँ वो बात अलग है कि यहाँ पर social reform की बात नहीं है थोड़ा backwards social reform हो रहा है तो वहाभी movement की शुरुवात कहां से होती है राय बरेली से सैयद एहमद of राय बरेली he was inspired by अब्दुल वहाब of Saudi Arabia and शाह वली उल्ला अफ दिल्ली इन दोनों से inspired होकर सैयद एहमद ने भी वहाभी ideology को यहाँ पर बढ़ावा देना शुरू किया अब्दुल वहाब कौन थे ये नाम बार बार आएगा history के अंदर जब आप world history पढ़ोगे या फिर कई बार news articles में भी आप नाम पढ़ोगे 18th century में जो आज का Saudi Arabia है वहाँ पर एक Muslim preacher थे अब्दुल वहाब अब्दुल वहाब का ये कहना था कि इसलाम में पिछले 1200 सालों में कई कूरीतियां आ गई है जो original कुरान में नहीं थी और अब्दुल वहाब का ये कहना था कि जो Prophet Muhammad के समय में जो चीज़ें follow होती थी या फिर जो दो पीडी बात तक चीज़ें follow ही थी first three generations में किवल वो चीज़ें हमें आज follow करनी चाहिए और इसलिए इस movement को कई बार Salafist movement भी कहा जाता है Salafist ideology भी कहा जाता है तो ये Salafist ideology जो है ये अब्दुल वहाब ने propagate करी थी और इसको आज Wahabism कहा जाता है हला कि इनकी ideology से आज कई सारे terrorist organization भी inspired है तो कई terrorist organization साफ तोर पर कहते हैं कि हम Wahabist organization है लेकिन कई states भी हैं जैसे Saudi Arabia जो official देश है वो भी Wahabist ideology को follow करता है ठीक है वो बात अलगे कि अब इनका कोई interpretation आतंगवाद के रूप में निकाल रहा है कोई interpretation अपना state चलाने के लिए निकाल रहा है पर हाँ अब्दुल वहाब की ideology आपको basic बस इतना याद रखना है कि इन्होंने कहा कि पिछले 1200 साल में जो जो बदलाव आये हैं यानि ये शिया, सुन्नी, ये सब भटाओ केवल जो कुरान में लिखा गया है और जो पहली तीन पीडियां follow करती थी केवल हमें वो follow करना है यानि कि 18वी सदी में ये व्यक्ति कहता था कि 7वी सदी में जो इसलाम था हम उसे follow करें और 21वी सदी में भी कई लोग इसी बात से आज agree करते हैं तो चलिए ये वहाबी moment जो है ये काफी popular हो गया था हलागे अब्दुल वहाब की death हो गई थी 1793 या 92 में लेकिन इनकी ideology दीरे दीरे भारत तक भी पहुँच गई थी दुनिया के कई हिस्सों में पहुँच गई थी तो इसी से inspired होकर साइएद एहमद और राय बरेली जो है इन्होंने western influence को नकारना शुरू किया इन्होंने भी एही का कि जो Islamic society अरेबिया में थी during the time of Prophet Muhammad उसी प्रकार से हम रहें और इन्होंने Sikh kingdom के उपर जिहाद गोशित कर दिया Sikh kingdom जो उस वक्त किस के अधीन था महराजा रंजीत सिंग जी के अधीन उस पर उन्होंने जिहाद गोशित कर दिया फिर 1849 में क्या होता है Sikh kingdom खतम हो जाता है East India Company उसको take over कर लेती है तब इन्होंने कहा कि अब अगला target किसको बनाया तो फिर इन्होंने target बनाया अंग्रेजों को इन्होंने कहा कि यह English जो है यह ना किवल administrative बलकि समाजिक रूप से भी देश को खराब कर रहे हैं खोकला कर रहे हैं तो इसलिए इनके खिलाफ हम जिहाद छिडेंगे और वहाँ भी movement का कुछ समय तक जो administrative या political headquarter मानलो वो था सिठाना यहाँ पर इन्होंने एक बड़ा military base भी बना दिया था यह जगे कहाँ पर सिठाना आज का जो पानीपत है ना पानीपत के अलग हैं ठीक है उनको भी हम आगे discuss करेंगे वो तो इन सब के खिलाफ थे कुका मुवमेंट कुका मुवमेंट जो है ये निकला था सिठ रिलिजन से इनका भी लक्ष क्या था कि सिठ रिलिजन में पिछले 400 सालों में जो कूरीतियां आ गई है उनको हटाओ पहर मल्ला नाम याद रटना इंपोर्टेंट है एक्जाम में डिरेक्ली पूछ लेते हैं और हेड़कॉर्टर था इनका हजरा नाम की जगह है पंजाब में और इनका भी एम क्या था एम डेट सिठ रिवाइवल आफ्टर दी एनेक्सेशन धर्म के अंदर भी चेंजिस लाने तो इसके दोनों इसके टार्गेट थे इनका जो लीडर थे राम सिंग उन्हें अरेस्ट कर लिया गया 1872 में और जेल भी पर मेरा आइडी है महिपाल राठोट इस इस माई हैंडल आपको बताया था कि कैसे ब्रिटिश ने भारत पर अपना कबजा जमाया था हमने पूरी कहानी पड़ी थी अंगलो सिख वार तक हमने पूरा डिसकस किया था लास्ट बड़ा प्रोविंस कौन सा था अंगलो सिख वार में जो एनेक्स हुआ था पनजाब अब 1837 में क्या है कि company का conquest अल्मोस्ट पूरा ओचुका था कॉंग्वेस्ट का मतलब यह है कि पूरे भारत पर उनका एक तरह से कभजा था कहीं पर डिरेक्ट था कहीं पर इंडिरेक्ट था यहाँ पर coastal महराष्टर वाला जो एरिया है this is all pink लेकिन फिर भी जाद अतर एरिया बहुत बड़ा एरिया I would say कि 50-50 pink है और बाकी का आदा जो है वो yellow और green है अब यह yellow green क्या है यह yellow और green वो princely states हैं जो इनके साथ subsidiary alliance में थे तो पूरा राजपुताना बहुत बड़ी महराथा territories निजाम हिदराबाद यह सारे areas इनके अधीन तो थे लेकिन direct rule में नहीं थे यहाँ पर राजा माराजा या नवाप का rule हुआ करता था और यह subsidiary alliance में थे ब्रिटिश हुकूमत के साथ लेकिन डलाउजी के आने के बाद सब कुछ बदल गया डलाउजी ने बहुत सारी policies नही implement करी especially the doctrine of lapse जिसके तहाँ आप देखोगे कि बहुत सारा pink area इनके control में आ जाता है अगर आप देखोगे खास करके Maratha territory Central India यहाँ पर भी आप देखे काफी सारी increase है इधर अगर आप देखोगे तो यहाँ पर भी आज का पूरा उत्तरकदेश अवद वाला area यह यह पूरा pink हो है यहाँ पर पंजाब pink हो गया है बहुत बड़ा प्रोविंस था पंजाब was one of the largest province सिंध पूरा pink हो चुका है अब तो 18.5 मेल डलाजी के जाने के बाद किवल कुछ areas आपको yellow नजर आएंगे उनमें सबसे प्रमुख है एक तो राजपूत स्टेट राजस्थान और गुजर अधिली में 1857 की करांती के राज भी छुपे हैं क्योंकि जितनी रियासतों को doctrine of lapse के तहित अपने अधीन ले लिया था अंग्रेजों ने उतनी जगे उन्होंने नफरत के बीज बो दिये थे उन सभी रियासतों में एक गुसा था especially areas like जहांसी जहां पर ये गुसा 1857 में हुकूमत के खिलाफ आम जनता में एक गुसा डेवलप हो रहा था उसके बीचे main reason था उनकी policies जिसमें economic policy भी बहुत प्रमुख है लेकिन overall जो उनके administration का character था वो socialistic नहीं था मतलब उनका लक्षे ही नहीं था कि जनता का भला करो जैसे पहले भी अगर राजा महराजा नवाब जिसका भी rule था ultimately थोड़ा सा aim हर कोई रखता था कि जनता का भला करना है लेकिन यहाँ पर इनका aim जनता का भला करना बिल्कुल भी नहीं था तो आम आदमी की शिकायतें colonial administration से दिन बढ़ती जा रही थी और एक reason यह भी था कहीं न कहीं कि यह पूरी तरह से एक विदेशी न dynasties लेकिन ब्रिटिश हुकूमत कई हजारों किलोमेटर दूर की थी मुगल डैनस्टी आप कह सकते हो कि थोड़ा सा पडोस के थे जैसे कि अफगानिस्तान से बाबर ने अटैक किया था तो थोड़ा सा कल्चरल कहीं न कहीं bridge था अगर नहीं भी था तो at least during the time of अकबर या फिर सल्तने डैनस्टीज में भी आप देखोगे तो यहां के अनुसार थोड़ा सा ढलना शुरू कर दिया था उन डैनस्टीज ने और वो जरूरी भी था अगर नहीं ढलते तो पूरी तरह से उखाड दिये जाते यानि कि अगर आप बिलकुल भी अपनी जड़े यहां जला हो और यह एक तरह से पूरी विदेशी नसल थी अगला कारण था एकॉनमिक ड्रेन ओफ इंडिया तो हमने एक अलग लेक्चर में यह पूरी थेरी पड़ी थी किस प्रकार से भारत की एकॉनमी को खराब किया गया था तबाह किया गया था ट्रेडिशनल विलेज एकॉ इकॉनमी को पूरी तरह से तहस नहीस कर दिया गया इंडियाफ इंडस्ट्रीस को खत्मकर दिया गया लैंड रिविन्यू पॉलिसी से लोग कुछ नहीं थे इतने सारे रिवोल्ट पढ़े न हमने विछ learnt कुछ नहीं थे नया लौन अनश्रीय है पुराने कानूनों को बद कि जो फेमाइन्स की संक्या है वो कितनी जादा बढ़ गई मतलब भुकमरी पहले भी होती थी ऐसा नहीं है कि अकाल नहीं पढ़ा कभी देश में ऐसा नहीं था लेकिन इनके अकाल पढ़ने पर जो management होता था वो पूरा अलग था इनको बिलकुल पढ़ी नहीं थी यहां के ल इतना बढ़ा अकाल था कि इनको इतिहास की किताबों में दर्ज किया गया ऐसे बारा बार हुआ था मतलब आवरेज आप देखो तो अल्मूस्ट हर आट नो साल में एक बड़ी फेमाइन आ रही है और उसके बीचे बहुत बढ़ा रीजन था British Economic Mismanagement अगला कारण था East India Company के सिपाही सिपाहीों में काफी disc content था सिपाही इतने खुश नहीं थे East India Company से हमने discuss किया था वेलोर म्यूटीनी एक शुरुवाती उधारन था इस प्रकार की म्यूटीनी का या बगावत का और reason क्या था कि ये जितने भी सिपाही थे ये कोई traditional warriors नहीं थे most of them were farmers जाला तर जो सिपाही थे East India Company में वो किसान background से आते थे खास करके जो अवद वाला area है वहां से बहुत सारे किसान join कर रहे थे आर्मी को क्योंकि आर्मी में पगार अच्छी थी बुकमरी नहीं थी कम से कम खाने पीने को पैसा ठीक था पैसा ठीक ठाक था खाने को हमेशा मिल जाता था ये ये चीज़ें आपकी guarantee हो जाती है अगर आप आर्मी को join करते है ठीक है तो देखो ऐसा आप राष्टरवाद के नजर से अभी मत देखो अभी की आर्मी और तब की आर्मी में काफी फरक है आज के समय में हमारे देश में एक professional आर्मी रेस करी जाती है उस समय आर्मी में join करन परकार के जो किसान थे इनकी संक्या बहुत जादा थी East India Company में और डलाउजी को एक senior military officer ने चेतावनी भी दी थी कि तुम ये जो काम कर रहे हो ना कि लोगों को deprive कर रहे हो उनकी जमीनों से उनकी रियासतों से इसका तुम्हें नुकसान देखने को मिलेगा Your army is derived from the peasantry of the country. किसानों से तुम्हारी आर्मी बनी है और इन किसानों के इनके जमीनों के कुछ अधिकार हैं और आप ये जो land reforms ला रहे हो इसमें क्या हो रहे है कि इनके अधिकार इनसे चीने जा रहे हैं? अगर इनके अधिकार बहुत जादा चीन लिए तो आप अपनी आर्मी की fidelity पे trust नहीं कर सकते हैं. Fidelity का मतलब होता है वफादारी. तो आपके पास एक वफादार आर्मी नहीं रहेगी अगर आप पीछे गाओं में उनकी घर की security को चीन रहे हो तो वो आपकी आर्मी के प्रत आर्मी के जो लोग वही लोग रिवोल्ट में उतर आया थे फिर उने नौक्रियां दी ती यादे कौन सा था? बताओ कमेंट में महराष्ट्रे एरिया का एक रिवोल्ड था जहाँ पर क्या हुआ था महराथा आर्मीज को डिस्बैंट करने के बाद उनकी नौकरी चली गई थी और उन लोगों ने थोड़ा एक बगावत करना शुरू कर दिया था लेकिन उस बगावत को खत्म करने के लि कई राजा महराजा और नवाबों के दरबार में अपनी कला का प्रदर्शन करते थे और वहाँ पर उनको एक सेंस ओफ सिक्यूरिटी था कि उनकी तंखा इंकम उनके रहने खाने पीने का खर्चा उनको टेंशन लेनी की ज़रूत नहीं है राजा महराजा उनको वो सेक्यू पर नहीं था जितना पहले हुआ करता था तो इसलिए इनके पास से भी जॉब चली गई जॉब सिक्यूरिटी चली गई अगला कारण था ब्रिटिश आर्मी की दो महत्वकून लड़ाईों में हार अंगलो अफगान वार में इनकी हार हुई थी और क्राइमियन वार जो भा भारत में भी कई लोग ये देख रहे हैं और उनको पता चलता है कि ब्रिटिश आर्मी इन्विंसिबल नहीं है क्योंकि भारत में क्या था ना कि पिछले 100 साल में ब्रिटिश हारे नहीं थे हो सकता है कि एक या दो जंग वो छोटे स्तर पर हार गये हो लेकिन ओवर आल बड का फैक्टर है ये लोगों की दिमाग में घर कर गया था कि अंग्रेजों को हराना इंपॉसिबल है लेकिन इन दो लड़ाईयों के एक्जामपल ने भारत में कई लोगों को ये दर्शा दिया कि ब्रिटिश आर्मी इस नॉट इन्विंसिबल और इसके बाद इनको लगने लगा कि हम भी इनको हरा सकते हैं सबसे बड़ा रिजन अगर कोई माना जाता है तो वह है डॉक्तिर आइंफ लाप्स नहीं सभी कारणों के उपर एड आन था लेकिन लेटिस्ट रिजन यही था डॉक्तिर वो भारती राजाओं के लिए एक शौक था कि कोई हमसे हमारे बच्चे को राजा बनने का अदिकार कैसे चीन लेगा, कि हमारा बच्चा, हमारा उतरादेकारी नहीं होगा, ये बात कैसे हो सकती है, चाहे हम गोद ले, गोद लेने की परंपरा थी भारत में, उस परंपरा को क का practical example भी देख लिया जिनके बारे में हम पहले ही चर्चा कर चुके हैं फिर कुछ social और religious causes थे जैसे कि Christian missionaries को भारत में permission दे दी गई थी कि धर्मानतरण करते थे वो धर्मानतरण से भी लोग नारास थे 1813 में Charter Act ने missionaries को भारत आनी के दी थी याद रखना 1837 में फार्सी को हटा कर English language को court की language बना दिया गया था फार्सी कई लोगों को आती थी कई लोग जो नौकरी ही इस basis पर करते थे कि उनको फार्सी आती है वो तो अचानक से out of work हो गए उनको तो बोला कि भाईसा बात से आपके भाशा की जरूत नी अब हम यहाँ पर किवल अंग्रेजी पड़े लिखे लोग चाहिएंगे तो समझ रहे कितना बड़ा एक वर्ग था जो accountants थे जो clerks थे जिन्होंने फार्सी भाशा सीखी थी जो सारा काम करा करते थे राजा माराजाओं के दरबार में या इवन इस्ट इंडिया कंपनी के अंदर employed थे उनकी तो नौकरी चली गई एक तरफ तो नौकरियां चली गई दूसरी तरफ नई नौकरी के लिए भी आपको अंग्रेजी आना ज़रूरी है अगर आपको ब्रिटिश हुकूमत के लिए अंडर में कोई भी जॉब करनी है तो अंग्रेजी भाशा की जानकारी होना ज़रूरी है पताब यह जो लिखा पड़ी वाली जॉब्स होती है उनके लिए था ठीक है ऐसा नहीं कि किवल आपको पानी पकड़ाना है उसके लिए अंग्रेजी आनी ज़रूरी है लेकिन जो important government post हैं उनमें सब में आपको English knowledge English की knowledge होनी ज़रूरी है इन सभी कारणों में हमें ये नज़र आ रहा है कि कैसे 1857 में एक बड़ी आग लगने के लिए सूखी लकड़ी तयार की जा रही है लेकिन इस लकड़ी में इस सूखे धेर पर आग लगाने की चिंगारी का काम किस ने किया Enfield Rifle ने होता क्या है immediate cause क्या था इस क्रांती के शुरू होने का Enfield Rifle ये वही Enfield company है जो bullet बनाती है बारतिय सैनिकों के लिए East India company के द्वारा या British administration के द्वारा अब तो East India company कहना ही मतलब मेरे खाल से लाजमी नहीं है अब तो हमें British administration ही कहना चाहिए इस Rifle में क्या था कि greased cartridges थे पहले कैसा होता था बंदूग की loading इस प्रकार से करनी होती थी बंदूग बहुत primitive type की हुआ करती थी बंदूग की नाल में यहां से अंदर bullet को डालना पड़ता था और उसके पहले उसको bite करना पड़ता था bite करके उसको तोड़के डालना होता था और इस bite करने में क्या होगा कि आपके मुँ में grease लग जाएगी जो इस bullet को बनाने में इस्तमाल करी गई है और इस grease में क्या कहा गया कि चर्वी है किसकी गाय की और सूर की गाय की चर्वी हिंदों के लिए हराम सूर की चर्वी मुसल्मानों के लिए हराम तो दोनों ही सहनिक, हिंदू हो या मुसल्मान हो, उनमें एक डर फैल गया, कि इसमें fat है, cow या pig fat है, और ये हमारे धर्म को brush करने के लिए जान बूच कर अंग्रेज लेकर आ हैं, तो सब कुछ लोग सहन कर रहे थे, लेकिन धर्म को brush करना ये लोग सहन नहीं कर पाए, और बह का इस्तवाल नहीं करेंगे, क्योंकि ये हमारे धर्मिक sentiments के खिलाफ है, अब क्यूंकि ये बगावत प्रमुक तोर पर सिपाहियों ने शुरू करी थी, इसलिए कंपनी के जो सिपाही थे, इसलिए इसे सिपाही नहीं लिखते थे, वो सिपाही हमारा शब्द है, उसी को इन इंग्लिश में लिख दिया, सिपाह, वो सिपाही इसलिए स्पेलिंग होती है, अब चाहिए आप सिपाही लिखो, सिपाही लिखो, दोनों सही है, तो अंग्रेजों ने इसे कहा, the great सिपाही mutiny of 1857, 1857 की क्रांती के एक साल पहले, जो भारत में आर्मी की स्थिति थी वो इस लब यह है कि ब्रिटिश आर्मी भारती स्थानिकों के उपर, नेटिव सोलजर्स पर पूरी तरह से निरबर थी, उन्होंने खुद ये चीज रियलाइज नहीं करी थी, कि कभी इतनी बड़ी स्थर की बगावत हो सकती है या नहीं, और रिवोल्ट शुरू होने के पहले भ ये सारे हिमालयन किंग्डम्स हैं, बागी आप देखो, राइट फ्रॉम अफगानिस्तान बॉर्डर तिल कन्या कुमारी एन इवन श्रिलंका, यहां पर म्यानमार्क पूरा इस्ट इंडिया कंपनी के कंट्रोल में हैं, तो अब जब ये बगावत होती है, तो इस बगावत पांच 1857, बेरकपुर, जो बेंगॉल में से थे, आज कैलकटा शहर का, कॉलकटा शहर का पार्ट बन चुका है, बेरकपुर में 34th नेटिव इंफेंट्री जो आर्मी की टुकडी थी, उसमें एक सिफाही थे हैं मंगल पांडे, मंगल पांडे ने सबसे पहले मना करा कि मैं उस ग्रीस्ट बॉलेट पर बाइट नहीं करूँगा, ये मेरे धर्म के खिलाफ है, और मंगल पांडे की इस इन सबोर्डिनेशन पर, यानि कि आपने सुपीरियर्स का ओर्डर नहीं माना, इसके लिए मंगल पांडे को फांसी की सजा दी गई, तो 6 अपरेल को मंगल दी जा रही है, तो बैरकपुर में लगी ये चिंगारी धिरे धिरे ज्वाला बनकर पूरे उत्तर भारत में फैलना शुरू कर देती है, कई आर्मी गैरिसंस में इस प्रकार की खबरे आनी शुरू होती है, कि वहाँ पर सैनिक विद्रो करने के कगार पर है, या फिर मना कर रहे हैं, कि हम इस ग्रीस बुलेट को नहीं बाइट करेंगे, लेकिन जो सबसे बड़ा इनिशल सेंटर बना था, वो बैरकपुर नहीं था, वो था मेरट, यहाँ पर दिल्ली के पास में मेरट शेहर है, यहाँ पर क्या होता है, कि 24 अप्रेल को बड़े स्तर पर बगावता जाती है, कारण यहाँ पर भी सिमिलर था, सैनिको ने मना कर दिया, ठीक है, तो पांच सिपाई जो हैं, उनको फांसी की सजा दे दी गई, और बाकी 85 सैनिको को जेल में डाल दिया, तो जब पांच सिपाई उनको यहाँ पर फांसी होती है, तो बाकी के 85 रात में जेल तोड कर निकल जाते हैं बाहर और अपने senior officers को मार देते हैं और merit में एक बड़ी बगावत शुरू होती है तो बैरकपुर से शुरुआत हुई थी लेकिन सबसे बड़ा center initially बन जाता है merit और merit में अप्रेल की बात है ठीक है अब आप थोड़ा सा ध्यान दे ले ले न पर याद करने की ज़रूत नहीं है इतनी exact dates को ही नहीं पूछने वाला है कि chronology wise बताईए तो 24 अप्रेल को merit में ये बगावत होती है और 10 मही को merit में बगावत करके ये जो सैनिक है ये अपने senior officers को मार के और बाकी के जितने भी कैदी थे army soldiers उनको छुड़ा कर दिल्ली पहुच जाते हैं क्योंकि merit दिल्ली जादा दूर नहीं है 70-80 km है अब तो express वे बन चुका है पर तब भी जादा समय नहीं लगता था एक-दो में हम बगावत करेंगे अब बिचारे बुड़े बादशा बैटकर अपना चिलम विलम पी रहे थे आराम से शांती से बोलते हैं ये क्या आफ़त आगई मेरे सर पर लेकिन ये कुछ करी नहीं पाए क्योंकि ये बगावत करने वाले जो सैनिक थे जो मेरट से आये इन्हों उसको पेंशन दी जाती थी तो मेरट से आये इन बागी सिपाहियों ने सबसे पहले तो दिल्ली शहर पर कबजा जमा लिया और बुड़े वादशा को शेहनशाय हिंदुस्तान गोशित कर दिया वो बात अलग है कि इनकी सलतनत इनके किले से 10 किलो मेटर दूर खत्म हो जात था कि उसके हाथ में कोई पावर नहीं थी, he could not do anything, पूरा दिल्ली शहर अल्रेडी इन बागी सिपाहियों के हाथ में था, तो बात दूर शाह जफर ने अपने किलेदार को या फिर इनका जो ट्रस्टेड आर्मी जनरल था, अब क्या तो आर्मी और क्या ही जनरल, मतलब मान लोगी superintendent of police के बराबर वाली position है, शहर के SP को बोला कि जरा इनका साथ दे दो, तो बक्त खान नाम आपको याद रखना है, बक्त खान was the person who was actually leading this revolt in दिल्ली, तो बागी सिपाही तो आयते है, लेकिन देखो सिपाहीों को थोड़ी leadership की जरुत होती है, तो बक्त खान ने यहाँ पर leadership role अक्तियार कर लिया दिल्ली में, और बक्त कान कौन था, मुगल बादशा का army general था, ठीक है, तो नाम याद रखेगा, बक्त कान, he was the actual leader, नाम के लिए तो बाददुर्शा जफर है, लेकिन actual leadership करी जा रही है, बक्त कान के द्वारा, दिल्ली शेहर पर कबजा करने के ब रहते हैं, या फिर कभी visit करें, तो ये सारा area उसके पास में ही है, जो civil lines वाला area है, in fact जो दिल्ली उनिवर्सिटी के पास में, जो ridge बनी हुई है, वहाँ पर एक पुराना घर है, वहाँ पर सारे अंग्रेज officer जाकर छुप गए थे, जब इन्होंने बागियों ने शेहर पर करांती फैल जाती है, तो दिरे-दिरे कानपूर, लखनाओ, बनारस, अलाबाद, बरेली, जगदीशपूर, जहां सी, इन सभी शेहरों में या इन सभी regions में, जून 1857 तक करांती फैल जाती है, क्योंके देखो, खबर instant नहीं जाती न, social media नहीं था उस समय, कि आज tweet कर रहा ह बहादुर्शा, जफर, freed the city, ecstatic, hashtag, independence, नहीं, ऐसा नहीं होता था, ठीक है, देरे-देरे खबर पहुंचती थी, हफ्ता, 10 दिन लग जाते थे, कि अच्छा, दिल्ली में तो independence हो गई है, independence की बाते हो रही है, तो इस प्रकार से इन शेहरों के अंदर भी ये आग लगने लगी और कई जगे, local leadership ने British officers को अपने अपने शेहरों से निकाल दिया, लेकिन problem क्या थी, कि सभी जगे पर कोई proper leadership नहीं थी, there was absence of leadership among the supplies, leadership किसने दी, इस leadership vacuum को किसने पूरा किया, जो पुराने जमिंदार या पुराने feudal chief थे, या फिर राजा महराजाओं के बच्चे थे, जिनके leadership का role अक्तियार कर लिया, तो उन्होंने इन East India company सेनिको की leadership अपने हाथ में ली, और कहा कि चलो, तुमारा कारण भी है, हमारा कारण भी है, मिलकर ये जंग लडएंगे, तो इस लड़ाई के सबसे prominent leader बन जाते हैं, कानपूर में Nana Sahib the second, Nana Sahib कौन थे, बाजी राव second याद है 1818, याद करो, पेशवा को कहां भीजा गया था, बिठूर, बिठूर कहां पर है, कानपूर शहर के बिलकुल past में, अब तो city का हिस्सा हो चुका है, तो बिठूर में जो बाजी राव second थे, उनको कोई बेटा नहीं था, तो उन्होंने Nana Sahib second को गोद ले लिया था, लेकिन अं और लगंगा कि फिर से पेशवा पूने में बैठेगा, तो ये सपने देखकर Nana Sahib ने इस बगावत में leadership अपने हाथ में ले ली, और Nana Sahib के साथी थे, trusted से पैसालार थे इनके तातिया तोपे, ठीक है, तातिया तोपे जो है, ये इनको support करते थे और actual जो भाग दोड़ का काम है वो सारा तातिया तोपे ने किया था, लेकिन Nana Sahib ने भी leadership का role अक्तियार किया, कहाँ पर कानपूर में, city याद रखना, नाम याद रखना, बहुत जरूरी है, लखनों में leadership role अक्तियार कर लिया जाता है बेगम हजरत महल के द्वारा, बेगम हजरत महल कौन है, वाजिद अली इशा को retire कर दिया था, अपने ही kingdom से, तो इनकी जो wife थी, वेगम हजरत महल, of course ये नारास थी, और इनका जो बेटा था, बिजरिस कादिर, उसको नया नवाब प्रोक्लेम कर दिया गया, लेकिन अंग्रेज उसको नया नवाब गोशित नहीं करवाना चाते थे, लेकिन हजर इसकादिर वस वरी यंग, तो इनके पास इतनी leadership की capability नहीं थी, जो actual leadership थी, वो वेगम हजरत महल के पास थी, बरेली में, खान बहत्दुर खान, he was a descendant of the रोहिलास, रोहिलास यादे ना आपको भूल तो नहीं गये, मुगल बादशा को अंधा कर दिया था, वो वाले रोहिल तो बरेली में भी revolt किसके नितृतवे में होता है, खान बहतुर, खान के नितृतव में, बिहार में revolt की leadership मिली कुमर सिंग को, मतलब मिली नहीं मैं बार-बार ये शब्द मेरे मूंसे निकल रहा है, leadership मिली नहीं है, leadership इन्озмでは बनाई है, अपने आपको leader बनाया है, revolt को lead करके, बिहार में नित्रत्व का रोल अदा किया कुमर सिंग ने, कुमर सिंग कौन ते 70 वर्षे जमिंदार है जगदीश पुर्गे, अब 70 साल का आजमी क्यों आर्मी को लीड कर रहा है, क्योंकि इनकी जो जमीने थी, इनका जो एस्टेट था, वो अंग्रेजों ने इनसे छीन लिय किया कहा कि मैं तुमारा लीडर बनता हूँ, आओ हम संगराम करें, आओ हम बगावत करें, इस करांती में एक और इंपोर्टेंट लीडर थी, रानी लक्षमी भाई ऑफ जहांसी, आप सब ने इनकी कहानी सुनी होगी, जिनको लोकेशन नहीं पता, तो देखो Central India में यह रह रूलर के पास थी, जो लाणी लक्षमी भाई के पती थे, इनकी डेथ के बाद इनको जो बेटा था, उसको डॉक्षमी भाई काफी नारास थी, वो अपने बेटे को अगला राजा बनाना चाहती थी, और इसलिए वो भी इस लड़ाई में कूद पड़ी और उन्होंने भी आर्मी का नित्रत्व किया, अपने जहासी की आर्मी का, इसी समय जो बेंगॉल आर्मी है, यानि कि जो मेन आर्मी है, ब्रिटिश इस इंडिया कंपनी की, जो बेंगॉल में बेस्ट है, वो भी बगावत कर देती है, शुरुवाद बैरकपुर से होई चुकी थी, मंगल पा हुआ है, केवल कुछ गिने चुने इस प्रकार के प्रिंसली स्टेट थे जो रिवैलियन में थे, बाकी जालतर जगहों पर जो राजा महराजा थे, वो इस्ट इंडिया कंपनी के साथ में थे, ये ज़रूरी नहीं कि सभी साथ थे, कई सारे न्यूटरल भी थे, जितने भी आपको ग्रीन कलर के एरियास नजर आ रहे हैं, ये लोग न्यूटल थे, इन्होंने अपनी आर्मी इस इस इंडिया कंपनी को सपोर्ट करने के लिए नहीं बेजी थी, लेकिन जो बड़े बड़े ब्लु कलर के एरियास आपको नजर आ रहे हैं, ये सभी इस इंडिया कंप करी थी कि ये बगावत केवल अवद रीजन या फिर ये जो उत्तरप्रदेश दिल्ली वाला एरिया है बंगाल वाला एरिया है यहां तक सीमित नहीं रहे तांतिया तोपे ने MP गुजरात यहां जाकर आदिवासियों से भी बात करने की कोशिश करी कहा कि आप भी विद्रो कर आपको याद ही है ना भील रिवेलियन हमने पड़ा था तो वहाँ पर और जादा इन्होंने बोला कि चलो आओ साथ मिलकर रिवेलियन करते हैं लेकिन इतने दूर कम्यूनिकेशन स्थापित करने मुश्किल थे तो यह प्लान इवेंच्वली सक्सेस्फुल हो नहीं पाया अब आप इस मैप में देखो बस यही इंपोर्टेंटली मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जितने भी ब्लू कलर के पिंस्वी स्थेट्स हैं उन सबने ब्रिटिश हुकूमत का साथ दिया उन्होंने इस विद्रो को दबाने में इस इंडिया कंपनी या फिर ब्रिटिश अ अजीमुल्ला खान एक और नाम याद रख लेना नाना साहिब स्ट रॉट्स है गी सेजज आपकानपूर में इनका काफी इंपोर्टन रोल था। जो महिला हैं और बच्चे थे उन तक का कतलग किया गया हुआ ये था कि कानपूर में जो इस्ट इंडिया कंपनी है उसने वहां के ऑफिसर्स को भगा दिया गया था उनको कहा कि अब तुम यहां से निकलो वो निकलने को तयार भी हो गए थे रिट्रीट कर रहे थे वो बोट पर बैट कर गंगा नदी में बोट पर बैट कर वो जाने वाले थे लेकिन जब वो बोट में चड़ रहे थे तो वहां पर घाट पर मैसेकर्स हुए थे और अब इस मैसेकर के पीछे किस की जम्मेदारी थी यह आज दिन तक क्लियर नहीं है क्योंकि ऐसा बोला जाता है कि न का कतल किया गया जब वो बोट में बैट कर जाने वाले थे तो इसको सती चूरा गाट या बीवी गाट मैसेकर के नाम से भी जानते हैं तो कानपूर में जो यह हिंसा हुई थी इसको एस्ट इंडिया कंपनी ने ऐस प्रोपेगेंडा यूज किया लंडन के अखबारों में बच्चे और महिलाओं की हत्याय करिये हैं इन विद्रोईने यह तो बार्बरियंस हैं यह तो MichaLabरिएनत यह तो बिल्कुल जाहिल रहे हैं वाँ पर कॉलोनी क्यों बना रहे हैं तो इसी लिए उन लोगों को भी अपनी साइड करने के लिए इस प्रोपेगेंडा का जम कर इस्तमाल किया गया अल्टिमेटली प्रेशर बना ब्रिटिश गवर्मेंट में कि तुम कंपनी को और ट्रूप्स भी जो ब्रिटिश गवर्मेंट ने अपनी तरफ से और साहिता करी और फाइनली इस विद्रो को खत्म करने में इनका बहुत बड़ा रोल रहा था इस प्रोपेगेंडा का भी तो कानपुर में जब कंट्रोल आजाता है नाना साहिब का तो इन्होंने फिर तात्या तोपे को कहा कि अब बारी आ गई है जहांसी को आजाद कराओ तो इन्होंने रानी लक्ष्मी भाई की मदद के लिए तात्या तोपे को बेजा 20,000 की आर्मी बेजी जहांसी में इन्होंने एक लड़ाई लड़ी लक्ष्मी भाई ने लक्ष्मी भाई का नाम by the way मनी करनी का तामबे था कभी पूछ सकते हैं मनी करनी का नाम याद रखे न आप तो फिल्म भी आ गई है तो नहीं बूलोगे वैसे आप लो तो यहांपर जहांसी में लड़ाई होती है Hugh Rose की आर्मी के साथ, Hugh Rose नाम important है कभी-कभी पूछ लेते हैं British officer कौन था है यहांपर जहांसी में, तो Hugh Rose के सामने लड़ाई होती है रानी लक्ष्मी भाई की तो जहांसी में तो यह हार गए, लेकिन जहांसी से हार कर यह कहां चले गए Gwalior और तातिया तोपय और लक्ष्मी भाई ने surprise attack किया Gwalior और Gwalior का किला जीत लिया Gwalior का किला बहुत मजबूत है, it is considered to be one of the strongest fortresses in Central India तो ग्वालियर जो कि सिंधिया का गढ़ है और East India Company के साथ ही है सिंधिया उनका गढ़ जीतने से क्या होता है कि एक बहुत बड़ा संदेश गया क्या रेक ग्वालियर इनके कंट्रोल में आ गया है तो अब ग्वालियर को वापस जीतने के लिए East India Company ने फिर से एक बटालियन और अल्टिमेटली जो हैं गवालियर के किले के बाहर लड़ाई होती है उसी में रानी लक्ष्मी भाई जो है वो वीर गती प्राप्त करती है सभी कुछ थे डेफिनिटली इन्होंने बहुत कोशिश भी करी थी है कि जगे जगे पर यहाँ पर तालमेल बिठा कर हम साथ लड़ सकें लेकिन यह तालमेल बैठ नहीं पाया पर आपको यह चीज गया दखनी है कि इन्होंने राजपुताना मालवा यानि कि जो MP वाला रीजन है पंच महल जो गुजरात में स्थित है बांसवडा जो आज के राजस्थान में स्थित है यह सारा एरिया जो है यह बेसिकली पर बगावत हुई थी जिन में से कुछ नाम आपको याद रखने चाहिए जैसे कि नीमच नीमच आज के समय में मद्रप्रदेश में आता है कोटा में बगावत हुई थी आउवा में बगावत हुई थी आउवा कहां पर सित है यह मारवाड पाली डिस्रिक्ट है अगर 100-500 km जितनी दूर होगी तो आउवा जो है यहाँ पर बगावत हुई थी आउवा की बात क्या है कि यहाँ पर एक ठाकुर हुआ करते थे ठाकुर कुशाल सिंग इनका नाम था अउवा के ठाकुर अपने ही राजा के खिलाफ बगावत में उतर गये क्योंकि जोदपूर के राजा तो किसके फेवर में थे इस्ट इंडिया कंपनी के आउवा आता था जोदपूर के राजा के अदीन लेकिन आउवा के ठाकुर कुशाल सिंग ने कहा कि मैं तो अंग्रेजों की खिलाफ हूँ और अंग्रेजों की आर्मी को इन्होंने दो बार तो हरा दिया था लेक प्लेसेज जहां पर बगावत होती है और भी कई जगों पर हुई थी लेकिन सारी हमारे लिए UPSC में इंपोर्टन नहीं है जो राजस्तान स्टेट एग्जाम की तैरी करते हैं या फिर जैसे जो यूपी एग्जाम की स्टेट एग्जाम की तैरी करते हैं उनके लिए वो अंग्रेजों के साथ नहीं थे और देश के कई Cantonments में बगावत हुई थी मिनीमच एक बहुत बड़ा Cantonment था यहाँ पर भी बगावत दिखे गई थी East India Company ने अपना जो Northern Area का Headquarter है जो Northern Garrison थे उनके आपको याद है न डलाउजी ने Army के Garrisons को थोड़ा सा पंजाब की तरह शिफ्ट किया था लेकिन अब जब बगावत हो गई तो इन्होंने दिल्ली से फिर से अलाबाद तक अपना Garrison shift कर लिया फैजाबाद नाम की जो जगे है उत्तर प्रदेश में वहाँ पर Leadership का रोल मिला मौलवी एहमद उल्ला को ये नाम भी याद रख लेना कुछ-कुछ जगे पर नाम याद रख लो match the following में सवाल में आ जाएंगे ठीक है तो यहाँ पर मैंने थोड़े से summarize करती हैं लीडर्स के नाम अलाबाद में है लियाकत अली मतुरा में है देवी सिंग, मिरट में है कदम सिंग फैजाबाद में मौलवी मौहमद उल्ला बरेली में खान बहुत दुर खान हर्याना में राउत तुलाराम जो लोग दिल्ली में रहते हैं वो हर बार एरपोर्ट जाते समें राउत तुलाराम फ्लाइओवर का इस्तेवाल करते हैं तो जब भी उस फ्लाइओवर पे जाओ हमेशा राउत तुलाराम को याद रखना कि इन्होंने 1857 की करांती में अपना बहुत एहम योगदान दिया था इसलिए इन महान लोगों के पीछे आज रोड्स का फ्लाइओवर का शेहरों का नाम दिया जाता है ठीक है तो राउत उलाराम मार्क दिल्ली वाले सब पहचान जाएंगे कि मैं क्या बात कर रहा हूँ नया फ्लाइओवर बनाया अभी जो एरपोर्ट को शामिल थे जैसे शामल यह कोई फ्यूडल लॉड नहीं थे इनकी कोई जमीने नहीं गई थी ना ही यह सैनिक थे लेकिन आम लोगों ने भी कई जगे इन लोगों का साथ दिया तो यह बढ़ोत नाम की एक जगे है बागपत उत्तरप्रदेश में वहाँ पर थे शामल और इन्होंने क्या करा था 84 गाओं को 84 देश को लीड किया कि चलो बगावत में साथ देते हैं तो किसानों को इन्होंने इखटा किया और कहा कि हमें सैनिकों का साथ देना चाहिए और इन्होंने कई mutineers को दिल्ली में supply भी किया था लेकिन बागी सेनिकों की मदद करने के कारण अंग्रेजों ने शाहमल को पकड़कर 1857 जुलाई में इन्हें फासी पर चड़ा दिया अब बात करते हैं ब्रिटिश हुकूमत के response के बारे में तो ब्रिटिश हुकूमत ने अपने response में सबसे पहले दिल्ली को फिर से कबजा करने की कोशिश करी क्योंकि देखो जिस देश पर आप राज कर रहे हो अगर उसका capital या आपके control में नहीं है तो फिर तो आपकी क्या इज़त रहेगी तो इन्होंने सोचा कि बहुत जगों से troops मंगवाई पर्शया यानि की इरान में जो इनकी फॉजे थी वो मंगवाई गई ब्रिटिश बाय स्वी रूट इन्होंने अपनी आर्मी मंगवाई तो इस तरह से काफी support आने के बाद और reinforcements आने के बाद दिल्ली पर हमला किया गया और उसके अंग्रेज यहाँ पर क्या करते हैं कि इनके जो बेटे और पोते थे उनको मार देते हैं दिल्ली में एक दर्वाजा है खूनी दर्वाजा उसको कहते हैं खूनी दर्वाजे पर इनके बेटे और पोतों को मारा गया था son and grandson they were shot क्योंकि अब वो हिस्सा ले रहे थे बगावत में लेकिन फिर भी उनको बक्षा जा सकता था आप याद करो अभी तक अंग्रेजों की policy यह थी कि रॉयल फैमिली इस राजा माराजा नवाब इनको मारना नहीं है टीपू सुल्तान के बेटे की तरह उनको भी जाके ले जा सकते थे as a security रख सकते थे लेकिन इन्होंने इस बार कोई रहम नहीं दिखाया अंग्रेजों ने कहा कि बगावत को crush करना है तो समय आ गया है कि गोलिया चलानी पड़ेगी और बाहदुर्शाजफर के बेटे और पोतों को मार दिया गया उनी के दिल्ली में बाहदुर्शाजफर को क्या क्या इनको अरेस्ट करके भेज़ दिया गया रंगून जहां पर एक कुछ साल जिन्दा रहते हैं और 5 या 6 साल बाद इनकी मृत्य हो जाती है 6 डिसेंबर 1857 को East India Company जाती है कानपूर अब कानपूर वो शहर है जहां पर इनके अनुसार बहुत जात्या होई थी कानपूर में जब यह एंटर हुए ना तो इनका दिमाग बिल्कुल घुमा हुआ था कॉलिन केमबेल के नितरतों में आर्मी ने अटाक किया नाना साहिब सेकेंड को हराया नाना साहिब खुद चले गए नेपाल उसके बाद कुछ पता नहीं इनका क्या हुआ तातिया तोपे भी यहां से निकल के कहीं जंगलों में सेंट्रिल इंडिया में चले गए किसी को नहीं पता नेपाल गए सेंट्रिल इंडिया में है कुछ अकाउंट्स तो यह भी कहते हैं कि तातिया तोपे को पकड़ लिया गया था और गंगा किनारे उनको फांसी दे दी गई लेकिन इसका कोई हमारे पास confirmed source नहीं है कानपूर में जब इस इंडिया कंपनी फिर से अपनी आर्मी के द्वारा कंट्रोल स्थापित करती है तो इस बार कानपूर में ब्रिटिश फॉजें बहुत तबाई मचाती है इस बार ब्रिटिश ट्रूप्स ने जब कानपूर को capture किया तो जो भी उन्हें दिखा या तो उसे मार दिया गया महिलाओं का कतल किया गया बादब वो सेम उन्होंने जो हरकत करी थी बागियोंने वो सेम हरकतें इन्होंने भी करी इस बार killing of women and children और इन्होंने क्या कहा कि हम तो बीवी घाट और सती चूरा massacres का बदला ले रहे हैं तो ये जो brutality कानपूर ने देखी उस समय ये हिंदूस्तान में नहीं देखी गई थी अंग्रेज पिछले 90 साल से इंडिया में रूल कर रहे थे, लड़ाईयां लड़ रहे थे लेकिन इस प्रकार के civilians के साथ जो बरताब हुआ कानपूर में, दिल्ली में वो कभी भी नहीं देखा गया था इसलिए 1857 काफी brutal लड़ाई मानी जाती है मार्च 1858 में लख रहा हूं फिर से re-capture कर लेते हैं, कॉलिन कैंबल और जनरल आउतराम नेपाल की आर्मी जो है, उन्होंने इसमें इनकी मदद करी थी उसके बाद अगला नंबर था जहांसी और ग्वालियर का तो यहां पर भी आर्मी बेजे गई, ह्यू रोस के नित्रतु में तो जहांसी इन्होंने पहले जीत लिया, उसके बाद ग्वालियर पे गए और ग्वालियर में लड़ाई लड़ते लड़ते, रानी लक्ष्मी बाई जो हैं, ये भी वीरकती को प्राप्त हो जाती है तो जितने भी लीडर्स थे उनके साथ क्या हुआ, बाददुर शाह जफर को रंगून बेज दिया गया, नाना साहिब, नेपाल भाग गए, बेगा मजरत महल, पता नहीं क्या हुआ, most accounts ये कहते हैं हिस्ट्री के कि ये भी नेपाल चली गई, तातिया तोपे के साथ क्या फासी पे चड़ा दिया, हिंदुस्तानी historians कहते थे कि नहीं, ये बच के भाग निकले, रानी लक्षमी भाई, लड़ाई लड़ते हुए, वीरगती को प्राप्त हुई, बगावत को रोकने के बाद, अंग्रेजों ने जो किया, वो हिंदुस्तान में कभी नहीं देखा गय इस प्रकार की ब्रुटालिटी नहीं देखी गई थी, गंगा नदी के किनारे जितने पेड थे, ऐसा कहा जाता है कि गंगा की किनारे हर पेड पर एक व्यक्ती को फासी लटकाया गया था, एवरी ट्री हैड़ बॉड़ी हैंगिंग बाइट, ताकि गंगा नदी पर जो भी आता जाता है, मतलब रिवर्स को ट्रांसकोर्ट के लिए इस्तमाल किया जाता था, तो जो भी नदियों को क्रॉस करता है, वो देखे कि ब्रिटिश हुकूमत के खिलाब बगावत करने का ये अन्जाम होगा, हर पेड़ पे एक सैनिक को लटकाया गया था और तोपो से सैनि लॉट्स जिनको अपनी सत्ता वापिस चीये थी, बड़े-बड़े जमिनदार, जिनकी जमीने चीन ली गई थी, मेजरली यही लोग थे, दक्षिन बारत में इसका कोई impact नहीं था, इस्टरिन इंडिया में भी कोई जाधा impact नहीं था, जाधा तर जो एरिया है वो तो सानिक विद्रो तो कौन सा देश टॉलरेट करेगा, कोई देश टॉलरेट नहीं करेगा, आज अगर आप कोई modern country की भी बात कर लो, तो soldiers के द्वारा mutiny कोई देश टॉलरेट नहीं करता है, उनकी नजर में this was merely a सिपाही विद्रो और सिपाय mutiny, फिर बात करते हैं modern educated Indians की, त आजा मारा आजा, फिर से power में आ जाएंगे, तो जो हमारा विकास हुआ है पिछले 40-50 सालों में, बंगाल में, ये कैसे होगा, अब दुनिया तो आगे की तरफ जा रही है, French Revolution हो चुका है इस वक तक, equality, fraternity, इस तरह के ideas धीरे-धीरे filter out होकर आने शुरू हो चुके हैं, अम लिखे लोगों ने भी इस बगावत में साथ नहीं दिया, फिर जो बागी थे, उनके पास modern weapons नहीं थे, unity नहीं थी, coordination नहीं था, कहीं पर कभी बैरकपूर में विद्रो हो रहा है, कहीं merit में सैनिक विद्रो कर रहे हैं, कोई एक uniform leadership नहीं थी, planning नहीं थी, funds नहीं थे, इनके बास nationalism की कोई भावना नहीं थी, राश्ट्रवाद की कोई भावना नहीं थी, सब अपने अपने कारण से लड़ रहे थे, कोई अपने बच्चे को राजगंधी पर बिठाने के लिए लड़ रहा था, कोई अपने धर्म के लिए, कोई अपनी Greece को नहीं bite करने के लिए इतने अलग-अलग हैं, तो एक unity के साथ कैसे लड़ाई हो सकती है, अंग्रेजों ने जो डलाउजी के समय में communication lines बिचाई थी, telegraph, railways, इसका इन्हें पूरा फाइदा उठाया, इसका इन्हें बहुत फाइदा हुआ, क्योंकि बंगाल से दिल्ली जैसे एरियास तक armies भेजना क capture कर लिया, तो देश के कई हिस्सों में जो बागी थे, उनका moral down हो गया, कि दिल्ली हाथ से चली गई, तो अब तो क्या है, जब दिल्ली गिर चुगा है, तो एक एक करके सबको गिरना लाज़मी है, 1859 ने आते आते हैं, अगर कहीं थोड़ा बहुत बगावत बची भी थी तो उसको खत्म कर दिया गया, वैसे तो 1858 में ही रिवोल्ट समाप्त हो गया था, जारतर जगे आप यह देखोगे कि 57-58 में रिवोल्ट समाप्त हो गया था, कुछ जगे छिटपुट 1800 तक चीज़ें चली थी, उनको खत्म करके 1859 में अच्छे से East India Company का रूल एस्टाबलि administration पर, अब East India Company हमेशा के लिए यहां से अब 1857 में भारत की क्या परिस्ति थी, पिंग कलर में जितनी भी territories आपको नजार आ रही है, ये सभी British हुकूमत के direct control में थी, कहने को East India Company का राज था लेकिन आपने देखा कि किस प्रकार से successively कानून लाकर British Parliament East India Company के power को कम करती जा रही थी, 1857 के बाद पूरा power East India Company के हाद से छीन लिया गया, लेकिन उस वक्त East India Company के बास भारत का एक काफी बड़ा हिस्सा इनके control में था, जो yellow color के आपको states नजर आ रहे हैं, ये इन पर पूरी तरह से dependent थे, protected states थे, तो राजपुताना, गुजरात, यहां पर निजाम, ये खुद जाकर राज नहीं करना चाते थे, it was a tough terrain, 1857 की क्रांती में इन yellow और green वाले states ने लगबख सभी ने East India Company का साथ दिया, और जो red वाले areas में बगावत हुई थी, उसको suppress करने में इनकी मदद करी, अब 1857 की जो क्रांती है, ये 1858 तक 1858 तक लगबख पूरे देश में control में आ चुकी थी, काबू में आ चुकी थी, जून 1858 तक mostly सब जगे लड़ाई खत्म हो गई थी, सवा साल के आसपास का ये time period था, इसमें British हुकूमत की भारत में जो नीवे थी, वो हिल गई, इनके foundations हिल गए थे, और British Parliament को, British सरकार को ये समझ में आ गया, कि ये बगावत कोई छ एक फर्मान जारी किया, फर्मान यानि कि Queen Victoria's Proclamation of 1858, Queen Victoria कौन थी, Britain की महरानी थी, और Queen Victoria का उस समय record था, सबसे ज़्यादा लंबे समय तक ये रहानी रही थी, 1837 से 1901 में Victoria की death होती है, तो Queen Victoria का राज बहुत लंबा चलाता, लेकिन अभी जो और महरानी है, Queen Elizabeth II, उन्होंने इन Proclamation, यानि कि एक फर्मान जारी किया जाता है, तो Queen Victoria के इस फर्मान को भारत में Announce किया, Governor General of India, Lord Canning ने, Canning ने 1 November 1858 को अलाबाद में एक दर्वार बुलाया, जिसके अंदर Local, राजा, महराजा, नवाब, जिनके साथ इनकी Subsidiary Alliances थी, उनको बुलाया गया, और यहाँ पर Canning न Announce किया कि आज के बाद British हुकूमत भारत में और कोई Territorial Expansion नहीं करेगी, No Further Territorial Expansion, अब भाई साब सचा ही तो यह थी कि Territorial Expansion करोगे, किस तरफ, इधर अफगानिस्तान है, हार गये, इधर हिमालया आ गया, यहाँ पर समुद्रा आ गया, तो कुछ बचा ही नहीं था न बहुत इंपोर्टेंट था, कि जो लोकल राजा हैं, महराजा हैं, उनके साथ अब Doctrine of Laps जैसी बत्तमीजी नहीं करी जाएगी, उनका पूरा सम्मान किया जाएगा, उनको अपना सही स्थान दिया जाएगा, उनको यह पावर होगा कि वो अपना वारिस घोशित कर सके, Doct यह यलो ही रह गई और जो पिंक है वो पिंक रह गई, पिंक का एक्सपांशन नहीं हुआ, अभी तक आपने क्या देखा था कि लगातार 1765 के बाद यह पिंक एरिया बढ़ता जा रहा था, लेकिन अब यह एरिया बढ़ेगा नहीं, अब यह भविश्य में सभी मैप्स में यह वाला एरिया यलो ही रह जाएगा, अब इसके अंदर बदलाव आएंगे भारत की आजादी के बाद, 1947 के बाद इसमें आप चेंजिस देखोगे इस टेरिटरी में, तो अगले 90 साल के लिए भारत का नक्षा फिक्स हो चुका है, आपको याद होगा कि बेंटिक ने सती प्रथा को रोकने के लिए एक कानून बनाया था, उसके बाद विद्वा पुनर विवा करने के लिए एक कानून बनाया गया था, इस प्रकार के धार्मिक मामलों में कोई दखल अंदाजी अब के बाद नहीं दी जाएगी, लेकिन इस पॉइंट को आप याद रठना, ये भारत के समाज को आगे बढ़ने से एक तरह से रोक देगा, अब कोई सोशल रिफॉर्म सरकार की तरफ से नहीं आएगा, जो रिफॉर्म है वो समाज अपने सतर पर सोसाइटल रिफॉर्म से लेकर आएगे, लेकिन सरकार कोई भी इस प्रकार के कानून नहीं बनाएगी, ज next line क्या कहती है equal and impartial protection of law for all तो सब के लिए कानून समान होगा मान लो कोई British व्यक्ति भारत में आकर खून कर देता है यहाँ पर सरकार के लिए काम करता है कोई government officer है वो किसी का खून कर दे और भारतिय व्यक्ति खून कर दे तो दोनों के लिए समान सजा का प्रावधान होगा दोनों के लिए अलग-अलग सजा नहीं होती है अभी तक बहुत सारे case ऐसे थे 1857 के पहले जहां पर भारतिय लोगों के लिए सजा अलग थी अंग्रेज के लिए अलग थी all offices in administration will be open to all the subjects क्या आपको पता है कि कौन सा वो कानून था जिसने civil services को open किया था 1813 वाला था या 1833 वाला charter act था बताइए कमेंट में मुझे अगर यादो तो civil services को भारतिय लोगों के लिए तो open किया जा चुका था लेकिन अब उच्च से उच्च पद पर भारतिय व्यक्ति बैट सकता है आपको याद है कि एक governor general आया था जिसने भारतिय लोगों को हटा दिया था top jobs से उसने कहा था कि भारतिय लोग लायक नहीं है top नौकरी पाने के लिए कौन था वो governor general याद कर लो याद नहीं है तो बैट कर रिवाइस कर लो तो यह थी queen victoria और इन्हों ने एक और बहुत अच्छा काम किया मतलब जो हुकूमत के लिए अच्छा था एक general amnesty दे दी जाती है amnesty का मतलब होता है कि माफी नामा तो एक आम माफी नामा दे दिया गया उन बागी सैनिकों को जिन्हों ने 1857 की करांती में हिस्सा लिया तो चाहे वो कोई सैनिक हो उनकी खुद की आर्मी का चाहे वो कोई feudal lord है कोई maharaja, raja, prince कोई भी है अगर उसने 1857 की करांती में हिस्सा लिया और until and unless उसने किसी व्यक्ति को अपने हाथ से मारा नहीं था, British व्यक्ति को, अगर उसने किसी British soldier या British officer को अपने हाथों से नहीं मारा था तो उसको amnesty दे दी गई, general amnesty मिल गई, इस प्रकार से अवद के जितने भी feudal chiefs थे, बंगाल के जितने भी feudal chiefs थे, उनको उनकी जमीने भी वापिस मिल गई और अराम से जाकर वो रहने लग गए, उनको कोई jail वगेरा नहीं हुई, लेकिन अगर किसी ने British officer की हत्यागरी थी, तो फिर उसे नहीं बक्षा गया अब लेकिन एक बात और है कि देखो जब ये proclamation आया था तब तक, यहाँ पर locally British army ने कई लोगों को तोपों से उड़ा दिया था, बहुत brutally बहुत लोगों को मार कर पेड़ों पर लटका दिया गया था गंगा नदी के किनारे अब भारतिय लोगों के लिए फर्मान जारी करने के बाद British हुकुमत ने अपने खुद के ग्रेबान में जहाका और ये देखा कि हमारी army में ऐसी क्या problem थी जिसके कारण ये बगावत इतनी बड़ी हो गई सबसे पहली चीज इनको समझ में आई कि एक तो हमारे officers की संक्या कम है और हिंदुस्तानी सैनिक जादा थे फौज में अब इन्होंने European troops की संक्या बढ़ा दी कि कहीं एक लाग की army है तो उसमें ratio क्या रहेगा 33,000 होंगे Europeans और 66,000 होंगे भारती है तो ये ratio हमेशा follow किया जाएगा दूसरे areas में 1 is 2 3 होगा तो अगर पंजाब है तो पंजाब में एक लाग की आर्मी में 25,000 European और 75,000 भारती है पहले ratio इस से काफी जादा था भारती सैनिक कर दिया और उसके पास तो पह तो वो कोई भी किला द्वस्त कर सकती थी इसलिए सारी भारती artillery units को बंद कर दिया गया disband कर दिया गया जितने भी senior post है आर्मी में officer level की वो केवल Europeans के लिए reserve रखी गई भारती officers को कभी भी senior post पर नहीं रखा जाएगा उसके बाद licensing act आता है 1857 क इसने क्या करा कि press पर restriction लगा है तो जैसे Metcalf Act था उसके अलावा इसने और कई सारी restriction लगा है कि right to stop publication और circulation of any book, newspaper and printed matter 1857 की बगावत के कारण ना किवल British हुकूमत के अंदर बदलाव हुए बलकि भारत के समाज के ताने बाने में भी हमेशा के लिए कुछ बदलाव आ गए जैसे की सबसे पहले racial bitterness अंग्रेज और हिंदुस्तानी नसले के लोगों के बीच में हमेशा के लिए एक कड़वाहट आ गई जो कड़वाहट है आजादी के बात तक ने गई और मेरे ख्याल से तो आज दिन तक वो मौझूद है दूसरा ब्रिटिश हुकुमत के दिमाग में ये बात हमेशा के लिए बैट गई या घर कर गई के भारतिय लोग जो हैं ये काफी बरबर हैं और इनको रिफॉर्म के माध्यम से हम ठीक नहीं कर सकते इनके अंदर समाजिक क्रांती पढ़ाई की क्रांती ये सब नहीं ला सकते इनको तो बस डंडा समझ में आता है तो they have to be ruled only by force इनको उनके उपर police, army इन सब का डर बिठाय रखो और उसके लिए इन्होंने एक काम और किया कि जो भारतिय समाज में conservative elements थे जो fundamentalist थे, जो feudal rulers थे, उनके साथ अपने संबंद और प्रगार्ड कर लिए इसके पीछे ये भी reason था ना कि जितने भी राजा मारा जाते उन्होंने सबने इनका support किया था तो इनको लगा कि ये ठीक लोग हैं, ये अपने वादे के पक्के हैं, इनके साथ दोस्ती बनाये रखो, और अच्छी दोस्ती बनाये रखो और इनमें से कई conservative elements या fundamentalist लोग ऐसे थे, जो बिलकुल भी समाज में परिवर्तन नहीं चाहते थे और ऐसे लोगों का साथ देकर, बिल्टिश हुकुमत ने भारत के अंदर social reforms की जो speed है, उसको बहुत slow कर दिया मतलब हुए reforms तो ultimately हो गई, किसी भी समाज में reforms को रोका नहीं जा सकता, लेकिन उनकी speed जरूर धीमी पड़ गई इसके कारण भारत की समाजिक तरक्की काफी रुख गई, हमारी scientific technological process रुख गई और industrialization जो हम आज भी करने की कोशिश कर रहे हैं, वो तब पूरी तरह से रुख गया अगला आजादी की पहली जंग के कारण, भारत की जो प्रशासनिंग व्योस्ता है, वो England ने बदल दी अभी तक भारत का जो शासन है, वो on paper East India Company के हाथ में था, हालाकि East India Company की पावर अल्रेडी बहुत कम कर चुके थे दीरे दीरे एक एक कानून लाकर कमपनी को कमजोर किया जा रहा था, और Parliament अपने हाथ में ज्यादा पावर ले रही थी, ब्रिटेन की लेकिन अब उनको बहाना मिल गया कि East India Company को पूरी तरह से दरकिनार कर दिया जाए तो अब administration of India was transferred from East India Company to the crown, crown का मतलब है कि Queen Victoria और उनकी सरकार basically Parliament अब हाला कि ये के वाले एक formality थी, क्योंकि पहले से ही East India Company और British Parliament जो है, वो एक symbiotic relationship में थे East India Company बिना Parliament के support के operate ही नहीं कर सकती थी, याद है न आपको 1773 में क्या घटना करम चला था उस समय से East India Company और Parliament काफी close हो गए थे और East India Company पारलेमेंट में MPs को भेशती थी, उनको fund करती थी, उनको पैसा देकर influence करने की कोशिश करती थी पारलेमेंट बदले में इनने military support देती थी, diplomatic foreign policy चलाने का इनको permission मिल गया था भारत में लेकिन अब समय आ गया था कि East India Company को पूरी तरह से हटा दिया जाए और उसके लिए लाया गया Government of India Act 1858 तो Government of India Act कई सारे आएंगे आगे चलकर लेकिन ये सबसे पहला है तो अब पहली बार इतियास में नाम आ रहा है Government of India Act यानि कि अब भारत के लिए एक सरकार बनेगी और उस सरकार को कौन चलाएगा directly Her Majesty the Queen तो अब रानी खुद तो आकर बैठेगी नहीं दिल्ली में लंडन छोड़के Buckingham Palace छोड़कर Queen Victoria भारत तो नहीं आएगी न यानि कि Royal Family या फिर Regal Rule की जगे जो Vice Captain यहाँ पर काम कर रहा है जो काम देखभाल कर रहा है उसको हम कहते हैं Vice Roy तो अभी तक जो designation थी Governor General वो change होकर officially हो जाएगी Governor General of India and Vice Roy पूरा नाम ये था लेकिन अब हम लोग जब इसको पढ़ते हैं किताबों में आपको किवल Vice Roy मिलेगा जबकि officially पूरी designation ये थी Governor General of India and the Vice Roy ये लेकिन अब Vice Roy ही उसको कहेंगे तो Vice Roy term change हो गया है Lord Canning जो अभी तक Governor General की पद पर थे वो अचानक से बन जाते हैं Vice Roy और he is the direct representative of the British Crown in India अब सब कुछ Vice Roy के नाम पे होगा और Vice Roy किसके नाम पे करेगा रानी के या राजा जो भी अगर भविश्य में होंगे उनके नाम पर Charles Canning he became the first Vice Roy अब इससे एक तो ये double government वाला system खत्म हो गया double government क्या था यादे आपको लंडन में एक board of control और court of director हुआ करता था जो क्या काम करते थे एक का काम था economic policy या फिर अर्थवयस्ता देखना company का दूसरे का काम था political या diplomatic काम देखना अब इन सब को खत्म करके एक नया office या नया मंत्राले बनाया गया जिसका नाम था Secretary of State for India अब ये Secretary of State वाली जो terminology है या आपने US में काफी सुनी होगी वहाँ पर मंत्रियों को Secretary of State कहा जाता है तो इसी प्रकार से यहाँ पर एक नया मंत्राले बनाया जाता है लंडन में जो भारत के मामलों को संभालेगा तो Secretary of State for India is basically a minister who is handling India तो भारतियों मामलों के मंत्री बनाया गया और भारतियों मामलों का मंत्राले बनाया गया जिसका official नाम था Secretary of State for India and this person was a member of the British cabinet तो British cabinet में ये थे और बहुत important post होती थी ये बाद में तो मलाईदार post भी थी और important भी हो गई थी He had the complete authority and control over Indian administration तो अब जो भी निर्डे लिये जाएंगे वो इस मंत्री के द्वारा लिये जाएंगे and Secretary of State was responsible to the British Parliament अगर भारत में कुछ भी गड़बड होती है मान लो कल को एक और बगावत हो जाती है तो British Parliament इस Secretary of State को बुलाकर इससे जवाब पूछे की इसको तलब किया जाएगा तो इसलिए इस पर काफी responsibility का काम है Secretary of State की मदद करने के लिए एक 15 सदस्यों की Council बनाएगी जिसका नाम दिया गया Council of India Council of India में 8 सदस्य Crown के द्वारा पॉइंट के जा रहें यानि कि Britain की महरानी के द्वारा साथ East India Company के Directors के द्वारा Council of India एक advisory body है यानि कि इसके द्वारा कही गई बात Secretary of State को मानना ज़रूरी नहीं है और Secretary of State इस council का chairman है तो he is the chairman of the council and जब वो council में बैठेगा तब उसको कहा जाएगा Secretary of State in council और ये एक corporate body की तरह बनाई गई यानि कि जो council है it was like a corporate body जिसको कोई भी sue कर सकता है उस पर case कर सकता है इंडिया और England दोनों में तो ये एक corporate body की तरह है लेकिन याद रखना Secretary of State जो है ये कोई corporate body नहीं है Secretary of State एक मंत्री है एक मंत्राले है जो British cabinet का सदस्य बनेगा Secretary of State Charles Wood यादे आपको Woods Dispatch 1854 ये वही Charles Wood है जिनको पढ़ाई लिखाएगी बहुत पढ़ी थी भारत में इन्होंने वो 3-tier वाला system बताया था तो Charles Wood जिनको Lord Halifax भी कहा जाता है ये इनकी उपादी थी ये पहले Secretary of State for India बनते हैं याद रख लेना कभी पूछा जा सकता है Prelims Point of View से important information है जानकारी है अब उदर लंडन में तो 15 सदस्यों की council बना दी यहाँ कलकत्ता में Viceroy की मदद करने के लिए क्या होगा यहाँ पर भी एक Executive Council बनेगी जिसमें 4 सदस्यों होंगे इन सदस्यों का काम क्या है कि एक तो यह अलग-अलग department को lead करेंगे और दूजरा Viceroy को officially advise देंगे उसके advisor है और यह जो department head करने वाली बात है यह आप देख रहे हो portfolio की तरफ हम बढ़ रहे हैं आज की जमाने में क्या होता है कि सारे मंत्री हैं वो सारा काम नहीं देखते अगर ग्रह मंत्री है तो वो केवल ग्रह विभाग का काम देखेगा विदेश मंत्री केवल विदेश विभाग का काम देखेगा उसी प्रकार से यहाँ पर भी portfolio बनाय जा रहे हैं कि उसका supervision England से हो लेकिन जो भारत में ground level पर system था यानि कि नीचे के level का system में उसमें कोई बदलाव नहीं किया गया जो सारा बदलाव है वो top level पर हो रहा है अब देख रहे हो vice roy यानि कि जो भारत में highest authority है British लोगों की वहां से उपर change हो रहे है London में vice roy के level पर vice roy की executive council जो ground level पर काम ह वहां पर कुछ भी नहीं हुआ है ना तो कोई revenue system बदला गया ना ही कोई police system ना ही कोई judiciary ना कोई अन्यक प्रकार का system बदला गया अब यह सब जब गटना करम चल रहा था जब first war of independence चल रहा था उस वक्ट भारत में governor general था Charles Canning, Canning बाद में vice roy of India भी बन गया अब ऐसा लग रहा गया यानि British media ने डलाउजी के खिलाफ रोज editorial लिखे वो बिचारा घर में बैठ के पढ़ता होगा कि मैं वहां 8 साल विकास करके आया और मुझे बदले में क्या मिला एडिटोरियल्स इधर Charles Canning को माना गया कि चलो यह तो नया नया बंदा आया था इसकी क्या गलती 1857 में कर इसके नितरतों में 1858 तक पूरी दरा से बगावत कंट्रोल में आ चुकी थी जब कि कुछ महीने ऐसे थे शुरुवाती 3-4 महीने ऐसे थे जब ब्रिटिश प्रेस को यह लगने लगा था कि भारत हाथ से गया चार्ल्स कैनिंग ने डॉक्टर राइन ओफ लैप्स को अफीशली वापिस ले लिया कैनिंग के कारेकाल में एक और इंट्रेस्टिंग घटना हुई थी वाइट म्यूटीनी अब आप सोच रहे हो कि एक तो यह वाली म्यूटीनी हमने पड़ी अब यह और कौन सी है 1859 की म्यूटीनी तो इसके बारे में आपको कुछ याद रखने की जरूत नहीं है बस इतना सा याद रखना कि वो जो सेना में बदलाव किये थे न उसमें क्या था कि कुछ टुकडियां East India Company की हुआ करती जिसमें Europeans को यह लोग hire करते थे जरूरी नहीं है कि वो लोग England के हो दूसरे देशों के भी हो सकते थे तो इसके बाद यानि कि आजादी की पहली जंग के बाद इन्होंने जब आर्मी में reforms किये तो इन टुकडियों को merge कर दिया British Army की टुकडियों के साथ तो इन लोगोंने बगावत कर दी इनके भत्ते बत्ते कम कर दिये थे तो इन्होंने का हम नहीं करेंगे तो इनको बोला रवाना हो जाओ आज क्या आज निकलो और सबको भेज दिया था घर 10,000 officers थे 10,000 troops थे 10,000 European troops थे जिनको कहा कि घर चले जाओ इनको सबका बोरिया विस्तर पैक करवा के चार्ल्स कैनिंग ने रवाना कर दिया था जहाजों पे बिठा कर कैनिंग के समयकाल में जो आपको चीज याद रखनी है वो ये कि Criminal Procedure Code CRPC Indian Penal Code IPC ये दोनों कैनिंग के समयकाल में लाए गए इनके बारे में बाते कब होनी शुरू होगी थी बेंटिक के कारेकाल में 1820 में 1830 में लेकिन लागू कब होते हैं ये चार्ल्स कैनिंग के कारेकाल के दोरान पुलिस कमिशन का गठन किया गया जिसने इंडिन पुलिस आक्ट 1861 बनाया इस कमिशन ने जो सुझाव दिये उनमें से कई आज भी फॉलो होते हैं पहला सुझाव यह था कि हर गाओं में एक civil constable होगा जो बेसिकली एक village चौकिदार की तरह है या watchman की तरह है उसका खर्चा गाओं वाले ही देते थे लेकिन अब इसका role थोड़ा सा formalize किया गया उसके बाद inspector general की पदवी बनाए गई कि एक province को जो police officer lead करेगा वो inspector general deputy inspector general DIG would head a range, SP would be heading a district तो ये वाली जो पदवी हैं ये सब हम आज भी follow करते हैं और ये system काफी successful रहा था इसने भारत में डेकोईटी ठगी इन सब को पूरी तरह से बन कर दिया लेकिन ये police भारती लोगों के प्रती साहनुभूती नहीं रखती थी और बाद में national movement के दौरान police का इस्तमाल crackdown करने के लिए काफी इस्तमाल किया गया अब बात करते हैं Indian councils act 1861 की तो देखो 1858 में जो बदलाव लाए गए थे वो इतने बड़े स्तर के बदलाव नहीं थे मैं आपको बताया ना कि local level पर तो कुछ भी change नहीं हुआ तो 2-3 साल के अंदर ये demand आ गई थी कि हम गवर्नेंस में कुछ ना कुछ बदलाव करना पड़ेगा तो इसलिए Indian councils act 1861 पास किया जाता है इसमें सबसे पहला काम तो यह किया कि वाइस रॉय की executive council में जो 58 वाले कानून ने 4 member तेह किये थे वो बढ़ा कर 5 कर दिये गए अब वाइस रॉय प्लस 5 टोटल कितने 6 member हैं ब पावर चीन ली गई कि तुम 3 member भी अपॉइंट करोगे फिर इस कानून में delegation का काम शुरू होता है या फिर portfolio system लागू किया जाता है portfolio जो है यह भारत के प्रशासन में आज भी इस्तमाल होता है आज भी हम portfolio's allot करते हैं मंत्रियों को मंत्रा ले दिये जाते हैं तो यह system canning न के member थे पाँच इन में से किसी को बोला गया कि आप defense का काम देखिये एक को कहा गया कि आप railways का काम देखिये तो इनको particular departments संभला दिये गए और उन departments का काम इनको देखने को कहा गया Under this system a member of the Viceroy's council was made in charge of one or more departments and was authorized to issue final orders on behalf of the council on the matters of his department अगला प्रावधान था Viceroy की शक्ती से संबंदित Viceroy को यह power दी गई कि आप चाहें और अगर Viceroy चाहें तो इन 5 members के अलावा कुछ additional members को भी add कर सकता है जोड सकता है अपनी council में तो अगर यह चाहें तो 6 से 12 members हो सकते हैं तो council 11 लोगों की भी हो सकती है और council maximum 5 plus 12 17 लोगों की भी हो सकती है तो Canning ने 6 लोगों को additionally join किया और यह भी एक प्रावधान था कि इन 6 में से कम से कम आधे हिंदुस्तानी होने चाहिए यहनि कि अगर 12 appoint करते हो तो 6 हिंदुस्तानी हो अगर 6 appoint करते हो तो फिर 3 हिंदुस्तानी होने चाहिए 1862 से लेकर 1892 तक total 45 Indians को इस council में as additional non-official member add किया गया additional क्योंके यह अतिरिक्त है additional है non-official क्योंके इनका officially appointment लंडन से नहीं हुआ है इनका appointment वाइस रोय नहीं किया गया है और यह जाहतर feudal lords थे जमिंदार्स थे या फिर प्रिंसली स्टेट्स के राजा महराजा थे इनी लोगों को यहाँ पर जगे मिली आम आदमी को यहाँ पर जगे नहीं मिली थी हाला कि दीरे दीरे 1880 आते आते यहाँ पर कुछ lawyer, magistrate, journalist और बड़े व्यापारी जैसे लोग भी जुढने लग गए थे इस council में लेगिन शुरुवाती सालों में तो किवल राजा और महराजा ही थे अगर यह राजा महराजा उस meeting में होते भी थे तो इनको कुछ बोलने नहीं दिया जाता था जो भी काम है वो सारा जो main members हैं जो 5 original members हैं वो ही करते थे इन additional members को कोई खास काम नहीं दिया जाता था उनको किवल वहाँ बिठा के रखते थे their work was strictly limited to legislation उनको कोई भी executive मामले में तो दखल अंदाजी देने ही नहीं दी जाती थी यानि उनसे कभी नहीं पूछा जाएगा कि defense में क्या करना चाहिए armies को कहां बेजना चाहिए उनसे बस कानून बनाते समय एक सहमत ही ले ली जाती थी so they did not possess the powers of administration and finance लेकिन इस कानून को ये शरे जाता है कि इसने भारत में सबसे पहले representative institutions की शुरूआत करी representative institution का क्या मतलब है कोई ऐसी संस्ता जहां पर लोगों के नुमाइंदे जा रहे है अब हाला कि ये राजा माराजा थे लेकिन थे तो भारती लोगों के नुमाइंदे तो चाहे कितना ही कम involvement क्यों न हो कम से कम involvement तो है जो देश के लिए कानून बनेंगे उनमें कम से कम कुछ भारतीय लोग तो होंगे तो जब 1862 में पहली बार canning ने तीन भारतीय members को जोड़ा था तो उनके नाम exams में directly पूछ लेते हैं तो याद रखेगा राजा ओफ बनारस, महराजा ओफ पटियाला और सर दिनकर राओ ये दिवान थे ग्वालियर राज्य के कुल विलाकर आप देखोगे कि सारे बड़े बड़े लोग है राजा, महराजा, संब्रांत वर्ग के लोग है आम आदमियों को यहाँ पर कोई जगे नहीं दी गई थी अगला प्रावदान था कि वाइसरोय को काफी powers दिये गए कि जिससे वो council के day to day कारे को manage कर सके easily वाइसरोय को काफी अच्छी powers थी वाइसरोय को ordinance issue करने की भी power थी ये भी काफी important है ordinance issue करने का power पहली बार भारत में 1861 के Indian Councils Act से लाय जाता है तो अगर legislative council की meeting नहीं हो सकती तो वाइसरोय के अपनी शक्तियों का इस्तमाल करते हुए सीधे तोर पर कोई ordinance issue कर सकता था और इस प्रकार का ordinance 6 महीने के लिए लागू होगा और उसके बाद इसको council में अपरूव करवाना जरूरी है फिर इस कानून ने Bombay और मदरास Presidencies को कुछ power दिये तो decentralization हो रहा है हाँ पर मदरास बॉम्बे के power पहले खीचकर Calcutta को दिये जा रहे थे लेकिन अब पहली बार decentralize होता है power Vice-Roy के पास यह अधिकार थे कि वो जब चाहे नए provinces बना सकता है जोड सकता है, divide कर सकता है कोई भी alteration वो कर सकता है और इस power का इस्तमाल आगे चलकर किस ने किया था? करजन ने करजन ने इसका इस्तमाल करके बंगाल को विभाजित कर दिया था Vice-Roy के पास यह भी power थे कि वो राज्जो में, I'm sorry, Presidencies में जैसे Bombay, Madras, यहाँ पर Left-Nate Governors को Appoint कर सकता था Financial Decentralization introduced किया गया इसका क्या मतलब है? कि Bombay और Madras जैसी Presidencies को यह अधिकार मिले कि वो अपने Finances खुद संभाल सके Local Taxation, Local Taxes को लागू कर सके अपने Budget को पेश कर सके और उसको Balance कर सके तो उनको केंदर सरकार, यानि कलकता से तो Grant मिलेगा ही मिलेगा उसके अलावा अगर उनको लगता है कि पैसे की कमी है तो वो Local Tax लागा के उसको पूरा कर सकते हैं इससे Local Finance की शुरुआत होती है तो इस Decentralization की आवशकता क्यों थी देखो इतनी सारी लड़ाई यहां लड़ लड़के सरकार के खर्चे काफी बढ़ गए थे बिडिश सरकार के तो Financial Difficulties जो थी वो Overcentralization की कारण भी कुछ हद तक थी तो Decentralization की सकता आवशकता थी उसके बाद Civic Immunities की बात करें तो योरोप के कई देशों में अब इतनी तरक्की हो चुकी थी यह Civic Immunities हैं, सडके हैं, बिजली, पानी यह सब था तो यहां पर भी कुछ लोग सोच रहे थे कि भारत में भी ऐसा अगर करेंगे तो उसके लिए Decentralization चाहिए अगर Bombay शहर में lights लगानी है, अच्छी सडके बनानी है तो उसके लिए बार-बार पैसा मागने कलकता नहीं जा सकते Bombay के पास यह budget होना चाहिए राष्ट्रवाद जैसे देसे जन्मन ले रहा था तो Bengal में उसकी जड़ें जमती जा रही थी तो अंग्रेजों को लगने लगा था कि सारा focus हम Bengal पर ना रखें हो सकता है कि कलको Bengal हमारे हाथ से चला जाए तो फिर इसलिए हमें दूसरे राज्यों को decentralized power देना जरूरी है British wanted to restrict the Indian National Movement by involving a few Indians in politics appeasement, उनको लगता था कि अगर तीन लोगों को भी हम शामिल कर लेंगे additional members के तौर पर तो भी भारतिया लोग खुश हो जाएंगे इनको आगे कुछ देने की जरूरती इस lollipop से एक खुश हो जाएंगे और local taxes बढ़ाने की इनको बहुत जरूरती क्योंकि इनके पास पैसे की पिछले लेक्चर में लास्ट वाइसरोय या गवर्णर जनरल जिसको हमने डिसकस किया था उसका नाम था लॉर्ड कैनिंग तो कैनिंग पहले गवर्णर जनरल था लेकिन बाद में 1858 में उसका designation चेंज करके वाइसरोय कर दिया गया तो 1862 में कैनिंग को वापस बुला लिया जाता है और उसकी जगे भेजा जाता है जेम्स ब्रूस को लेकिन इसको जेम्स ब्रूस के नाम से कोई नहीं जानता इसको बस अलजिन कहते हैं और क्यूंकि अब 1860 की दशक तक कैमरा का आविशकार हो चुका है कैमरा थोड़ा बहुत पॉपिलर हो चुका है तो आज के बाद आपको जो भी वाइसरोय के नाम मैं लूँगा उनके आपको फोटोग्राफ देखने को मिलेंगे पहले क्या होता था पेंटिंग दिखा रहा था मैं अभी तक अब आपको से important घटना क्या होती है Supreme Court और सदर अदालतों को merge करके तीन नए High Court बना दिये जाते हैं Calcutta, Bombay और Madras High Court आपको यादे सदर अदालत किसने बनाई थी याद गरो कौन सा था, Cornwallis था Hastings था, Bentic था, किसने बनाया था फटा-फट कमेंट में मुझे बता दो, मुझे आंसर चाहिए इसका, सदर अदालत और Supreme Court को इसने merge करके तीन नए High Court बनाएं, इसके कारेकाल में अफगानिस्तान में एक policy फॉलो करी गई ब्रिटिश सरकार के द्वारा Masterly Inactivity, यानि कि हम इतने बड़े Master Blaster है कि हम कुछ नहीं करेंगे Inactive रहेंगे, अफगानिस्तान में जो हो रहा है होने दो, ये policy ultimately काम नहीं करी इनके लिए, second Anglo-Afghan War होगा, मैं तीनो Anglo-Afghan War एक अलग lecture में डिसकस कर लूँगा, अभी मैंने उनको detail में डिसकस नहीं क्या है, first Anglo-Afghan War के बारे में फिर भी मैंने आपको थोड़ा बहुत बता दिया था second और third के बारे में भी हम पढ़ेंगे लेकिन तीनों को एक साथ combine करके मैं पढ़ाऊंगा अगली याद रखने लाए घटना है Anglo-Bhutan War, तो पांच महीने चली इस लड़ाई में भुटान की हार होती है अंग्रेजों और भुटान के बीच में क्या relation था? देखो 18th century के समय से ही इनके बीच में व्यापारिक relations थे, दोनों एक दूसरे के साथ trade करते थे और कुछ एरियास में भुटान ने, especially जो foothills वाला region है, हिमाले के नीचे ये वाला जिसको द्वार region कहा जाता है यहाँ पर British supremacy इन्होंने मान ली थी, यह area पहले भुटान के control में हुआ करता था, यहाँ से भुटान tax वगेरा collect करता था और यहाँ पर British को अपनी हुकूमत जमानी लेकिन 1826 में जब Assam इनके पास आया, तब यह थोड़े यहाँ पर powerfully exert करने लगए अपना रोल और इस प्रकार से ultimately भुटान और East India Company आ जाते हैं conflict में, लेकिन फिर 1857 की करांती आ गई, तो England का ध्यान थोड़ा सा भुटान से हट गया Finally, 1864 में जाकर क्या होता है कि इनके बीच में लड़ाई होती है लड़ाई का कारण वगेरा इतना कभी पूछा नहीं जाता है simple सा है, भुटान में एक civil war चला था उनके आपस में dynasties में, वहाँ पर जब शान्ती हुई, तो अंग्रेजों ने अपनी तरफ से एक peace mission भेजा कि चलो जो भी नए राजा है उनसे बातवात कर लिते हैं, तो Ashley Eden को भेजा गया लेकिन भुटान में जो वो नए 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 राजा बने थे उन्होंने इनको भगा दिया कि हमें कोई peace treaty नहीं चाहिए और भागो यहां से, तुमें तो हम पहाडों से नीचे उतार देंगे तो जब Ashley Eden वापस आया, रोते-रोते, तो इसने आकर Lawrence को कहा कि Sir Lawrence हमारी तो बेज़ती हो गई है, बदला लेना पड़ेगा Lawrence ने क्या कहा, कि देखो पहले से ही हमने आधा दुवार तो अपने कबजे में ले रखा है, असाम दुवार वाला रीजन, यानि कि देखो जो आज असाम के पास वाला है न, वो सब असाम दुवार क्या लाता है अब बस बंगाल दुवार भी ले लेते हैं, आओ चलो चलते हैं लड़ाई पर, तो ब्रिटन ने भुटान पर लड़ाई डिकलेर कर दी, लड़ाई में भुटान की आर्मी हार जाती है क्योंकि इनके पास modern weapons नहीं थे, और अराम से East India Company, अब स्वरी, East India Company नहीं है, अब तो British Government है British Government जीत जाती है, और भुटान को, ये एक, भुटान से संधी साइं कर लेते हैं और कहते हैं कि ये दुवार रीजन अब हमारा तो आज भी जो रीजन है, ये भारत के लिए बहुत ही strategic है, ये सब तो आपको पता ही होगा कुच बिहार, जलपाई, गुड़ी, ये सारे जो district है, ये दुवार रीजन में आते हैं तो यहाँ पर चाय के बहुत सारे बागान है, अंग्रेज होने आगे चलकर यहाँ पर चाय बागान establish किये, अच्छा, अंग्लो-भुटान वार के खत्मों ने पर होती है, ट्रीटी ओफ सिंचुला और इसके द्वारा भुटान ने द्वार्स और कूज बिहार वाला जो ये पूरा रीजन ने हमेशा के लिए British government को दे दिया, और दोनों के बीच में diplomatic relations establish हो जाते हैं तो पहले trade relations थे, लेकिन direct suzerainty नहीं थी, भुटान के उपर एक अबजा नहीं करना चाते थे अंग्रेज, in fact इन्होंने कभी नहीं किया, because Himalayan kingdom है, directly Tibet के या फिर आगे चाइना के conflict में क्यों आना है तो इन्होंने एक buffer की तरह भुटान को और नेपाल को use किया 1864 में Lawrence के कारिकाल में ही, पहली बार local bodies बनती हैं, municipalities होती हैं और इन में कुछ nominated members हैं, और बाकी district magistrate इनको head कर रहे हैं, तो यहाँ पर चुनाव अगरा नहीं हो रहे हैं, nominated का मतलब है, कि जो British अफसर हैं, उनी में से किसी को nominate किया जा रहा है, इन local bodies या municipalities में तो अंग्रेज़ों को अचानक local bodies बनाने का क्यों विचार आया, क्योंकि इनके पास, केंद सरकार के पास पैसे नहीं थे, overcentralization के कारण, लड़ाईयां लडने के कारण, 1857 के विधरो के कारण, इनके पैसों की बहुत इनको तंगी आ गई थी, England में जो सरकार है, London में, वो क अधाम हो जाएंगे, एक तो civic immunity भी देदेंगे, यानि के लोगों को सड़क, बिजली, इस तरह की basic सुधाय भी मिलेगी, क्योंकि यूरोप में भी मिलनी शुरू हो गई थी, तो यहां पे भी जो Bombay, Calcutta जैसे शेहरों में लोग रहते थे, वो demand कर रहे थे, कि हमें भी लगाने और दूसरे अनने काम शुरू होते हैं, during the time of Lawrence, और अब भारत में क्या है कि थोड़ा सा राष्ट्रवाद nationalism की भावनाय आने लगी थी, तो इसलिए सरकार को भी लगा कि government की ये duty है कि हम यहाँ पर थोड़ा बहुत development करें, ऐसा नहीं कि कि इनका शोशन करते रो, कुछ भारतिया लोगों को भी धीरे धीरे इसमें nominated members में जगे देनी हम शुरू कर देंगे, appeasement कर देंगे, यानि कि 10 में से 2 लोगों को खुश रगो, बाकी के 8 बली दुखी रहें, और local tax ये सबसे बड़ा reason था, फिर 1867 में registration act आता है, जो press से संबंदित था, इसने Metcalf act को regulation था, लेकिन restriction नहीं था, press को रोका नहीं जा रहा था, किवल उसके उपर कुछ restriction लगाये गए थे, उसको regulate किया गया था, लेकिन आप registration act में क्या था, कि हर किताब या newspaper को ये चापना ज़रूरी था, कि publisher कौन है, कहां पर publish हो रही है, पूरी details चापनी ज़रूरी है, ये in fact आ भीने के अंदर-अंदर, अगर उनको कुछ आपति जनक लगेगा, तो वो उसको हटा भी सकते हैं circulation से, अगला viceroy है Richard Burke, who was the 6th Earl of Mayo, या फिर इसको Lord Mayo के नाम से ही जानते हैं, Earl, Duke, ये सब क्या होते हैं, याद है आपको, बताया था मैंने एक lecture में, तो Mayo का कारेकाल है 69 से 72 तक इसका कारेकाल छोटा इसलिए रह गया क्योंकि इसकी हत्यागर्दी गई थी, ये अक्यला viceroy है जिसकी पद पर रहते हुए किसी ने हत्यागर्दी थी, he was assassinated when he was the viceroy of India, तो इसने सबसे महत्वपून काम ये शुरू किया कि भारत में financial decentralization शुरू किया, तो प्रशासन में जो decentralization का काम शुरू हुआ था, मेयो के आने के पहले, उसको इसने काफी आगे बढ़ाया और financially decentralize करना शुरू किया, भारत के इतियास में पहली बार एक census होता है, 1871 में, हाला कि ये पूरा census नहीं था, इसलिए first full census 1881 वाले को का जाता है, लेकिन ये भी इसकी एक important उपलब् तो इन्हों ने बनाया एक तो अजमेर में मेयो कॉलेज और एक बनाया काठियावाड में राजकोट कॉलेज, तो ये दोनों जो स्कूल्स है, इनका primary काम ये था कि जो राजा महराजाओं के बच्चे हैं, या जो बड़े-बड़े nobles के बच्चे हैं, उनको यहाँ पर educate किय इनका लक्ष था कि इंग्लैंड में एक कॉलेज है, इसका नाम है इटन, तो इटन कॉलेज जो है, वहाँ पर फेमस है, कि इसमें केवल वो ड्यूक और अर्ल के बच्चे पढ़ते हैं, और अलगी तरह की वहाँ पर ज्यान मिलता है उनको, तो इसी प्रकार का ज्यान इसमें के बनवाने शुरू कर दिये थे, हाला कि इसकी मृत्यू के बात बनकर पूरा हुआ था, मेयो कॉलेज अजमेर वादा तो 1875 में इनॉगरेट हुआ था, ठीक है, जब तक मेयो की डेथ हो गई थी, तो इसका लक्षे यह था कि जो अपर क्लास है, अफिर जो प्रिंसेज है, राजा महाराजा है, उनके बच्चे थोड़ी अंग्रेजों वाली एजुकेशन हासल करें, वो भी इंग्लिश भाषा में, संस्कृत फार्सी में नहीं, फिर इसने स्टा कमाई होती थी, वो भी उन कंपनियों की जेब में जाता था, लेकिन मेयो ने इस सिस्टम बदला, कहा कि सारी रेलवे लाइन्स, ब्रिटिश शरकार चलाएगी, ब्रिटिश गवर्मेंट ओन्ड एन और, 1872 में मेयो अंडमान निकोबार के एक दौरे पर था, वहाँ पर जो तो फिर उसको जेल दे दी गई, सजाय काला पानी की सजा दे दी गई थी, तो वो काफी नारास था, उसने देखा कि वाइसरोय आया हुआ है जेल में, उसने वाइसरोय को चाकू मार दिया, तो शेर अली अफरीदी ने लॉड मेयो का कतल कर दिया, और ये काफी शौकिंग पूरे ब्रिटिश एंपायर में इसके कारण एकदम से, आप समझ रहे हैं कि वाइसरोय का कतल, कितनी बड़ी बात है, he was the head of the entire British India, खेर उसके बाद ये लोग थोड़े security को लेकर strict हो गए थे भविश्य में, बाकी पहले कोई security हुआ नहीं करती थी, in fact आजादी के बाद भी आप देखोगे, तो कई जो बड़े नेता हैं, जैसे चीफ मिनिस्टर वगएरा की इतनी security नहीं हुआ करती थी, किवल प्राइम मिनिस्टर, प्रेजिटेंट इनकी इतनी security थी, जो दूसरे नेता है, MP, MLA तो बिना security के घुमा करते थे बहुत सालों तक, अजादी के बाद, मेयो ने provincial governments को काफी फायदा दिया, provincial governments को, यानि bomb mayor presidency, madras presidency, इनको ये कहा गया, कि जो केंदर का budget होगा, उसमें आपके लिए हम कुछ पैसा fix कर देंगे, और उन पैसों से आप police, jail, education, medical services, roads, ये सब बनाने का काम कर लेना, अब provincial governments जो हैं, ये इन services को जैसे चाहें, वैसे वो develop क कर सकती थी, अगर उनने लगता है कि jail में जादा पैसा डालने की ज़रूत है, या फिर जादा सड़के बनाने की ज़रूत है, तो उस अनुसार उस पैसे को खर्च कर सकते थे, उनको थोड़ी सी freedom दे दी गई, मेयो, local government के लिए इतना जादा active था कि उसने एक वाक्य कहा था जिसको आज हम मेयो's resolution बोलते हैं, इस resolution में इसने एक कहा था कि local interest, supervision and care are necessary for success in management of funds devoted to education, sanitation, medical relief and local public works, कुल मिलाकर अगर आपको शिक्षा या फिर health facilities इस तरह की सुविधाय देनी हैं लोगों को, तो उसके लिए local interest होना चीए, local सरकार का interest होना चीए, और local star पर उसका निरिक्षन जरूरी है, कुल मिलाकर ये local provinces को government को काफी बढ़ावाद देता था, तो Bengal, Madras, North Western province, इन सब provincial governments में Municipal Act passed किये गए, तो इन्होंने अपने अपने शहरों में municipalities को बनाना शुरू किया, और central और provincial finances को पूरी तरह से bifurcate कर दिया गया, during Mayo's time period, अगला वाइसरा है Northbrook, Northbrook का कारेकाल भी कोई खास important नहीं है, इसके कारेकाल में बस दो-तीन important गटना है होई थी, जो एक line में जा सकती है, पहला Prince of Wales की visit, अच्छा Prince of Wales कौन होता है यह जान लो, जो भी Britain में राजा या रानी होती है, उसका जो सबसे बड़ा बेटा होता है, यानि कि गदी का अगला वारिस, he is called the Prince of Wales, तो यह एक hereditary title है, जिसे आज की समय में Prince of Wales कौन है, Prince Charles, because he is the son of Queen Elizabeth II, उस समय में Queen Victoria क जो सबसे बड़ा बेटा था, वो था Prince of Wales, नाम मुझे उसका याद नहीं है, कौन सा होगा, George V होगा, ठीक है, नहीं, George V नहीं, George IV होगा, George IV होगा, George IV जो आगे चलके George IV बन गया था, he was the Prince of Wales at that time, तो अब देखो, भारत में Queen Victoria तो आएंगी नहीं, Queen Victoria अलड़ी इस समय 60 साल के आस-पास उनकी उम्रत थी, तो Queen Victoria का तो आने का कोई सवाल नहीं है, तो ऐसे में क्या है कि Prince of Wales, यानि कि Rani के बेटे को खुद भेजा गया, तो यह काफी बड़ी विजट थी, Prince of Wales आयते भारत, और पूरे British हुकूमत में, Britain के राजा खुद भारत केवल एक बार आयते, 1911 का जो दिल्ली दरबार है, उस समय बिटेन का राजा भारत आयता, उसके अलावा कभी कोई राजा भारत नहीं आया, या तो वो अपने बच्चों को भेज देते थे, Prince of Wales को या फिर अपने किसी भतीचे-भतीचे को भेज देते थे, तो इसी से वो Crown representative भेज दिया जाता था, ख important for us, कभी पूछा नहीं जाता है, KUKA movement पंजाब में इसनके कारेकाल में शुरू होता है, KUKA movement को मैं आगे social reform movements के दौरान पढ़ा दूँगा, next is Litton, Litton का कारेकाल थोड़ा हमारे लिए important है, Litton जो है, ये 76 से 80 के बीच में 4 साल के लिए था, लेकिन इसके time period में कई important घट by the time 1877 आता है, तो वैसे 1858 में भी एक दर्वार लगाया गया था, कहाँ? अलाबाद में, लेकिन वहाँ पर इतने जादा राजा महाराजा नहीं थे, बहुत कम थे आसपास वालों को बिलाया था, लेकिन दिल्ली दर्वार में तो इन्होंने दूर दरास से, चाहे वो मैसू और इतना बड़ा दर्वार लगा था, ये सारे दर्वार दिल्ली में लगते कहां थे, दिल्ली में जो लोग रहते हैं, उनको मैं बताता हूँ, मुकरबा चौक पता है आपको, मुकरबा चौक के पास में एक बहुत बड़ा मैदान है, उसका नाम है कोरोनेशन ग्राउंड वहाँ पर ये दर्वार लगा करते थे, बहुत बड़ा ग्राउंड है आज भी, उस समय तो और बड़ा हुआ होगा, क्योंकि वहाँ एंक्रूश्मेंट्स वगेरा नहीं थे, तो वहाँ पर ये सारे दर्वार लगते थे, इस दर्वार में आप देखो, यहाँ पर ये पेश करते थे और उनकी परेड वगेरा होती थी, तो इस दर्वार की खासियत ये थी, कि क्वीन विक्टोरिया को एक नई उपादी दी जाती है, अब वैसी क्वीन एक विक्टोरिया, इंग्लैंड की तोर महरानी थी, लेकिन उनको इम्प्रेस करने के लिए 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 ल लेटर ने का चलो महरानी को थोड़ा इम्प्रेस करते हैं, तो महरानी को प्रोक्लेम किया गया, महरानी को नई उपादी दी गई, क्वीन एम्प्रेस ओफ इंडिया, आप ना किवल इंग्लैंड की, बलकि भारत की महरानी है, और आपका टाइटल होगा कैसरे हिंद, अब ये काईजर, ये सब जो हैंगरन शब्द हैं, थीक है, सीजर, काईजर, ये सब एक ही रूट से आते हैं, लाटिन शब्द हैं, वहाँ से आयें, काईजर का मतलब होता है, basically ruler, याद है ना, जर्मनी का काईजर विलहम, या फिर रस्या में क्या होता है, जार, ये सब उसी दर्बार लगाए गए थे और तीनों ही important है, exam में पूछे जा सकते हैं, prelims point of view से काफी महत्वपूंट जानकारी है यह, तो इसको एक साथ पढ़ लो और याद रख लो, 1877 में पहली बार दिल्ली दर्बार लगा था, महरानी कौन थी या, ब्रिटन में ruler कौन था, Queen Victoria, भारत मे वाइसरोय कौन था, Lytton, ये भी नाम याद रखने हैं आपको, second दर्बार लगा था 1903 में, उस समय ब्रिटन में राजा कौन था, King Edward VII और Queen Alexandra, यहाँ पर लगवाने वाला वाइसरोय कौन था दर्बार, Karzan, ये भी एक अलगी character था, 1911 में तीसरा और आखरी दिल्ली दर्बार लगता है, उस वक्त राजा कौन था, King George पंचंग, King George V और Queen Mary, और ये एकलोता दर्बार था, जहाँ पर खुद राजा personally आया था, King George V came to India, Harding उस समय वाइसरोय था, और George V was the only ruler who ever visited India, अच्छा मैंने आपको भी कुछ मिनिट पहले Prince of Wales बता दिया था, George राइट, George नहीं था, Queen Victoria का सबसे बड़ा बेटा ये था, Edward VII, he was the Prince of Wales, ठीक है, I'm sorry, अब मैं कहां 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 के याद रखू, मैं लब England के भी राजा, Prince, ये सब याद नहीं रहते हैं, कभी-कभी confused हो जाते हैं हम भी, तो Edward VII was the Prince of Wales, उसके बाद George V, और आगे आपको कहानी पता ही है, George VI, Edward VIII, बहुत was held for, किसके लिए organize कराया गया था, King Edward VII के लिए, was held by Lord Karzan, was Edward VII present in India, no, दिल्ली में खुद वो नहीं आया था, किवल George V और Queen Mary actually में आये थे, दिल्ली में, capital-apital shift किया था, बहुत सारी घोशना है हुई थी, आगे पढ़ेंगे, आने वाले हैं कुछ लेक्चर, थोड़ी लेक्च करना शुरू कर दिया, decentralization of finance, जो Mayo ने शुरू किया था, उसको इसने और आगे continue किया, provincial governments को और जादा ताकतें दी, और उनको अपने land revenue, excise, stamp, law, justice, इसमें भी खुली छूट दे दी, तो law, justice जैसे मामले पहले केंदर से तैय होते थे, अब land revenue system, cornwallis के समय में तो जो cornwallis decide कर इंडिया वो पूरे British India में लागो होगा, लेकिन अब ऐसा नहीं है, अब इसने Lytton ने ये छूट दे दी कि ठीक है, North Western Frontier province में आप अपना अलग land revenue system रखो, Bombay वाले अलग रख लो, हमें कोई आपत्ती नहीं है, Lytton wanted to encourage provinces to collect revenue and thereby plan to strengthen the financial power and position of the provinces, again ये भी provinces को और जादा strong बनाना लेटन ने ततकालीन civil services aspirants के साथ बहुत बुरा किया, उसने ICS exam, Indian civil service exam की जो minimum age है, उसको गड़ा कर 21 से 19 साल कर दिया, और 1878 में उसने statutory civil service चालू करी, जो केवल भारतिय लोगों के लिए थी, तो ये एक 2M दरजे की service थी, जिसमें केवल भारतिय लोग शामिल हो सकते थे, ल भाई कि अब कोई भी भारत का व्यक्ती 19 साल की उम्रे में तो England जाकर exam देकर pass हो ही नहीं सकता है, तो practically आपने भारत के लोगों के लिए exam बंद कर दिया, on paper चाहे आपको होगे कि आज ओभारत के बच्चे भी ICS दे दो London में आकर, लेकिन भाईस आब 19 साल की उम्रे में कैसे बिहार में बहुत जबरदस फेमाइन होती है, उस समय बेंगौल का जो लेफनिट गवर्नर था Richard Temple, उसने कुछ अच्छे काम किये लोगों की भलाई के लिए, बर्मा से चावल इंपोर्ट किया ताकि बिहार में भुकमरी ना हो, लेकिन इसके इतने efforts के बावजूद एक ला heavy expenditure हम क्यों कर रहे हैं भारत के लोगों पर, लेकिन temple समझदार था, उसको पता था कि अगर लोग खाएंगे नहीं तो जिन्दा नहीं रहेंगे तो देश की economy कैसी चलेगी, ये सोचती temple की, लेकिन बिहार का ये अकाल तो किवाल एक trailer था, पूरी film दिखाई गई 1876 में, जब almost पूरे भारत में एक भयंकर अकाल पढ़ता है, आज हमें पता है कि उसका reason ये था कि El Nino Oscillation या फिर Indian Ocean Dipole ये सारे reason थे कि बारिश नहीं हुई थी, लेकिन क्या हुआ था कि दो लगातार season बारिश नहीं हुई, 76 में भी नहीं हुई, 77 में भी नहीं हुई, तो जब दो monsoon fail क कि खाने के लिए कुछ नहीं था लोगों के बास, ये उस समय के कुछ scenes हैं जो describe किये गए थे और painters ने उनको paint किया था, ये famine, great famine किसी reason से कही जाती है, इसको famine भारत में हर 5-7 सालों में आती थी, अकाल तो हर 5-6 सालों में पढ़ता था, लेकिन इसको great famine इसले कहते हैं क्योंक 27 कुछ होगा, तो हर 30 में से एक व्यक्ति का मर जाना, आज के ratio में अगर आप इसको calculate करो तो एक बार देखना कितना होता है, 130 करोड में से, अगर आप 1 in 30 का ratio ले लोगे, तो कितना हो जाएगा ये, approximately 4-5 times तो लगबग 4-5 करोड लोगों का मरना, तो imagine करो, आज अगर ऐसा अ अकाल से निपटने के लिए, लिटन ने क्या किया, तो वाइसरोय लिटन ने भारत के इतिहास का सबसे बड़ा export उसी साल किया, 3,20,000 टन गेहूं ब्रिटन भेजा गया भारत से, जबकि भारत में लोगों की ये परिस्तिती थी, खाने को कुछ नहीं था, मवेशी सारे मर र गया, तो हमारे उपर भी इसका असर कहीं न कहीं आएगा, लॉंग टम में, तो जो टेंपल वो लेफनेट गवर्नर था, बेंगॉल वाला, अब वो बन गया फैमाइन कमिशनर, तो एक नई पोस्ट बनाए गई फैमाइन कमिशनर की, जिसका काम केवल यह है कि वो अकाल रा रिलीफ, रिलीफ क्या होता था, कि देखो, रिलीफ वर्क्स चलते थे गाउं में, जिसे आप देखते हो, आज मनरेगा चलता है, तो मनरेगा तो वैसे अब पर्मानेट पॉलिशी होगे, लेकिन पहले क्या होता था, जिसे अगर अकाल आ गया, तो सरकार कोई ना कोई काम पब्लिक वर्क्स का, जिसमें लोगों को employment मिल जाए, आज भी अगर आप भारत के गाउं में जाओगे, तो लोग यही कहते हैं, मनरेगा नहीं कहते हैं, कि वो relief पर काम करने गया है, आप पूछेगा अपने माता पिता से, especially 70s और 80s तक, यह शब्द काफी इस्तमाल होता थ कि relief, सरकार relief का काम चला रही है, तो यह जो आज मनरेगा जिसको कहा जाता है, कुछ उसी तरह का यह काम उस समय चलता था, लेकिन अकाल के समय में, तो relief works के लिए क्या qualification है, कौन काम करेगा, कितने पैसे दिये जाएंगे, उसमें थोड़ा सा standard उसने बनाए, दूसरा relief rations, या इसमें relief work में, दो तरह के काम थे, एक इनो ने रखा, जो actually में काम कर सकते थे, able-bodied men, यानि कि ऐसे आदमी जो काम कर सकते हैं, उनको अलग पैसे दिये जाएं, और कुछ charitable relief work है, यानि कि उनको पता है कि बच्चे हैं, बिचारों की यह हालत है, अब वो कैसे काम करेंगे, ल देखरों लोगों की पसलिया नजर आ रही है, इतनी भुक्मरी हो गई थी 1876 के इस अकाल में, इसके बाद बड़ा अकाल अगला भारत में आया था 1899 में, ठीक है, अब ये वाला जो अकाल था ना 76 वाला, ये mainly Deccan एरिया जो है भारत का, Central और South इंडिया, यहाँ पे जादा अगर इसकी आधी मौत भी हुई हो, तो भी सोचोना 40 लाक लोग मारे गए, किवल एक अकाल के कारण, वो भी 2 साल के या 3 साल के अंतराल में, और ये अकाल जब अपने चरम पर था, उस समय 1877 में लिटन ने रखवाया था अपना वो दिल्ली दरबार, तो लोग गुस्ता न अकाल और भुकमरी के अलावा, भगवान ने दूसरा और परिशानी दे दी, वो थी बिमारिया, कॉलेरा, हैजा, बुखार, ये बहुत तेजी से फैलने लगे, तीसरा भगवान ने शराब दे दिया, वो था लिटन के रूप में, लिटन की सरकार जो है, वो कुछ नहीं कर करेगी, तो इन्होंने एक फैमाइन कमिशन स्थापित किया, अंडर सर रिचर्ड स्ट्राची, अगर आप लोग कभी आगरा का किला गूमने जाओ, तो वहाँ पर देखना स्ट्राची का नाम लिखा हुआ है, ढूनना कहां पर लिखा है, ठीक है, तो स्ट्राची जो है, इ अगला important event है, Vernacular Press Act, Vernacular का मतलब होता है, लोकल भाषा, ठीक है, जैसे अगर मैं कहूं कि, महराष्टर की Vernacular Language का है, मराथी, गुजरात की Vernacular Language का है, गुजराती, तो Vernacular Press Act में कौन शामिल है, जो अंगरेजी में नहीं चाप रहे, लोकल भाषाओं में अखबार चाप रहे हैं, 19th century में, social reform movements भी चल रहे हैं, parallelly, आगे पढ़ेंगे हैं उनको, तो राजा राम, मोहन, रोय जैसे characters हैं, वो लोग भी अपने अकबार, पत्रिका हैं, magazines चाप रहे हैं, तो finally British सरकार को लगता है कि, इन पे भी लगाम लगानी पड़ेगी, तो Vernacular Press Act को एक उपादी दी जाती ह gag करने का मतलब होता है किसी के मुँँ पे पट्टी बान देनी, आपने देखा ना, kidnap करते हैं, तो वो मुँँ पे पट्टी बान देते हैं, gag कर देते हैं, उसके मुँँ को बंद कर देते हैं, तो gag करना मतलब किसी के मुँँ को बंद कर देना, तो इस 1878 के कानून को, Vernacular Press Act को gagging act भी कहा जाता है क्योंकि इसके अंदर इसी प्रकार के प्रावधान थे कि press का मुँ बंद कर दिया गया, press का गला गोट दिया गया इसमें magistrate को ये अधिकार था कि वो editor, publisher या printer से एक undertaking लेगा यानि एफिडेविट लेगा जिसमें वो पहले ही लिखवा लेगा में ले लेगी, उसको seize कर लेगी, इस प्रकार से इसने इंडियन press की freedom को पूरी तरह से बंद कर दिया, क्योंकि अब कौन editor अपनी printing press जो कि इतनी महंगी आती थी उस समय उसको कौन जब्थ होने देना चाहेगा, और कौन जेल जाना चाहेगा, तो vernacular press act को gagging act कहते हैं, याद रखेगा, लिटन के समय में यह आया था, और एक छोटा सा है arms act, arms act का मकसद क्या था कि भारत के लोग बिना license के हतियार ना रख सके, अब देखो इसके पहले हतियार का कोई license नहीं होता था, दुनिया में जो चाहे हतियार रख सकता था, आज के जमाने की तरह नहीं चलती थी चीज़ें, तो 1878 में भारत में पहली बार हतियार रखने के लिए license रखने का प्रावधान लाया गया, कि अब आपको सरकार से अनुमती लेकर फिर आप बंदू के रख सकते हों, लेक्चर नमबर 22 में मुझसे एक गलती हो गई थी, एक टाइपिंग टाइप के reforms थे, negative in the sense की भारतिया लोगों के लिए गलत थे, सही नहीं थे, रिपन इसका उल्टा भारतिया लोगों का भधा करता था, रिपन को इसलिए याद किया जाता है, लॉर्ड रिपन वस द वाइसरोय फ्रम 1882-1884, चार साल के लिए वाइसरोय था, और इसको appoint किया गया था, specifically Prime Minister Gladstone के द्वारा, Gladstone वहाँ पर एक revolutionary Prime Minister माना जाता है UK में, Gladstone was from the Liberal Party, नाम में ही Liberal है तो आप समझ सकते होगी, policies भी Liberal होगी, तो Prime Minister ने भेजा रिपन को यहाँ पर special duty देकर कि तुम जाओ, भारत में कुछ भला करके आओ, तोड़ा liberal policies रखो, यह लिटन जो थ Second Anglo-Afghan War में, जो blunders किये थे लिटन ने, उसको तुम जाकर ठीक करो, इस duty के साथ रिपन को भेजा गया था, अब इस समय से 1860s या 70s के समय से क्या होता है, आप देखोगे, एक Viceroy आता है जो काफी liberal होगा, भारत के लोगों का भला करता है, उसका अगला आएगा जो थोड़े से conservative Viceroyce को भेजती थी, अगर कोई liberal party है, या फिर बाद में labor party है, वो अगर power में है तो थोड़े से liberal या democratic विचारों वाले इनको Viceroyce को यहाँ पर भेजा करती थी, तो ये थोड़ा सा आप देखेंगे, आने वाले समय में, एक cycle सा है जो चलता रहेगा, तो लिट 13th century का जो second half है, यानि कि 1850 के बाद का जो समय है, इस समय में भारत में थोड़ी थोड़ी factories लगनी शुरू हो गई थी, modern industry आ गई थी, उस स्तर का industrial revolution नहीं आया था, यहाँ पर जो आ सकता था, जिसको Britain आने नहीं देना चाता था, लेकिन उसके बावजू थोड़ी बहुत factories लगनी शुरू हो गई थी, initially यहाँ के industrial workers की भी हालत काफी खराब थी, बिलकुल योरोप और इंग्लैंड की तरह, तो यहाँ पर भी ना workers अची condition में थे, ना वहाँ पर थे, companies का मकसद क्या था, maximum profit अपनी factory से निकालो, workers की condition क्या है, उस से उनने कोई लेना दिना नहीं है, म working hours, low wages, और महिला और बच्चों की हालत तो और भी खराबती, महिलाओं से भी काम करवाया जाता था, बच्चों से भी काम करवाया जाता था, factories overcrowded थी, ventilation उनने नहीं था, सही से, health के उपर कोई ध्यान नहीं दिया जाता था, उस समय कोई concept नहीं था, OSHA का, OSHA समझते हो ना, Occ Occupational Safety and Hazards, इसका कोई concept नहीं हुआ करता था, कोई safety measure नहीं है, पुरानी Bollywood फिल्मों में नहीं देखा, आपने factory में कोई काम कर रहा है, उसका हाथ कट गया, हाथ चला गया, उसके अंदर मील में, अमिताब बच्चन की फिल्मों में बहुत आता था इस तरह का, वो actually में वो ह देखा है कि ये जो factories की conditions थी ना, ये किसानों से थोड़ी सी अलग थी, यहां के जो workers है, उनकी सोच थोड़ी अलग थी, किसानी में क्या होता है, कि एक किसान ये सोचता है कि अगर मैं गरीब हूँ या फिर मेरी जो हालत है, वो प्रक्रती के कारण है, बारिश नहीं हो रही कि बारिश नहीं होगी, तुमारे जमीन पर अनाज नहीं होगा, तो मेरी गरीबी, मेरी जो बधाली है, उसका कारण, यानि कि उपर वाली ऐसी शक्तिया है, जो इनसान के बस से बाहर है, तो वो संतोश करके बैट जाता था, तो जो भी किसान था, वो आज भी यही है, आज अनमी के बारे में नहीं सोच था, उसे बस अपने किसान को अपने खेत और खेत में हो रही फसल के बारे में जानकारी था, larger economic policy किस तरह से उसके जिंदगी को affect करती है, उसके बारे में किसान ज्यादा सोच नहीं पाता था, तो ये वाला, he was resigned to his unkind fate वो मांगी चलता था कि य फोच थोड़ी बदल जाती है, industrial worker या factory worker ये देखता है कि मैं दिन रात महनत कर रहा हूं लेकिन मेरी महनत का फल किसको मिल रहा है, मेरे factory के मालिक को, तो वो देख रहा है कि मैं daily day दिन रात महनत कर रहा हूं और महनत ले जा रहा है, महनत का फल लेकर जा रहा है मेरा factory मालिक, त इसा उसका है तो वो अपनी गरीबी के लिए भगवान को दोश नहीं देता है समाज को, सिस्टम को, capitalist सिस्टम को और कहीं न कहीं यहीं से इसी चीज से आप देखोगे कि सोशलिजम का जन्म होता है, कम्यूनिजम का जन्म होता है और यह पूरे यूरोप में यही एक बेसिक थ जलता रहा तो, तो इसी लिए काल मार्क्स की जो राइटिंग्स हैं, वो इस समय, middle of the 19th century से थोड़ी सी famous होना शुरू हो जाती है, और यह जो लेबर है, जो भारत की संदर में भी अगर मैं बात करूं, तो वो class conscious हो जाता है, वो देखता है कि कैसे अलग-अलग classes हैं, अपर class है, worker class है, और इसी के कारण discontent और revolt भी होता है, लेकिन भारत में इस प्रकार का कोई revolt नहीं हुआ, क्योंकि यहां का जो worker है, वो पढ़ा लिखा नहीं था, तो वो काल मार्क्स की ideas को पढ़ नहीं पा रहा था, लेकिन वो देख जरूर रहा था, कि हमारे साथ गलत हो रहा ह बस वो पढ़ा लिखा नहीं था, इसलिए वो काल मार्क्स की ideas को यहां पर implement नहीं कर पाया, कई देशों में हो गए, तो वहां पर communist करांतियां आ गई, तो 1830 onwards क्या होता है, कि दुनिया बर में एक labor movement चालू होता है, इंग्लैंड में भी हुआ था, यूरोप के कई देशों म यह आंदोलन चलाते हैं कि वही factory workers की conditions को सुधरना चाहिए, France के अंदर St. Simonians यह चलाते हैं आंदोलन, तो इस प्रकार से 1840 में जाकर Britain में factory act पास होता है, जिसमें rule लाया जाता है कि 10 गंटे से जादा कोई काम नहीं करवा सकता अपने वर्कर से, तो यह 1840 में Britain की बात हो रह जारत आई, तो इन लोगों को क्या मिल गया, एक bypass मिल गया, कि चलो Britain में तो 10 गंटे करवा सकते हैं, जाके Bombay में factory लगा लो, वहां पर करवा 15 गंटे काम, वहां तो कोई कानून है नहीं, और हम कानून बनने देंगे नहीं, क्योंकि हम lobby करेंगे, तो यह जो funda है, यह इसके अंदर working conditions, workers की बहुत माहिने रखती है, महंगा है, वहां पर labor, तो आज क्या हो रहा है, दुनिया की जाहतर बड़ी कंपनिया manufacturing कहां करती है, एशिया में, चाइना में, वियतनाम में, भारत में, इन देशों में manufacturing आती है, वियतनाम चाइना में क्यों factories लगी हुई है, इतनी बड़ी-बड़ी, उसके बीचे reason ही है, यह cheap labor है, rules थोड़े से, rules and regulations, workers के इतने strict नहीं है, खेर कोई, अभी तो आप पीछे 19th century में आ जाओ, तो इसके कारण क्या होता है, कि Britain की जो industries है, उनको भी competition मिलने लगा, क्योंकि अब तो जो production येरोप में होता था, जो England में होता था हमें तो नियम कायदों का पालन करना पड़ रहा है, मेरे भाई ने जाकर Bombay में फैक्टरी लगा ली, वो तो बढ़िया एक्दम 15 गंटे, 16 गंटे काम करवा रहा है, बच्चों से काम करवा रहा है, कोई रोकने वाला नहीं उसको, तो इससे क्या होता है कि Britain के जो factory worker है, वो खिसियानी, बिली, खंबा नोचे वाली हालत में, जो कि आज भी कहीं लोग करते हैं, इस तरह की हरकते हैं, उसमें आकर वो demand करते हैं, कि भारत के अंदर भी labor conditions उधार हो, मतलब जलन के मारे, कि भारत की labor conditions उधार हो, क्योंकि हमारे यहां सुधार दी है, तो हमारा production थोड़ तो यह दो factory act हैं, जो आपको याद रखने हैं, यह दोनों ही पूछे जाते हैं exam में, ठीक है, क्योंकि यह पहले शुरुवाती factory act है, इन्होंने कई working conditions को बदला था, तो prelims में सीधे-सीधे इन से सवाल आ जाता है, तो prelims में यही सब पूछते हैं, कि बच्चों की working age कितनी नहीं कर दी थी, तो देखो पहली चीज, इस act ने 7 साल से कम उमर के बच्चो को factory में employ करने से ban लगा दिया था, जी हाँ, अगर आप कोई बच्चा 7 साल और 6 महीन गया तो वो factory में काम कर सकता था, उससे आप काम ले सकते थे, working hours रिस्ट्रिक कर दिये गये थे 9 गंटे बच् है, उनके आसपास fencing कराई जाए, ताकि कोई गलती से उनके अंदर जाकर मरना जाए, अपने हाथ पाऊना हो बैटे, इंस्पेक्टर अपॉंट किये गए, labor inspector, जो जाकर factories में check करेंगे कि ये नियम कामूंगों का पालन हो रहा या नहीं, अगर आप factory workers की condition के बारे में थोड पढ़ाई से संबंदित है, तो कभी आप पढ़ाई से बिल्कुल बोर हो गए कि आज तो मुझे कुछ देखना है, तो बे सिर्फ पैर की film में मत देखना, कम से कम धंकी चीज़ें देखो, इसलिए मैं यहाँ पर recommendation देता हूँ आपको, कि इतियास से चुड़ी वही चीज़ गटना है, rendition of मैसूर, rendition का मतलब क्या होता है, किसी को कोई चीज़ वापस दे देना, तो मैसूर जो है, अगर आपको याद हो, मैने पिछले lectures में एक बार आपको बताया था, कि मैसूर को bentic के समय में, direct British rule के अधीन ले लिया गया था, क्योंकि उनको लगा कि जो ओडियार dynasty का राजा है, वो ठीक से governance नहीं चला रहा है, तो याद करो कबन को बेजा गया था, कबन याद है ना, कबन को बेज दिया था, महा पे governance चलाने के लिए, लेकिन रिपन आया और रिपन ने देखा कि भाई, अब 50 साल हो गये, तो अच्छा कासा मैसूर चल सकता है, तो मैसू को as a princely state, reinstate कर दिया गया, यानि कि डलाओजी जो काम करके गया था, उसका उल्टा इन्होंने आकर रिपन ने कर दिया, इतने खुले दिल के और खुले विचारो वाले व्यक्ती थे, लोड रिपन, गदी किसको दी उन्होंने, वही ओडियार वंच के जो वारिस थे, चाम लिटन के कारेकाल का अगला important event था, Vernacular Press Act को निरस्त करना, लिटन ने 1878 में Press Act पास किया था, आपको यादी होगा पिसले lecture में हमने पढ़ा था, कि किस प्रकार से प्रेस पर बहुत सारे restriction आ गए थे, दमनकारी नीती थी है, अगर आप प्रेस की नजर से देखें, इसके खिल आते थे अपना खुद का अद बेंगाली, इसमें इनोंने एक editorial लिखा और इसके लिए इनको jail होगी, ये पहले भारती जनरलिस्त बने थे जिनको actually में jail में डाला गया था, सही मतलब लिखने के लिए, भारत के लोगों के लिए सही लिखने के लिए, तो ये Vernacular Press Act जो है, इस This could be a thing, बाकी आप लोग समझदार हो, मेरे को ज़्यादा बतानी क्या आवशक्ता नहीं, next important event है, hunter commission का गठन और उसकी report, hunter commission जो है भारती एजुकेशन के उपर टिपणी करता है, votes dispatch याद है या भूल गए है, उसी प्रकार की importance hunter commission की भी है, well उतनी नहीं है, votes dispatch में ज़्यादा काम करनी क्या आवशकता है, mass education की बात करी इन्होंने, जो बात, votes dispatch कहके गया था, उसी को और जादा थोड़ा hunter commission ने enlarge किया, कि mass education हो, सभी के लिए शिक्षा हो, ऐसा नहीं कि कि किवल clerk बनाने के लिए आप शिक्षा चला रहे हो भारत के अंदर, ये attitude नहीं होना चाहिए, we should educate everybody, सभी लोगों को हम शिक्षित करें और vernacular भाषाओं के मात्यम से करें, महराष्टर में मराठी, पंजाब में पंजाबी, इस प्रकार से भाषाओं के अंदर, local भाषाओं के अंदर पढ़ाई करवाई जाए, फिर secondary education के लिए इन्होंने दो बातें लिखी, पहला कि literary education leading up to the entrance exam of the university, तो exam university के level के लिए तैयारी करवाने के लिए literature वगेरा पढ़ाना चाहिए, दूसरा vocational career, तो देखो हर कोई literature पढ़ने के लिए English के grammar को पढ़ने के लिए तैयार नहीं होगा, तो आप पहले से ही देख लो elementary, मैंने की primary education के दौरान की कौन vocational career कर सकता है, vocational का मतलब है कि हाथ का जो काम होता है, उसके लिए आप अलग से तैयारी करा दो, तो आज जैसे ITIs चलते हैं, आप देखते होंगे कि ITI में admissions मिल जाते हैं 10th, 12th के बाद, उसी प्रकार से कुछ vocational careers की बातें Hunter Commission ने करी थी, तो इन्होंने उस समय, आज से 100 साल पहले, काफी modern time, काफी modern सो जाई है, उस पर काफी टिपपनी करी, कि कहा कि Bombay, Calcutta और मदरास को छोड़ कर जितने भी areas हैं भारत के, सबी जगे महिलाओं की बहुत खराप सिती है, literacy rate अगेरा बहुत कम है, तो ऐसे में महिला शिक्षा के प्रती थोड़ा सा हमें सजग होना पड़ेगा, और इन्होंने समय में, तो इनको ये जग्मात दे दिया जाएं, फिर रिपन का अगला सबसे बड़ा contribution है, जो शायद सबसे बड़ा contribution इसका माना जाता है, local self government के प्रती, local self government का मतलब है, जैसे आज municipalities होते हैं, municipal corporation होते हैं, उसी प्रकार से रिपन ने इनको काफी बढ़ावा दिया था, तो finances से संबंदित अधिकार देने शुरू किये थे, लेकिन अधिकार चाहें, जिसने जितने दिये हो, रिपन को कहा जाता है, भारत में, father of local self government, ठीक है, तो ये नाम आपको याद रखना है, कि Lord रिपन को, हाँ गया, रिपन को कहते है, father of local self government in India, अब इसने काम ऐसा क्या किया था कि इसको father बना दिया गया, दूसरों को नहीं बनाया है, तो देखो municipalities पहले से थी, बड़े-बड़े towns में, Bombay, मदरास, इन सब में तो थी, लेकिन इन में जो अध्यक्ष होता था, municipal commissioner होता था, उसको nominate कौन करता था, सरकार सीधा nominate करती थी, कोई चुनाव नाव नहीं ह इस तर पर, और municipality की शक्तियों को थोड़ा सा इसने बढ़ा दिया, फिर इसने कहा कि non-official member बिठाओ, official member वो हैं जिनको सरकार directly nuket करती है, सरकार के द्वारा वो नामित किये जाते हैं, उसमें कोई चुनाव का scope नहीं है, लेकिन non-official member जो हैं, इसमें election हो सकते हैं, लेकिन इन चुनाव में ऐसा नहीं होता था कि शहर का हर व्यक्ति वोट डाल सकता है, ये modern India की democracy नहीं थी, उसमें चुनाव बहुती सीमित स्तर पर होते थे, कुछ लोग चुनाव में वोट डाल सकते थे, जैसे जो tax payer हैं, जो land owner हैं, जिनके पास जमीन हैं, लेकिन फिर भी कम से कम presidency है, Bombay presidency में पूने शहर है, अब अगर Bombay presidency के local left net governor को लगता है कि पूने में चुनाव करा सकते हैं, तो फिर वो चुनाव करवाएगा, करवाना जरूरी नहीं है, और रिपन ने ये भी व्यवस्ता कर दी कि ये non official members की संख्या बढ़ गई, तो इनकी majority हो गई, तो जो सरकार क दोरा nuked किये गए, official members थे, उनकी संख्या होती थी कम, और board में non official सदस्य, जो कई वार चुनकर भी आते थे, भारतिये लोग आते थे, उनकी संख्या हो गई जाधा, और इनसे अब chairman भी बन सकता है, तो इससे क्या होता है, कि सरकार का हस्तक्षे फोड़ा सा municipalities और municipal boards में कम हो तो British हुकूमत से, यानि कि official से आपको permission लेनी के आउशकता है, municipality पूरी तरह से autonomous नहीं थी, पूरी तरह से स्वायत नहीं थी, पर फिर भी एक शुरुवात है, और in municipalities को क्या कहा गया, कि आप ये सारे काम देगो, sanitation, drainage, water supply, primary education, बलब जहां पर काम जाधा है और revenue कुछ नहीं है इन्होंने भारतिये लोगों को, या फिर non-official members को, not necessarily भारतिये, by the way non-official के अंदर अंग्रेज भी हो सकते थे, जरूरी नहीं है कि सारे भारतियों non-official में भारतिये लोग होते दे जावातार, लेकिन अंग्रेज भी हो सकते थे, अब हर अपते जो मैं history का doubt session लेता हूँ, उसमें कल मुझसे एक छातर ने पूछा कि काम तो Lawrence ने भी किया, Lytton ने भी किया, Mayo ने भी किया, Mayo ने भी बहुत सारी facilities दी इनको, local bodies को, तो Rippan को ही father of local self government क्यों कहा जाता है, वो इसलिए कहा जाता है, क्योंकि district और तालुक boards इसने बनवाए थे, यानि कि शेहरों से आगे चलकर district level पर जो local bodies हैं, उसकी संरचना किसके समय में जाधा आगे आती है, Rippan के समय में, it was insisted that the majority of the members of these boards should be elected non-officials, और इन में भी non-officials जो चुनकर आ हैं, ऐसे सदस्यों की संख्या जाधा रखी गई, Rippan ने इन local self government वाली संस्थाओं को executive powers भी दिये, और कहा कि जो आपके पास पैसा आ रहा है, उसका आप इस्तमाल कर सकते हैं, अपने अनुसार, लेकिन कुछ restrictions थे, वो मैंने आपको पहले ही बता दिये, और ये जो भी local bodies थी, Rippan ये कहता था कि वहाँ पर election कर रहा हो, election होना बहुत ज़रूरी है, ऐसा नहीं कि सरकार direct nuke कर दे, तो पूने municipal commissioner को direct direct nuke तो नहीं किया जाएगा, Bombay presidency के governor या left need governor के द्वारा, बल्कि आप चुनाव करवाईए और फिर appoint कीज़े, अब ये सारी बाते जो मैंने अभी discuss करी, ये Rippan's resolution of 1882 कहलाते हैं, तो Rippan ने ये निर्ने लिया था कि ये सारी चीज़ें होनी चाहिए, लेकिन इसके लिए कान उन्हों के कारण Rippan resolution की कई बातें पूरी हो सकी, लेकिन फिर भी इसके कुछ drawbacks हैं, पहला, elected member जो है, वो district board के अंदर अभी भी minority में थे, और कई municipalities में भी minority में थे, तो सभी जगे elected members को majority नहीं मिल पाई थी, तो अभी भी British सरकार का अच्छा खासा हस्तक shape इसमें था, franchisee was very limited franchisee का मतलब है कि जो व्यक्ती vote दे सकता है, वो बहुत ही सीमित थे, इस प्रकार के नियम ले आते थे कि जैसे अगर किसी का शहर में घर है, property है, तो वो ही vote दे सकता है, अगर कोई बहुत अमीर व्यक्ती है, तो वो ही vote दे सकता है, जो tax पे कर रहा है, वो vote दे सकता है, तो ज उनको लगता था कि ये जादा थोड़ा भारती लोगों का भला कर रहे हैं तो उनको suspend भी कर दिया जाता था तो कई वार कई municipal bodies को directly suspend कर दिया गया क्योंकि वहाँ पर भारती लोगों के favor में रिड़ने लिये जा रहे थे और इसके भी जे reason ये था कि जो bureaucracy थी जो जादा थर ब्रिटिश अफसर थे वो रिपन की तरह खुले विचारों वाले liberal विचारों वाले लोग नहीं थे उनका लक्ष जीवन में ये नहीं था कि भारत के लोगों का भला हो उनका लक्ष जीवन में ये था कि हमारी सत्ता यहाँ पर बनी रहे ब्राउन लोगों के उपर तो केवल गोरे ही राज करेंगे गोरों की किस्मत में लिखा गुआ है हमें ये भगवान ने जिम्मेदारी दी है कि हम इनके उपर राज करेंगे इस प्रकार की सोच थी किसी को पता है वो white man's burden आपने सुना हो तो वो यही था कि हमारा ये burden है हम पर गोच डाला है भगवान ने उपर वाले ने की black और brown race के उपर हम राज करेंगे लेकिन रिपन ने इस mindset को बदलने की कोशिश करी लेकिन 4 साल में बहुत जादा हो बदल नहीं पाया जहां पर वो कानून बदल के चला गया था उसके कारेंट कई जगे फायदा होता भी है तो रिपन को कहते हैं father of local self government in India रिपन के कारेकाल का आखरी बड़ा घटना करम था इलबर्ट बिल कॉंट्रवर्सी इलबर्ट बिल कॉंट्रवर्सी ब्रिटिश हुकूमत के द्वारा किये गए बादों का एक लिटमस टेस्ट था एक अगनी परिक्षा थी यादे इन्होंने 1858 में क्या कहा था Queen's Proclamation में कि भारत और Europeans जो दोनों नागरिक हैं वो हमारे लिए समान हैं जो हक और अधिकार इंग्लैंड में रहने वाले एक इंग्लिश विक्ति को हैं वही Queen Victoria के राज में रहने वाले भारतिय लोगों को भी भारत में भी मिलेंगे तो इस तरह की बड़ी-बड़ी बाते इन्होंने आदरश्वादी बाते 1858 में कह तो दी थी लेकिन Ilbert Bill इसकी अगनी परिक्षा थी कि क्या ही जो बातें इन्होंने कही थी ये सत्य है या नहीं Ilbert Bill क्या था सबसे पहले ये जान लो उस समय तक भारत में ये कानून था कि कोई भी European विक्ति चाए वो British हो या French हो कोई भी हो अगर वो भारतिया नहीं है मतलब ब्राउन कलर का आदमी नहीं है अगर वो वाइट कलर का आदमी है ठीक है ब्राउन वाइट देखो वैसे कहना गलत है लेकिन टेक्निकली वो अगर इंडियन नहीं है इसको कोड में किवल एक European जज सजा दे सकता है ये उस समय का कानून था अब इस समय तक क्या हुआ था कि जुडिशरी में भारतिय जजज भी आ गए थे हाला कि उच्चितम पदों पर नहीं होते थे लेकिन लोर जुडिशरी में तो भारतिय थे ही लेकिन वो भारतिय ये य क्यों ना हो वो अपने डिस्ट्रिट के अंदर डिस्ट्रिट जज भी हो सकता है लेकिन अगर महाँ पर कोई European चोरी करते हुए भी पकड़ा गया पॉकेट मार भी पकड़ा गया तो European पॉकेट मार को सजा नहीं दे सकता था ये कानून उस समय लाहु था तो इलबर्ट बिल पी इलबर्ट नाम की जो ये मेंबर थे इन्होंने एक बिल पेश किया 1883 में और इस डिस्क्रिमिनेशन को खत्म करने की कोशिश करी कि जुड़ी शरी में अब कोई भी अलग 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 डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगा रेस के आधार पर अगर कोई भारतिया जज है तो व इस अधिकार का हम डिफेंस करेंगे और इस डिफेंस असोसिएशन ने भारी लॉबिंग शुरू करी इन्होंने इंग्लैंड में जो अखवार है उनको जाकर ही बताया कि देखो यहां क्या हो रहा है हमें यहां पर ब्राउन लोगों के बराबर समझा जाएगा क्या ये दि ब्रागल हो गये हैं ये लोग तो भारत के बराबर कर देंगे हमारे लोगों को तो कल को कौन यूरोपियन जाकर वहां पर नौकरी करना चाहेगा क्या आप भारतिया जज्ज के तुरू जेल की सजा मलब लेना चाहोगे इस प्रकार से बढ़काओ एडिटोरियल लिखते थ और अल्टिमेटली रिपन को बिल अमेंड करना पड़ा क्योंके ब्रिडिश सरकार भी इसके फेवर में नहीं रही और यहां पर दोनों जगे यहां पर भी और महां पर भी लंडन और क्यालकटा दोनों जगे तो रिपन इससे काफी दुख्य हो गया वह तो भला करने की पड़े जजज बन गये थे तो इसको इसने रेक्टिफाय करने की कोशिश करी थी लेकिन इसका इतना विरोध हुआ कि रिपन बहुत दुखी हो गया और अल्टिमेटली इसने इस्तीफा दे दिया यह जो इलबर्ट विल की कॉंट्रवर्सी हुई थी इसके बाद इसने इस यह है ब्रिडिश हुकूमत की सच्चाई यह जो बड़ी बड़ी बाते करी थी इन्होंने 1858 में Queen Victoria के Proclamation में की भारत के और England के नागरिक बराबर हैं यह सब कहने की बाते हैं सच्चाई कुछ और है और सच्चाई हमें पता चली है इलबर्ट विल कॉंट्रवर्सी के दौरा और जब इसका विरोध हुआ तो इन्होंने बड़ चड़ कर यह दिखाया कि देखो British हुकूमत जो है यह हमारे साथ कभी न्याय नहीं करेगी और इसके तुरंद बाद आप देखोगे कि 1885 में क्या होता है Congress का गठ्यन हो जाता है तो आप भारत के nationalism की शुरुआत यहां से इलबर्ट बिल कॉंट्रवर्सी जो है वो इसका एक बहुत इंपोर्टेंट बैक्राउंड है रिपन यहां से चला गया डिस इल्यूजन हो गया विचारा बोले यहां पर मैं कभी कुछ भला करी नहीं पाऊंगा उसने इस्तीफा दे दिया और वापिस लंडन जाकर रिटा डफरिन के कारेकाल में बस एक दो इंपोर्टेंट घटना है ज्यादा कुछ खास इसने किया नहीं था 84 से 88 आया अपना शांती से काम वाम किया सैलरी उठाया चला गया थर्ड अन्ग्लो बर्मीय वार होता है जो हम पहले डिस्क्स कर चुके है थर्ड अंग्लो बर्मी selfish वार में यह पूरा उत्तर वाला जो म्यानमार है crisis, army unable to regain control in dozens of towns, start of armed revolt, wave of refugees, Burma in 1880s, तो बिल्कुल जो मतलब 3rd Anglo-Burmese War के समय जो Burma की situation थी, वो exactly आज भी वैसी ही है, बस इन्होंने बस यही फरक बताया है कि उस समय क्या हुआ था, कि एक British-Indian Flotilla, Flotilla यानि की naval ships होते हैं, तो जो British-Indian Navy थी, वो एक्तम जहाज वहाज लेकर पहुँच गया थे, इरावडी नदी पर, और इन्होंने 3rd Anglo-Burmese War की शुरुआत कर दी थी, लेकिन ऐसा अब नहीं होगा, बठान, situation देखो कितनी similar है, कई देश इस cycle से बहार नहीं आ पाते, civil war, लड़ाई, economic crisis, तो इसमें आप देख सकते हैं कि जो स्थिती म्यानवार में आज से 140 साल पहले थी, लगबग वही स्थिती आज भी है, डफरिन के कारेकाल का दूसरा important गटा करम है, आईचिंसन कमेटी का गठन, और इसने अपने recommendation दिये थे, public services, यानि कि जो civil services थी उसके बारे में, इसने ये कहा कि covenanted और uncovenanted ये शब्द हटा दो, covenanted क्या होता था, basically covenant एक शब्द होता है, जिसका मतलब होता है कि भगवान से किसी का अगर रिष्टा है, covenant है, वालब वो Christianity के अंदर ये शब्द काफी important है, तो covenanted civil servants वो होते थे, जो ब्रिटिश मूल के थे, और इनी को higher positions दी जाती थी, तो मान लो, आज के समय से, अगर मैं compare करूँ, तो joint secretary and above level की जो services है, मान लो, उस प्रकार की जो service थी, या positions थी, वो किवल, ब्रिटिश covenanted civil servants को दी जाती थी, और जो भारतिय मूल के थे, उनको uncovenanted civil servants कहा जाता था, तो यह जो differentiation था, यह सीधे थोर पर racism था, तो आइचेंसन कमिटी ने कहा कि इसको हटाओ, और reclassify कर दो, तो imperial, provincial और subordinate, तीन स्टर की परिक्षा होनी चाहिए, जैसे आइचेंसन कमिटी ने कहा था, कि इस प्रकार का यह division होना चाहिए, यह classification finally किया गया, अगले वाइसरोय के कारेकाल में, अगला वाइसरोय था, Lord Lansdown, इसका भी बड़ा लंबा चोड़ा नाम था, लेकिन हम तो इसको प्यार से, Lansdown ही बोलेंगे, 88 से 94 के बीच में 6 साल का इसका कारेकाल था, तो ज़्यादा इसमें गटित होता नहीं है, कि वल दो चीज़े हैं, Factory Act और Indian Councils Act of 1892, यह दो कानून ने जो हमें पता होने चाहिए, इसके कारेकाल के, एक इसने Durand Commission का गठन किया था, Durand Commission ने Durand Line बताई थी, जो आज भी पागिस्तान, अफगानिस्तान का बॉर्डर है, वो लाइन इसके कारेकाल के दौरान तै करी गई थी, Factory Act यहा तरख ले था, Second Factory Act आया था, किसके कारेकाल में, Lansdown के कारेकाल में, ठीक है, 1891 में, तो इसने क्या करा, वो जो minimum age थी थी ना, बच्चों को काम करवाने की, वो 7 साल थी, वो इसने 9 साल कर दी, Maximum age जो बच्चों की definition है, उसमें इसने 12 से 14 कर दिया, तो अब क्या है कि, anybody between 9 to 14 years, जो काम कर रहा है, legally काम कर रहा सकते हैं, 9 to 14 years के बच्चों से, लेकिन उनको बच्चा माना जाएगा, अगर 14 साल के उपर गा है, तो फिर उसको adult माना जाएगा, तो इसने child labor को एक तरह से legal कर दिया, 9 to 14 की age में, बच्चों के लिए maximum काम करने का समय है, वो भटा कर 7 गंटे कर दिया गया, maximum working hours for women were restricted to 11 hours per day, मैलाओं को 11 गंटे maximum, दिन में 1.5 गंटे का interval या break मिलना ज़रूरी है, और पुरुशों के लिए जो काम करने का समय था, वो बिल्कुल सेम रखा, कोई बदलाव नहीं किया, उसमें केवल 30 मिनिट्स per day का एक break दे दिया गया, और ये कहा कि एक weekly छुट्टी होनी चाहिए सब के लिए, पहले कहा था कि महीने में 4 होनी चाहिए, अब कह दिया कि हर अफते एक होनी चाहिए, लेकिन ये सारे कानून, जो British चाय बगान थे, उन पर लागू नहीं थे, जो British मालिक है चाय या कॉफी एस्टेट के, उनके लिए ये सब लागू नहीं होता था, वो अपने लेबर को चाहिए, जितना एक्स्ट्राइट करो, 15-15 गंटे काम करो, वहां तो proper slavery होती थी, जो North Bengal के अंदर coffee estates, tea estates थे, जो दक्षिन भारत में coffee estates है, वहां पे तो literal slavery हो रही थी, तो इनको तो government कह दी थी, कि आप कानून के दाएरे से बाहर हो, लेकिन जूसरे जो भारतिय मालिक हैं, उनके लिए ये सारे कानून लागूफ होते थे, तो यहां पर भी racism है इनका, देख रहे हो आप, और यह जो tea estate है, इनमें तो labor की condition इतनी खराब थी, कि वहां पर अगर कोई contract sign कर दिया किसी labor ने, service में आने का, और फिर वो काम के लिए मना कर देता है, तो criminal offense था, आप काम छोड़कर भी नहीं जा सकते हैं, अगर छोड़कर जाने की बात करोगे, तो आपको जेल में डलवा देगा आपका मालिक, तो it was a criminal offense, breach of contract, तो यह जो defaulting laborer है, उनको जेल हो जाती है, तो जेल जाने से बैतर है लोग सोचते थे, काम ही कर लेते हैं, चाहे 15 गिंटे काम करना पड़े, अगला है 1892 Indian Councils Act, जो मैं इस lecture में नहीं पढ़ाऊँगा, कारण क्या है, देखो, अभी हमको दो चीज़ें पढ़नी है, social reform movement अब हम पढ़ेंगे, और उसके बाद मैं आपको पढ़ाऊँगा, Congress का गठन, उसके बाद आपको यह तोड़ा अच्छे से समझ में आएगा, इतना याद रख लेना कि लैंड्स डाउन के कारेकाल के दोरान आया था, Indian Councils Act, पिछला कवा आया था 1861 में, लेकिन आब इसको हम पढ़ेंगे, social reform movement और Congress के गठन के पढ़ने के बाद, आपको अगर PDF डाउनलोड करना है, तो इन टेलिग्राम चैनल से आप कर सकते हैं, अटारवी और उन्नसवी शताबदी में, भारत के समाज की क्या स्थिती थी? स्थिती काफी खराब थी, अंदविश्वास समाज में बहुत था, सोशल इनिक्वालिटी थी, बराबरी का दरजा नहीं था, कुछ तब के बहुत ही पिछड़े थे, कुछ आगे थे, जो उप्रेशन था, यानि एक समाज का वर्क, दूसरे समाज के वर्क को दबा रहा है, उप्रेस कर रहा है, ये काफी वाइट स्प्रेड था, कोई रूल्स, कानूर नहीं था, जो इस उप्रेशन को रोक सके, कोई आर्टिकल 17 नहीं हुआ करता था, अन्टेचेबिलिटी को रोकने के लिए, ब्राह्मन या पंडित अपनी स्क्रिप्चरल नॉलेज, स्क्रिप्चर क्या होता है, वेद पुरान जैसे पुराने जुतने भी नॉलेजबल बुक्स हैं, उनकी जो नॉलेज है, उनको इस्तमाल करके, अपनी मोनॉपली बनाकर बैठे थे धर्म के उपर, मोनॉपली का मतलब है, कि आप ही केवल तै करेंगे कि नियम कायदे क्या होंगे, तो ये मोनॉपली जो है, उप्रेसिव सोशल कंडिशन्स क्रिएट कर रही थी, जिसके अंदर समाज के कई तबकों का शोशन हो रहा था, और कुछ तबके प्रिविलेज की लाइफ जी रहे थे, उसके अलावा कई कूरीतियां थी, जैसे की फीमेल, इंफेंटिसाइड, छोटी बच्चियों को पैदा होते ही मार दिना, बाल विभा, पॉलीगैमी, एक से जाधा शादी करना, ये सब काफी कॉमन था 18th और 19th सेंचुरी में, एक बात याद रखेगा कि इन सभी कूरीतियों के बारे में, कई अंग्रेज ओफिसर्स ने लिखा था, क्योंके अंग्रेजों में एक ट्रेंड था, कि वो लोग डायरी वगेरा जाधा लिखा करते थे, कई होने अपनी बायग्रफी इंग्लाइन जाकर पब्लिश करी थी, तो उनके द्वारा जो ये सोशल टिपपनी करी गई थी, कि किस प्रकार का समाज है भारत का, अब इनमें कई बार ये बुड़े जो व्यक्ति हैं, इनकी डेथ हो गई, तो वो जो जवान लड़की है, जो तेरा-चौदा साल की है, कई बार वो टीनेज विडो हो जाती थी, यानि कि वो अभी टीनेजर है, और विदवा हो गई, और उसे अपना पूरा जीवन एक विदवा के रूप में व्यतीत करना पड़ेगा, सफेद कपड़े पहनने पड़ेंगे, फिर से शादी करने का तो कोई सवाल ही नहीं है, समाज में सती प्रता भी काफी प्रेवलेंट थी, अब प्रेवलेंट का मतलब यह नहीं कि हर औरत को अपनी पती की चिता में धकेला जा रहा था, लेकिन प्रेवलेंट लिखा गया है शब्द इसका मतलब यह कि काफी कॉमन थी, और ओर उरिजिनली जो सती प्रता है, सपोस्ट भी वॉलेंटरी, वॉलेंटरी का मतलब है कि कोई महिला अपने पती की चिता पर जल रही है अपनी मर्जी से, लेकिन अठारवी और उन्निस भी शताबदी में आते आते, ये प्रैक्टिस इस प्रकार की होगी थी कि लिटरली महिलाओं को धकेल दिया जाता था अपने पती की चिता के उपर, तो ये दोनों ही फॉर्म में मेरे अनुसार तो प्रब्लेमाटिक है, ना वॉलेंटरी होना चाहिए, ना इन्वॉलेंटरी, पर इस समय तक आते आते, बिंगॉल में खास करके समस्या बहुती बड़ी हो चुकी थी सती प्रतागी, समाज में जाती आधारित चुआ चूट या जाती आधारित, डिस्क्रिमिनेशन या सेग्रीगेशन भी अपनी जड़ें जमा चुका था, सेग्रीगेशन का मतलब है कि कुछ जगे पर कोई किसी पर्टिकुलर जाती का व्यक्ति नहीं जा सकता, जिन जाती को सब्से बड़ा नुकसान ये था कि इसके कारण समाज में एकता की फिलिंग कभी नहीं आ सकती, आज भी ये समस्या है भारत में कि एकता और अखंडता हमारी जो है उसमें जाती वज़स्ता आज भी चैलेंज पोज करती है तो उस समय सोचो जब ना कोई सविधान था ना कोई आर्टिकल 17 था तब कितनी बड़ी ये समस्या रही होगी और ऐसा नहीं कि कास्ट सिस्टम के अवल हिंदूों में था बलकि मुस्लिम और सिक समुदाय में भी ये जाती वज़स्ता थी with respect to marriages and some other activities लेकिन योरोप में जो बदलाव की क्रांती शुरू होती है वो थोड़ा थोड़ा भारत पर भी असर करना शुरू करती है अब योरोप में 14-15 सेंचुरी में होता है रेन enlightenment 17th और 18th सेंचुरी में जहां पर पुराने रूडिवादी समाज के ideas को challenge किया जा रहा था धर्म में science में सभी चीजों में बदलाव हो रहा था और इस enlightenment का सबसे बड़ा एक जो reason है वो scientific discoveries थी तो इसी enlightenment की age में नई political philosophies आती है ये बाते उभर कर सामने आने लगे कि राजा के पास एक अधिकार नहीं है कि वो अपने मनमर्जी से दुनिया चला है पारलेमेंट होनी चाहिए तो आप देखेंगे कि देरे देरे ब्रिटन में पारलेमेंट विवस्था आ जाती है प्राइम मिनिस्टर आ जाता है तो ये इस प्रकार की political philosophies येरोप में आने लगी science के पर समाज सुधार पहले हुआ नहीं केवल 19th century में हुआ है हम medieval time period में भी पढ़ेंगे आगे चलकर कि भक्ती सूफी मुवमेंट जो है ये भी एक प्रकार के समाज में reform लाने वाले या culture को reform करने वाले मुवमेंट थे लेकिन 17th century onwards क्या हो जाता है कि दुनिया भर में reforms को lead करन वाले बन जाते हैं British वहाँ पर parliament आ जाती है industrial revolution आ जाता है liberalism आ जाता है humanism की बाते आ जाती है उसके बाद French revolution आता है 18th century में तो France और Britain जो है ये इस बदलाव के अगरनी बन गए थे अब कायदे से ये बदलाव Britishers के साथ भारत भी आना चाहिए था वो चाहते तो यहाँ पर ये reform या फिर reform या फिर बदलाव की करांती यहाँ पर लेकर आते लेकिन East India Company ने अपने हितों की रक्षा करते हुए यहाँ पर किसी भी प्रकार का बदलाव नहीं किया उन्होंने भारत में आकर orthodox यानि कि रूडिवादी लोगों के साथ साथ गार्ट करी वो उसी जाती वि और उनी राजा माराजाओं के साथ उठते बैटते थे या फिर उनी के साथ मिलकर रूल करना चाते थे ना कि आम आदमी के साथ तो ये ब्रिटिश को यहाँ पर समझ में आ गया था कि अगर रूल चलाना है तो इनी लोगों के साथ रहकर रूल चलाया जा सकता है कुछ गव में भी बताया था कि कई बार जब बगावत भी होती है तो mostly जमिंदार या प्रिंसे जादा तर वक्त उनके साथ थे कई बार जमिंदार्स ने भी रिवोल्ट किया कई बार राजाओं में भी रिवोल्ट किया लेकिन most of the time वो अंग्रेजों के साथ ही साइड अंग्रेजों के साथ देते हुए उनका यहां पर शासन जमाते रहे और इस प्रकार से ना तो भारत में कोई social reform आता है ना ही कोई industrial revolution आता है ये बाते हैं मैं कर रहा हूं 18th century तक की जवालाल नेहरू ने अपनी किताब Glimpses of World History में भी यही बाते कहिए उन्होंने काया कि British rule helped religious conservatism it sounds strange for the British claim to profess Christianity and yet their coming made Hinduism and Islam in India more rigid to some extent this reaction was natural as foreign invasion tends to make religion and culture of the country protect themselves by rigidity it was in this way that Hinduism had become more rigid and caste had developed after the Muslims invasion now both Hinduism and Islam reacted after this fashion तो नेहरू यहां पर ही लिखते है कि दुनिया में कहीं भी आप देखोगे कि जब विदेशी आकरानता कोई आता है तो जो local dharm है, local beliefs है वो थोड़ी सी rigid हो जाती है, वो और सक्त हो जाती है तो इसी प्रकार से जब British यहां पर आए तो उसके कारण जो Hindu और Islamic dharm के जो rules and regulations है वो और ज़्यादा strict हो गए खास करके तब जब उन्हें लगा कि अंग्रेज तो हमारे dharm के साथ छेड़ चाड़ कर रहे है, सती प्रता पर बैन लगाने की कोशिश कर रहे है विद्वाग को फिर से शादी करने के लिए कानून बना रहे है तो इस प्रकार की घटनाय जो है वो धर्म को और ज़्यादा rigid बना देती है अपार्ट फॉम दिस, the British government in India या actually deliberately and unconsciously help the conservative elements in these two religions जो British हुकूमत भी थी, वो भी इन रूड़ीवादी लोगों को ज़्यादा सपोर्ट करती थी दोनों ही समाज में उनको डर ये था कि अगर हमने ज़्यादा धार्मिक मामलों में इस्तक्षिप किया तो लोग गुस्सा हो जाएंगे और गुस्से में क्या होगा बगावत और बगावत हमें चाहिए नहीं तो इसलिए इन्होंने orthodox यानि रूड़ीवादी लोगों का साथ देना शुरू किया और जहां पर social reform जादा हो रहा था उसको उन्होंने कभी support नहीं किया इस मामले में आप देखोगे कि हिंदु धर्म जो है वो लगातार change होता गया है ऐसा नहीं कि हिंदु धर्म आज भी वही है जो हम 4000 साल पहले practice कर रहे थे there has been lot of changes अब यही change लगातार होते रहने चाहिए लेकिन इन बदलावों को कभी भी अंग्रेजों ने बढ़ावा नहीं दिया क्योंकि हिंदु धर्म mostly custom पर based है और customs सदियों में कुछ सदियों में change हो जाते है 100-200-300 साल में customs काफी change हो है और लगातार होते भी आए आप history में पढ़ोगे अभी आगे मैं आपको ancient medieval पढ़ाऊंगा तब भी आपको यह चीज पता चलेगी लेकिन ये जो rigid legal codes हैं इस प्रकार के कोई code नहीं हुआ करते थे लेकिन Britishers के आने के बाद हिंदु धर्म में भी ये elasticity थोड़ी सी खत्म हो गई और same situation मुस्लिम समुदाय में भी होती है वहाँ पर भी कोई भी नया बदलाव नहीं आता सामाजिक स्तर पर तो इस प्रकार के महल में भारत एंटर करता है 19th century यानि कि अब सन 1801 आ चुका है इस समय फाइनली भारत में कुछ नये विचार पहुचते हैं किसके माध्यम से वो भी British Government जो थी उसके कुछ कारिंदे थे उसके Officers थे जो French Revolution जिसे आइडियास को भारत लेकर आये मतलब यहाँ पर लाकर क्रांती नहीं करी उन्होंने पर वो लिखते थे पढ़ते थे डिसकस करते थे यहाँ पर लोकल लोगों से तो यह जो कुछ Officers थे Government Servants थे इस इंडिया कंपनी के Senior Officers थे जो इन आइडियास इन नई political philosophies से काफी impressed थे वो इस प्रकार के आइडिया भार इनके College में, School में उसके साथ इस प्रकार की चर्चा करेंगे अब होता क्या है कि Bengal के अंदर एक Education Revolution आता है जहाँ पर जो कम से कम बड़े Landed जमिंदार हैं वो अपने बच्चों को पढ़ाना शुरू करते हैं, School College भेजना शुरू करते हैं और यही बच्चे जब पढ़ लेते हैं तब इनको पता चलता है कि अच्छा भई दुनिया में तो French Revolution हो रहा है, दुनिया में नई Political Philosophies आ रही हैं, ऐसा नहीं है कि सारा पावर जमिंदार या राजा का होता है, सारा पावर तो जनता के हाथ में होता है, इस प्रकार के नए Ideas को यह पढ़ते हैं और धीरे धीर यह देखते हैं कि जैसे Christianity में पंदरवी और सोलवी शताबदी में reformation आया था, उसी प्रकार से हम अपने धर्म में भी तो जो रूडिवादी परंपरा हैं, उसका विरोध कर सकते हैं, तो ऐसे समय में भारत में reform movements की शुरुआत होती है 19th century में, जिनको हम पढ़ेंगे, अब reform movements को broadly दो हिस्सों में बाटा जाता है, एक है reform movement, यानि कि हमारा जो धर्म है, उसी को हम थोड़ा सा change करेंगे, modernize करेंगे, धर्म की basic बातों को नहीं बदलेंगे, तो ये वाले bracket में आते हैं, ब्रह्म समाज, प्रार्तना समाज, अलिगड़ movement, दूसरी ओर आते हैं, revival movement, अब revival movement जो हैं, ये वैसा समाज चाते थे, जैसा 1000 साल, 2000 साल पहले होता था, इनको कुछ reform नहीं करना था, इनको बदलाव नहीं करना था, इनको क्या करना था, कि जो भी 1000 साल में add हुआ है, उसको हटाओ, और जो 1000-2000 साल पहले होता था, सीधा वहाँ पहुँच जाओ, तो आरे सम यानि कि नए को बदलो, जो existing है, उसमें बदलाव लाओ, तो ये दो प्रकार के धार्मिक आंदोलन हम पढ़ेंगे, अब आप डिसाइड करना कि कौन सा movement reformist category में आता है, कौन सा revival में आता है, reformist आंदोलन को भी हम दो हिस्सों में बाढ़ सकते हैं, एक वो जो पश्चिमी व movement, दूसरा था जो inspired था, progressive idea से, यानि कि पश्चिम से inspired है, लेकिन भारत की culture, भारत की संस्कृती, भारत के धर्म के अनुसार ही समाज में बदलाव लाए जाएं, इसका example होगा, ब्रह्म समाज, ठीक है, तो ये पश्चिमी thoughts को पूरी तरह से लागू करना चाते थे, ये कहते थे कि वहाँ से केवल inspiration लो, और अपना reform अपने आप करो, वहाँ के ideas को यहाँ पर सीधे तोर पर लागू नहीं किया जा सकता, तो सबसे पहला आंदोलन या organization जो हम पढ़ेंगे वो है ब्रह्मो समाज, ब्रह्मो समाज की स्थापना करीती राजा राम मोहन रॉय ने, अब य राम मोहन रॉय का जन्म हुआ था एक ब्रह्मिन परिवार में, बंगाल में, और ये काफी होनार छात्र थे, इनको कई भाशाएं आती थी, संस्कृत, ग्रीक, लाटिन, अरबिक, पर्शन, इतनी सारी भाशाएं सीख ली थी इन्होंने, ये वाज़ा पॉली ग्लॉट, जो इन्होंने ब्रह्मा समाज की भी स्थापना करी थी, और इनकी द्वारा लिखी गए हैं, जो किताबे हैं, वो एक्जामिनर्स की फेवरेट होती हैं, ये सभी एक्जाम्स में, तो आपको ये आँख बंद करके रट लेनी है, ठीक है, इनमें क्या लिखा है, वो इतना इंप सुधार का, वो था सती प्रता के खिलाफ एक आंदोलन चलाना, सती प्रता के लिए ये काफी वोकल थे, काफी बात करते थे उसकी, तो उसके लिए उन्होंने बहुत सारे काम किये समाज में, फिर 1817 में इन्होंने डेविड हैर की स्थापना करी, हिंदू कॉलेज की वान में लिखा है, तो यह क्यों हम महिला treatments के जवरदस्ती जला रहे हैं, उनके पती के चिता पर, कोई भी धर्म ये नहीं कहता कि विद्वा महिला को जिंदा जलाया जाये, ना तो कोई हिंदू धर्म कहता है, ना ही कोई हिंदू धर्म की किताब कहती है, तो इन्होंने का क बलकि groundwork भी इन्होंने बहुत किया था जितने भी cremation ground है जहाँ पर लाशों को जलाया जाता है वहाँ पर जाकर यह देखते दे कि कहीं कोई जबरदस्ती सती तो नहीं करवारा vigilance groups बनाये थे इन्होंने जैसे किसी गाओं के अंदर 5-6 लड़कों को बोल दिया कि भाई तुम ध्यान रखो यहाँ पर किसी को सती तो नहीं किया जारा जबरदस्ती हो तो मुझे बताना और सरकार को इन्होंने पेटिशन किया तो British सरकार वाइसरोय तो नहीं होता था उस समय गवर्णर जनरल होता था तो गवर्णर जनरल को बार-बार चिट्धियां लिखते रहते दे कि सती प्रता को बैन करो बैन करो कानून लाओश के लिए फाइनली विल्यम बेन्टिक ने इनकी सुनी और 1829 में सती को क्रिमिनलाइज कर दिया गया जो भी सती प्रता को फॉलो करता है या फिर किसी महिला को चिता पर धकेलता है तो उसको अब जेल हो सकती थी तो राजा राम मोहन राय के एफर्ट्स के कारण ये कानून पास किया था बेन्टिक के द्वारा फिर इन्होंने 1820 में एक और किताब लिखी थी प्रीसेप्स ओफ जीजस इसमें इन्होंने जीजस क्राइस्ट की जो टीचिंग्स है उसके बारे में लिखा है तो ऐसा नहीं कि केवली हिंदु धर्म की स्टड़ी करते थे इन्होंने सभी धर्मो करते थे लिखते थे उनके बारे में इन्होंने वेद को भी बंगाली में ट्रांसलेट किया था एक बंगाली न्यूस पेपर इन्होंने शुरू किया 1821 में जिसका नाम था समवाद कॉमूदी जिसका मतलब होता है दे मून आफ इंटेलिजेंस कॉमूदी का मतलब होता है बादचीत कर रहे हैं आप किसी से यह पहला अखवार था जो किसी भारतिय व्यक्ति के द्वारा पब्लिश किया जा रहा था चापा जा रहा था एडिट भी किया जा रहा था और management भी भारतिय था क्योंकि अभी तक जितने भी अखवार थे वो या तो Europeans या फिर जो East India Company के retired लोग हैं या फिर को European origin के वेक्ति हैं वो लोग चलाया करते थे लेकिन ये पहला अखवार था जिसमें तीनों major काम एक भारतिय वेक्ति कर रहा था publishing, editing और management ये तीनों इनी के हाथ में थे समवाद कौमोदी इसका नाम है एक और इन्होंने अखवार निकाला weekly था हफ़ते में एक बार आता था ये फारसी भाषा में आया करता था मिरात तो लकबर जिसका मतलब होता है mirror of intelligence 1825 में इन्होंने एक और college की स्थापना में अपना स उसको भी पढ़ाया जाएगा और नए जमाने की जो knowledge है western knowledge है social physical sciences इन सभी को यहाँ पढ़ाया जाता था इन्होंने बेंगौली grammar पर एक किताब लिखी थी और जो modern बेंगौली pros है उस भाषा के development में pros के development में इनका काफी योगदान रहा अगर politics की बात करें तो इन्होंने ज rent है जमीन का जो कर है वो fix होना चाहिए maximum limit उस पर तै होनी चाहिए जमिंदार ऐसा नहीं है कि जितना चाहें कर वसूल लें तो British सरकार को तो चाहें वो कुछ भी दे रहे हो लेकिन किसानों से जो वसूल रहे हैं रहियत से जो वसूल रहे हैं उस पर एक limit होनी चाहिए फिर इन्होंने भी उसके लिए काफी आवाज उठाई थी उसके बाद ये कहा था कि Indianization of superior services हो यानि कि उच्च पदों पर भारती लोगों को बिठाया जाए एक्जिक्यूटिव और जुडिशरी को separate करो कौन सा आर्टिकल है जो इसके बारे में कहता है आप बताईए comment में Judicial equality between Indians and European भारत और European judge इसके बीच में बराबरी का दर्जा हो इलबर्ट विल controversy याद आई आई आपको 1884 तक जाकर भी ये काम नहीं हो पाय था जबकि राजा राम मोहन रहे तो ये सब डिमांड 1820 के दर्शक में कर रहे थे 65-70 साल बाद लिए बराबरी का दर्जा नहीं मिला और इन अनुनन ये जुर्म है या नहीं क्योंकि jury system कई देशों में follow होता था अगर इनके international stand की बात करें तो ये काफी पढ़े लिखे विक्ती थे दुनिया में क्या हो रहा था इसके बारे में ये जानकरी रखते थे तो ये कहते थे कि global cooperation होना चाहिए कि जितने भी आंदोलन है justice की जो बाते हैं जो फ्रेंच revolution ने दुनिया में फेलाई थी उसको हर जगे follow किया जाए revolution of naples ये इटली के अंदर एक था revolution हो रहा था हमारे लिए कोई important नहीं है बस लेकिन वहाँ पर भी एक प्रकार की करांती थी उसको भी इन्होंने support किया ये कहते थे Spanish America को decolonize किया जाए America जो है North American continent वहाँ पर Spain की कई सारी colonies थी उस समय जो उन्होंने ultimately छोड़ दी लेकिन तब थी तो उसके लिए भी ये बोलते थे कि Spanish America decolonize किया जाना चाहिए फिर इन्होंने Ireland के cause को support किया Ireland में भी वही समस्या थी Irish लोग कहते थे कि British ने हम पर हुकूमत चलाई है और English absentee landlordism वह उन्होंने इस absentee landlordism के लिए आवाज उठाई कि ये England Ireland में भी कर रहा है वो भी खत्म किया जाए बेंगौल में भी नहीं होना चाहिए फिर आजाते हैं ब्रह्म समाज पे तो ब्रह्म समाज की स्थापना 1828 में करी कही थी year important है star mark कर लीजेगा और originally इसका नाम था ब्रह्म शब्द का मतलब God से था इनका लक्ष क्या था the worship and adoration of the eternal unsearchable immutable being who is the author and preserver of universe बड़ी बड़ी बातें थी अगर मैं short मैं आपको समझाओं तो ये कि आप किवल prayer करिये meditate करिये और उपनिशद और पुरानों को पढ़िये उसके अलावा कोई भी idol worship नहीं करनी है सबसे important बात जो एक भगवान है हम उसी की पूजा करेंगे उसी के बारे में हमें बातचीत करनी चाहिए उसी के उपर हमारा ध्यान के इंदरित होना चाहिए तो इसमें ब्रह्म समाज में images, sculptures, statue यानि कि किसी भी प्रकार की मूर्ती पूजा पूरी तरह से निशेत थी ब्रह्म समाज की किसी और उपनिशद के अनुसार ही समाज को चलना चाहिए तो ब्रह्म समाज का लक्षिता के हिंदु धर्म को पूरी तरह से purify कर दिया जाये, cleanse कर दिया जाये, जितनी भी कूरीतियां आ गई है, उन सब से उनको सब को हटा दिया जाये, और केवल वेद और उपनिशद में जो बातों को हटाने की कोशिश करी, एक तो polytheism की अलग-अलग पंथ नहीं होंगे, जैसे ऐसा नहीं है कि कोई शिव भगते है, कोई विश्नु भगते है, तो ये इस प्रकार के division नहीं होने चाहिए, आइडल वर्शिप, यानि मूर्ती पूजा नहीं होनी चाहिए, divine अवतार यानि की multiple incarnations, जैसे विश्नु भगवान के 10 अवतार हैं, तो उसके अंदर इनकी belief नहीं है, वो कहते हैं कि एक ही है भगवान तो, उसका रूप हमें नहीं मालूम, तो किवल उसी की पूजा अर्चना होनी चाहिए, scriptures में ये कहा है कि एक ही ultimate authority है, ये divine अवतार या incarnation जो है, य इस पर इन्होंने कहा कि जो आपकी मर्जी है, आप उसको belief कर लो, transmigration of soul समझते हो, हिंदु धर्म के अंदर होता है, कि आत्मा अमर होती है, एक जन्म से दूसरे जन्म तक आत्मा आपकी continue रहती है, तो उस वाली philosophy पर इन्होंने कोई टिपणी नहीं करी, mainly आपको ये याद र लिए, उनको हम नहीं किनते, इन धर्मिक रीतियों के अलावा कई समाजिक कूरीतियां भी थी, जिनका इन्होंने विरोध किया, तो उनमें सबसे important है, caste system, polygamy, child marriage, priest, यानि कि केवल ऐसा नहीं कि पंडितों के पास ही अधिकार हो कि मंदिरों में पूजा हो, idol worship, polytheism, अवता पार करके आप नहीं जाएंगे, वो काला पानी माना जाता था, तो इसलिए अंडमान निकोबार की सजा एक नाकेवल सजा थी, बल्कि एक religious रूप से भी काफी detrimental मानी जाती थी, तो इसके गिलाव इन्होंने बात कहीं, कि बाई देखो, हिंदू धर्म के लोग जब बाहर न compensation नहीं होना चाहिए, सभी लोग बराबर हूँ, उपनिशद के अंदर ये काफी believe करते थे, spirituality जो है, वो उपनिशद के उपर based हो, morality की बात करते थे, महिला अधिकारों की बात करते थे, विदवाओं की situation के बारे में इन्होंने काफी कुछ कहा, और ये कहा कि विदवाओं को फिर से शादी करने की अनुमती होनी चाहिए, तो इस प्रकार से आप देखेंगे कि 1820 के दशक में जब ब्रह्म समाज बना था, उस समय इस तरह की बाते करने वाला इन सब points को समाज के सामने रखने वाला कोई भी नहीं था, एकका दुक्का कोई लोग थे, उनमें ब्रह्म समाज सबसे prominent था, in fact उन्हों नहीं बंगाल में इस समाजिक करांती की नीव रखी थी, लेकिन unfortunately 1833 में राजा राम मोहन रॉय की मृत्यू हो जाती है, लंडन जा रहे थे ये, क्यों जा रहे थे, जो अकबर शाह था ना, मुगल बाद्शा, उसने इनको बोला कि जाकर लंड थोड़ा सा धीमा पढ़ गया था, slow down आ गया था, लेकिन इस movement में फिर से एक नई जान फूकी, डेविंद्रनाथ टेगोर ने, डेविंद्रनाथ टेगोर कौन है, ये रविंद्रनाथ टेगोर के पिताजी हैं, तो डेविंद्रनाथ टेगोर अपना एक अलग organization चलाते थे जिसका नाम था तत्व बोधिनी सभा, तो तत्व बोधिनी सभा ये भी कलकटा में ही रहते थे, वहाँ पर ये भी अपना social activism कर रहे थे, तत्व बोधिनी पत्री का चापा करती थी इनकी society, जिसमें ये भारत के history को पढ़ाया करते थे, तो इन्होंने 1842 इसमें क्या करा, अ देवेंदर नाठ टेगोर ने फिर से इस movement को revive किया, और इनके साथ और भी कई लोग जुड़े, इसी के parallel, डिरोजियन movement चल रहा था, यंग बेंगॉल movement जिसको मैं आने वाले कुछ मिनिट में आपको पढ़ाऊंगा, तो यंग बेंगॉल movement के कई लोग इनके साथ शामिल हो दूसरे राज्यों में लेकर जाते हैं, ठीक है, देवेंदर नाठ टेगोर ने इसको पूरे बेंगॉल में popular कर दिया, तो जहां ब्रह्मा समाज पहले कैलकटा और उसके आस पास से शुरू बाता, अब वो पूरे बेंगॉल में फैल जाता है, ड्यू टू देवेंदर दूसरी लड़ाई थी इनकी Christian Missionaries के साथ, क्योंके ब्रह्मा समाज कनवर्जन के Christian Missionaries के काम के पूरी तरह से खिलाफ था, और वो कहता था कि ये जो Christian Missionaries आकर भारत में कहते हैं कि हिंदु धर्म में ये कुरीतियां हैं, तो वो गलत है, हम अपनी कुरीतियां खुद ठीक कर ले ब्रह्मा समाज ने कई साल, ब्रह्मा समाज के इतियास में अगला important chapter है, केशब चंदर सेन का इन से जुढ़ना, तो दिविंदर नाट टेगोर की अगवाई में ब्रह्मा समाज अच्छा काम कर रहा था, ठीक ठाक चल रहा था, लेकिन केशब चंदर सेन इसको next level पर लेकर ले जाते हैं, ये एक साधारन कलग थे, जो ब्रह्मा समाज के आइडियास से इंस्पायर होकर अपनी नौकरी छोड़ चाड़ कर आ गए थे, पूरी तरह से ब्रह्मा समाज का काम करने के लिए, 1858 में इन्होंने जॉइन किया और 1866 तक 8 साल के अंदर अंदर ये बंगाल मे फैल रहे, इस अंदोलन को या फिर इस मुव्मेंट को दूसरे हिस्सों तक भी ले जाते हैं भारत के, उत्तरप्रदेश, पंजाब, उस समय उनाइटेड प्रोविंस था, बॉंबे, पंजाब, मदरास, इन सभी एरियास में ब्रह्मा समाज की शाखाएं फैलाई जाती है, वहाँ तक कि ये ट्रैवल करके कोशिश करते हैं कि इन राज्यों के अंदर भी इसी प्रकार के सोशल रिफॉर्म मुव्मेंट स्टार्ट हो, लेकिन केशब चंद्र सेन, जो देविंदर नाठ टेगोर के इतने खास बन गए थे, कि उनके घर पर जाकर रहने लगे थे, दी ब्रह्म समाज क्या था, रिफॉर्मिस मुव्मेंट था, वो ये नहीं कहता था, वो कौन सा रिफॉर्मिस मुव्मेंट था, जो अपने समाज को अपने अंदर ही अपने धर्म को बदलना चाहता था, वो ये नहीं कहते थे कि सारे वेस्टन आइडियास ले ओ, लेकिन चंद्र सेन को ब्रह्म समाज के अचार्य के पद से हटा दिया जाता है तो इन्होंने और अर्गनाइजेशन छोड़ दिया और इन्होंने अपना अलग ब्रह्म समाज बना दिया जिसका नाम था भारत बाशी ब्रह्म समाज या ब्रह्म समाज of India तो English में अलग लिखते हैं, Bengali में इसको अलग तरह से लिखा जाता है, Brahma समाज of India आप याद रखना क्योंकि एक्जाम में इसी नाम से पूछा जाता है, और Devinder Naat Tagore वाला जो Brahma समाज था, उसका नाम अब रह गया, आधी ब्रह्म समाज, आधी का मतलब होता है कि जो भी चीज पुरानी है, उसको आधी कहा जाता है, तो दो ब्रह्म समाज बन चुके हैं 1866 में, Brahma समाज of India और आधी ब्रह्म समाज, और केशब चंद्र सेन के साथ बहुत सारे लोग ब्रह्म समाज को छोड़कर उनके साथ जुड़ गए क्योंकि he was very influential, काफी popular हो गए थे वो लेकिन केशब चंद्र सेन का जो ब्रह्म समाज है वो अगेन दो हिस्सों में बढ़ जाता है क्योंकि इन्होंने एक बहुत बड़ा कांड कर दिया कांड मतलब थोड़ा सा जाधा extreme सब्द हो गया, इन्होंने का करा, अपने 13 साल की बेटी का रिष्टा कूच बिहार के राजा के साथ कर दिया, कूच बिहार के राजा थे 14 साल के बेटी थी इनकी 13 साल की, तो दुनिया भर में बाते करतें फिरते थें कि भाल विवा नहीं ह होना चाहिए चाइल्ड मैरेज नहीं होना चाहिए और खुद अपनी बेटी का 13 साल की उम्रे में रिष्टा कर दिया राजा के घर पर क्योंके वहाँ से रिष्टा आ गया था तो ये मना नहीं कर पाया साइनों अपनी बेटी की शादिये करवा देते हैं तो इसके बाद इनके followers नाराज हो जाते हैं इनसे और कई लोग इनको छोड़कर चला जाकर एक और नया ब्रह्म समाज बनाते हैं जिसका नाम रखा जाता है साधारन ब्रह्म समाज तो याद रख पाओगे आप ये सब ब्रह्म समाज ओरिजिनल 1828 में उसके बाद ये दो हिस्सों में डिवाइड हो जाता है 1866 में यहाँ पर बनता है ब्रह्म समाज ओफ इंडिया और आदी कि ब्रह्म समाज उसके बाद ये वाला ब्रह्म समाज of India केशब चंद्र सेन वाला ये दो हिस्सों में बढ़ जाता है साधारन ब्रह्म समाज और दूसरा ये वाला ब्रह्म समाज of India जिसको केशब चंद्र सेन लीड कर रहे थे लेकिन इस साधारन ब्रह्म समाज में कौन लोग शामिल थे, आनंद मोहन बोस, शिब चरन देब, उमेश चंदर दत्त, और ये लोग कौन है, ये सब यंग बेंगॉल मुवमेंट के समय से जुड़े वे इनसे लोग है, ब्रह्म समाज से, आगे आएगा यंग बेंगॉल मुवमेंट, तो कुल में लाकर मैं आपको ये बताना समाज के लीडर कौन थे, देविंदरनाथ टेगोर, और बाइद वए जब तक इनकी डेथ हुई 1905 में तब तक इसको लीड करते रहे, और दूसरी तरफ ब्रह्म समाज ओफ इंडिया, किसके अदीन था, केशब चंदर सेन के अंडर में, ठीक है, केशब चंदर सेन, ये या इन्हों ने ये college स्थापित किया था, overall अगर आप देखें कि ब्रह्म समाज किसके लिए काम करता था, तो सबसे ज़्यादा काम इन्हों ने किया, सतिप्रता को हटाने के लिए, पर्दा सिस्टम को हटाने के लिए, बाल विवा को रोकने के लिए, पॉलीगैमी, एक से ज़ ये भी एक थोड़ा सा इनका down point था, तो कुल मिलाकर आपको एक तो इसका breakdown याद रखना है कि क्या था और ब्रह्म समाज किन कामों में ज़्यादा active था, तो ये वाली बातें सारी याद रखिएगा, अब आजाते हैं प्रार्थना समाज पे, प्रार्थना समाज ब्रह्म समा एक secret society थी जो liberal ideas को spread करना चाते थे, ये भी जात पात और community के barriers में विश्वास नहीं रखते थे, अब ब्रह्म समाज के idea जब महराष्टर में spread होते हैं, तो आत्माराम पांडूरंग प्रार्थना समाज की स्थापना करते हैं बॉम्बे में, और ये spread, ये स्थापित करने में को inspire किया था, केशब चंदर सेन ने, मैं आपको बताया ना, केशब चंदर सेन पूरे भारत में घूम घूम के ब्रह्म समाज के ideas को फेला रहे थे, तो इसी क्रम में 1867 में, महराष्टर में, to be specific, बॉम्बे में, प्रार्थना समाज की स्थापना होती है, and the founder was आत्माराम पा प्रार्थना समाज जादा फेमस हुआ था, because of the activities of M.G.Ranade, M.G.Ranade खुद एक sitting judge थे, और ये समाजिक और political गति विदियो में शामिल थे, आगे चलकर हम पढ़ेंगे कि Congress के भी one of the founding members में से ये एक थे, अब प्रार्थना समाज का emphasis किस बात पर था, monotheism, बिल्कुल ब्रह्म के बार बात करता है, कोई महराष्टर में, और शादी के उम्र बढ़ाने के बारे में इन्होंने बात कई, ये बहुत important था, क्योंकि बाल विवा एक बहुत ही common practice थी, in fact, कभी आप अपने दादा दादी से पूछेगा, कि उनकी शादी किस उम्र में हुई थी, अब मतलब द रोकने के लिए इन्होंने शादी के लिए जो minimum age होती है, वो set करने के लिए सरकार से demand करी, जैसे अभी के समय 18 और 21 साल उम्र होती है, उस समय कोई उम्र नहीं थी, तो बाल विवा बहुत ही common था, उसको रोकने के लिए इन्होंने सरकार से ये दर्खास्त करी, कि आप एक minimum age सेटप कर दो, M.G.Ranade, Dondo Keshav Karve, इन्होंने मिलकर एक widow remarriage movement चलाया था, कि विद्वा महिलाओं की शादी फिर से करवाई जाया, और इन्होंने पहला Widows Home Association भी स्थापित किया, इन्होंने कई ऐसे घर स्थापित किये, जहां पर विद्वा महिलाओं रह सकती थी, उनको education दी अब यह यंग Bengal movement जो है, यह ब्रह्म समाज के parallel movement चल रहा है, लेकिन इसको चालू करने वाले बिलकुल अलग लोग है, इसको चलाने वाले भी अलग है और इसकी philosophy भी अलग है, यंग Bengal नाम से ही पता चलता है कि जवान लोग है, तो यह जवान खून था, जो Bengal मैं करांती चाह पता और ब्रिटिश मा से पैदा हुए थे, जो मलब Europeans थे, भारत में नौकरी करते थे, East India Company के हाँ पर, ठीक है, तो इनके पिता जी एक clerk हुआ करते थे, तो यह एक European थे, भारत में ही पैदा हुए, यही पर उनके माबाप रहते थे, परिवार यही था, यही था, यह बॉन एक्जाम वगेरा तो होता नहीं था कि जिसको आप पास करें, जिसके रिजल्ट का इंतजार करें, सीधा अपॉइंटमेंट है, ब्रिलेंट आदमी हो, आ जाओ, नौकरी कर लो, तो हेंडरी विवेंट डिरोजियो जो है, यह कविताएं लिखा करते थे, और इन्होंने बह इतने करांतिकारी निकले, कि इन्होंने कहा कि बंगाल में बदलाव लाकर रहेंगे, तो इनके जो followers थे, जो mostly इनके students थे, उनको कहा जाता था, डिरोजियो पहले थे, जिन्होंने कॉलेज में, classes में इसके उपर डिवेट शुरू करवाए, उन्होंने कहा कि महिलाओं को में नहीं बैठी है, उनको भी तो अधिकार है, college जाने का, school जाने का, इस बारे में चर्चाएं होने लगी, सती प्रता, मूर्ती पूजा, जातिय भेदभाव, अंधविश्वास, इन सभी के खिलाफ, ये classroom में अपने चर्चा को बढ़ावा देते थे, debate और discussion को बढ़ावा तो जो बच्चों के मावाब हैं, वो आकर college के authority को complain करने लगे, और derosio को college से निकाल दिया गया, 1831 में, और बदकिस्मती से derosio के वल 22 साल की उम्र में, cholera से इनकी death हो जाती है, जिस साल इनको नौकरी से निकाला गया, उसी साल इनकी death हो गया, at the age of 22 he died, और देखो ये होता चाहे एक intelligent व्यक्ती की दुनिया पर छाप, चाहे वो 22 साल की उम्र में मर गया, लेकिन आज उसके बारे में हम यहाँ पढ़ रहे हैं, आप और हम सब पढ़ते हैं, इतियास की किताबों में इनका नाम दर्ज है, क्योंकि ideas, you can kill a person but you can never kill an idea, तो ये impact मैं आपको एक practical example के साथ बता रहों कि ideas कितना important होते हैं, तो Henry, Vivian, Derosio की जो ये बातने थी, इससे inspire होकर बंगाल की एक पूरी नई generation, जिन में से कई लोग आगे चलकर ब्रह्म समाज में भी शामिल हो जाते हैं, तो जो मैंने साधारन ब्रह्म समाज वाले लोग बताये थे आपको, वो सब young Bengal movement से नि यही पर पैदा हुए थे, he was a European descent person, यही पर पैदा हुए थे, यही पर पढ़ाते थे, Hindu college नाम important है, कविताएं बहुत लिखते थे, इनकी कविताएं आज भी पढ़ी जाती हैं, और young Bengal movement को इन्होंने इसकी शुरुवात करे, it was a social reform movement, और Derosians नाम याद रखियेगा, अगले ह इश्वर्चंद्र विद्यासागर, इश्वर्चंद्र विद्यासागर पिछले साल से बहुत news में है, कई locations का नाम इनके नाम पर रखा गया है, क्या आप मुझे बता सकते हैं, उकॉलकता का एक बहुत बड़ा landmark, recently इश्वर्चंद्र विद्यासागर के नाम पर उसका नाम करन किया गया है, कौन सा है, वो landmark या क्या जगे है, उसका नाम मुझे comment में बताइएगा, इश्वर्चंद्र विद्यासागर का जन्म होता है, 1820 में और 1891 में इनकी मृत्ति होती है, ये एक educator थे, teacher थे, humanist थे, social reformer थे, इनका जन्म एक छोटे से गाउं में हुआ था, और द लेकिन ये वहीं पर नहीं रुके, इन्होंने आगे चलकर लड़कियों की पढ़ाई के लिए बहुत सारे schools की स्थापना करी, तो विद्यासागर ने बंगाल में बहुत सारे schools की स्थापना करी, और ये बाल विवा के बहुत खिलाफ थे, child marriage के बहुत खिलाफ थे, और इनीके efforts के कारण हुआ था, इश्वर चंद्र विद्यासागर और दूसरी कौन्ती, रानी रोश्मनी, मैं आपको पहले भी ये बात बताई थी, इनके efforts के कारण ये वाला कानून पास होता है, 1849 में इन्होंने J.D.Bethune School की स्थापना करी थी, he helped to establish, इन्होंने स्थापना न महिलाओं के education के लिए बनाये गया था, Bethune School, Bethune College, अगर आपने से कोई इससे पढ़ा है, तो comment करके बताईएगा, एक और स्कूल है, Metropolitan Institution, इसकी भी स्थापना करी थी, इन्होंने Calcutta में, और इनकी गतिविदियों के कारण ही इनको विद्यासागर की उपादी दी गई, इनको officially विद्यासागर कहा था, नाम से इस पष्टे जो विद्या का सागर है, वो है विद्यासागर, तो ईश्वरचंद विद्यासागर इसलिए इनका नाम है, 1850 में ये Sanskrit College Calcutta के principle बन जाते हैं, और इसमें रहते हुए इन्होंने ये कोशिश करी कि केवल ब्रामन या केव संस्क्रित को ना पढ़ें, बलकि समाज के सभी वर्ग के लोग संस्क्रित को पढ़ें, so he tried to break the priestly monopoly of scriptural knowledge, he opened up the Sanskrit College to non-Brahman, तो इनके रहते संस्क्रित College में non-Brahman का admission शुरू किया गया, इन्होंने ये भी कोशिश करी कि संस्क्रित को पढ़ने का तरीका बदला जाए, संस्क् पढ़ने के तरीके में कुछ नई methodologies भी अपनाई, और बंगाली भाषा में भी इनका काफी सही होगे, इन्होंने एक प्रोज का style शुरू किया, एक बंगाली नया प्राइमर मिलता है, नया प्रोज मिलता है इनके लिखनी के कारण, इनके द्वारा लिखी गई किताबें आ मैं आप लोगों के माध्यम से जानना चाहता हूँ, क्योंकि ये तो मैंने कुछ articles पढ़ें उनमें ये बात थी, के elementary education में बंगवाली school children आज भी इनके द्वारा लिखी गई, जो text है या किताबें है, वो पढ़ रहे हैं, तो अभी recently देखो, Vidya सागर अलग चीजों से controversy में बंगाल में जब चुनाव थे, तो इनका एक statue है, वो vandalize किया गया था, तो वो एक अलग पूरा topic है, लेकिन इसके कारण ये चर्चा में है, तो again exam में question पूछे जाने की समझाएगा, अब पिछले lecture में, यानि social reform part 1 में, मैंने आपसे कुछ organizations की चर्चा करी थी, जो महिला उ organizations या उन लोगों के बारे में मैं आपको briefly बता रहा हूँ, again थोड़ा सा यहाँ पर नाम जादा है, organizations के नाम जादा है, कोशिश करो, revise करो, याद हो जाएगा, यहाँ पर आपसे इन organizations के year कोई पूछने नहीं वाला है, अगर दशक याद रख सको, कि 1850 था, 60 था, 1870 था, तो बहुत अच्छा होगा, chronology में कभी कबार आगे पीछे करके questions पूछ लेंगे, बागी year exact कोई नहीं पूछने वाला, the only thing important is कि organization का नाम क्या है, किसने उसको चालू किया, या founder कौन है, और तीसरा, वो क्या काम करते थे, किस field में काम करते थे, तो video remarriage association पहला आज का संगठे न इसकी शुरुआत करी विश्नु शास्त्री पंडित ने, 1852 में करसंदास मूलजी इन्हों ने स्टार्ट करी सत्य प्रकाश, या दखना है, यह सत्यार्त प्रकाश नहीं है, वो अलग किताब है, दयानन सरस्वती वाली, यह सत्य प्रकाश है, तो गुजराती भाशा में सत् को याद रखना है, DK कारवे ने पश्रिम भारत में, especially महराश्टर में, बहुत अच्छा काम किया था, विद्वा पुनर विवा के लिए, इन्होंने खुद एक्जाम्पल से लीड करते हुए, एक विद्वा से शादी करी थी, he married a widow himself in 1893, और पूने में, इन्होंने, पूना काम किया, DK कारवे ने, उसके बाद मदरास में, वीरस अलिंगम पंतूलू, इन्होंने वीडो रिमारिज के लिए काफी आवाज उठाई, कई सारे अंदोलन चलाए, मदरास शेत्र में, जगनात शंकर सेट और भाव दाजी, इन्होंने महराश्टर में लड़कियों के लागू था, इसमें जो हिंदू, मुस्लिम, या so-called civilized लोग हैं, जो शहरों में रहते थे, गाउं में रहते थे, उन पर ये लागू नहीं होता था, किवल आदिवासियों के लिए ये लागू था, तो Native Marriage Act, Year Important है 1872, उसके बाद 1891 में आता है Age of Consent Act, Consent का मतलब ये है कि क्य कोई महिला, अपना consent देती है, अपनी सहमती देती है शारिरिक संबंद बनाने के लिए, तो Age of Consent Act के तहत, 12 साल की उम्र को तै किया गया, कि उसके उपर की लड़की की ही शादी करी जा सकती है, या फिर उससे कोई sexual relations हो सकते हैं, उसके नीचे allowed ही नहीं है, तो अगर, जैसे Age of Consent Act में पहली बार Age तै करी गई थी, consent की 12 साल, फिर उसके बाद 1930 में जाकर इस कानून में थोड़े से बदलाव होते हैं, and to be specific, सारदा Act जो है, वो शादी के लिए था, Age of Consent अलग होता है, और शादी का Act अब आज के समय में दोनों की definitions अलग है, उस समय दोनों को एक ही मा जाता था, तो शारदा Act ने जो minimum age है, वो लड़कों के लिए 18 करी और लड़कियों के लिए 14, तो 12 से बढ़कर यहाँ पर एक तरसे लड़कियों के लिए जो शादी की age है, वो 14 हो जाती है, ठीक है, again मैं आपको बता रहा हूँ कि Age of Consent का आज के समय में मतलब अलग है, क्य संगठन बनाया गया, Ladies Social Conference, भारत महिला परिशद, इसको बनाया था, रमाबाई रनाडे ने, और रमाबाई रनाडे जो है, यह अल्रेडी National Social Conference का हिस्सा थी, और इसी National Social Conference के अंदर एक महिलाओं का अलग wing बनाया है उन्होंने, जिसको नाम दिया गया, Ladies Social Conference, फिर उसके बाद आरे महिला समाज भी बनाया गया, पंडित रमाबाई सरस्वती के द्वारा, दोनों अलगे हैं, याद रखेगा, रमाबाई रनाडे और रमाबाई सरस्वती, तो आरे समाज, जिसका आगे हम जिक्र करेंगे, इसकी लेक्चर में, आरे समाज की चर्चा करेंगे, तो आरे म महिला संगठनों के कारण या इनके efforts के कारण British हुकूमत पहली बार एक महिला Medical College चालू करती है जिसका नाम है Lady Dufferin College तो कॉलकटा में, आज का कॉलकटा तब का कैलकटा वहाँ पर Lady Dufferin College की शुरुआत करी गई जिसके कारण भारत में पहली बार medical education महिलाओं के लिए खोल दी गई हाला कि पहले भी भारत में महिला doctors थी लेकिन बहुत गिनी चुनी एक या दो doctors थी और वो भी सब बाहर विदेश से जाकर पढ़कर आई थी पहली बार भारत में लड़कियों के लिए medical की पढ़ाई शुरू होती है वाया Lady Dufferin College Calcutta में तो ये नाम याद रखेगा Lady Dufferin College was the first women medical college in India 1910 में सरला देवी चौधरानी के नितरत्व में भारत स्री मंडल का संगटन बनाया जाता है इलाबाद शहर में तो एक meeting हुई थी अलाबाद में और वहाँ पर ये भारत स्री मंडल महा मंडल की स्थापना करी गई सरला देवी चौधरानी ने भारत में महिलाओं के उत्थान के लिए काफी काम किया तो इनका नाम बहुत important है इनको भी याद रखेगा और ये पहला बड़ा महिला संगठन था जो एक भारती महिला के त्वारा स्थापित किया गया था तो अभी तक आप देख रहे हो ये सारे क्याते जैसे कोई दूसरा संगठन है उसके अंदर एक महिला संगठन बना दिया आरे समाज के अदीन, आरे महिला समाज बना दिया, लेकिन भारत स्त्री महामंडल केवल महिलाओं के उत्थान के लिए बनाया गया था, it was a separate organization in itself, इनका लक्षे क्या था, महिलाओं की पढ़ाई, social economic status, महिलाओं का सुधरे, परदा system खत्म हो, इसके लिए इन्होंने काफी काम किये, फिर बात करते हैं, महराश्टर के ही कुछ और social reformers की, तो बाल शास्त्री जंबेकर, इनको Marathi journalism का father कहा जाता है, he was the father of Marathi journalism, इनके अकबार का नाम था, दरपन जो 1832 में इन्होंने शुरू किया, पहला Marathi newspaper था, इन्होंने अप कई social reform ideas के बारे में लिखा, अपने अकब scientific approach की बात करते थे, तो ये क्या थे, समझ रहो आप, revival वाले नहीं थे, reformist वाले थे, revival और reformist, फरक तो याद है, या भूल गए, 1840 में इन्होंने एक Marathi अकबार, जो महिने में एक बार चपता था, उसकी स्थापना करी, इसका नम था, दिग दर्शन, इसमें science और history से बड़ा आदमी या नेता है, उसके अकबारों के, उसकी किताबों के नाम आपको याद रखने जरूरी है, prelims में directly पूछ लिए जाते हैं, तो अब आपको याद रखना है, मुझे नहीं पता कैसे याद रखोगे, तो बाल शास्त्री जंबेकर का दरपन अकबार, और उसके literary and scientific library इन्होंने शुरू करी थी, जो इसी का एक हिस्सा थी, basically library की स्थापना करी, और बाद में ये कुलाबा observatory के अध्यक्ष भी बन गये थे, और Elphinstone College के पहले हिंदी प्रोफेसर थे, Elphinstone College किसके नाम पे रखा गया था, Elphinstone, कुछ याद आया आपको, First Anglo-Afghan War, Anglo-Maratha War, वहा बाद नहीं है, तो जाकर फिर से वो lectures देखेगा, अगला संगटन है, परम हंस मंदली, परम हंस मंदली की स्थापना 1848 में महराष्टर में हुई थी, स्थापना करने वाले थे, दाड़ोबा, पांडुरंग और महताजी, दुरगाराम, और कुछ अन्ये लोग भी थे, लेक और इनकी ideology मानव धर्म सभा से काफी मिलती थी, एक भगवान में believe करते थे, religion based on love and moral conduct, तो सही से जीवन जीए, moral conduct के उपर काफी इनका believe था, और ये पुरानी बातों में नहीं मानते थे, इनका focus क्या था, कि नए विचारों पर focus क्या था, freedom of thought हो, सोचने की आजादी, rationality, या अपनी meetings में, जो lower caste लोग हैं, so called lower caste लोग, उनसे खाना बनवाया और सब को खिलाया, और इससे ये, पुराने समाज के जो नियम कानून थे, उनको तोड़ना चाते थे, caste rule, छुआ छूट, इसको खत्म करना चाते थे, विद्वा, पुनरविवा के लिए काम किया, और महिला list है, I am sure आपको इनकी बात है, इनके बारे में पढ़कर ये बात automatically clear हो जाएगी, फिर आते हैं हम जोतिबा फूले पर, महत्मा जोतिबा फूले, I think ये one of the most important reformers है, 19-20-20 सदी पिछले 200 सालों में, भारत में जितना इन्होंने काम किया, शायद किसी और नहीं किया होगा, तो हाला कि इनका जन्म एक माली समाज में हुआ था, जिसको उस समय लोवर कास्ट कहा जाता था, again मैं आपको बता रहा हूँ, जहां पर भी मैं ये लोवर कास्ट शब्द का इस्तमाल करता हूँ, ये उस समय के अनुसार है, मैं आज के समय के अनुसार कुछ नहीं कह रहा कि पढ़िएगा, तो जोतीबा फूले जिस समय और जिस समाज में पैदा हुए थे, तो ये उस नॉट कंसिडर टू बी अन अपर कास्ट, लेकिन इन्हों ने अपने जवानी के समय से ही ब्रह्मे निकल सुपिरियोरिटी को चैलेंज किया, इन्हों ने कहा कि अपर कास्ट पढ़ाई नहीं, बलकि education, पढ़ाई जरूरी है, कास्ट सिस्टम को पूरी तरह हटाना है, तो संस्कृतिक हिंदूइजम जो है, इसको खत्म करके हमें modern पढ़ाई करनी होगी, हमारे बच्चों को आगे पढ़ाना होगा, ये सोच के साथ इन्होंने कई schools थापित किये, एक important symbolism जो इन्होंने use किया, वो ये कि भगवान राम की बजाए इन्होंने बाली का symbol इस्तमाल करना शुरू किया, आपको याद है ना, बाली और सुग्रीव की क्या कहानी थी रामायंड में, अगर नहीं पता तो उसको पढ़ ले ना, मैं पूरी कहानी या पर नहीं पता सकता, तो राम की बजाए उन्होंने बाली को एक अपना आधर्श या symbol माना, और सांस्कृतिक हिंदूइजम के खिलाफ ये बात कहते थे, समाज में व्याप्त, सोशो एकॉनमिक इनेक्वालिटी के खिलाफ थे ये, और इनका मानना था कि जेंडर इक्वालिटी होनी चाहिए, अ इनके जीवन भर के कामों के कारण इनको महत्मा की उपादी दी गई, 1873 में इन्होंने एक सोसाइटी की स्थापना करी सत्के शोधक समाज, the truth seekers society, organization का नाम बहुत ही important है, it was led by the backward class, ये इस संगटन की सबसे खास बात थी, अभी तक आप क्या देखोगे, कि 19 सदी में जितने भी social reform movements हुए है, उनमें founder जो है वो upper caste या mostly ब्रह्मन community को belong करते हैं, लगबख सभी जितने भी organizations है, सब में आप ये चीज़ देखोगे, चाहे वो आरे समाज हो, ब्रह्मा समाज हो, सभी में, लेकिन ये जो सत्यशोधक समाज है, या फिर जोती बाफूले वाला जो movement है, यहा महिलाओं की पढ़ाई के लिए काम करना, lower caste people के लिए बहुत सारा काम करना, इनके द्वारा लिखे गए जो किताब हैं, इनके जो publications हैं, वो important हैं, सारवजनिक सत्यधर्म और गुलाम गिरी, दोस्तों जोतीबा और सवित्री बाई फूले का जो जीवन है, वो पूरी तरह से समाज सुधार को समर्पित था, और in fact सावित्री बाई फूले की तो death भी दुनिया की सेवा करते करते हो गई थी, 1897 में जब पूना और पूरे भारत में plague फैला हुआ था, उस समय सावित्री बाई फूले plague के मरीजों की सेवा करती थी, ऐसे लोग जिनको उनके घरवाले घ यह एक judge थे, एहमदाबाद में, यानि British Indian Government में as a judge काम करते थे, लेगन इनका भी समाज सुधार के प्रती जादा interest था, तो इन्होंने धिरे धिरे लिखना शुरू किया, एक अकबार में लिखते थे, प्रभाकर नाम था उसका, और इनका pen name था, जिसके तहती लिखते थे, लोग हितवादी, तो इसलिए इनको कई बार कहा जाता है, लोग हितवादी गोपाल हरी देशमुक, इन्होंने बाद में अपने खुद के कुछ publications निकाले, एक weekly magazine थी, हितेचु और ज्यान प्रकाश, फिर इंदु प्रकाश और लोग हितवादी नाम से इन्होंने बाद में magazine भी निकालनी शुरू कर दी, तो ये इनके publication थे, इनका title भी यही था, लोग हितवादी, इनका लक्षे क्या था, rational principles पे बात चीत हो, यानि कि बिलकुल scientific बातों पे बात हो, अंध विश्वासों में विश्वास नहीं रखते, modern, humanistic और secular values में इनका विश्वास था, orthodoxy के ख past system में, उसके भी ये खिलाफ थे, social और religious, equality, बराबरी के दरजे के लिए बात करते थे, तो ये भी क्या है, reformist है, अगले reformer है, गोपाल गनेश अगरकर, ये भी महराश्ट्रे से थे, पढ़ाई के लिए इन्होंने बहुत कुछ किया, educationist थे, reformer थे, और ये भी अंध विश् के खिलाफ थे, और ये मानते थे कि false glorification of the past नहीं होना चाहिए, जैसे आज होता है कि हमारे पास हवाई जास था, उडन, खटोला था, इन सब बातों के बारे में बात मत करो, ये सब false glorification है, ऐसा गोपाल गनेश अगरकर कहते थे, और इनका मानना था कि जो scientific बात है, rational बात है उसके basis पर हमें बातचीत करनी चाहिए, कई educational institutions इन्हों ने बनाये, जैसे New English School, Deccan Education Society, Ferguson College, जो काफी famous है, आज भी चलता है, Ferguson College, और ये आगे चलकर Ferguson College के principal भी वन गए, तिलक का जो अकबार था, केसरी, उसके ये editor थे, तो लोग मानने तिलक का अकबार है, I'm sure आप सभी ने इ और सुधारक में mainly ये लिखते थे, चुआ चूट के against untouchability और caste system के विरोध में, अगला संगठन है, servants of India society, यानि की भारत के समाज सेवक, इस संगठन की स्थापना करी थी, गोपाल कृष्ण गोखले ने 1905 में, और MG Ranaade, ये नाम आया था ना, पहले भी MG Ranaade, तो MG Ranaade और ग Congress से दूरी बनाया रखते थे, हाला कि गोपाल कृष्ण गोखले खुद Congress के सदस्य थे और Ranaade भी थे, they were one of the earliest Congress members, in fact, गोखले का नाम आगे भी हम पढ़ेंगे, जब महात्मा गांदी को ये guide करेंगे, तो मोहंदास करमचंद गांदी जब साथ आफरिका से लोटे थे तो ग 1915 में गोखले की मृत्यू के बाद श्री निवास शास्त्री इसके President बन जाते हैं, तो Servants of India Society का लक्षिता की ड्राष्टरहित के Missionaries को तयार करना, तो Missionary basically ऐसी किसी भी गतिविदी को कह सकते हो, जो Christian Missionaries से inspired है, यानि उसकी प्रकार का जजबा है कि अपना घर बार छोड़ कर दूर दराज में जाकर लोगों की सेवा कर रहे हैं, conversion नहीं कर रहे हैं, लेकिन सेवा तो कर रहे हैं, दूसरा, भारत के लोगों के interest को बढ़ावा देना, by constitutional means, ये बहुत important है, अब आप देखोगे कि कई समाज हैं, जो constitutional means की बाते करने लग गए हैं, कि हम हरताल वरताल नही बाते नहीं कर रहा था, politics से बिल्कुल अलग था, इनका लक्षे ही था कि एक ऐसा काडर बनाओ, ऐसे लोगों काडर बनाओ हर शहर में, हर गाओं में, जो राश्टर हित के लिए कभी भी उठ खड़े हों, काम करें, 1911 में इन्होंने एक publication चालू किया, एक magazine चालू करी, हित हितावदा, हितावदा, जो भी कहलो, I think इन दोनों में से कोई एक pronunciation सही होगा, और इसमें ये अपने views के बारे में लिखा करते थे, ये society आज भी existing है, functional है, आप जानकर हैरान होंगे, इतनी पुरानी है, फिर भी आज भी चल रही है, और आज भी ये education के शित्र में काम करते ह है, कई जगे, बाली का शिक्षा के लिए इन्होंने बालवाडी और आशरम बनाये हैं, जहाँ पर लड़कियों की पढ़ाई होती है, नेक्स्ट इस social service league, इसकी स्थापना हुई थी बॉम्बे में, नारायन, मलहार, जोशी के द्वारा, ये गोखले के एक associate थे, उनसे जु आखा जा सके, जब लोग काम करने जाते हैं, महिलाएं कागर काम करने जाती हैं, और कई cooperative societies भी चलाइं, ultimately जोशी जो है, ये AITUC के एक founding member थे, All India Trade Union Congress, क्योंकि इनका target mainly क्या था कि जो काम करने की स्थिती है, लोगों की, मजदूरों की, वो सब सुधरनी चाहिए, तो social service league और A AITUC, इन दो संगठनों से नारायन मलहार जोशी का नाम जुड़ा हुआ है, अगला है, बंगाल में, बहुत महराश्टर के संगठन देख लिए, अब आज आते हैं, बंगाल में, रामकृष्न मुव्मेंट, तो रामकृष्न मुव्मेंट की स्थापना और इसका जो spread है, व ब्रह्म समाज अभी तक अच्छे से इस्टाबलिश हो चुका है, हम बात कर रहे हैं, लेट 19th century की, यानि 1870, 1880 के असपास, तो अभी तक ब्रह्म समाज अपनी जड़ें जमा चुका है, लेकिन अभी भी पढ़े लिखे लोग इससे जुड़े हैं, जो पढ़ा लिखा नही बात कहते थे, बक्ती और योग की बात कहते थे, और ऐसा माना जाता था कि इनको कई highest level के spiritual experience हो चुके हैं, तो इसलिए राम कृष्न परमन्स काफी famous हो गए बेंगौल में, इनको बचपन से ही spiritual और paranormal experiences होते थे, और ये आगे चलकर, कलकत्ता का जो बहुत famous मंदिर है, दक्ष इनको एक ऐसा सपना आया था, जिसमें कहा गया था कि राम कृष्न को बनाओ इस मंदिर का chief priest, तो रानी राश्मनी ने इस मंदिर को सौब दिया किसे, राम कृष्न को, राम कृष्न परमन्स को, और इसके बाद इनके एक शिष्य थे, स्वामी विवेकानन्द, जिनका original ना life of renunciation and spirituality जो अपने जीवन में सभी मो माया को त्याग कर के वल spirituality के रास्ते पर चलना चाहता है ऐसे लोगों को ये अपने उसमें शामिल करते थे और teachers को भेजते थे workers को भेजते थे इनी monks में से दूरदरास के एरियाज में जहां पर जाकर वो विदान्त की बात करें तो ये इनका message क्या था विदान्त ठीक है तो विदान्त का message ये spread किया करते थे विदान्त के बारे में भी again हम आगे चर्चा करेंगे जब मैं आपको पढ़ाऊंगा तो खुद परमहंस ने करी थी लेकिन जो mission है उसकी स्थापना करी थी स्वामी विवेकानन्त ने तो यहाँ पर इस मठ में रामकृष्ण मठ में इन्होंने young disciples को अपने साथ जोड़ना शुरू किया और ये इन्ही disciples में से इन्ही शिश्यों में से एक थे स्वामी विवेकान तो बेलूर मठ जो है जो आज कैलकटा में ही है बेलूर मठ में इसकी स्थापना हुई थी रामकृष्ण mission की और 1897 इर है इंपोरेटन है जहाँ पर मैं आपको बोलघा है याद रखना है आपको इन्हें तो रामकृष्ण मिशन की स्थापना की जाती है स्वामी विवेकानंद की द्वारा ओरिजनल नाम याद रखेगा नरेंदर नात दत इसका नाम क्यू रखा गया था रामकृष्ण मिशन इनके गुरू के पीछे लक्षे क्या था सोशल सर्विस और चैरिटेबल सुसाइटी बनाना humanitarian relief, समाज कार्य जैसे की school, college, etc. की स्थापना hospital बनाना, अनाथ हैले बनाना इस प्रकार के सभी कार्य थे यानि शिक्षा भी और समाज सुधार भी दोनो हाला कि दोनों interconnected ही हैं लेकिन सभी शेत्र में इनका काम था अब बात करते हैं इनकी philosophy, ये थोड़ा सा controversial रहता है कई बार, इसके क्या है कि कई interpretations भी निकाले जाते हैं, बलब controversial उनके लिए नहीं है, controversial exam point of view से मैं बता रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पर बच्चों को काफी confused किया जा सकता है, अब मैं इनकी सभी organizations की deep philosophy में जान बूज कर नहीं जाऊंगा, क्योंकि हमारा लक्षे यहाँ पर philosophy पढ़ना नहीं है, हम general studies पढ़ रहे हैं, तो general studies में आपको जो point पता होने चाहिए, वो मैं आपको clearly यहाँ पर बता रहा हूँ, राम कृष्ण mission, image worship के खिलाफ नहीं था, इन्होंने ब्रह्म समाज की तरह मूर्ती पूजा को निशेद नहीं किया था, यह कहते देगी ठीक है, करो लेकिन try करो की मत करो, कोशिश करो कि आपका जो focus है, वो spirit, essential spirit जो है, वो भक्ती पर रहे, ना कि मूर्ती पर, तो image worship को इन्होंने नकार नहीं दिया था, लेकिन image worship को यह जादा promote नहीं करते थे, तो यह भक्ती movement का जो medieval India से चला आ रहा था ना, उसी philosophy को follow करते गए, और devotion, selfless devotion की बात करते थे, यानि कि भगवान के प्रती भक्ती रखो, लेकिन image worship को इन्होंने reject नहीं किया, एक और important चीज यह, कि यह अलग-अलग भगवान में, multiple gods में विश्वास नहीं था, यह कहते थे कि सभी एक ही हैं, Krishna, Hari, Ram, Allah, सभी एक ही भगवान के अलग-अलग नाम है, इस philosophy को यह believe करते थे, तो आप देखोगे कि यह थोड़ा सा बक्ती movement जो है, medieval India वहां से मिलता जलता है, स्वामे विवेका नंद ने अपनी यह जो philosophy है, इसको simple भाषा में लोगों तक पहुचाने की कोशिश करी, और इनका एक बहुती famous वाक्य है, एक भूके इंसान को आप धर्म की शिक्षा नहीं दे सकते, पहले उसकी भूक को मिटाओ, फिर धर्म की बात करो या philosophic की बात करो, तो इसलिए यह social service के बारे वाले फीड़ में जादा active थे, खास करके फहमाईन जैसी स्थिती में इन्हों लोगों की बहुत मदद करी, और चुआ चूट और जात पात के बिलकुल ये खिलाफ थे, विवेका नंद ने देश में युवाओं के लिए ये बात कही कि आप moral और physical strength पर focus करो, यानि कि शरीव से भी आपको तंदुरुस्त बनना है, morality अपनी अच्छी बनाए रखनी है, और उसके बाद आपको गरीबों के उत्थान के लिए काम करना है और जो भूका है, जो कमजोर है, उसके लिए काम करो, लेकिन पहले अपनी strength बढ़ाओ, अपनी moral और physical strength बढ़ाओ, और उसके बाद देश के दूसरे लोगों पर काम करो, उनके लिए काम करो, और दीरे-दीरे इनका target ये था कि भारत में एक ऐसी नई पिड़ी तयार हो, जो भारत देश के लिए इतना काम करे कि देश दुनिया में सबसे आगे बड़े, he inspired hope in India's future अब स्वामी विवेका नंद का नाम अकसर World Religions Conference के साथ भी जोड़ा जाता है क्योंके 11 सितंबर 1893 में 9-11 की डेट को इन्होंने अपनी एक famous speech दी थी जिसकी audio recordings आपको YouTube पर मिल जाएंगी, उसे आप सुन सकते हैं, audio recording इसकी मौजूद है तो USA में जाकर, अमेरिका में जाकर इन्होंने हिंदू धर्म के बारे में शानदार speech दी थी उसके पहले हिंदू धर्म को किवल ऐसा माना जाता था कि ये तो सपेरों वाला धर्म है बस साप की बीन बजाते हैं और आप फिल्मों में देखते होंगे, वो उस तरह की एक imagery लोगों के दिमाग में थी USA में और USA यूरोप से काफी आगे था, तरक्की कर रहा था उस समय 1890s में they were having their own revolution, एक modern age आ रही थी, वहाँ पर scientific age आ रही थी वहाँ पर Swami Vivekanandan ने जाकर Hindu धर्म के बारे में बहुत ही detail में एक अच्छी speech दीती है, और बिल्कुल clarity ला दीती सभी लोगों के सामने और अपनी speech के दोरा, इस speech को सुनिएगा जरूर, और इन्होंने विदान्त philosophy को ही basis बनाकर कई lectures दिये थे, और ये जो world religion parliament वाली speech है, ये त चाइना, इन देशों के पास किसकी तागत है, spirituality की, और पश्रिमी देशों के पास, Europe, America, इनके पास किसकी तागत है, materialism की, इन दोनों को हम मिला कर आगे बढ़ सकते हैं, राम कृष्ण मिशन आज भी बहुत मजबूत है, बहुत दुनिया भर में फैला हुआ है, राम कृष तो आर के मिशन के नाम से आपको बहुत जगे इस प्रकार के सेंटर मिल जाएंगे, ठीके, ना केवल भारत में, बलकि देश विदेश में, अब आजाते हैं, थियोसफी का मतलब क्या होता है, थियोसफी का मतलब है, teaching about God in the world based on mystical insight, अब ये वो उसी mysticism के अंदर थे, कि हिंद थियोसफिकल सोसाइटी, तो इसको चलाने वाले भारतिय लोग नहीं थे, इसकी स्थापना करी थी, पश्चिमी देशों के लोगों ने, जो भारत की संस्कृति और भारत की फिलोसफी से inspired थे, या फिर यू कहूं के मंत्र मुग्द थे, और इन में सबसे important नाम है, Madam H.P. Blav की वैसे ब्रिटन में रहती थी, लेकिन ओरिजनली ये रश्यन और जर्मन ओरिजन की महिला थी, तो इन्होंने 1875 में न्यू यॉक में स्थापना करी थी, थियोसफिकल सोसाइटी की, बाद में इसका headquarter इन्होंने shift कर दिया, आज का जो मदरास शहर है, अधियार नाम की समाज में कोई सुधार नहीं हो रहा था, पहली बात तो ये समझो, ठीक है, थियोसफिकल सोसाइटी ने ground level पर भारत में कोई बहुत बड़े-बड़े समाथ सुधार नहीं किये, लेकिन इसका एक main, जो मतलब मैं आपको बताऊँगा, contribution क्या है, भारत के national movement में, कि थियोसफ पतों में believe करते थे, reincarnation, karma, यानि कि पुनर जन्द में विश्वास रखते थे, karma में बात करते थे, तो अब ये सब क्या है, revivalist है, ये reformist नहीं है, याद रखना, ये उपनिशद, साम्ख, योग, विदान्त, इन सभी schools of philosophy से inspired थे, universal brotherhood of humanity की बाते करते थे, इनका मानना था कि को Dr. Strange वाली बाते करना चाते थे, कि हम हाथ गुमाएं और सामने कुछ हिल जाया चीज, इस तरह की बातों में ये विश्वास रखते थे, और ये revivalist है, सबसे important बात यह है, ये reformist नहीं है, ये revivalist बन गए थे, and again मैं बता रहा हूँ कि ground level पर, ये समाज में बहुत बड़ा स्थापना करी आरे समाज की, तो आरे समाज की स्थापना जो है, वो इन्होंने करी थी बॉंबे वाले एरिया में, लेकिन आगे चलकर आरे समाज उत्तर भारत में, especially पंजाब, राजस्थान, हरयाना, उत्तर प्रदेश, यहाँ पर बहुत ही popular हो गया, दयानन सरस्वती का जन्मुवा था, एक orthodox गुजराती ब्राह्मन परिवार में, इनका original नाम याद रख लेना कभी-कभी पूछ लेते हैं, मूल शंकर इनका पुराना नाम था, 21 के उमर में इन्होंने घर छोड़ दिया, यह एक साधू बन गए, इन्होंने मतुरा जाकर वेदों की पढ़ाई लेकिन आम इंसान तक वेद की पहुँच ही नहीं है, आज अगर आप मार्केट में जाओ तो आप वेद को हिंदी में खरीच सकते हो, पढ़ सकते हो, लेकिन 19th century में यह स्तिती नहीं थी, इसको समझा दयानन सरस्वती ने और इन्होंने 1860 के आसपास ये किताबों को ट्रां के लिए इंपॉर्टेंट है, फिर इन्होंने आरे समाज की स्थापना करी, आरे समाज का मतलब है कि Society of the Noble People, आरे लोगों का ये समाज, इसकी स्थापना होती है 1875 में, बॉम्बे शेहर में इसकी स्थापना करी गई, लेकिन इसका हेड़कॉर्टर बाद में इन्होंने लाह 20-25 सालों में, आरे समाज Western Ideas को पूरी तरह से reject करता था कि Western Reform नहीं होगा, यानि कि ये Theosophical Society वाले जो चाहते हैं, ये तो खेर revival चाहते थे, तो पश्चिमी Ideas को adopt करके ब्रह्म समाज की तरह हम Reform नहीं कर सकते, हमें अगर Reform करना है तो अपने धर्म को ही Reform करना होगा और उसम उनका सबसे बड़ा जो नारा था, वो था Go Back to the Vedas, फिर से वेद की तरफ चलो, वेदों में जो बात लिखी गई है, किवल उस पर हमें यकीन रठना है, उसके बाद जो भी एड़ हुआ है, वो गलत है, मलब गलत नहीं है, उसने वेदों को थोड़ा सा बदल दिया, समाज म ने हर आठवे दिन एक मीटिंग करखनी शुरू करी, तो जहां भी आरे समाज की ब्रांच है, वहाँ पर हर आठवे दिन मीटिंग होती थी, प्रेयर्स होती थी, वहाँ पर धरम के बारे में बातें होती थी, एवरी एट डे, इनकी फिलोजफी से जुड़ी कुछ और बात पुरुष बिल्कुल समान है, लव and charity towards all, सब के लिए काम करो, ऐसा नहीं कि कोई एक particular जाती है समाज के लिए कर रहे हो, एक और important aspect जो था आरे समाज का वो था शुद्धी campaign, जो अकसर अभी भी चर्चा में रहता है, शुद्धी का मतलब है re-conversion, तो इन्होंने देखा आरे हिंदू बन जाते हो, आपको हिंदू धर्म में convert करने के लिए ना कोई किताब है, ना कोई मंत्र है, कुछ भी नहीं है, तो इन्होंने उसके लिए एक funda निकाला, कि हम एक campaign चलाते हैं, एक प्रक्रिया तै कर दी के ये शुद्धी campaign है, आपको शुद्ध करके हम फिर से हिं modern reformer थे, जिन्होंने reconversion की बात करी थी, India for Indians का भी इन्होंने political slogan दिया, और ये याद रखे कि आरे समाज western philosophy को reject करता था, लेकिन ये नहीं कहता था कि modernization गलत है, उन्होंने ये नहीं कहा कि train में मत बैठो, rail में मत बैठो, वेदों के समय में कोई train नहीं थी, तो आज भी नहीं आज के, टेलिग्राफ है, तो टेलिग्राफ का इस्तमाल अच्छी बात हैं भेजने के लिए करो, लेकिन बुराइयां फैलाने के लिए मत करो, तो ये भी सत्य प्रता का विरोध करते थे, बाल विवा का विरोध करते थे, आइडल वर्शिप, यानि कि मूर्ती पूजा के ये खिलाफ थे, अंद्विश्वास के भी खिलाफ थे, और जो प्रीस्टली क्लास है, यानि कि जो ब्रामन्स है, उनके डॉमिनेशन के भी खिलाफ थे, इन्फाक इन्होंने कई इस तरह की रीतिरिवाद शुरू किये कि आरे समाज की अलग शादी होगी, जैसे आरे समाज नादान परिंदे होते हैं, जो घर छोड़ कर भाग कर शादी करना चाते हैं, वो कई बार आरे समाज में जाकर शादी करते हैं, आपने सुनाई होगा कि आरे समाज के रीतिरिवाद से हमने शादी कर ली, इस तरह की न्यूस भी आती है, लोकल अगबारों में, तो वो इन् system में क्या था किवल चार उसके बाद इन्होंने education के field में काफी काम किया आरे समाज के जो आगे के leaders थे मतलब दयानंद सरसोती के बाद जो नेता थे नेता क्या मतलब जो लीडर्स हैं उन्होंने कई सारे स्कूल कॉलेज को ले तो जैसे दयानंद अंगलो वेदिक DAV स्कूल कॉलेज उत्तर भारत के सभी लोगों ने स्कूल का नाम सुना होगा DAV कॉलेज की स्थापना करी गई थी लाहोर में 1886 में बाय लाला हंसराज एं लाला लाजपतराए नाम आ गया ना लाला लाजपतराए का आगे भी आएगा नैशनल मूव्मेंट में तो यहाँ पर वेस्टन और इंडियन दोनों तरीकों से पढ़ाई करवाई जाती थी लिबरल फैक्शन था ये आरे समाज का फिर आरे समाज के अंदर ही एक दूसरा फैक्शन था एक दूसरा गुठ था जो यह कहता था कि यह इंग्लिश नॉलिज की आवशक्ता नहीं है हम हिंदु धर्म के अनुसार वेदों की प्रंपरा के अनुसारी बच्चों को पढ़ाई करवा सकते हैं तो इन्होंने गुरुकुल इनुवर्सिटी स्थापित करी हरिद्वार में 1902 में और इस फैक्शन की लीडर थे लाला मुंशी राम तो यह और्थोडॉक्स फैक्शन था आगे चलकर यह दोनों फैक्शन अलग हो गए लेकिन मेंली आज जो हम डिय वी जानते हैं देया फिर जो आरे समाज को जानते हैं वो इस वाले फैक्शन की लीडर्स के कारण हम जानते हैं अगला संगटन है सेवा सदन सेवा सदन की स्थापना करी थी दो लोगों ने एक तो पार्सी सोशल रिफॉर्मर थे बहराम जी मालाबारी और दूसरे थे दिवान दयाराम गीडू मल 1908 में इनोंने इसकी स्थापना करी छोटा सा संगटन है जादा इसमें डीटेल है नहीं बस ये बाल विवा के खिलाफ थे और विद्वा पुनर विवा की बात करते थे इनके जो एफर्ट्स थे उसके कारण ये इंडियन एज ओफ कंसेंट आक्ट पास हुआ था जिसके बारे में मैं पहले ही आपको बता चुका हूँ और सेवा सदन जो है वो महिला ग्रह भी स्थापित करे थे इन्होंने जहां पर ऐसी महिला यहां कर रह सकती थी जिनको समाज ने नकार दिया हो निकाल दिया हो उनका शोशन हुआ हो तो ऐसे लोगों को ये अपना आशरा देते थे और इन्होंने सेवा सदन की स्थापना करी थी इनका अकबार था इंडियन स्पेक्टेटर ये नाम याद रखेगा अब कुछ और सोशल रिफॉर्म मूवमेंट्स हैं जो इतने इंपोर्टन नहीं है कि उनके बारे में मैं आपको बहुत डीटेल बताऊं तो केवल मूवमेंट का नाम और फाउंडर का नाम याद रखेलो आपका काम हो जाएगा तो देव समाज फाउंडर है शिवनारा बारत धर्म महामंडल इस पंडित मदन मोहन मालविय जो है वो इसके एक प्रॉमिनेंट फिगर थे हिंदू महासभा से भी यह जुड़े वे थे मदन मोहन मालविय तो उसी से जुड़ा हुआ यह नाम याद रख लिजेगा भारत धर्म महामंडल फिर राधा स्वामी मूवमेंट और शिव दयाल सा है दोनों का डिफरेंस याद है आपको क्या होता है रिफॉर्मिस्ट और रिवाइवलिस्ट मुझसे कई लोगों ने कल एक डाउट पूछा था कि आरे समाज क्या होगा रिफॉर्मिस्ट या रिवाइवलिस्ट आप लोग मुझे कमेंट में बताईए कि आरे समाज जुसक में यानि कि 1700 सम्थिंग में अब्दुल वहाब अरेबिया आज का जो सौधी अरेबिया वाला रीजन है वहाँ पर एक रिलिजिस टीचर थे और इनका ये मानना था कि इसलाम में पिछले 1200 साल में यानि उस समय तो ये क्या हो जाएगा एक प्रकार का revivalist moment हो जाएगा अब्दुल वहाब का और ये अब्दुल वहाब से ही वहाबी ideology आती है जिसको आज भी आप कई बार news में देखेंगे क्योंकि दुनिया में कई जगे जो कटर पंथी इसलाम को फॉलो करते हैं वो अब्दुल वहाब को ही अपना inspiration मानते हैं कि वहाबिस्ट ideology में हम फॉलो करते हैं in fact Saudi Arabia भी कई काफी हद तक Saudi Arabia as a country वहाबिस्ट ideology को फॉलो करता है लेकिन अब इसमें यहाब पर differences हैं कि वहाबिस्ट को कई लोगों ने as a terrorism tool का इस्तमाल किया है कि आतंगवादी कहते हैं कि हम भी वहाबिस्ट से inspired हैं लेकिन दूसरी ओर कई ऐसे भी लोग हैं जो inspired हैं लेकिन वह आतंगवाद में involved नहीं हैं अब्दुल वहाब का ये movement एक revivalist response था towards western influences क्योंकि इस समय तक क्या हो रहा था कि Ottoman Empire जो यहाँ पर Arabia में rule करता था उस पर काफी western influences आ रहे थे और Ottoman rulers जो हैं वो काफी Islam के original format में काम नहीं करते थे वो थोड़ा से अलग तरगी से रहत थे cultural changes आ गए थे बहुत सारे तो ये उसके खिलाफ basically Ottoman या फिर western influences के खिलाफ एक revivalist response था अब्दुल वहाब के ही समकालीन भारत में एक religious preacher थे जिनका नाम था शाह वली उल्ला देहलावी तो अब्दुल वहाब जो हैं ये 1703 से 1793 तक जिंदा थे और उनी के समकालीन यहाँ प से inspire होकर आप देखेंगे कि 19th century में भी कई आंदोलन चलते हैं शा वली उल्ला ये कहते थे कि जो इसलाम में चार अलग-अलग school of jurisprudence बन चुकी है यानि कि चार तरह की philosophies थी उस समय हनाफी, मलिकी, शफी और हनबली इन चारों के बीच में सामन जस्से होना चाहिए इन चा आपस में कहते थे कि हमारा school of jurisprudence सही है हम जो बात कह रहे है वो सही है तो इस तरह के divisions के ये खिलाफ थे इनका मानना था शाह वली उल्ला का कि ये division नहीं होना चाहिए और अगर कभी कोई doubt होता है तो individual conscience भी देखी जाए यानि कि इनसान को अंदर से क्या आवाज आती है उ इनसान के उपर छोड़ दो individual conscience के उपर छोड़ दो कि क्या decision लेना है आप अपने judgment और अपने अंतरात्मा की आवाज के अनुसार decision लीजे कुरान को interpret कर सकते हैं अगर आपको कहीं पर conflict नजर आती है ऐसा नहीं कि हर चीज में आप अपना interpretation दे अगर कहीं पर कुछ conflicting बाते हैं कुरान में और हादित में तो फिर आपको ऐसा करना है शाह अब्दुल अजीज और सेयद एहमद बरेलवी जो हैं इन्होंने शाह वल्युल्ला की preachings को थोड़ा सा political color दिया इन्होंने कहा कि भारत में मुसलमानों के लिए एक अलग homeland होना चाहिए इन्होंने कहा कि भारत दा terminology हर जगे इसलाम में यूज होती है जो भी नया एरिया है जहां पर इसलाम नहीं फैला हुआ है that is called Darul Harb that is the land of kafir और उसको बनाया चाहते हैं सब Darul Islam Darul Islam is the land where Islam is followed तो Darul Islam या Darul Islam नाम के आपको कई शहर दुनिया में मिल जाएंगे जैसे Tanzania का जो पूरू capital है उसका भी नाम यही था Darul Islam तो basically यही होता है कोई भी territory जब conquer करी जाती थी पहले medieval time period में Islamic rulers के द्वारा तो उसको वो Darul Harb से कहते थे we have converted it into Darul Islam तो यहाँ पर इसी प्रकार की कुछ demand सेद अहमद बरेलवी और शाह अब्दुल अजीज ने भी करी और इनके target initially कौन थे 19th century में the six of Punjab ठीक है लेकि अब वो कहे कि जब sick empire disintegrate हो गया 1849 में उसके बाद इन्होंने अपना target British rule को बनाना शुरू किया तो पहले यह सिख के खिलाफ थे की नहीं सिख rule के दौरान Islam को खत्रा है या फिर मुसलमानों पे ज़्यादा अत्याचार हो रहे हैं यह बात कहकर वो sick empire को target कर रहे थे लेकिन उसके बाद जब British के खिलाफ यह बाते करनी शुरू करी तो ultimately 1870 में British ने इस आंदोलन को पूरी तरह से खत्म कर लिया ठीक है तो यह वलियुल्ला मुवमेंट या फिर वहाभी मुवमेंट भारत में था दूसरा आता है अलिगर्ड मुवमेंट अब अलिगर्ड मुवमेंट पिछले वाले मुवमेंट से पूरी तरह से अलग है यह है reformist तो अलिगर्ड मुवमेंट के पीछे सबसे बड़ा हाथ है सैयद एहमद खान का नाम confuse मत कर देना सेयद एहमद बरेल भी अलग है और सेयद एहमद खान अलग है तो सेयद एहमद खान जिनने बाद में नाइट हुट दे दिया गया था और इसलिए इनका नाम हो गया था सर सेयद एहमद खान तो अलिगड मुव्मेंट की शुरुवात में पहले आप ये समझो 1857 की करांती हुई उस करांती में ब्रिटिश को ये लगा कि जातर कॉंस्पिरेटर्स मुस्लिम्स थे क्योंके कई जगे जिन्होंने रिवोल्ड किया वो मुस्लिम रूलर्स थे नवाब थे या कई जगे मु 1870 आते आते सर साइद आहमत खान जैसे लोगों ने इसको चैलेंज करना शुरू किया साइद आहमत खान बेसिकली एक जुडिशल ऑफिसर थे ब्रिटिश सरकार के लिए ये काम करते थे तो इन्होंने ब्रिटिश ऑफिसर से सीनियर अडिनिस्टेटर से ये कहना शुरू कि कि देखो ये मुसलिम्स ने नहीं किया था आपकी सोच गलत है आप गलत सोच रहे हो और ये थिंकिंग जो है हमारी कम्यूनिटी को बहुत पीछे ले जाएगी तो इन्होंने अपना टार्गिट ये बनाया कि हमें ब्रिटिश रूल के क्लोज रहना है क्योंकि ब्रिटिश आइसोलेट करता जा रहा था मुसलिम्स को आफटर 1857 तो इन्होंने ये डिसाइड किया कि ब्रिटिश रूल के नस्दीक जाने के लिए एक तो पहले पढ़ाई लिखा ही जरूरी है नौकरियां जरूरी है सरकारी नौकरी में होना बहुत जरूरी है तो सेयद एहमद खान जो हैं ये खुद एक noble family से आते थे दिल्ली में judicial officer थे और 1857 के करांती को इन्होंने काफी नजदीक से देखा था और ये उस समय loyal रहे थे इन्होंने कोई बगावत नहीं करी थी और इनका जब retirement हुआ 1875 में उसके बाद ये काफी active हो गए पहले भी active थे social reforms में लेकिन उसके बाद और active हो गए और इनको बाद में imperial legislative council में as a member भी बना दिया गया 1888 में इन्हे knighthood दे दिया गया इसलिए इनके नाम के आगे सर सही है रहमत खान लगता है तो इनका main लक्षे ये था कि muslims को modernize किया जाया और modernize के लिए क्या ज़रूरी है scientific teaching तो इन्होंने कहा कि ये traditional mindset औ और scientific सोच के साथ school खोले जाए पढ़ाई करी जाए बच्चों को पढ़ाया जाए ये इनका target था तो इन्होंने muslim समाज को प्रेवित किया कि जादा से जादा सरकारी नौकरी के लिए कोशिश करो और British Empire के वफादार रहो British Empire के खिलाफ कभी बगावत की बात मत करो इन्होंन अब यूस किया जाए पूरी तरह से इंडियन muslims को educate करने के लिए और बाचीत वगेरा करने के लिए इन्होंने पुराने social customs को oppose किया कहा कि ये जो पुराने रीती रिवाज हैं ये गलत हैं और Islamic society को पीछे ले जा रहे हैं हमें समय के साथ आगे चलते हुए आगे बढ़ना थी यानि शुरुवाती सालों में कि थोड़ा इंडियन को power दिया जाए वो इसके खिलाफ थे उनको ये लगता था कि इंडियन national congress पूरी तरह से एक हिंदू संगठन है हिंदू लोगी इसमें शामिल हैं Muslim जादा है नहीं तो हमारे लिए ये किसी काम का संगठन नहीं है तो हिंद ठीक है चाहो तो हिंदी में भी लिख ले ना असबाब बगावत हिंद नाम से यह आपको शायद पता चल रहोगा कि एक बगावत के उपर ये किताब लिखी गई थी कौन सी बगावत 1857 तो 1857 की क्रांती के उपर इन्होंने एक किताब लिखी थी कि उसका पूरा description दि कुछ लिया जाता है कौन सा school कब खुला कौन सा college university पहले आया बाद में आया इसको लेकर थोड़ा बहुत chronology को लेकर भी सवाल आ सकते हैं तो इन्होंने 1859 में मुरादाबाद जो कि उत्तर प्रदेश में है वहाँ पर एक गुल्शन school खुला 1863 में Victoria school गाजेपूर में 1864 में अलिगर्ड दिल्ली से लगबग 1500 किलोमेटर दूर स्थित एक शहर है अब तो आप लोग सब इसका नाम जानते हो because of the university तो अलिगर्ड उस समय काफी छोटी जगे थी लेकिन अलिगर्ड में इन्होंने अपना base बनाया base in the sense के education societies सबसे जादा बनाई and today सेयद हमाद खान is known because of अलिगर्ड उनिवर्सिटी मेंली लेकिन याद रखें यह ओरिजिनली दिल्ली से थे 1866 में अलिगर्ड इंस्टिूट गजट एक बाई वीकली जर्नल चापना शुरू किया जो science, maths और agriculture information चापता था 1875 में बहुत important star mark कर लेना मुहमधन एंगलो oriental school की शुरुआत करी गई अलिगर्ड में तो यह जो school था MAO school यह college और university का की शुरुआत थी तो 1877 में इसको college में upgrade कर दिया गया और कुछ साल बाद 1920 में इसको university का दरजा दे दिया गया British rule ने एक special act पास किया और अलिगर्ड university को एक official university का दरजा दिया जाता है 1920 में तो यह university अपना 100 साल पूरे कर चु अब आते हैं देवबंद स्कूल पे अब देवबंद स्कूल क्या है यह अगेन एक orthodox movement है यहाँ पर क्या हो रहा है reform नहीं revival हो रहा है तो यह revivalist movement है और इसने सेयर अहमद खान के जो reform से उनका बहुत विरोध किया यह दोनों लगभध parallel चल रहे थे तो देवबंद एक जगे स्कूल है जहाँ पर पढ़ाई कराई जाती है religious preachers की तो जो अगर कोई उलेमा बनना चाता है तो उसको वहाँ पर पढ़ाई करवाई जाती है religious knowledge वहाँ पर दी जाती है तो देवबंद स्कूल जो है यह एक orthodox section था among the muslim उलेमा इन्होंने देवबंद movement चलाया इन्होंने कहा कि कुरान की जो pure teachings हैं वो आगे बढ़ाई जाएं तो same आप देखोगे कि वहाबिस्ट या वली उल्ला movement से यहाँ पर inspiration है तो कुरान और हादित में जो लिखा हुआ है केवल वही बात सही है और धीरे धीरे यह एक political movement बन गया और इनका एक हना ता देवबंद स्कूल वालों यह तो इसके founders के नाम important हैं मुहमद कासिम वनोतवी, राशिद एहमद गंगोही, मुहमद याकूब नानोतवी इनका लक्षे यह था कि दारूल उल्लूम एक ऐसा स्कूल बनाया जाए जहाँ पर religious leaders या उलेमास को पढ़ाया जाए और आगे चलकर वो देश भर के मस्जिदो में जाकर बातचीत करें, धर्म के बारे में बात करें, तो यह दारूल उल्लूम का मेन काम था और दारूल उल्लूम देवबंद is one of the largest religious schools in South Asia, in fact अजादी के बाद पाकिस्तान में भी देवबंदी जो है वो एक बहुत बड़ा movement बन चुका है, यहाँ पर इनका target एथा कि Western या English education को नहीं अपनाना है, क्योंकि यह revivalist movement है, तो केवल जो कुरान कह रहा है, उसी तरह से जीवन यापन करना है, जो original कुरान की teachings है, उनी को पढ़ाना है, तो इसकी स्थापना तो केवल धार्मिक पढ़ाई के लिए करी गई थी, लेकिन मुहमद उलहसन ने इसको और intellectual content भी देना शुरू किया, उनका कहना है कि किवल धार्मिक पढ़ाई से कुछ नहीं होगा, थोड़ा सा political knowledge भी होना चाहिए, लोगों को intellectual knowledge भी होनी चाहिए, तो इस प्रकार से देवबन movement थोड़ा सा political भी बन गया, और mainly यह illegal movement के खिलाफ थे, और Congress को यह support करते थे, तो आजाते हैं, पार्सी reform movements पर, तो पार्सी समुधाय जो है, वो भारत में इतनी जादा अबादी वाला नहीं है, it's a small community compared to other communities of India, लेकिन इनका जो major population है, वो महराष्ट्रा और गुजरात के areas में concentrated था, अब पार्सी आज के समय के पार्सी आप जब सोचते हो तो आपको लगता ह है कि बहुत ही modern है, लेकिन पार्सी आज से 500 साल पहले इतने progressive modern नहीं थे, same as other communities in India, वहाँ पर भी काफी पिछड़ा पन था, पढ़ाई इतनी अच्छी नहीं थी, लेकिन कुछ लोगों ने इसमें बदलाब किया, दादा भाई नारो जी जैसे लोग, J.B. क्वाच्छा, SS. इन लोगों ने मिलकर एक religious reform association की स्थापना करी 1851 में, इसका नाम था रहनुमाई मजदायसनन सभा, इस सभा का या इस religious reform association का काम क्या था, exactly जैसा इसका नाम है कि religion में reform करना है, पार्सी की social समाजिक स्थिती को बहतर बनाना है, और Zoroastrian religion को purity पर पहुँचाना है, अब नाम स दिखकर आपको लगेगा कि ये तो revival की बात कर रहे हैं, लेकिन ये revival की बात नहीं कर रहे थे, ये mainly reformist थे, तो इनों ने इस सभा के माध्यम से पार्सीज में कई social reforms ला है, परदा system etc. को हटा दिया, एक इनकी magazine आती थी, रस्त गुफतार, weekly इनका अगबार या magazine थी, रस्त ग prominent थे, तो इस सभाग को एक बात अच्छी थी कि पूरे समाज का समर्थन प्राप था, यहां पर कोई भी इनका विरोध नहीं कर रहा था, तो जैसा देवबंद और अलिगर्ड मुवमेंट के बीच में टसल था, वैसा यहां कुछ नहीं था, everybody in the community was supporting them, तो धिरे धिरे इनों को भी लड़कों के बराबर पढ़ाई करवाई, और अपने पूरे समाज के बच्चों को educate किया, और इसी रहनुमाई association के efforts के कारण, age of marriage को increase किया गया था, और पारसी महिलाओं ने परदा सिस्टम पूरी तरह से खत्म कर दिया, तो I think यह इंडिया का पहला community था है, समाज थ जिसने परदा सिस्टम को पूरी तरह से खत्म कर दिया, in the past 200-300 years, उसके बाद इन्होंने Zoroastrian Conference की भी स्थापना करी, और इस Conference का लक्षे ही था कि social, religious बातों पर चर्चा करी जाए, और जो भी issues हैं, उनको solve किया जाए, तो यह जो Zoroastrian Conference है, इसकी पहली meeting हुई थी, 1890 में, औ इतने reforms कर दिया, इन्होंने 50 साल के अंदर ही, यानि 1851 में इसकी स्थापना होई थी, और by the time 20th century आती है, यानि कि सन 1900 आता है, तब तक Parsi's काफी advance हो चुके थे और बाकी समाच से बहुत आगे निकल चुके थे, in fact I would say कि यह लोग at least 2 generation आगे चले गए थे दूसरे communities से, और आज भी देश में कई communities हैं, जो Parsi's के educational levels को, financial levels को touch नहीं कर सकती है, they are one of the most educated and financially well-off communities in India, तो Parsi community के इतने development के पीछे reason यही है कि यहाँ पर social और religious reforms जो हैं, वो काफी जल्दी शुरू है थे, अब देखो इनका main target जो है, वो social reform लाना ही था, religion में इन्होंने ऐसा कोई बहुत कोई आमूल चूल परिवर्तन इन्होंने कर दिया हो, अब आ जाते हैं सिख reform movements पर, तो यहाँ पर दो important reform movements हैं, 19th century में, निरंकारी और नामधारी movement, निरंकारी movement की स्थापना करी थी, बाबा दयाल दास ने, ये लोग कहते दें कि भगवान को निरंकार रूप में पूजा ज जैसा जो सिख धर्म के स्थापक थे, गुरु नानक देव जी, वो कहके गए थे, उसी प्रकार से यहाँ पर भगवान को पूजा जाए, और जो बाद में कुछ additions हुएं, उनमें ये विश्वास नहीं रखते थे, नामधारी movement जो है, ये कहते थे कि हम meat नहीं खाना चाहिए जो भी गलत आदते हैं, वो धर्म में हटाई जाएं, इसकी स्थापना बाबा राम सिंग ने करी थी, और ये नामधारी movement के जो followers थे, वो famous इसले थे, वो white color के ही कपड़े पहनते थे, और meat eating से पूरी तरह से इनोंने अपने आपको अलग कर लिया था, फिर उसके बाद 1873 मे अगला संगठन बनता है सिंग सभा, ये थोड़ा important है, इसको star mark कर लेना, सिंग सभा अमरित सर में स्थापित हुई थी और इसका target क्या था कि जो Christians और Hindus प्रोजलाइटाइसिंग कर रहे थे, प्रोजलाइटाइसिंग का मतलब होता है कि धर्म को अपना बढ़ावा प्रचार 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 करना, conversion नहीं होता है, लेकिन ultimately प्रोजलाइटाइसिंग से होता गया है, conversion नहीं होता है, तो ये जो हिंदू और Christians, especially जो Christian missionaries हैं, वो अपनी धार्मिक गतिविदियां बढ़ा रहते पंजाब एरिया में, after the disintegration of Sikh empire, उसके response में सिंग सभा की स्थापना करी सिंग सभा का कहना था कि जो भी धर्म की teachings हैं, उनको हम फिर से पढ़ाएं, तो ये एक प्रकार का revivalist moment है, जो भी Sikh गुरूओं की बाते हैं, उनको हम लोगों तक प्रचार प्रचार करें, और उसके लिए हम किताबे चापें, religious literature को पंजाबी भाशा में चापा जाए, और ल आज भी आप उत्तर भारत में, पूरे भारत में, कई जगे जाकर देखेंगे, आपको खाल सा school, खाल सा college मिल जाएंगे, इन्होंने गुरू मुखी को काफी बढ़ावा दिया, पंजाबी literature को बढ़ावा दिया, और इसी literature के माध्यम से सिख गुरूओं की बातों को इन्हो इसका कहना था कि जितने भी गुरूदवारे हैं, उनमें महंत कबजा करके बैठ गये, अब ये जो महंत थे, ये काफी corrupt हो चुके थे, ये जो गुरूदवारों में पैसा आता था था, वो साब अपने पास रखने लग गए थे, तो ये अकाली movement एक non-violent movement था, जहाँ पर अक कबजा जमा कर बैठ गये हैं, इनको हटाया जाए, तो ये था अकाली movement 1920s में, और धीरे धीरे, ये अकाली इस एक political party का रूप ले लेते हैं, आजादी के आसपास आते आते, और आज तो आप जानते ही हो, अकाली दल आज भी एक political party है पंजाब में, तो अकाली movement की स्थापन या शुरुवात कैसे होई थी, ये important है, background समझ लेना, it was mainly to remove the corrupt महंत from the Sikh गुरुद्वारा इन पंजाब region, बाद में क्या होता है कि शिरोमणी गुरुद्वारा प्रबंदक कमिटी की स्थापना करी जाती है, तो जितने भी गुरुद्वारा हैं, आज उनको SGPC control करती है, manage कर तो इस SGPC की स्थापना के पीछे, अकाली मुव्मेंट का बहुत बड़ा रोल था, 1922 में British Government ने Sikh गुरुद्वारा Act पास किया, इनी लोगों के कहने पर, और उसके कारण जितने भी गुरुद्वारा हैं, उनको Sikh लोगों को सौंप दिया गया, और Sikh लोगों का मतलब है कि SGPC उसका मैनेज करेगी, SGPC के द्वारा ये सारे गुरुद्वारे मैनेज किये जाएंगे, तो ये था Sikh reform movement, अब एक important religious reform movement का पार्ट बच रहा है, और वो है temple entry movement, अब वो वैसे 19th century में नहीं हुआ था, अभी तक हम जो जितने भी social reform movements पढ़ रहे हैं, वो mostly सब 19th century के थे, ये वा सा और background समझ में आएगा, ठीक है, तो ये दो topics है, temple entry movement और जो दक्षिन भारत का movement था, उसको हम एक अलग lecture में discuss करेंगे, अब हम बात करने वाले हैं, भारत के राश्ट्रिय आंदोलन की, Indian National Movement की, इसको पढ़ने से पहले आपको पता होना चाहिए कि राश्ट्रवाद क्या है nationalism क्या होता है, देखे राश्ट्र क्या है, सबसे पहले ये समझो nation क्या है, राश्ट्र के बारे में अगर आप सोचोगे तो definition आपको काफी simple लगेगी कि country है, इंडिया is a country, USA is a country, लेकिन इतना simple नहीं है, definition में बहुत सारी चीज़ें add हो सकती है, जैसे कि भारत में राश्ट को आप क्या कहेंगे, क्या एक समान culture, क्या एक भाशा, क्या एक race होना एक देश है, लेकिन भारत में तो ऐसा नहीं है, हमारे यहाँ पर हजारों भाशाएं हैं, कई race और कई religion के लोग रहते हैं, तो इसलिए इसकी definition हर देश में, हर शेत्र में अलग-अलग हो सकती है, मोटे हैं, कि हमारा एक political goal है, एक लक्ष है, और हम right to self determination चाते हैं, यानि कि हमें अपने उपर rule करने का अधिकार हो, तो ये भावना nationalism कहलाती है, और इसी से बनता है nation, या एक राश्टर, अब ये जो definition है, ये हर देश में अलग हो सकती है, क्योंकि मैं आपको बताया, भारत के case में ऐसा नहीं है, कि एक भाशा, एक race, एक religion हो, तो इसी लिए भारत में जो nationalism है, जो राश्टरवाद है, it was based more on cultural identity, कि हमारी identity क्या है, कि हम सदियों से, या millennia से, एक राश्टर के रूप में रहें हैं, एक सामराज्य के अंडर में थे, कभी गुपता empire था, कभी उसके पहले मौ कुछ अलग भी था, religion के basis पर आप कह सकते हो, क्योंकि 80-90% religion was Hindu, लेकिन फिर भी वो 100% नहीं है, तो religion भी एक इसका defining criteria यहां पर नहीं था, इन factors के अलावा, अगर आपसे एक important factor पूछा जाए, कि राश्टरवाद में क्या होता है, तो वो ये कहा जाएगा, कि बाहरी ताकत आ लोग आप पर हुकूमत ना चला रहे हो, क्या भारत में उस वक्त कोई दूसरे देश की हुकूमत थी, जब Congress की स्थापना होती है, बिलकुल, क्या आज है, नहीं, Today we are free from outside interference, हमारे राश्टरवाद की भावना के कारण, राश्टरी आंदोलन चला, भारत अजाद हुआ, और भारत में एकता, अखंडता किस बेसिस पर है, राश्टरवाद किस बेसिस पर है, तो ये सारे points आपको वहाँ पर relevant लगेंगे, अब भारती आंदोलन या राश्टरी आंदोलन के पीछे क्या reasons थे, क्या factors थे, उनको समझिए, तो सबसे पहले, 19th century के अंदर आप अपने आप को transport कर लो, उमीद एक बार के लिए सोचो कि आप 1860s, 1870s में जी रहे हैं, उस समय तक French Revolution हो चुका है, 60-70 साल हो चुके है French Revolution हुए, और अब उसके बारे में जो पड़े लिखे लोग हैं, intellectual लोग हैं, उनको सभी को मालूम है, जो पड़े लिखे नहीं हैं, उनको नहीं दोलन चल रहा था, हमने पिछले lectures में social reformers की, reforms की बात करी, तो वो भारत का renaissance था, especially in the province of Bengal and Maharashtra, तो ये जो सारे organization और नाम मैंने आपको लिए थे, इनी के जो leaders थे, वो आगे चलकर Congress की स्थापना में भी important role play करते हैं, उसके बाद Western thought और education भारत में पहुँचा था, तो अं creative भी हो सकता है, लेकिन उस समय के लिए वो एक modern विचार था, और ये विचार क्या था, mainly liberty, equality, freedom, nationalism, Emmanuel, Kant के विचार, याद हैं आपको 18th century के जित्ते भी thinkers हैं, उनके बारे में philosophy optional वालों को बहुत अच्छे से पता होगा, पवैड वालों को बहुत अच्छे से पता होगा, नही ये जो thinkers हैं, इनके ideas हैं, ये सब भारत में आते हैं, अंग्रेजों के साथ या अंग्रेजी education के साथ, तो ये जो English में पढ़े हुए Indians थे, इन्होंने ही nationalistic organization की शुरुवात करी, अंग्रेजों का लक्ष क्या था कि इनको clerk बनाना है, लेकिन कुछ लोग clerk नहीं बने, कुछ वोगों ने राष्ट्रिय आंदोलन की शुरुवात कर दी, भारत में काफी समय बात political unity आई थी, last 17th या 18th century भी नहीं, 17th century में एक तरह से मुगल empire जब अपने चरम पर था, during the time of Aurangzeb, उस समय आखरी बार भारत का एक बहुत बड़ा हिस्सा, एक political entity के अधीन था, लेकिन उस अधा भारत कम से कम एक empire के अधीन था, अभी भी दक्षनी हिस्सा नहीं था, eastern हिस्सा नहीं था, लेकिन कम से कम northern और western areas तो पूरी तरह से थे, तो जब भारती लोगों ने देखा कि हमारे पास बहुत time बाद unity आई है, तो ये राष्ट्रवाद की भावना को और जादा बढ हुआ था, फिर आता है modern press, press का बहुत बड़ा रोल है राष्ट्रवाद में, in fact आज भी है, media का, press का, किसी भी देश के इतियास में बहुत important रोल होता है, तो भारत में press की शुरुवात हो गई थी, 18th century का जो end था उस समय पर, और English और Vernacular, दोनों भाशाओं में अखबार चक अखबार या magazine चापी और वो सब आपके लिए prelims में important हो जाते हैं, तो उनको रटना पढ़ेगा, कोई option नहीं है उसके लिए, अगला factor था कि भारत में अंग्रेजी हुकूमत के द्वारा, जो आर्थिक शोशन हो रहा था, जिसके बारे में हमने पिछले lectures में पढ़ा भी थ उसको अब लोग समझने लगे थे, तो 100 साल तक तो लोगों को समझ में ही नहीं आया, उनको लगा कि जैसे राजा राज करते हैं, वैसे ही अंग्रेज भी राज करने आये, लेकिन धीरे धीरे उनको इस समझ में आने लगा, कि नहीं, ये तो economic exploitation हो रहा है, आखरी factor था कि एक democracy, USA में उस वक्त थी, parliamentary system जो UK में था, इस प्रकार की system से, दुनिया के दूसरे तरीक, तौर तरीकों से अबगत है, तो ये middle class intelligence या यही international congress जैसे संगठनों को या अन्य संगठनों को बनाते हैं, अगला है वाइस रोय लिटन, तो लिटन ने जो दिल्ली दरबार को organize किया था 1877 में, उस समय देश में अकाल था, भुकमरी थी, और ऐसे में दिल्ली दरबार का organization लोगों के दिल पर एक चोट लगा कर गया था, कि एक तो हमारे घाव है, उस पर नमक छिड़का जा रहा है, तो ये गलत है, फिर जो vernacular press act, arms act लाए गए, उनसे हिंदुस्तानी लोगों को समझ में आने लगा कि ये rule हमारे लिए बराबरी का कभी नहीं हो सकता, अंग्रेजों को यहाँ पर हमेशा अलग तरह से treat किया जाएगा, और ilbert bill controversy ने लोगों के दिमाग में अगर कोई doubt था, तो उसको हमेशा के लिए prove कर दिया, कि British और Indian subjects, चाहे Queen Victoria कितने भी proclamation कर ले, कभी भी बराबर नहीं होने वाले हैं, तो ilbert bill controversy, Vernacular Press Act, Arms Act, Lytton का जो दरबार है, ये सब factors थे nationalism के development में, communication और transport के साधन भी एक बहुत important factor थे, तार की सुविधा आ गया थी, टेलिग्राफ आ गया था, ट्रांसपोर्ट आ गया था, railways, railway की बदालत, एक व्यक्ती कलकता से Bombay जा सकत था, अपने विचारों को व्यक्त कर सकता था, seminar दे सकता था, speech दे सकता था, दो या तीन दिन में कलकता, Bombay की दूरी तै कर ली जाती थी, तो ये जो transport और communication है, इसने बहुत बड़ा role play किया nationalism के development में, फिर कई जगे भारत में historical research चल रहा था, खासकर के James Princip का जो research था, उसने Morian pillars की उपर बहुत सारा research किया था, Morian pillars को discover किया था, तो Princip के इस Morian pillars के discovery से, देश में एक नई उर्जा आ जाती है, जो पड़े लिखे लोगे उनको समझ में आने लगा कि, यहाँ पर एक बहुत important और बड़ा kingdom था, Morian kingdom, जिसके बारे में हमें तो मालूमी नहीं है, उस समय, और Morian kingdom लगभग पूरे भारत पर रूल करता था, क्योंकि Morian pillars लगभग सब जगे मिले थे, इस से भारत की glory फिर से सामने आने लगी थी, और अभी तो Indus Valley Civilization discover होना बाकी है, जैसे ही सिंदुगाटी सब्वेता डिसकवर होती है, तो इस fact पर और जादा बल मिलता है इसको, कि भ कई दक्षिन अमेरीकी देश, जैसे कि Brazil, Argentina, ये सब अपने European colonizer से आजाद हो चुके थे, और Italy और Germany जैसे देश, जो कई सदियों से छिन भिनने थे, उन्होंने unite होकर एक strong independent country बनाया था, तो Unification of Italy और Germany, इस से भी बहुत inspiration मिली थी, क्योंकि ये 1860 के दशक में ही हो रहा था, Ireland म में भी आजादी की डिमांड चल रही थी, आज भी चल रही है, और आज तो खेर mostly Ireland आजाद है, लेकिन अभी भी जो Northern Ireland है, वो UK का हिस्सा है, तो इन सभी देशों से भारत के लोगों ने भी inspiration ली, racial discrimination भी एक बहुत बड़ा कारण था, Albert Bill controversy आपको बताई दिया है, मैंने, इस संगठन Congress के precursor हैं, तो इनके नाम और founders directly exam में पूछ लिए जाते हैं, इसलिए बहुत important है, सब के नाम आपको पढ़ने होंगे, याद रखने होंगे, at least जो मैंने इस lecture में बताया हैं, कम से कम उनको याद रख लो, बागी सब spectrum में जो दिये गए हैं, उनको याद ना रख प तो इस फैबिली में बहुत एमस लोग हैं, बड़ याद रख लेना की दवारकाना टेगोर, इनके बेटे देविंद्रेनात, इनके बेटे रबिंद्रेनात, तो देविंद्रेनात टेगोर का नाम हमने कहां पढ़ा था, याद है, आपको ब्रह्म समाज के अंदर पढ़ा पहले भी, तो ये उन्ही के पिता जी ने एक जमिनदारी असोसियेशन की भी स्थापना करी थी, क्योंकि ये खुद एक जमिनदार थे, तो इन्होंने जमिनदारी असोसियेशन बनाया, Next is British India Society, William Adams, London में इसकी स्थापना करी गई थी, कई असोसियेशन लंडन में भी बने थे, क्योंकि बहुत सारे लोग बहाँ बैटकर भारत के बारे में सोचते थे, लेकिन जाधातर हमारे लिए जो इंपोर्टेंट है वो इंडिया वाले असोसियेशन है, British Indian Association, Devendra Naat Tagore, Calcutta, 1849 में मदरास Native Association, G.L. Chetty और Shrinivas Pillai, मदरास में इसकी स्थापना हुई थी, 1862 में London India Committee, CP Mudaliyar, लंडन में स्थापना होती है, 1866 East India Association, काफी इंपोर्टेंट है, दादा भाई नावरवजी ने स्थापना करी थी, इसकी लंडन में, 1867 National Indian Association, Mary Carpenter, लंडन में, 1872 Indian Society, आनन्द मोहन बोस, लंडन में, 1876 Indian National Association, बहुत ही इंपोर्टेंट, आगे चलकर यही Congress का Core बनता है, कई जगे आपको questions में यह भी मिलेगा, कि Indian National Association नी जाकर आगे Indian National Congress बन गया, जो पूरी तरह से सही नहीं है, लेकिन हाग को चत्तक सही है, क्योंकि यह संगठन आगे ज जी ने मिलकर इसकी स्थापना करी थी, क्यलकटा में, Indian National Association की, आगे चलकर Indian National Army आएगा, आईये ने, उससे इसको confuse मत करना, कई जगे इसको आईये ने लिखा जाता है, वो सुभाष चंदर बोस वाली INA अलग है, यह आईये ने अलग है, ठीक है, इस इस इंडियन National Association, established by आनन पूना सारवजनिक सभा, 1870, SH चिपलूनकर और MG रनाडे, मैं आपको कहा था कि रनाडे का नाम आगे बहुत बार आएगा, 1884 में मदरास महाजन सभा, S. रामस्वामी मुदलियार, P. आनंदर चारलू और P. रंगया नाइडू, तो यह मदरास नेटिव असोसेशन और मदर Presidency Association, फिरोशा महता, केटी तिलांग, बदरुदिन, तैयब जी, 1888, United India Patriotic Association, सर सायद एहमद खान, अलिगर्ड, अब यह संगठन जो है, यह Congress में शामिल नहीं हुआ था, लेकिन क्यूंके हम संगठनों के बारे में पढ़ रहे हैं, तो मैंने कुछ यहाँ पर additional संगठन भी जोड़ दिये हैं, जो Congress से directly related नहीं है, कई सारे Congress के बाद भी बने थे, लेकिन आपको याद होने चाहिए, उनी संगठन में से एक है, servants of India Society, जिसके लीडर थे, गोपाल कृष्ण गोखले, अब गोखले खुद Congress के senior member थे, लेकिन उन्होंने servants of India Society को पूरी तरह से politics से अलग ठीक है, तो ये mainly एक social organization था, जिके गोखले का servants of India Society, Indian Trade Union Congress, N.M. Joshi इसके founder थे, लाला लाच पत्रा इसके president थे, Indian Trade Union Congress, IT, UC काफी important है, All India Communist Party, इसके founder थे, सत्या भक्ता, और इसके बारे में हमें एक अलग lecture में discuss करेंगे, जो भारत में communism की शुरुआत कैसे हुई, उसको मैं एक अ provinces, 1936 में All India किसान सभा, सहजानन और N.J. रंगा, 1940 Radical Democratic Party M.N. Roy, जो आगे चलकर communism के leader बन गये भारत में, इनके द्वारा Radical Democratic Party की स्थापना करी गई थी, तो ये सारे संगर्ण हैं, ये वाले तो सब Congress के बाद में बने हैं, तो important नहीं है, मतलब अभी Congress के Precursory के रिक में important नही इन सबको तो याद रखना ही पड़ेगा, अब आओ Indian National Congress के पहले अधिवेशन पर, तो देखो, 1883 और 1885 में कई संगठनों ने, खास करके Indian National Association जो संगठन था, उन्होंने एक Conference करी, जिसको उन्होंने नाम दिया Indian National Conference, और इसमें इन्होंने कई लोगों को बुलाया, ये Conference mainly आन और 1885 में, जिसको इन्होंने कहा, कि ये भारत की राष्ट्रिया Conference है, इन्होंने कई सारे संगठनों को इन्वाइट किया, और सबने मिलकर डिसाइड किया, कि अब एक नया संगठन बनाते हैं, तो ये उस पहली मीटिंग की फोटो है, 1885 की, ये पहला अधिवेशन हुआ थ ये सेशन होता है, 29, 30 और 31 डिसंबर 1885 में, पहले सेशन को चैर किस नहीं किया था, प्रेजिडेंट कौन थे पहले सेशन के, W.C. बैनर जी, व्योमेश चंदर बैनर जी, ये पहले सेशन के प्रेजिडेंट थे, अब कई जगे आप ये भी देखोगे कि कॉंग्रेस की साप रिना डेफिनिटली, एलन अक्टावियन हूम ने दी थी, हूम कौन था, हूम एक स्कॉटिश ओरिजिन का ब्रिटिश आईसीस ओफिसर था, रिटायर आईसीस ओफिसर जिसने वापिस ब्रिटन जाने की बजाए भारत में रहना चूस किया था, और ये भारत में एक इंडि संगठन बनाओ, जिसमें सब एक मंच पर हो, ये मदरास, कैलकटा, बॉम्बे में जो अलग-अलग और्गनाईजेशन बने हुए हैं, इनको सबको एक मंच पर लाया जाए, तो ओरिजिनल नाम इन्होंने सजेस्ट ये किया था, इंडियन नाशनल यूनियन, लेगिन दाद मीटिंग औफ पीपल, इसी को कॉंग्रेस कहते है, यूईसे के अंदर तो पारलेमेंट को ये कॉंग्रेस कहा जाता है, तो कॉंग्रेस कुछ नहीं है, बस एक लोगों का जमावड़ा है, घट्टे होते हैं, बात-चीत करते हैं, उसी को ये सारे नाम इंपोरेंट है एो ऐ हैं उनका समाधान हो आजादी लक्ष नहीं था सबसे important बात यह है there was not a declaration or there was not a demand of any independence तो शुरुवात में कई सालों तक Congress आजादी या फिर स्वायत तता, autonomy इन सब की बातें नहीं करती थी यह सब बातें आगे आएंगी next chapter में जब मैं आपको बताऊंगा moderates और जो extremist हैं उनके बीच में जब दरार आती है तब यह सब बातें आती हैं शुरुवात इनके हुई थी यह कहकर कि भारतिय लोग चाहे वो किसी भी धर्म के जाती के कोई भी भाशा बोलने वाले हों किसी भी एरिया से हों इनकी problems का solution होना चाहिए तो Congress अपने आपको एक All India Secular Movement के रूप में देखती थी कि इसमें कोई particular धर्म के लिए हम नहीं लड़ रहे हैं या किसी विशेश धर्म या जाती के लोगों के लिए हम बात नहीं कर रहे हैं लेकिन शुरुवाती 20 सालों में जालतर सब अपर कास्ट हिंदूस ही इसके में लीडर्स थे और जालतर सब वकील हुआ करते थे 86 में इन्होंने अपना second session किया कैलकटा में third session होता है मदरास में और दीरे दीरे शेहरों की location बदलती गई और हर साल Congress का session आप देखोगे 30 या 31 December के असपास होता है हर बार शेहर बदल दिया जाता था date यही रखी जाती थी कुछ special sessions हुए थे ठीक है जैसे कि non cooperation movement के पहले आएगा वो मैं आपको बता दूँगा तो उन sessions की dates वगरा important है लेकिन कई सारे ऐसे session है जिनके president और क्या निर्ने लिया गया वो important हो जाता है अब Congress की स्थापना को लेकर कई प्रकार के कयास लगाया जाते हैं कई प्रकार की theories सामने दी जाती है एक बहुती प्रचलित theory ये थी कि A.O. Hume को ये idea खुद से नहीं आया था कि Congress बनाई जाए Lord Dufferin ने idea दिया था ये A.O. Hume को कि तुमारी लोगों में अच्छी pet है यहाँ पर तुमारे काफी अच्छे contacts हैं तुम इन सभी संगठनों को प्रेरित करो कि ये मिलकर एक Congress जैसा संगठन बना ले अब आप सोच रहे होंगे कि एक Viceroy को इससे क्या मिलेगा कि वो एक राष्टवादी संगठन बनाए जिससे कि आगे चलकर देश आजाद हो जाए तो देखो उस समय डफरिन को ये पता नहीं था कि देश अजाद हो जाएगा डफरिन केवल उसे एक safety wall के रूप में देख रहा था ये theory लाला लाजपतराय के द्वारा दी गई है by the way कई सालों बात दी गई थी लाला लाजपतराय खुद 1910-1920 के असपास बहुत एक्टिव थे उस समय उन्होंने ये बात अपनी किताब में कही थी कि Congress एक safety wall के रूप में बनवाया गया था British हुकुमत के द्वारा ही उन्होंने ही ये idea दिया था ये बीज भारतिय लोगों के दिमाग में रोपा गया कि आप अगर एक संगठन बना लेते हो तो आपकी राष्ट्रवादी जितनी भी गतिविद्या हैं उसके मात्यम से हो जाएंगी जबकि इससे British हुकुमत मजबूत होती थी कैसे डफरें ये मानना था या फिर लाला लाजपत राया का ये मानना था कि डफरें ने कॉंग्रेस को एक safety वॉल की नजर में देखा safety वॉल क्या होता है आप सभी ने एक pressure cooker देखा होगा pressure cooker में उपर एक city होती है जहां से उसका extra pressure निकल जाता है तो या तो आप उसे CT की तरह Congress को देख सकते हो जो pressure extra built up है उसको निकाल देगा या फिर modern day cooker में एक safety valve भी होता है अगर आप ध्यान से देखोगे ढखकन को तो ढखकन पर एक safety valve होता है कि मान लो कभी वो CT jam हो जाए वो चोक हो जाए अगर उसका वो अपना काम नहीं करती है pressure relieve करने का तो वो जो safety valve है वो तूट जाता है और वहाँ से pressure relieve हो जाता है तो उसी प्रकार से Congress देश में लोगों के extra pressure को relieve कर देगी तो अगर भारत में कभी आजादी की बातवात आ भी जाती है तो Congress के माध्यम से आएगी और Congress को British हुकूमत कंट्रोल कर देगी कैसे भी करके ये उनका ultimate plan था ऐसा लाला लाजपत राय की theory कहती है दूसरी theory है कि Alan Octavian Hume इन जनरल भारत के लोगों का भला चाता था इसलिए उसने लोगों को प्रेरित किया कि एक ऐसा संगठन बनाओ लेकिन लाला लाजपत राय की safety wall theory के अनुसार ये Congress का गठन केवल और केवल British rule को किसी खत्रे से बचाने के लिए था ताकि 1857 जैसे हलात ना हो जाए जब गुस्सा इतना आ गया जब प्रेशर इतना built up हो गया कि पूरा cookery फट पड़ा ऐसी स्थिती फिर से ना आ जाया उसके लिए Congress की स्थापना करी गई थी तो definitely ये चाते थे कि political grievance solve हो जो भी political समस्या है वो solve हो लेकिन वो तो केवल एक secondary by product के रूप में उसको देखा गया था इसका मतलब है कि main लक्षे ये नहीं था कि लोगों की समस्या solve हो main लक्षे ये था कि हमारी सत्ता यहां पर बनी रहे 1857 जैसी करांती फिर से ना हो और इसी बीच में अगर Congress को थोड़ा बहुत हमें political importance देनी पड़े उनकी political समस्याओं को solve करना पड़े तो वो हम इस Congress organization के बात करने जा रहे हैं 1885 onwards तो मैं आपको map दिखा देता हूं कि यहां पर अब क्या सिती है कई lecture से हमने map नहीं देखा है तो अभी तक British भारत के पूरे Indian subcontinent के भूभाग पर अपना कबजा जमा चुके हैं right from the Pakistan Afghanistan border till Burma here यहां पर Burma Thailand का जो border है वहां तक इनका control हो चुका है या की सारे एरियास तो यह पहले ही cover कर चुके हैं हमने discuss किया था कैसे एक एक करके यह हर territory को जीतते गए थे यहां पर जो भी pink में आपको एरिया नजर आ रहा है यह सभी direct British rule में था और जो yellow में नजर आ रहा है वो सब princely states थे तो आप देख रहे हैं कि डलाउजी ने कई सारे states क एनेक्स किया तो काफी area डलाउजी pink करके चला गया था yellow से और लेकिन फिर भी अभी एक काफी बड़ा area खास करके हैं राजस्तान गुजरात और central इंडिया वाला जो area यहां पर बहुत सारे princely states मौजूद थे कश्मीर नेपाल भुटान यह सारे राज्यों की जो हिमाले और kingdoms थे इनके भी British के साथ relations थे in the sense कि यह सभी भी subsidiary alliance को sign कर चुके थे तो एक तरह से पूरा Indian subcontinent अब इनके control में हैं तो 1850 के बाद इन्हों ने territorial expansion अपना एक तरह से बंद कर दिया अब इनका सारा जोर इस पर था कि governed कैसे किया जाए इसको कैसे control किया जाए और इसमें कैसे national movement जो है यह UPSC अपने history के syllabus में directly mention करता है कि national movement आपको पढ़ना है तो national movement को हम तीन phases में पढ़ते हैं इसको तीन भागों में विभाजित किया जाता है तो पहले 20 साल जो है 1885 से 1905 तक यह कहलाता है moderate nationalism का time period क्योंकि इस समय Congress में moderates थोड़े ज़ादा heavy थे उनकी demand आजादी स्वदेशी आंदुलन तो यह समयकाल है 1906 से 1916 का और तीसरा जो time period है जा phase है इसको हम कहते है गांधिया नेरा तो यह 1917 से लेकर 1947 तक का time period है इस समय मात्मा गांधी और उनके जो national cooperation, civil disobedience, quit India movements है यह थोड़े ज़ादा heavy हो जाते है या फिर जो national politics है उसमें गांधी पटल पर अच्छा जाते हैं तो यह 3 phases में हम Indian National Movement को पढ़ने वाले हैं तो आज इस lecture में mainly मैं moderate nationalism के बारे में discuss करूँगा कौन से important leaders थे उन्होंने क्या कहा उनकी demands क्या थी क्या British हुकूमत से वो कहते थे कि क्या changes लाओ और British हुकूमत ने इनको बदले में क्या दिया तो moderate phase जो है इसकी क कुछ खास बात यह थी कि पहला moderate leaders हैं यह सभी British justice और goodwill में विश्वास रखते थे यानि कि British न्याय करेंगे क्योंकि Britain अपने देश में न्याय की बाते करता था तो इनको लगता था कि यहाँ पर भी न्याय होगा तो यह British justice के अंदर पूरी तरसे believe करते थे इन में से कई लो से peaceful तरीके से constitutional तरीकों से अपनी demands British के सामने रखेंगे in fact एक काफी famous कहावत है कि जो moderates है वो तीन पी में विश्वास करते थे prayer, petition और persuasion प्रेयर तीनों का मतलब तो जानते हो ना English to Hindu अनुआद कर लेना अगर नहीं पता हो तो prayer, petition और persuasion छोटा सा हुमवर के जिनको meaning नहीं आप पता कर लिजेगा, तो इन तीन तरीकों से moderates अपने demands को आगे रखते थे, तो शुरुवात में British government को भी अच्छा लगा कि यार ये तो अच्छे पड़े लिखे लोग हैं, तमीज से आकर बात करते हैं, office में yes sir yes sir कहके हमसे अपनी demand रख जाते हैं, तो इनको भी लगा क कि चलो अच्छा है, safety wall है, धीरे धीरे steam निकल जाएगी भारती ये राष्ट्रे अंदोलन की, लेकिन जैसे यसे Congress की demand बढ़ती गई 20 सालों में, तब इनको लगने लगा कि ये तो थोड़ा nuisance create कर रहे हैं, तो शुरुवात में तो British हुकूमत इनके प्रती काफी नरम थी, इनको welcome भी करती थी, लेकिन 1905-1906 का समय आते आते, इनको लगने लगा था कि ये थोड़ा सा nuisance create कर रहे हैं, लगबग इसी समय के आसपास British administration ने ये भी देखा कि Congress में जादा तर नेता upper caste हिंदू हैं, तो उन्होंने Muslims को Congress से दूर करने की कोशिश करी, जो Muslims British rule के favor में थे, उ आप देखोगे कि 1906 के आसपास ही Muslim League की स्थापना होती है, तो जो divide and rule की policy है, वो भी इसी समय से शुरू हो जाती है, और वैसे ये divide 1857 के बाद ही आना शुरू हो गया था, लेकिन सर सैयाद आहमत खान और जो वो अलिगड मूवमेंट था उनका, याद करो, उन्होंने कोशि के अंदर नेता नहीं थे Muslims के, लेकिन ये बात भी बिल्कुल सच है कि जो majority leaders थे, वो सभी upper caste हिंदूस थे, और Muslim representation Congress में शुरूआत से ही कम था, बाद में बढ़ गया था, गांदी जी के आने के आने के बाद थोड़ा सा बढ़ गया था, कई बड़े नेता थे, मौलाना, शामिल किया था उस council में, तो उसमें भारतिये लोगों का representation बढ़ाया जाए, और council को expand करो, भई, council में 10 की जगे आप 20 member रखो, उनमें भारतियों की संख्या बढ़ाई जाए, greater opportunities for Indians and higher post, ICS exam को भारत में करो, जो topmost post है, उनमें भारतिये लोगों को भी appoint किया जाए, judiciary और executive को करो, दोनों powers एक ही व्यक्ति के पास या एक ही department के पास नहीं होने चाहिए, more power for the local bodies, already written के समय में काफी काम हुआ था इसके उपर, लेकिन फिर भी अभी भी local bodies को और जाधा power दिये जा सकते है, taxes को कम करने की demand करते थे, land revenue को कम किया जाए, किसानों को थोड़ा सा protection मिले, landlord से, या फिर जहां पर भी उनको tax देना होता है, उसमें कमी करी जाए, salt tax को हटा दिया जाए, नमक पर कई जगे tax था, यादे मैंने आपको बताया था, सूरत में एक agitation भी हुआ था, salt को लेकर, this was way before गांदी जी, salt सत्यागरे, तो salt tax को हटाने की बात कही गई थी, क्योंके नमक में, वो कम करी जाए, क्योंकि उस वक्त तक आर्मी पे बहुत जादा expenses हो रहे थे, तो यहाँ पर कोई भी स्वराज की, autonomy की, स्वायत तता की, आजादी की demands नहीं थी, moderates की सारी demands के वल governance related थी, या सरकार में reforms को लाने की थी, tax के बारे में थी, moderates की जो important leaders हैं या figures हैं, वो कुछ लोगों के बारे में मैं आपको basic जानकारी देता हूँ, वैसे कई हों के नाम तो social reform movement में भी आ गए थे, तो अभी यहाँ पहला नाम है सुरिंद्रनाथ बैनर जी का, सुरिंद्रनाथ बैनर जी एक ICS officer थे, he was one of the first people जिन्होंने ICS service को clear किया था UK जाकर, हाला कि पहले नहीं थे, पहले कौन थे, सत्यंद्रनाथ टेगोर, तो सत्यंद्रनाथ टेगोर जो है, यह रविंद्रनाथ के बड़े भईया थे, SN टेगोर ने exam crack किया था 1863 में, कहाँ पर जाकर, लंडन में जाकर, उस समय क्योंके लंडन में exam होता था सिर्फ, तो इन्होंने 1863 में exam crack कि अगया था, कुछ एक-दो सालों में, तो इन्होंने उसके बाद politics का रास्ता अपनाया, और जब यह लंडन में थे, तब इन्होंने क्या हुआ था, कि वहाँ पर एक बहुत famous politician था, Britain का 18th century में, उसका नाम था, Edmund Burke, तो Edmund Burke की किताबें बगएरा पढ़ी थी, उससे काफी inspired Edmund Burke was a very good politician, statesman, कई सारी उन्होंने किताबें भी लिखी थी, तो इन्होंने Burke की बातों को अपनाना शुरू किया, और भारत में आकर politics में इन्होंने अपना कदम रखा, और यह कोशिश करी कि यहाँ पर organizations बनें, जो भारत में governance को थुदारने का काम करें, तो इसलिए इन्हों कि जब यह अपने जीवन के आखरी पड़ाव पे थे, 1919 में, तब इन्होंने Congress छोड़के अपना एक अलग संकठर मना दिया था, जब यह 75 साल के थे उस समय, जब यह almost, मला, इनकी जीवन के आखरी साल थे, तो उस समय कुछ इनके ओ दिक्कत हो गई थी Congress से, but he was one of the founding members, और शुरुवाती 15-20 साल यह Congress में बहुत ही active थे, तो इन्होंने Bengal Partition का भी विरोध किया था, और इनका एक अकबार था, the Bengali नाम से अकबार चलता था, तो सुरेंदरनाथ बैनर जी was one of the pioneers of Congress and moderates, Indian Association याद रखना कई बार इसका नाम Indian National Association भी बता दिया जाता है, क्योंकि दोनों ह लॉट कर वापिस भारत आयते हैं, उस समय इन्होंने यह संगठन बना दिया था, Indian National Conference के भी यह convener थे, जो आगे चलकर Congress में मर्ज हो जाती है, next is G. Subramanya Iyer, इनको कहा जाता है, Grand Old Man of South India, Grand Old Man of India is Dadaabhai Naoroji, Grand Old Man of South India is G. Subramanya Iyer, मदरास महाजन सभा के माध्यम से ही अपना काम करते और यह हिंदू अकबार के founding members में से एक थे, 5-6 लोगों ने मिलके स्थापना करी थी, उनमें से एक यह थे, तो आज आप जो हिंदू पढ़ते हो, वो G. Subramanya Iyer के द्वारा स्टार्ट किया था, और एक और इन्होंने अकबार शुरू करा था, Tamil में जिसका नाम था तो यह Tamil में था और The Hindu English में था, Hindu की स्थापना कब हुई थी, 1878 में, काफी पुराना अकबार है The Hindu, फिर है दादा भाई नारो जी, The Grand Old Man of India, पार्सी थे, कई सारे पार्सी सोशल रिफॉर्म में यह involved थे, तीन बार Congress के President रहे, 86, 93, 1906, इनके Publications के नाम याद रखेगा, Voice of India, रास्त गुफतार, यह गुजराती में आता था, रास्त गुफतार, इनको Grand Old Man of India कहा जाता है, क्योंकि जब शुरुवाती politics हुई थी, moderate phase start हुआ था, Congress की स्थापना हुई थी, उस समय अलरी यह दाड़ी बढ़ा के रखते थे, तो यह दादा जी के जैसे नजर आते थे, त UK के Parliament में अपना स्थान पा लेता है, यह पहले व्यक्ति थे, पहले भारती मूल के व्यक्ति थे, जिन्होंने British House of Commons में अपना स्थान बनाया था, चुनाफ जीत के गए थे, तो इनको कई बार India's Unofficial Ambassador in England भी कहा जाता था, क्योंकि वहाँ पर भी यह काफी prominent थे, वहाँ पर भी जो ड्रेन थेयरी के बारे में बात करती थी, इसके बारे में मैंने आपको पहले भी एक लेक्चर में बताया था, इन्होंने बताया कि किस तरह से, भारत की जो सारी संपत्ति है, वो ड्रेन हो रही है, वो भारत से निकल कर England की तरफ जारी है, in the form of salary, saving, pensions, British troops को जो salaries मिलती ह और जब वापिस retire होकर England गए, तो शांदार पैसे वैसे थे, घर खरीद लिया माँ पर, कईयोंने तो Member of Parliament की seat तक खरीद ली, याद है ना आपको Robert Clive, तो इस तरह से उन्होंने बताया कि कैसे भारत की पूरा धन, संपत्ति, सब कुछ जा रही है England में, इनके इस किताब के ब लेकिन बस वही है लोगों को खुश करने के लिए Commission बना देते हैं, या आदत है हमारी सरकारों में भी वहीं से आई है, पुरानी आदत हैं, इतनी मुश्किल से जाएंगी नहीं, तो वेल भी Commission बनाया है, उसमें दादा भाई को भी एक Member बना दिया गया, और बोला inquiry करो कि क् स्थापना करी, सुधारक नाम का इनका एक अकबार था, जिसको चलाते थे गोपाल गनेश अगरकर, तो ये बात याद रखना, सुधारक अकबार को mainly चलाते थे ये, और ये भी servants of India society से ही जुड़े हुए थे, अब आते हम इन moderate नेताओं के methodology के उपर, देखो moderates और extremist को कई हिंदी में गरम दल, नरम दल भी कहा जाता है, तो ये जो नरम दल वाले नेता है, ये नाम के अनुसारी नरम तरीकों से ब्रिटिश से बात करते थे, क्योंके इनको ब्रिटिश के sense of justice पर पूरा विश्वास था, ब्रिटिश उस समय दुनिया में क्या कहते थे, कि जो निया के साथ justice कर रहे हैं, तो हमारे साथ भी करेंगे, तो वो ये कहते थे कि नहीं देखो, हमें inspire होना चाहिए, ब्रिटिश नियाय के principles से, और हमें भी एकदम नियाय पूरवक इन लोगों से demands रखनी चाहिए अपनी, तो ये petition, resolution, चिठ्थी लिकना, ज्यापन देना, ये सारे इ अपने demands को आगे रखते थे, meetings रखते थे, British administrators के साथ, leaflet, pamphlets चापते थे, memorandum देते थे, अख़बारों में बयान देते थे, editorials लिखते थे, delegation बेचते थे, मिलने के लिए, viceroy वगेरा से, इस तरह से ही अपनी demands को आगे रखते थे, लेकिन इनकी जितनी भी political गतिविदिया उनमें आम आदमी शामिल नहीं था, एक आम किसान, एक factory worker, उसको कोई लेना देना नहीं था, वो पड़ा लिखा नहीं था, वो क्या pamphlet और क्या memorandum पड़ेगा, इनका जो सारा movement है, वो educated class तक सीमित था, अपनी तरह पड़े लिखे लोगों को ही इनकी बाते समझ में आती और educated classes को involve करने के कारण ये कोई जन संग्राम नहीं बनाता, ये mass movement नहीं था, जन आंदोलन नहीं था, it was just a movement of the educated class, तो केवल जो समाज की जो creamy layer है, जो पड़ी लिखी है, educated है, जिसके पास अच्छा काम दंदा है, केवल वो ही लोग Congress के साथ थे, या इन Memorandum वगेरा लिखन नहीं था, it was just the upper echelons of the society, बहुत पड़े लिखे, mostly सारे वकील ही होते थे, इनका main मकसद क्या था कि political rights थोड़ी सी जादा मिल जाए, Indian Councils Act जैसे कानूनों को expand कर दिया जाए, और दीरे दीरे government में हम अपनी self government, यानि की local government में हमारा involvement हो जाए, भारती लोगों का involvement हो जाए, य बड़े स्तर पर, राष्ट्रिय स्तर पर कोई आजादी की demand इनकी नहीं थी, अब ऐसा नहीं कि ये कुछ achieve नहीं कर पाए, इनके कुछ छोटे मोटे achievements भी थे, पहला achievement ये था कि इन्होंने एक शुरुवात करी, जहाँ पर कोई राष्ट्रिय आंदोलन नहीं था, वहाँ पर जब SN Banner जी, Edmund Burke के बारे में पढ़कर आये थे, उसकी किताबें लेकर आये भारत में, तो उन्होंने लोगों को बताया कि politics ऐसे होती है, देश में governance ऐसे होनी चाहिए, और ये बातें दीरे दीरे वो कई लोगों तक spread करते गए, तो democracy, civil liberty, जैसे ideas, जिनके बारे में भारत के लोगों को जाधा जानकारी नहीं थी, केवल पढ़े लिखे कुछ चुनिंदा लोगों को जानकारी थी, तो उनसे आगे बढ़कर कई लोगों तक ये जानकारी उन्होंने पहुंचाना शुरू किया, और इन्होंने ये भी बताया कि कैसे British हमें exploit कर रहे हैं, खास करके लीडर्स जो थे, जैसे MG Ranaade या Gopal Krishna Gokhale, ये social reforms के लिए भी लड़ रहे थे, तो इनके कारण छोटे मोटे social reforms भी होते हैं, और कुछ कानून भी पास करती है, British सरकार, इन्होंने बाल विवा के खिलाफ कई बार आंदोलन चला है, विद्वा पुनर विवा के लिए कई Indian Councils Act 1892 को पास करवाया, तो इनकी 78 साल की जो ये महनत थी, शुरुआती 78 साल की महनत, ये Indian Councils Act के रूप में सामने आती है, 1862 के बाद से British हुकूमत कोई कानून नहीं लेकर आई थी, तो finally 30 साल बाद British Administration एक नया कानून पास करता है, और Indian Councils Act में भारतियों लोगों का representation सर्व उच्छा संस्था है कौन सी है, आपको Indian Councils Act 1862 याद होना चाहिए, मैंने आपको बताया था, वहाँ पर legislative function, executive function थोड़े से अलग कर दिये गए थे, portfolio system आ गया था, यादे हो सब या भूल गए, अगर नहीं यादे तो जाकर एक बार revise कर लेना, तो देखो वहाँ पर additional members मैंने को बताया थे, 1862 अले Act में, तो वहाँ पर 6-12 additional member होते थे, उनकी संख्या बढ़ा कर इस कानून में 10-16 कर दी गई, फिर इसमें जो proportion है non-official का, non-official यानि ऐसे लोग जो सरकार से जुड़ेवे नहीं है, जो British नहीं होंगे, उनकी संख्या 6 से बढ़ा कर 10 कर दी जाती है, ठ पहले तो चुप-चाप बैठे रहते थे, उनके पास कोई अधिकार नहीं था, कोई discussion नहीं हो सकता था, लेकिन अब वो budget को discuss कर सकते हैं, financial policy को criticize कर सकते हैं, अभी भी उनके पास vote करने का अधिकार नहीं है, they could not vote on the budget और कोई amendment भी नहीं करवा सकते थे, लेकिन कम से कम अब discussion क करने का अधिकार उनके पास आ गया है, अब ये वाले जो points है ना, ये आपको confuse करने के लिए exam में पूछे जाएंगे 1862, 1892 और 1909 वाले जो acts हैं, इन तीनों act के अंदर क्या-क्या भारती लोगों को permissions दी गई थी, कैसे-कैसे उनके अधिकार बढ़े थे, उसको prelims में बहुत पूछा जाता है, और वहाँ पर आपको confuse करने के लिए इस तरह से option दिये जाएंगे, कि इस कानून के अंदर, Indian Councils Act of 1862 में budget पर चर्चा करने के अनुमती मिल गई थी, तो वो गलत है, याद रखना, 92 में मिली थी, तो discussion on the budget, लेकिन अभी भी vote नहीं दे सकते, और ना ही कोई amendment करवा सकते हैं, 1892 वाला कानून है, इस 1892 के कानून में additional non-official members की संख्या भी बढ़ा दी दोनों ही जगे, central और provincial legislative councils में, central council कहां पर थी, कैलकटा में, provincial legislative council कहां होती थी, आगरा, बॉंबे, मदरास, इन सभी जगाओं पर, जो provincial capitals थे, presidencies जो थी, यहां पर भी council हुआ करती थी, तो इन दोनों में, जो additional members थे, जिसमें आप भारती लोगों को भी शामिल किया जा सकता था, उनकी संख्या यां बढ़ा दी गई, लेकिन अभी भी जो majority है, वो किसकी है, वो official members की है, official members कौन है, जो British direct appoint कर रहे हैं, जहाँ तर इसमें या तो senior military या senior administrative officers ही हुआ करते थे, तो देखो, अब इन सारे councils में, तीन तरह के members आ गए, जो legislative councils हैं, इनमें तीन प्रकार के members आ गए हैं, पहले official members, जो British या European ही होंगे, दूसरे non-official members, non-official members में भारती हो सकते हैं, लेकिन इनको nominate किया जा रहा है, किसके द्वारा, directly British governor या Vice-Roy के द्वारा, तो ये non-official members वह होते थे, राजा, माराजा, या ऐसे लोग जो हमेशा British के favor में रहेंगे, वो कभी भी भारतीय लोगों के आम लोगों के बारे में, vote नहीं करेंगे, या उसके बारे में, विचार नहीं व्यक्त करेंगे, महाँ पर, तो ये non-official members के अंदर, nominated में, mostly जैसे राजा ऑफ बनारा ही थी, तो अब यहाँ पर देखो क्या है, कि मैंने nominated और elected दोनों शब्दों का इस्तमाल किया है, क्यों, क्योंकि elected शब्द का इस्तमाल इस कानून में कहीं नहीं किया गया है, चुनाव, election शब्द का use कहीं पर भी कानून में नहीं किया गया है, कहा यहीं गया है, कि they will be nominated on the recommendation लेकिन recommendation का मतलब यही कि कुछ चुनिंदा लोगों के द्वारा चुनकर ये प्रतिनिधी भेजे जा सकते हैं For example, जो केंद्रिय काउंसिल थी, यानि कि कैलकटा में कैपिटल में जो वाइसरोय के अधिहिन डारेट काम करती थी उस council में, अब कुछ members, non-official members ऐसे भेजे जाएंगे, जो कहां के द्वारा भेजे जा रहे हैं जो Bombay, Madras, Bengal और North Western provinces के जो legislative council के member हैं, उनके द्वारा भेजे जा रहे हैं बला समझ रहो, जो ये provinces हैं, provinces की legislative councils हैं, यहां से, चार हैं ठीक है, एक, दो, तीन, चार तो यहां से ये चुनाव हो रहा है, हाला कि इस चुनाव में 50 लोग ही शामिल हैं, लेकिन फिर भी कम से कम चुनाव तो हो रहा है, वो चुनकर भेज रहे हैं, Central Legislative Council में सदस्य को तो ये जो non-official members nominated वाले, ये तो British appoint कर रहे हैं, लेकिन ये जो non-official members हैं, जो भारती लोगों के द्वारा चुने जा रहे हैं, अब इसके अंदर थोड़ इसी democracy आ रही है, अब इसको आप democracy वैसे कह नहीं सकते क्योंकि आम लोग इसमें शामिल नहीं है, क्योंकि चुनके कौ कौन भेज रहा है, वलब ये वैसा हो गया, इसको आप idea एक आज के समय के अनुसार आपको बता हूँ, तो it would be something like the election of president, president के चुनाव में कौन वोट करता है, MLA और MP, वही वोट करते हैं, आम आदमी वोट नहीं करता, indirect elections होते हैं वो, अगर आप democratically देखो, तो वैसा ही कुछ पंडा यहाँ पर भी है, कि जो central council है, उसमें चुनकर कौन भेज रहा है, जो चारों presidencies हैं, यहाँ के जो selected members है council के, वहाँ के जो non official members है, वो चुनकर आगे भेज रहे हैं, और एक वोट यहाँ पर Calcutta Chamber of Commerce, यानि कि business वालों को भी दे दिया गया था, लेकिन कम से कम थोड़ उसमें भी थोड़ी से democracy आई है, कैसे, उसके जो member हैं, वो कौन चुनके भेजेगा, जो already district board, municipality, universities के अध्यक्ष हैं, trade associations के leader हैं, जविंदार या chamber of commerce हैं, उनसे elect होकर, Bombay, Madras, या आगरा की जो legislative councils हैं, जो provincial legislative councils हैं, वहाँ पर यह member जा रहे हैं, तो आप समझ रहे हो कि इनके द non-official members है, यह याद रखना, official member नहीं है, और यह अभी भी minority में है, अगर कहीं पर 50 member हैं, तो ऐसा नहीं है कि 50 में से 30 non-official होंगे, 50 में से 15 या 20 ही होंगे, उनको कभी majority नहीं दी जाएगी, majority हमेशा official members की ही रहेगी, लेकिन indirect यहाँ पर भारती लोगों का representation अब चुनाव के म अब जो CLC, Central Legislative Council के members हैं, वो executive members को, जिनके बास portfolios हैं, उनसे सवाल पूछ सकते हैं on public interest after giving 6 days notice, तो 6 दिन का notice देने के बाद उनसे सवाल जवाब किया जा सकता है, कि PWD पर इतना खर्चा क्यों हो रहा है, आर्मी पर इतना खर्चा क्यों हो रहा है, लेकिन उनका जो जवाब आएगा, जो executive वाले जो portfolio वाले members हैं, जिनको आप कह सकते हो कि वो उस समय के मंत्री हैं, उन मंत्रियों के द्वारा जो जवाब दिया जाएगा, उस पर कोई चर्चा नहीं हो सकती, कोई discussion नहीं हो सकता, तो आज की Parliament की तरह नहीं है, कि सरकार ने जवाब दिया और उस पर debate ह हो रहा है, नहीं, वो हमारी Parliament में हमने अधिकार रखा है, उस समय Britishers ने नहीं दिया था, और जो उस council का speaker है या head है, वो इस demand को reject भी कर सकता है, यह जो 6 दिन के public interest notice पर सवाल पूछे जा रहे हैं, इन सवालों को reject भी कर सकते हैं, जरूरी नहीं कि सवाल accept किया जाए, provinces में जो total legislative council के functions हैं, वो increase हुए, तो 62 के मुकाबले तो 92 में बहुत सारे powers बढ़ गए, थोड़ा सा भारती लोगों के हाथ में भी सवाल पूछने का अधिकार आ जाता है, discuss करने का अधिकार आ जाता है, budget के बारे में, questions पूछे जा सकते हैं, executive से, तो थोड़ा बहुत अधिकार दिय इस कानून में कहीं पर भी नहीं किया गया था, इस process को, हम इसको, जिसको election मान रहे हैं, उसको ये कहते थे, nomination made on the recommendation of certain bodies, वो कौन सी certain bodies थी, मान लो, Bombay और मदरास में जो members हैं, उनको elect कौन कर रहा था, उस area के जो municipalities के लोग हैं, वो elect कर रहे थे, university के chancellors वगेरा को power दे दिया जा था, लेकिन उसमें आ सकते हैं, British India का ये map था, जिस time period के हम बात करने जा रहे हैं, वैसे आपको बता दूं कि इन pink और yellow में, यानि कि princely states जो yellow में नजर आ रहे हैं, और pink जो direct British administration में है, इन में आप कोई बदलाव नहीं होता है, क्योंकि याद रखना, Dalhousie के जो changes हुए अनेक्सेशन वाले, उसके बाद British Empire ने ये rule बना दिया था, policy बना दी थी कि अब हम हस्तक शेप नहीं करेंगे, याद है न, आपको 1858 में Queen Victoria's Proclamation, तो यही map रहेगा, लेकिन आप देख सकते हो कि अब boundaries more or less स्थिर हो चुकी है, अब कोई बदलाव नहीं है, क्योई आफगान frontier जो था, यहाँ पर इनकी लड़ाई चल रही थी, second Anglo-Afghan war हुआ था, उसके बाद third भी होगा, लेकिन इस boundary में ज़्यादा बदलाव नहीं आता है, boundary ये कि ये रहती है, यहाँ पर भी बर्मा तक इनका rule हो चुका था, अब इस lecture में कई Indian National Congress के sessions आएंगे, तो जो पिछला lecture में आप से discuss किया था, foundation of congress, वहाँ पर मैं initial sessions को mention तो कर दिया था, लेकिन एक बार थोड़ा table format में बता देता हूँ, तो देखो, पहला session 1885 में, बॉम्बे में हुआ था, इसकी अध्यक्षता करी थी, W.C. Bonner जी ने, Banner जी, Bonner जी, जो चाहा हो बोल लो, एक बात याद President directly पूछ लिए जाते हैं, prelims में, match the following के रूप में पूछा जा सकता है, और उस session में क्या important घटना हुई थी, इसके बारे में कई बार direct सवाल पूछते हैं, और यहाँ पर chronology के questions बहुत आते हैं, कि पहले क्या हुआ, बनारस session, सूरत split, या फिर कोई और डाल लो session, मतलब इस session था, उसमें 72 delegates आये थे, 86 में अगले साल होता है, क्यालकटा में, दादा भाहि नारो जी के अध्यक्षता में, तीसरा 87 मदरास, सेयद बदरुदीन तयब जी के अध्यक्षता, he was the first Muslim President of Indian National Congress, third session, 1887 मदरास, इन्होंने अपील करी थी के Muslims को कि आप भी जॉइन करो Congress में, पहला, नॉन भारतिय वेक्ती, जो भारतिय नहीं था, he was the English person, George Yule, तो George Yule बनते हैं पहले, नॉन इंडियन President of the Indian National Congress, इसके बाद भी कई बनेंगे, जैसे Annie Besant है, उनका नाम भी आगया आएगा, तो जैसे Wedderburn का भी आएगा, तो कुछ आएंगे नॉन इंडियन से, उनके ना Lansdown, याद है या भूल गए, Lansdown था 1890 से 1894, यही समयकाल था ना उसका, नहीं, 88 से था हो, 88 से 94 था Lansdown, ठीक है, तो 88 से 94 लंबा कारेकाल था, लेकिन जादा कुछ हुआ नहीं, के बाद इंडियन Councils Act पास किया जाता है, Lansdown के कारेकाल में, उसके बाद आता है, यहाँ पर Victor Bruce जिसके नाम से इसको कोई नहीं जानता, सब इसको Lord Elgin कहते थे, तो he was the Earl of Elgin, Elgin एक बहुत फेमस जगह है, Elgin Marbles के बारे में कभी सर्च करिएगा, काफी interesting कहानी है, अभी मत करने बैठना, पहले एक बार lecture देख लो, तो Earl of Elgin जो है, यह आता है 1894 में, और यह भी 5 साल का अप उस समय हुआ क्या था, वो El Nino Southern Oscillation था, ENSO वाला जो अकाल होता है, वो पढ़ा था और बहुत ही भारी अकाल था, in fact अगर आप उत्तर भारत में रहते हैं, तो कभी अपने दादादी से पूछेगा, कि 56 आकाल किसे कहते हैं, especially राजस्थान गुजरात के जो लोग हैं, वो इसकी कहानिया आज भी बताते हैं, क्योंकि उस वक्ग जो विक्रम संबत था, that was 1956, तो 1956 विक्रम संबत में ये अकाल पढ़ा था, और इस अकाल की कहानिया, at least राजस्थान में तो आज भी सुनाई जाती हैं, इतना भारी अकाल था, इसमें करोडों लोगों की डेथ हो गई लेकिन ब्रिटिश हुकोमत इस समय जादा एफर्ट्स नहीं कर पाई, मतलब इन्होंने कोशिश करी थी, लेकिन इनके जो एफर्ट्स थे, उन नाकाफी थे, इसके कारेकाल में एक important गटना बस ही होती है, कि चापेकर ब्रदर्स ने दो ब्रिटिश ओफिशल को assassinate कर दिया और यहां से violent या फिर militant nationalism की शुरुवात होती है, अब यह militant nationalism जो है, यह अलग lecture में मैं आपको बताऊंगा पूरा, उस समय हम चापेकर ब्रदर्स के बारे में फिर से पूरा discuss करेंगे, अब आते हैं next viceroy पर, जो जादा important है करजन, he is one of the most important viceroy, at least 1857 के बाद जो सबसे important है उनमें से करजन एक है, करजन का कारेकाल था 6 साल का, ऐसा बताया जाता है कि करजन का बचपन से सपना यही था स्कूल के समय से कि वो भारत का viceroy बनना चाता है, मतलब he was aiming for that job, और देखो दुनिया में जो आप सोचते हो, वो आप बन जाते हो, आप भी आज से सपना देखन इंपिरियलिस्ट का मतलब है कि ये ब्रिटिश हुकूमत के एंपायर में बिलीव करता था, और एंपायर को आगे बढ़ाना ही इसके जीवन का या एड्मिनिस्ट्रेशन का एक मात्र लक्ष था, तो ये रिपन की तरह नहीं था कि भारतिये लोगों का भला करो, यहां के ल इसने बहुत सारे चेंजिस लाए, एक एक करके थोड़ा सा पढ़ लेते हैं सबको, पहला बदलाव लेकर आया है एक कैलकटा कॉर्पोरेशन आक, 1899 में, इसने क्या करा कि जो इलेक्टिड मेंबर्स हैं, उनकी सदस्यता कम कर दी, उन सदस्यों को कम कर दी और ओफीशल में बर जिन को डिरेक्टली ब्रिटिश अपॉइंट करते थे, कैलकटा के लोकल मुनिसिपल बॉड़ी में, उनको इंक्रीस कर दिया, तो अगेन, लोकल रेप्रेजेशन कम हो रहा है, याद है हमने अभी तक पढ़ा था कि किस प्रकार से लोकल रेप्रेजेशन, मुनिसिपाल कर दिया गया है, तो ये Northwest Frontier Province जिसको NWFP कहता है, इसको पंजाब से अलग करके एक नया प्रोविंस बनाया गया, तो ये Frontier था, इसको Frontier क्यों कह रहे हैं, क्योंकि अफगानिस्तान और ब्रिटिश इंडिया का ये Frontier या फिर Border हुआ करता था, इसलिए इसको Border कह रहे हैं, औ क्योंकि भारत का ये North और West इलाका है, that is why it was called Northwest Frontier Province, ये mostly एक Tribal एरिया है, आज भी अगर आप यहाँ पर देखें, तो अफगान ट्राइब जो हैं, वो यहाँ पर मौझूद हैं, या पक्तून ट्राइब, पश्तून ट्राइब जो हैं, वो mostly इस एरिया में रहती हैं, तो इ देख्षता करी थी, Sir Andrew Fraser ने, और इस Police Commission ने क्या कहा, कि पुलिस वालों की proper training होनी चाहिए, उस समय तक training नहीं होती थी, किसी को भी पुलिस वाला बना देते थे, मतलब ऐसा नहीं किसी को, बट proper training, या training school, एक साल का, दो साल का probation, ये सब नहीं होता था, लेकिन करजन ने क्या खा कि we need proper training schools for both officer and constable, यानि higher officers और lower constabulary है, दोनों के लिए, commission ने कहा कि दोनों के लिए आप training school स्थापित कीजे, और करजन ने provincial police service की स्थापना करी, तो आज आप जो PCS exam देकर DSP के पद पर जाते हैं ना, वो provincial police service होती है, यानि कि provinces में service, तो higher services तो थी, यानि जैसे ICS था, उस तो ये काम करा था, करजन ने, याद रखना, ये तीनों ही point important है, करजन का ये मानना था कि जितनी भी ये universities हैं, ये केवल और केवल political, ideologies और revolutionaries का अड़्डा बन चुकी हैं, तो इन universities को tight करने का समय आ गया है, तो इसने क्या करा, education system को बदलने के लिए, rally commission की स्थापना करी, rally नहीं बोलते हैं, या ना pronunciation थोड़ा साही से किया अगरो, rally commission किसको कहते हैं, तो rally commission जो है 1902 में स्थापित किया जाता है, इसका लक्षे क्या था, पूरे देश में, university education को change करना या बदल देना, या दखना primary education कोई लक्ष नहीं था, ये imperialist था, इसने देख लिया था कि किस प universities act of 1904 लाया गया, इस कानून के तहत, जितनी भी universities हैं, उनकी स्वायत्तता चीन कर, autonomy चीन कर, इनको सरकार के direct control में ला दिया जाता है, तो 1904 का जो Indian universities act था, उसके कुछ key provisions आपको बता देता हूँ, universities को कहा गया, कि पढ़ाई पे जाधा ध्यान दो, और research पर जाधा ध्यान द used, and fellows were to be nominated by the government, देखो fellow क्या होता है, senior researchers होते हैं, जो एक तरह से पढ़ाने का भी काम करते हैं, assistant professor type post होती है, तो ये जो fellows की संक्या है, ये घटा दी गई, क्योंकि इनको stipend या salary देनी पड़ती थी, और जो fellow appoint होंगे भी, वो सरकार के द्वारा nominate किये जाएंगे, नामित किय तो fellow बनना काफी प्रतिष्ठा का मतलब एक दर्जा होता था, आज भी है, आज भी अगर आपको fellow of royal society बनाया जाता है, तो it is one of the most prestigious positions that you can have in the scientific world, आज की scientific दुनिया में भी, जैसे कुछ societies हैं, उनका fellow बनना, बहुत ही सम्मान जनक स्थिती में आपको ला देता है, तो वैसे ही universities के अंदर भी fellows हुआ करते थे, इनकी संक्या इसने घटा दी थी, government को ये power दिया गया, कि वो universities की senate में veto power का इस्तिमाल कर सके, senate का मतलब यह हर university की governing council जैसी body होती थी, जिसको senate कहते थे, उसमें 5-10 लोग होते थे, जो निर्ने लेते थे, decisions लेते थे, वहाँ पर सरकार को ये power दिया कि चाहे सारे member कुछ अलग कह रहे हो, लेकिन सरकार का जो नुमाइंदा है, वो वहाँ जाकर veto का इस्तमाल कर सकता है, और कोई भी regulations पास किये जा सकते हैं, कोई भी नए कानून में बदलाव लाया जा सकता है, उस particular university के लिए, फिर जो भी university की conditions थी, affiliation की, यानि कि कोई नया private college खोलना चाहते हैं, तो उसके लिए जो affiliation की condition से उनको strict बना दिया गया, 5 लाग रुपे sanction किये गए, पर annum हर साल 5 साल तक के लिए 5 लाग रुपे दिये जाएंगे higher education और universities को, करजन ने इस act को पास करने के बीचे कारण बताया कि मैं universities में quality और efficiency बढ़ाना चाहता हू loyal हो, उनको ऐसे लोग नहीं चाहिए थे तो जो आगे चलकर स्वदेशी movement चला है, क्योंकि देखो 1890s से ही political गतिविद्या तेज हो गई थी महराश्ट्रेय बंगाल में, और ऐसे में करजन को लगता था कि जो university है, यह fertile ground है in political parties के लिए, यहाँ से जाके जवान लोगों को में, सबसे पहले उसने एक famine commission स्थापित किया, जो पुराने famine commission की तरही reforms के लिए suggestion देता था, सरकार को सुझाव देता था और सरकार उन सुझावों को मानती नहीं थी, सबसे important कानून होगा उसका पंजाब land alienation act, किसानी के शित्र में, land alienation act 1900 के तहत, यह कानून बना दिया ग यह इस पंजाब land alienation act में कहा गया था, तो यह किसानों के लिए काफी favorable कानून था, तो किसानों के लिए करजन ने काफी अच्छा अच्छा काम किया, फिर उसने banks की स्थापना करी, जो केवल agriculture को cater करते थे, credit cooperative societies की स्थापना करी, यह काफी एक revolutionary step था, वहाँ आप देख रहे institute की स्थापना करवाई, बाद में क्या होता है, कुछ सालों बाद यहाँ पर बाड आ गई थी, जिसके कारण पूसा का जो यह institute है, यहाँ पर काफी damage हो गया था, तो ultimately इसको दिल्ली shift कर दिया गया, और दिल्ली में भी जहाँ पर institute है, IARI, Indian Agricultural Research Institute, उसका नाम पूसा है, उसक पूसा वहाँ पर लिखा हुआ, आपको कई जगे मिल जाएगा, तो ध्यान रखेगा, पूसा उस गाओं का नाम है, जहाँ पर originally बिहार में यह स्थापना करी गई थी, लेकिन बाड में, यहाँ बाड आ गई थी, इसके कारण इसको shift कर दिया गया था, इसका campus दिल्ली में, तो यह agricultural research institute भी करजन के समय स्थापित किया गया, एक और इसका reform में लिख लो है, यहाँ पर slide में mention नहीं है, मौन्स रियफ, मौन्स रियफ कमिशन की इसने स्थापना करवाई थी, और इसका काम क्या था कि पंजाब में जो कैनाल है, उनका survey किया जाए, पुराने कैनाल जो जरजर हो रहे हैं, उनका repair किया जाए और नए कैनाल बनाए जाए, तो करजन के समय में काफी सारे कैनाल बने थे, मौन्स रियफ कमिशन के suggestion के बाद, उसके बाद करजन ने crime और investigation की policy को अच्छा बनाने के लिए criminal investigation department की शुरुआत करी, ताकि जुर्म और तहकीकात अच्छे जो पुलिस है, हर जिले के अंदर, एक CID department अलग से होता है, criminal investigation department, जिसको special cases दिये जाते हैं, या फिर कोई organized crime है, उनके उपर investigations करनी होती है, तो वो सारा काम CID करता है, फिर imperial cadet core की स्थापना करी गई, जिसको बाद में बदल कर इसका नाम हमने आजादी के बाद कर दिया, national cad अगला ancient monument preservation act इसने पास किया, करजन पुरानी heritage को लेकर काफी passionate था, उसको लगता था कि जितनी पुरानी buildings है, monuments है, उनको बचाय रखना बहुत ज़रूरी है, historical importance है भारत के monuments की, तो किसी viceroy ने पहले personally इतना interest नहीं लिया था, archaeology में जितना करजन ने लिया, और करजन ने ये कानून पास करवा दिया, उनके preservation में बहुत फाइदा मिला, और इस act ने सरकारों के लिए obligatory बना दिया, कि जो भी local government या local provincial सरकार है, उसका अब ये काम हो गया है, कि उसको अपने वहां की धरोहर को संजोय रखना जरूरी है, करजन का अगला step था sedition act और official secrets act लेकर आना, sedition यानि कि देश दुरो, ये वाला कानून आज भी भारत के अंदर एक ना एक रूप में मौजूद है, और official secrets act तो basically press को चुप कराने के लिए लाया गया था, अगर अकबार में सरकार की कोई भी policy, नीती या निरने के बारे में अकबार में खबर चब जाती थी, तो उसके प्रेस की आजादी पूरी तरह से चीन ली जाए, क्योंकि करजन पूरी तरह से imperialist विचारदारा वाला व्यक्ती था, उसको नहीं चाहिए था कि सरकार से आकर कोई सवाल जवाब करे, करजन ने तिबित के उपर एक हमला करवाया था, जिसको लीड किया था, British Military Officer Francis Young Husband ने, य जनी कि चाइना की suzerainty में था, लेकिन चाइना की जो central government है वो इस समय काफी कमजोर हो चुकी थी, तो British ने ये सोचा कि क्यों ना हम यहाँ से Tibet को control करना शुरू कर देते हैं, हाला कि ये invasion पूरी तरह से successful नहीं हो पाया था, जब ये वापिस आये, तो ज़्यादा कुछ area cover कर नहीं पाय, नहीं तिबित इनके control में आता है, तो जो पुरानी boundaries थी वो वहीं पर रही, तो सिक्किम और तिबित की boundary में कोई बदलाव नहीं आता है, सिक्किम के route से ये लोग तिबित की तरफ गए थे, हाँ, चुम्भी वैली जरूर इनों ने अपने control में ले थी, पंगाल के विभाजन के लिए, इसके बारे में अब हम पढ़ेंगे, आप में से जो West Bengals हैं, उन्होंने शायद कभी बर्दमान में ये gate दिखा होगा, this is called as Karzan Gate, Karzan एक बर बर्दमान आया था, 1904 में तो उसके आने के उपलक्ष में ये gate बनवाया गया या उसके नाम पर इस gate का नाम रख दिया गया, जवालाल नहरू ने अपनी किताब Glimpses of World History में Karzan के बारे में ये बातें लिखी है, Karzan ने अपनी राइटिंग में ये लिखा था, कि British Empire दुनिया की सबसे बहतरीन चीज है जो आज दिन तक इतियास में हुई है, greatest influence for the good that the world has ever seen, इतनी अच्छे पूरी तरह से और जवालाल नहरू काफी अच्छे से लिखते हैं कि national groups will believe almost anything if it tickles their vanity and it is to their advantage, तो करजन की इन बातों से लोग काफी impress थे उस समय, वहला करजन कुछ भी बेवकूफ बना रहा था, कुछ भी लिख रहा था और लोग उसको मान लेते थे, उसकी तरह सोच रखने 1905 में काफी बड़ा प्रोविंस था, इसमें आज का बिहार, बेंगॉल, उडिशा के कुछ हिससे और असाम तक शामिल था, तो करजन ने क्या दिमाग लगाया कि इसको मैं विभाजित कर देता हूँ West और East बेंगॉल में, दो हिस्सों में, 7 जुलाई 1905 को करजन ने ये गो बेंगॉल के अंदर, उसमें असाम के भी कुछ हिस्सों को जोड लिया गया, बागी ये सारे प्रिंसली स्टेट से इनको डिरेक्ट्ली कंट्रोल नहीं किया जाता था, और ये जो रेड कलर में आपको एरिया नजर आ रहा है, ये डाल दिया गया West बेंगॉल में, तो इसलि और पूरा बांगलादेश आज का शामिल था, राजशाही, चितगॉंग डिविजन भी थे, डाका उसका कैपिटल था, जो वेस्ट बेंगॉल था, उसका कैपिटल था, कैलकटा, अब करजन ने ये कहा कि मैं डिविजन इसलिए कर रहा हूं, क्योंकि ये बहुत बड़ा प ये बांटो और राजकरों की राजनीती की शुरुवात थी, कई इतिहासकारों का मानना है कि करजन के द्वारा जो दिया गया रीजन था, वो बिलकुल सही था, बंगाल इतना बड़ा है, आज भी आप इमेजन करो कि असाम से लेकर अगर उडिशा तक एक ही प्रोविंस हो तो उसको गवर्ण करना कितना मुश्किल है, तो बिलकुल करजन का जो रीजन था, वो सही था, कि administrative problem आ रही थी, इसलिए उसको विवाज़त किया गया, लेकिन करजन के जो real motives थे, वो कुछ और थे, बांटो और राजकरों की राजनीती करना चाहता था करजन, यहाँ पर ब इसलिए वो पोलिस को भी reform करना चाह रहा था, और साथ-साथ में बंगाल को विवाज़त करके बंगाली nationalism को तोड़ना चाहता था, कि हिंदू और मुस्लिम अलग हो जाएं, एक ना हो, एक और कई historians कहते हैं कि वो केवल अपनी power बताना चाहता था, कि हम British सरकार हैं, हम जो च स्वदवेशी आंदोलन बन जाता है, तो इस स्वदवेशी आंदोलन की शुरुवात हुई थी, Bengal के विवाजन के कारण, लोगों को विवाजन पसंद नहीं आया, कई लोगों ने इसके खिलाफ 16 अक्टूबर को राखी दिवस मनाया, कि जिस दिन विवाजन हुआ, उस दि East और West Bengal के लोगों ने एक दूसरे को मतलब राखियां बांदी और कहा कि नहीं हम तो एक हैं, हमारे रिष्टे को इतने आसानी से नहीं तोड़ा जा सकता है, और एक long lasting impact Bengal partition का ये रहा, कि इसने extremism को बढ़ावा दे दिया, तो जो अभी तक moderate leaders की थोड़ी बहुत पैचान थी या वो अपना दबदबा बनाये रखे थे Congress में, अब वो पूरी तरह से खत्म हो जाता है, बंगाल के विभाजन के बाद extremist leader पूरी तरह से हावी हो गए, उन्होंने दुनिया को बताया कि देखो हम जो कह रहे हैं वो सही है, इस तरह से moderate वाले तरीकों से British हुकुमत मानने वाली नहीं है, इस विभाजन का एक और impact ये था कि Muslims जो चाहते थे कि विभाजन हो, क्योंकि उनको लगता था कि genuinely East Bengal में Muslim dominant हैं, और Calcutta जब तक capital रहेगा और West Bengal जुड़ा रहेगा, तब तक हम कभी politically वर्चस वो अपना नहीं बना पाएंगे, उन्होंने एक अलग party बना ली Muslim League, इसकी स्थापना के बारे में आगे हम discuss करेंगे, आने वाले कुछ slides में, तो Muslims जो East Bengal के थे, वो कई सारे ये चाहते थे कि separate province बनाया जाए, अलग राज्य का दर्जा दिया जाए, ताकि वो अपने area को अपने अनुसार control कर सके, और वहाँ पर education, employment में Muslims का जो representation है, वो स्वदेशी आंदोलन को, बंगाल का विवाजन जादे साल नहीं चल पाया, 6 साल बाद ही British हुकूमत को ये realize हो गया कि अगर इसको विवाजन को हमने जारी रखा, तो इसके कारण स्थिती खराब हो सकती है, उन्होंने देख लिया स्वदेशी आंदोलन में क्या हुआ था, इसलिए 1911 में ये निर्ने फिर से लिलिया जाता है कि बंगाल को reunite किया जाएगा, तो East और West Bengal को जोड़ देंगे, लेकिन साथ ही में एक दूसरा division होगा, भाशा के आदार पर, इसका विरोध कोई नहीं कर पाया, कि चलो धर्म के आदार पर नहीं बाटेंगे, लेकिन उडिशा और असाम को अलग province बना दिया जाता है 1912 में, तो तब से ये अलग province की तरह चल रहे हैं, अब आ जाते हैं, rise of extremism और radicalism पे, तो extremist धड़ा जो Congress का है, गरम दल, वो अब हावी होना शुरू हो जाता है, इस समय में 1905 से 1917 का जो time period है, इसको era of extremism कहा जाता है Indian national movement में, 17 के बाद महात्मा गांधी आ जाते हैं, तो फिर से extremism चला जाता है, उसके बाद महात्मा गांधी के जो तरीके हैं, गांधियन nationalism जो है, वो हावी हो जाएगा, तो शुरूवाती 20 साल इसमें moderate सावी रहे Congress में, 1885 से लेकर, 1905 तक, लेकिन 1905 में बंगाल के विभाजन के कैसे हरताल करनी होगी, सरकार का विरोध करना होगा, सडकों पर उतरना होगा, ये जा जाकर उन्हें ग्यापन देने से कुछ नहीं होने वाला है, इस extremist धड़े के जो main नेता थे, वो थे लाला लाचपत्राय, विपिन चंदरपाल, बाल गंगाधर तिलक और और अरबिंद शुरू हुए, उसके पुरोधा बाल गंगाधर तिलक ही थे, इन्होंने महराष्टर में इसकी नीव रखी थी, और स्वदेशी आंदोलन के दौरान, ये one of the most important leader बन जाते हैं, इस आंदोलन के, इनकी उपादी थी लोक माननिया, इसलिए इनको लोक माननिया बाल गंगाध इन्होंने महराष्टर में कई सारे अखाडों की शुरुवात करी, लाठी क्लब्स को शुरू किया, और in fact कई गव रक्षा कमिटीव की इन्होंने स्थापना करी, अखाडे और लाठी क्लब्स की माध्यम से इनका लक्षे था कि युवा अपने physical strength को बनाए रखे, physical strength अपन नहीं बढ़ाएं, योगाओं के इन संगटनों के अलावा इन्होंने कुछ festivals की भी शुरुवात करी या रिवाइब किया, जैसे इन्होंने गणपती festival मनाना धूमदाम से पब्लिकली शुरू करवाया, देखो गणपती विसरजन वगेरा पहले भी होता था, लेकिन लोग प्रैवेटली करते थे, अपने घरों में करते थे, इतने बड़े स्तर पर पब्लिक रैलीज या शेहरों में धूमदाम से इसको सेलिब्रेट करनी की शुरूआत महराष्ट्र में बाल गंगादर तिलक के कारण हुई थी, कई जगों पर, तो 1893 से इन्होंने गणपती festivals को बड़े स्तर पर सेलिब्रेट करवाना शुरू किया, शिवाजी फेस्टिवल की शुरूआत करी 1896 में, टार्गेट क्या था कि लोग मोबिलाइज हों, एक मंच पर आएं, तो पहले देखो धर्म और कल्चर के नाम पर ही लोग एक जुट होते हैं, फिर दीरे दीरे पॉलि इन फेमस थी, वहाँ पर उनको 6 साल रखा गया, दो किताबे हैं इनकी ये भी नाम याद रख लेना, Arctic Home of the Vedas और गीता रहस्य है, तो इस Arctic Home of the Vedas में इन्होंने कहा था कि जो आर्य हैं, वो आर्य हैं, वो आर्य हैं वो आर्य हैं, यानि कि जो बरफीले एर्य हैं, रश्या के Arctic Circle के उपर, वहाँ से आर्य हैं, जो हैं, माइग्रेट करकर भारत आयें, और गीता रहस्य हैं, इन्होंने गीता के उपर किताब लिखी थी, Home Rule League की स्थापना करी थी, और इन्होंने ये नाराद दिया था, कि स्वराज मेरा जन्म सिद्ध अधिकार है, और इसे मैं लेकर र नहीं था, ठीक है, पंजाब के स्री न्यूजपेपर, इन्फाइट आजादी के बाद, around 1960, मुझे यह एर एक्जाट ध्यान नहीं है, I think 60 या 56 कुछ में स्टार्ट किया गया था, पंजाब के स्री अखवार स्टार्ट किस नहीं किया था, ये भी नाम याद रखना क्योंकि पोस्ट इंडिपेंडेंस हिस्ट्री में काम आएगा, लाला जगत नारायन नाम था, जगत नारायन ने स्टार्ट किया था, और जब पंजाब में आतंगवाद अपने चरम पर था, 1981 में, तब इनकी हत्यागर्दी गई थी, लाला लाजपत रहे, इनीशली आर्ये समाज चुड़े हुए थे, और वहां से ये पॉलिटिक्स में एंटर करते हैं, और ये स्वदेशी मूव्मेंट के दौरान इंपोर्टेंट लीडर्स में से एक बन जाते हैं, 1916 में इन्होंने इंडियन होम रूल लीग की स्टापना युनाइट स्टेट्स में करी थी, भारत में स्टापना करी थी, जिसका नाम था Servants of People Society, लोक, सेवक, मंदल, अब ये Servants of India Society जो गोपाल कृष्न गोखले वाली है, उससे अलग है, और ये सोसाइटी आज भी काम कर रही है, आज भी अक्टिव है, तो Servants of People Society याद रखना, लोक, सेवक, मंदल, किसने स्टापित किया, ला लाठी चार्ज हुआ था, उसमें इनकी डेथ हो जाती है, इनके सरपर चोट लगी थी, 1928 में, नेक्स्ट इस विपिन चंदरपाल, ये थे पश्चिम बंगाल से, इन्होंने अपना करियर शुरू किया था, as a moderate leader of Congress, लेकिन धीरे-धीरे इनके जो viewpoints है, वो extremist की तरफ चले लगे जादा, he was a prolific writer, बहुत अच्छा लिखते थे, और राष्टरवाद के मुद्धों पर काफी कुछ लिखा करते थे, तो लाल-बाल-पाल की जोड़ी इन्हें कहा जाता था, क्योंके तीनों काफी closely associated थे, विपिन चंदरपाल, लाल-लाजपत राय और बाल-गंगादर तिलक, तो इनकी तिकड़ी हुआ करती थी, लाल-बाल-पाल की, महर्शी, और बिंदो, गोश, ये अंदोलन में जब शामिल थे, तब महर्शी नहीं थे, एक्चुली स्वदेशी अंदोलन के बाद में इन्होंने retirement ले लिया था, जाकर pondicherry में रहने लगे, वहाँ पर आश बन गए, बिल्कुल, शान्त निता बन गए, तो पहले विराट कोली थे, बाद में, महेंदर सिंग धोनी बन गए ये, अब extremist leaders के उत्थान के बीछे कारण क्या है, moderate leader 20 साल में, केवल एक notable success बता सकते हैं, केवल एक ऐसी बात थी, जो इनके कहने के कारण Britishers ने करी थी, वो ह Indian Councils Act, तो इनके पास दिखाने को 20 सालों में केवल ये एक कानून था, उसके अलावा ये कुछ भी नहीं अचीव कर पाये थे, 1896 और 1899 वाले जो अकाल थे, उस समय British ने कोई serious efforts नहीं चलाये, थोड़े बहुत चलाये थे, लेकिन वो नाकाफी थे, करोडों लोगों की मृत् पॉइंट था, क्योंकि इसने लाहोर से लेकर दक्षिन भारत तक लोगों को affect किया था, ये pan India फहमाई थी, उस समय almost पूरे भारत में अकाल पड़ा था, 1904 में रश्या और जापान के बीच में एक लड़ाई हुई थी, जिसमें जापान जो उस समय एक छोटा देश माना ज जाता था, उसने imperial Russian power को हरा दिया था, तो Russia एक बहुत बड़ा imperial power था, जार के आर्मी बहुत powerful मानी जाती थी, उसको जापान के आर्मी ने हरा दिया था, और इस से दुनिया भर के समीकरण बदल गए थे, दुनिया को लगा कि Asia के जो powers हैं, अब वो important हैं, वो शक्तिशाली हो सकते हैं, भारत की जो economic condition है, वो दीरे दीरे बद से बत्तर होती जा रही थी, और इसी समय दादा भई नारो जी ने अपनी किताब भी लखी थी, poverty and un-British rule in India, वो भी इसी समय चपकर आई थी, तो लोगों को पता चला कि किस प्रकार से हमारी आर्थिक स्तिती के लिए भी य वरना भारत में दो क्या होता है कि कुछ भी होता है, लोग कहते हैं, भगवान यही चाहता होगा, इसलिए हमारे साथ ऐसा हो रहा है, इस सोच से लोग अब बाहर आना शुरू है, कि नहीं, policy के कारण हमारे साथ ऐसा हो रहा है, हमारी आर्थिक स्तिती के लिए जिम्मेदार हमारा British government है, ना कि हमारी किस्मत या फिर जो भी आप मान लो, South Africa में भारतियों के साथ बहुत गलत व्यवार हो रहा था, वहाँ पर उस समय वात्मा गांदी अल्रेडी अपने कुछ आंदोलन चला रहे थे, तो वहाँ से भी खबर आ जाती थी, कुछ-कुछ समय में, कि South Africa मे अपार्थेड चल रहा है, और उस अपार्थेड में ना केवल Africans, बलकि Indians को भी शामिल किया जाता है, इससे लोग काफी हरान थे, कि यहाँ पर तो 2M दरजे का नागरिक माना जा रहा है, तो ऐसी स्तिती भारत में भी है, और officially कानून के द्वारा भी लाई जा सक्किए, जैस Universities Act एक बहुत important निर्ने था, इसके कारण भारती लोग यहाँ पर elected members जो है, अगेन यहाँ पर कम हो जाते हैं, निर्ने लेने का जो power है, वो सारा British सरकार के पास चला जाता है, इससे इन universities की autonomy खत्म हो जाती है, Sedition Act और Official Secrets Act के तहत कई लोगों को जेल में डाला गया, कई अख extremists के objective पर, इनका लक्ष क्या था, गरम दल के जो नेता है, यह चाते थे कि भारत में आये स्वराज, स्वराज का मतलब होता है self rule, स्वराज, हमारा खुद का शासन, हमारा खुद का राज, लेकिन स्वराज की exact definition क्या थी, यह इने भी नहीं मालूम था, यानि स्वराज की limit क क्या है, क्या वाइसरोय भारतिय हो, क्या ब्रिटिश उकुमत पूरी तरह से हटा, फेक नहीं है, नहीं, अभी उसके बारे में यह एक मत नहीं थे, स्वराज के exact definition के बारे में ना बाल, गंगादर, तिलक उस समय बताते थे, मतलब सब के अपने-अपने opinion थे, there was no one consensus की exactly है, कहां तक स्वराज होगा, क्या dominion status मिल जाएगा, वो स्वराज हो जाएगा, तो धीरे-धीरे यह definition expand होती जाएगी, आप देखोगे, home rule leak के समय में, इन्होंने home rule की demand करी, जो Ireland में करी जारी थी, उसी प्रकार से, फिर कई जगे, dominion की demand भी आती है, लेकिन finally, पूर्ण independence की demand आएगी, 1929 के Congress session में, लाहोर में, जब पूर्ण स्वराज का नारा दिया गया था, तो स्वराज की बात, स्वराज की सुखबगहाट तो शुरू हो जाती है, लेकिन स्वराज का exact contour क्या है, स्वराज exactly क्या है, वो अभी तै नहीं है, लेकिन स्वराज चाहिए, हमें better governance तो चाहिए, कम से कम बैतर शासन हो, भारतिय लोगों के साथ अन्याय ना हो, ये जरूर महाँ पर तै कर दिया गया था, अब इनका vision क्या था, इन extremist leaders का, गरम दल के निताओं का, इनका ये मानना था, कि British sense of justice कुछ नहीं है, British किवल अपने लोगों के प्रती न्याय भाया रखते हैं, भारतिय लोग इनकी नजर में हमेशा brown रहेंगे, इनके साथ ही हमेशा बेदबाव पूर्ण विवार करने वाले हैं, तो आप moderate leaders ये मत सोचो, कि just because हम British empire का हिस्सा हैं, तो हमारे साथ वही विवार होगा, जो London में रहने वाले गोरे व्यक्ति के साथ होता ह हमारे लिए कानून अलग होंगे, हमारे साथ हमेशा अलग बरताब होगा, इन्होंने ये भी उधारन दिया, कि आप history पड़ो न, history जाकर देखो कि कैसे इन्होंने सारे princely states को हतिया लिया, इन्होंने कहीं नयाय उचित व्यवार किया, सब जगे इन्होंने control अपना सामदाम दंडभेज से लड़ाई लड़ते वे लिया है, तो आप कैसे उमीद कर सकते हो कि ये एक benevolent state बन जाएगा, तो अगर हमें हमारी political rights चाहिए, राजनेतिक अधिकार हमें चाहिए, तो हमें उसके लिए लड़ना होगा, prayer, petition, persuasion से कुछ नहीं होने वाला, we have to fight for our political rights, तो हमें अपने आप में self-reliance, आत्म निर्भरता का गुण होना चाहिए, self-determination होना चाहिए, कि हम अपने आप में तय हैं कि हमें अपने आपको govern करना है, तो स्वराज की बातें बार-बार ये निता जब करते थे, उससे एक स्वराज की क्रांती शुरू होती है देश में, तो इन भी सरकारी अदालते हैं, स्कूल, कॉलेज, इन सब का भहिशकार किया जाए, और यही हुआ स्वदेशी अंदोलन में आप ये सारे points देखोगे, स्वदेशी को बढ़ावा दिया जाए, भारत में बना कपड़ा ना पहनो, भारत में बना कपड़ा पहनो, boycott of foreign goods, तीसरा, र Nationalistic Education पर focus रहना चाहिए, University of Calcutta को इन नेताओं ने कहा कि ये तो गुलाम खाना है, यहां से तो किवल गुलाम निकल कर आते हैं, जो जाकर अंग्रेजों के यहां पर सरकारी नौकरी करेंगे, तो हमें इस गुलाम खाने में नहीं पढ़ना है, हमें हमारे भविश्य की PD को र जादा यकीन रखने लगे और इन नेताओं के द्वारा सुझाए गए तरीकों के अनुसार ही, यानि कि इन मेथर्ड्स के अनुसार ही ये पूरा protest movement होने लगता है, तो जिस दिन partition हुआ 16 October को, उस दिन बंगाल में एक गम का दिन मनाया गया, day of morning, जैसे किसी के मरने पर जो दुख मनाया जाता है, उस प्रकार का दुख मनाया गया, political life जो थी बंगॉल की वो पूरी तरह से change हो गई इस दिन के बाद से, लगातार अंदोलन शुरू होते हैं, लोग सड़कों पर उतरना शुरू होते हैं, और देश का पहला जन अंदोलन शुरू होता है, it was the first mass movement of India, the partition of Bengal के बाद जो अंदोलन होता है, वो वाला, रविंद्र अनाठ टेगोर ने रक्षा बंधन दे या राखी बंधन दे celebrate करने के लिए कहा कि East और West Bengal के लोग एक दूसरे को राखी बाने, ताकि Unity और Brotherhood हमारा जो भाहिचारा है वो आपस में बना रहे है, महत्मा गानी ने ब अरीके बताये गए है, प्रोटेस्ट के, उसमें स्वदेशी गुड्स, यानि कि स्वदेशी चीजों का इस्तिमाल एक बहुत बड़ा aspect था, तो ये जो movement है, इसका उस समय कोई नाम नहीं था, यानि कि लोग ये कहकर नहीं चला रहे थे कि हम स्वदेशी आंदोलन चला रहे दूसरे हिस्तों में भी थोड़ी बहुत rally-vally हो जाती थी, लेकिन daily basis के उपर विरोध, प्रदर्शन, rally ये सब किवल Bengal में हो रहा था, तो इसकी दूसरे हिस्तों में intensity थोड़ी सी कम थी, लेकिन जन आंदोलन ये बंगाल में पूरी तर से शुरू हो चुका था, तो स्वरा आज की demand सामने आने लग गई थी, ऐसे ही महल में 1905 में Congress का अधिवेशन होता है बनारस में, इसकी अध्यक्षिता करी गोपाल कृषन गोखले ने जो moderates के one of the most important leaders थे, गोखले ने अपनी speech में partition of Bengal का विरोध किया, करजन की policies की निंदा करी, और साथ ही साथ इस विबाजन के खिलाफ जो आंदोलन तयार हो रहा था, जो आम लोगों के द्वारा शुरू किया गया था, Congress के द्वारा शुरू नहीं किया गया था, उसको support दिया, मतलब Congress officially इस आंदोलन को support अभी तक नहीं कर रही थी, लेकिन अब कई सारे नेता थे, Congress के जो गरम दल के नेता थे, वो कह जो आदोलन का इस्तमाल करते हुए, सुराज की डिमांड करी जाया और full-fledged political mass struggle होना चाहिए, पूरे देश में लोग सडकों पर उतारने चाहिए, लेकिन Congress में जो moderates अभी भी हावी थे, उन्होंने ये सब करने से मना कर दिया, उन्होंने कहा कि नहीं, अभी वक्त नहीं आया है कि इतनी सारी गतिविदिया हम करें, अभी भी ब्रिटिश हुकूमत मान जाएगी, अगर हम उनसे बात करें, रिक्वेस्ट करें, तो ये लोग बेंगॉल की विभाजन को शायद कैंसल भी कर दें, तो extremist faction जो है, वो officially इस Congress अधिवेशन में बनाया जाता है, अब Congress almost कगार पर आ गई थी, लेकिन लाल बाल पाल ने ये डिसाइड किया कि अभी हम Congress से अलग नहीं होते, लेकिन Congress के अंदर ये एक अलग धड़ा बना दिया, तो officially extremist faction Congress का, गरम दल जिसको अकवारो अगेरा ने कहना शुरू कर दिया था, वो तिलक के नितरत्व में बनाया जात 1906 में Calcutta में अधिवेशन होता है, जब स्वदेशी अंदोलन अपने चरम पर है, यहाँ पर प्रेजिडेंट कौन है, दादा भाही नाओरो जी, सुराज शब्द इन्हों ने अपनी स्पीच में इस्तिमाल किया, on the insistence of the extremist leader, extremist leader इंके पीछे पढ़ गए कि सुराज की बा और यहाँ पर होता है कॉंग्रेस का विवाजन, the split, extremist और moderate दो हिस्सों में बढ़ जाते हैं, तो 1906 वाला दिवेशन यादटना कैलकटा में होता है, यहाँ पर दादा भाही नाओरो जी जब अपनी स्पीच दे रहे थे, तो उनको nationalist ने कहा कि आप सुराज के बारे में जि resistance पर सुराज का जिक्र किया, और जैसे ही यह जिक्र होता है, तो extremist नेताओं ने ये कहा कि अब हम passive resistance तो करेंगे, passive resistance का मतलब है कि सरकार के खिलाफ actively कहीं जाकर तोड़फोर नहीं करनी है, लेकिन सरकार का विरोध करेंगे, सडकों पर उतरेंगे, और Congress के कई नेता इस extremist faction है, उनके तरीकों को ये लोग support officially नहीं कर रहे थे और यही कारण है कि Congress 1907 में दो हिस्सो में विवाजित हो जाती है, तो इस session के तुरंद बात, जो extremist नेता है, लाल बाल पाल, उन्होंने कहा कि school college का भहिशकार हो, अपने बच्चों को इन गुलाम school और गुलाम colleges से बाह अगर किसी को कोई lord या इस तरह के title मिले है, उनको छोड़ दिया जाए, तो ये सारी चीज़ें शुरू होती है स्वदेशी आंदोलन में, idea और agenda क्या था, कि इसको एक आर्थिक और राजनेतिक, दोनों प्रकार का अंदोलन बनाया जाए, आर्थिक कैसे कि स्वदेशी सामा का इस्तिमाल बढ़ेगा, तो भारत की economy तरक्की करेगी और England में पैसा नहीं जाएगा, और राजनेतिक कैसे कि स्वराज की demand, self-governance की demand करी जाएगी, इससे हमारी राजनेतिक जो power है वो बढ़ेगी, ये इस आंदोलन का लक्षेता जो, स्वदेशी केवल एक आर्थिक लगा ही जाती थी और उसमें विदेशी सामान डाल दिया जाता था, लोग अपने घरों से लाकर विदेश में बना सामान चाहिए, वो कपड़ें हो, विदेशी instruments हो, उनको लाकर जलाते थे, उनकी होली जलाई जाती थी, हर रोज, हर हफते इस प्रकार के सामुहिक, अगनी मतलब अगनी के अंदर स्वाहा कर दिया जाता था विदेशी सामान को, तो ये एक मतलब चेतना जाकरत हो गई, लोग घर घर जाकर बच्चे पूछते देगी क्या आपके बस कोई विदेशी सामान है, क्या आप उसको जलाना चाते हो, इस प्रकार से foreign goods को जलाया जाता था स महिलाओं ने, ये एक first time हुआ था भारत के तियास में कि महिलाएं अपने घर से निकल कर बाहर आती हैं और एक किसी आंदोलन का हिस्सा बनती हैं, students इसमें बहुत active थे, students ने college school छोड़कर इस आंदोलन में हिस्सा लिया, कई जमिंदार भी यहां शामिल हुए, landlords का भी support इन् अंदोलन गाओं का नहीं था, mostly ये शेहरों में या कस्बों में ज़्यादा popular था, especially in cities like Calcutta, Dhaka, etc. तो इसमें किसान पूरी तरह से absent थे, क्योंके किसान कहते थे हमारा क्या है इसमें, आपको स्वराज मिल जाएगा, बढ़िया, आप स्वदेशी चीज़ें इस्तमाल करोगे तो वो industries को या उनको फाइदा होगा, जो भी manufacture कर रहे हैं, पर किसानों का इसमें क्या है, तो किसान इसमें शामिल नहीं थे, ये एक बहुत बड़ा section है, जो absent था, बाकी लगबग सभी तबके इसमें शामिल थे, तो ये भारत के इतियास का पहला जन आंदोलन बन जाता है, और भारत के independence की history में भी ये पहला जन आंदोलन है, इस आंदोलन को कई Muslim leaders ने भी support किया था, जैसे अब्दुलरसूल, लियाकत हुसेन, गजनवी, मौलाना अजाद, लेकिन कई upper और middle class Muslim इससे दूर रहे, खास करके जो East Bengal वाले लोग थे, वो कह रहे थे कि हमें तो फाइदा Muslims, especially of the East Bengal, they did not take part in स्वदेशी आंदोलन, इसी समयकाल में धाका में All India Muslim League की भी स्थापना करी गई 1906 में, और इसमें किवल Muslims शामिल थे, इसके बारे में अभी अगले कुछ मिनिट में हम पढ़ेंगे, स्वदेशी आंदोलन के खिलाफ, British सरकार ने सक्तरवया अपनाया, कई स सारे कानून पास किये गए, इस movement को रोकने के लिए, इसकी कमर तोडने के लिए, जो लोग इसमें हिस्सा लेते थे, उनको जेल में डाला जाता था, उनके साथ मार पीट करी जाती थी, बंदे मातरम का जो नारा है, जो बहुत पॉपिलर हो गया था, उस पर पाबंदी लग कई सारे सरकारी करमचारी जो है, उनको नौकरी से निकाल दिया गया, अगर उन्होंने इन आंदोलन में हिस्सा लिया था, और तीनों एक्स्रीमिस्ट नेता लाल बाल पाल को जेल में डाल दिया गया, और विंदो गोश्क को भी जेल में डाल दिया गया था, और इस से अमार पीट करने लग गई पुलिस उनके साथ, तो इसलिए ये अंदोलन थोड़ा अपनी स्टीम को लूज कर देता है, पोयम है बंदे मातरम, जहां से वो नारा आता है, बंदे मातरम का, आपको मैंने पहले भी बताया था, आनंदमट किताब में ये लाइन लिखी गई थी, ये पोयम लिखी गई थी, बंकिम चंद्र चट्वपादिया के द्वारा, इस बुक is based on the सन्यासी rebellion of 1770s, बंदे मातरम पोयम को पहली बार किसी कॉंग्रेस सेशन में गाया गया था, 1896 में, रभिंदर नार टेगोर ने गाया था इसको, लेकिन ये नारा और ये पोयम सबसे जाधा popular हुए थे, स्वदेशी आंदोलन के दोरान, 1937 में, कॉंग्रेस के अधिवेशन में, इसको राष्ट्र गान का दरजा दे दिया गया था, नैशनल सौंग का, और बाद में, जब भारत आजाद हुआ, तब भी ये दरजा इसे 1950 में दे दिया जाता है, अब आते हैं, मुस्लिम लीग की स्थापना पर, 1906 में, All India Muslim League की स्थापना होती है, आगे मैं कई बार इसको अब्रिवेट करूँगा, AIML, All India Muslim League के रूप में, तो समझ जाना, Muslim League की बात हो रही है, मुस्लिम लीग से पहले एक संगठन था, जिसका नाम था, Mohammedan Educational Conference, 1886 में, सर साइद आहमद खान, वही सर साइद आहमद खान, आलिगड युनिवर्सिटी वाले, इन्होंने इसकी स्थापना करी थी, लेकिन कहा था कि ये सोसाइटी बिलकुल भी politics पे चर्चा नहीं करेगी, it should be completely apolitical, लेकिन इनकी हर साल एक conference होती थी, जिसमें कई लोग शामिल होते थे, पढ़े लिखे, अपर क्लास के जो लोग हैं, जो education को आगे बढ़ाना चाते थे, वो लोग इसमें शामिल होते थे, तो December 1906 में, जब Muslim educational conference organize कराई जारी थी, ढाका में, तो कई delegates ने कहा कि देख यहाँ पर शामिल होते इस conference में, इन्होंने कहा कि हमें भी एक संगठन बनाना चाहिए, इस प्रकार की आवाजे आने लगी, कि यह जो 1886 का बैन है, सर सेयद एहमेद खान तो अब रहे नहीं, तो उस समय में politics के आवशकता नहीं थी, लेकिन अब आवशकता है, तो ऐसे में यह demand duty के politics में आना पड़ेगा, और इसी मौके का फायदा उठाते हुए, जो नवाब सलीमुला और धाका थे, जो एक तरह से organizer भी थे इस conference के, इन्होंने कहा कि चलो संगठन बनाते हैं, संगठन का नाम रहेगा All India Muslim League, और इसका लक्षे रहेगा कि भारत के जो Muslims हैं, उनके interest को देखा जाए, यानि कि उनकी तरक्की हो, उनकी भलाई हो, इसके लिए ये संगठन काम करेगा, तो इस league की स्थापना करी गई, December 30, 1906, और इसका headquarter बनाया गया लखनाओ में, यह important है, याद रखना, लखनाओ was the headquarter, date was 38 December 1906, कई बार Muslim League के founders का, या founding members का नाम पूछ लिया जाता है, तो देखो कोई एक founder नहीं है, same Congress की तरह यहाँ पर भी बहुत सारे delegates शामिल थे, तो जो most prominent members थे, उनके नाम मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ, नवाब सलीम उल्लाव धाका, अगा खान the third, नवाब मौसिन उल्मुल्क, हाकिम अजमल खान, मौलाना मुहमद अली जो जोहर, अजमल खान, यह सब काफी important है, Indian National Congress की तरही Muslim League का भी हर साल obsession होने लगा, और यह भी अपनी demands British Government के सामने रखने रगे, यह किवल Muslim community के जो demands है, उनको रखते थे, शुरुआत के सालों में British इनको support करते थे, in fact एक popular theory यह भी थी कि British के कहने पर यह Muslim League बनाए गई थी, ता British initially इसे support कर रहे थे, और Muslim League को तो शुरुआत में ही बहुत अच्छी सफलता मिल गई, Congress को जहां 8 साल बाद Indian Councils Act 1892 के रूप में सफलता मिली, इनने तो Minto Morale Reforms के रूप में 1909 में ही separate electorate मिल गया, जो इनकी first demand थी, separate electorate की, वो 1909 में ही पूरी कर दी जाती है, शुरुआती साल लोग हैं, जिनके पास जमीने हैं, जमिंदार हैं, उनको protection मिले, सरकार ऐसा नहीं है कि उनकी जमीने चीन ले, मतलब उनकी अधिकारों की भी रक्षा हो, और Muslims के civil rights की भी रक्षा हो, तो आप देख रहे हो, शुरुआती सालों में Muslim League केवल और केवल upper class Muslims के हितों की रक्षा क जाधा बात करता था, तो 1906 और 30 के बीच में Muslim League एक mass organization नहीं था, इसमें जमीन से जुड़ा आम मुसल्मान या फिर आम गरीब मुसल्मान इसमें शामिल नहीं होता था, तो just like Congress, Congress के भी शुरुआती 20-30 सालों में आम लोग इससे जुड़े नहीं थे, और Muslim League के भी का रूप दिया मुहमाद इली जिन्ना ने, तो जिन्ना इसके भी सदस्य थे, Congress के भी सदस्य थे, लेकिन 1930 में जिन्ना ने Muslim League को जाधा बढ़ावा देना start कर दिया, शुरुआती साल में जो है, ये किवल अमीर और जो businessman type Muslims है, या जमिनदार Muslim जो थे, उनके हितों की रक्षा कर रही थी, United Province यानि के उत्तर प्रदेश वाले एरिया में, तो इसमें जितने भी नेता थे, वो जाधा तर उत्तर प्रदेश के, जो अमीर जमिनदार थे, या फिर businessman थे, वो ही इसके major नेता हुआ करते थे, तिल 1930, ये सब कुछ बदल जाता है, 1930 के बाद, जब पाकिस्तान अभी स्वदेशी आंदोलन को सपोर्ट कर रही है, लेकिन अभी भी moderate leaders, extremist लेताओं के तरीकों से खुश नहीं है, तो 1905 में बनारस session से ये problem चली आ रही थी, finally, moderate Congress और extremist Congress, Congress सूरच session में divide हो जाती है, 1906 में जो Calcutta session हुआ था, वहाँ पर सुराज को officially pass कर दिया गया था, सु moderate खुश नहीं थे, दूसरा, moderates को ये बात पसंद नहीं आई थी, कि boycott को okay कर दिया गया था, Congress के दोरा, कि सरकार का विरोध अगर करना है, तो boycott करके भी कर सकते हो, school, colleges का boycott, courts का boycott, क्योंकि वो तो मानते देना कि British administration अच्छा है, उसका boycott नहीं करना चाहिए, तो यहाँ प कहते हैं कि constitutional methods के माध्यम से हम British सरकार को कह सकते हैं कि आप बंगाल का विभाजन वापिस लो, लेकिन जो extremist धड़ा है, वो कह रहा था कि नहीं, आप जनता की देखो, जनता सडकों पर उतर रही है, सबको आंदोलन चाहिए, और ऐसे में, जो extremist गुठ है, उन्होंने ये कहा इससे extremist निता नाराज हुजाते हैं और वो Congress से बाहर आ जाते हैं, they walk out of the session and Congress party, इनको lead कर रहे थे, बाल, गंगादर, तिलक, और जैसे ही ये निता Congress को छोड़ते हैं, British हुकूमत को बहाना मिल गया, इनको arrest करने का, तुरंत इने arrest कर लिया गया, जैसे ही ये session खत्म हुआ, इनों को arrest कर लिया गया, क्योंकि देखो अभी तक क्या है कि Congress और British हुकूमत के बीच में एक simple सी understanding थी, कि हम आपका विरोध प्रदेशन नहीं करेंगे, सडकों पर नहीं उतरेंगे, आप हमारे निताओं से इजज़त से बात करोगे, treat करोगे, तो दोनों के बीच में understanding थी, अभी तक कभी भी निताओं को जेल में नहीं डाला जाता था, लेकिन ये पहला मौका है जब निताओं को इस प्रकार से जेल में डाला जा रहा है, और जेल भी ऐसी नहीं, कि केवल 2-4 दिन का Bombay जेल में रख दिया, Mandalay जेल बेज दिया गया, जो की सजाय काला पानी से कम न हो जाता है, तो इन तीनों को लंबे-लंबे जेल सेंटेंस दिये गए, 6-7 साल सब जेल में रहे थे, तो सूरत स्प्लिट के बारे में आप याद रखेगा, एक तो इवेंट कहां पर हुआ था, सूरत अधिवेशन था, प्रेजिट कौन थे है, ये पूछ लिया जाता है, र अभी तक लोग सडकों पर उतर कर निताओं के साथ रैली वगएरा हमें पार्ट नहीं लेते थे, अभी तक किवल पॉलिटिक्स अधीवेशन-धीवेशन खिला जा रहा था, किवल सेशन में पॉलिटिक्स होती थी, साल के तीन दिन ये पॉलिटिक्स होती थी, अब डेली स कह सकते हो कि बेंगौल में ये जन आंदोलन था लेकिन पूरे देश में नहीं था पूरे देश में कौन सा होगा नॉन कोपरेशन जिसको माहत्मा गांधी लीड करेंगे 1920 में आएगा हो तो अगर कहीं कुश्चन में पूछा जाता है कि फर्स्ट पैन इंडिया या फर्स्ट ओल इंडिया पॉलिटिकल मुवमेंट कौन सा था तो अगर ऑप्शन में स्वदेशी है और नॉन कोपरेशन नहीं है तो स्वदेशी अंदोलन ठीक होगा लेकिन अगर ऑप्शन में स्वदेशी अंदोलन नहीं मिलता है तो फिर करेक्ट होगा non-cooperation movement स्वादेश ये अंदोलन खत्म कैसे होता है मैंने आपको बताया धीरे धीरे ये fizzle out हो जाता है 1908 आते आते इसका जो open phase है यानि कि सड़कों पर openly उतर कर जो production वगेरा हो रहे थे वो लगबख खत्म हो जाते हैं और movement underground चला जाता है underground का मतलब है कि अब छुप छुप कर विरोध होगा militant nationalism की शुरुआत होती है जो बहुत ज़ादा passionate लोग थे आंदोलन को चलाने के लिए वो British सरकार और जेल से बचने के लिए अब underground हो गए जाता क्योंकि सरकार की तरफ से बहुत severe repression था जेल में डाल कर मार पीट करी जा रही थी लोगों के साथ जो गलत था तो ये movement जो है इसकी एक बहुत बड़ी drawback है रही कि effective organization structure नहीं था क्योंकि देखो Congress पूरी तरह से इसको support नहीं कर रही थी Congress के निता support कर रहे थे Congress भी हाथ कहने को on paper support कर रही थी लेकिन अंदोलन को mainly लोग lead कर रहे थे निता lead कर रहे थे और वो निता सारे Congress के नहीं थे तो एक organization structure या party structure की कमी इस अंदोलन में देखी गई जो बाद में non-corporation movement में गांदी जी ने इसको सुधार दिया गांदी जी ने साफ चितावनी देदी Congress को कि पूरी दरह से इस movement को support करो वरना party खत्म हो जाएगी ठीक है तो movement जो है जैसे ही 4-5 नेताओं को jail में डाला गया वो movement अपनी steam lose कर देता है movement धीमा पड़ जाता है और ऐसे में 1908 के बाद ये movement लगबग खत्म हो जाता है औरविंदो गोश और विपिन चंदरपाल जिनको लंबे समय तक jail में नहीं रखा गया था इनकी तो तवित खराब हो गई थी तो इनको jail से छोड़ दिया गया तो औरविंदो गोश तो चले गए भी आंदोलन को काफी धीमा कर देती है इस आंदोलन में energy बहुत थी लेकिन अब उसको किस प्रकार से हम बाहर लेकर आया है ये लोगों को समझ में नहीं आ रहा था boycott कर लिया लेकिन boycott से कुछ हासिल नहीं हुआ British सरकार ने कोई इसका boycott का reaction नहीं दिया केवल उन्होंने पुलिस के माध्यम से आंदोलन को तोडने की कोशिश करी ये जो movement है इसमें अपर और मिडल क्लास के लोग जो है वो शामिल थे जमिंदार शामिल थे लेकिन ग्रामीन लोग जैसे की किसान वो इसमें शामिल नहीं हुए थे ये इसका एक बहुत बड़ा drawback था इसलिए बाद में non corporation के दौरान आप देखते हो कि किसानों को शामिल करने की कोशिश करी गई non corporation और passive resistance जो है वो केवल idea बन कर रह गए उनका असर British हुकूमत पर नहीं होता है और बहुत लंबे समय तक लंबा mass movement चलाना काफी मुश्किल था लोग अपनी नौकरियां छोड़कर कब तक आंदोलन करेंगे वही सबको अपना पेट पालना था तो एक साल दो साल से जादा कोई बाहर रहकर आंदोलन नहीं कर सकता था तो ये एक लंबा अंदोलन का नुकसान इनको देखना है आईए शुरुवात करते हैं उननिस भी सदी के एशिया के मैप के साथ 19th century में ब्रिटिश भारत के अंदर अपना दबदबा अच्छे से जमा चुके थे यहाँ पर चाइना में चिंग डाइनेस्टी थी और रश्या में जार रूल कर रहे थे जार वहाँ के राजा थे सीजर जार ये सब एक ही वर्ड से निकले हुए शब्द है तो जारिस्ट रश्या जो है वो 19th century में बहुत तेजी से एक्सपांड कर रहा था towards east and towards south मैं लब उनका south है हमारा तो north होगा लेकिन जारिस्ट रश्या के सामने सबसे बड़ी समस्या ये थी कि इनके पास जितनी भी coastline थी वो सर्दियों में जम जाती है तो इसलिए उनके पास पूरे साल समुद्र को access करने का कोई तरीका या रास्ता नहीं था इस problem को solve करने के लिए रश्या को नजर आता था यहाँ पर एशिया का तट जो सीधा इरान या अफगानिस्तान से होते हुए इनको यहाँ पर access देदेगा समुद्र को लेकिन इससे British India को चिंता हो गई कि कहीं रश्या British India पर हमला ना कर दे इस समुद्री रास्ते के या समुद्री बंदरगा की खोज के लिए तो कुल मिलाकर ब्रिटिश को यह लगा कि अगर हमें भारत को safe रखना है तो या तो अफगानिस्तान को अपने control में लेना होगा या फिर अफगानिस्तान से पूरी तरह दोस्ती करनी होगी यानि दोनों में से एक चीज़ कर लो कुल मिलाकर रश्या को यहां रोक लो अफगानिस्तान को एक buffer बना लो तो इस प्रकार से शुरू होता है उननिस्वी सदी का great game इस पूरी geopolitical सेनारियो को उननिस्वी सदी का great game का जाता है क्योंकि यह great empires के बीच में था एक तरफ था जारिस्ट रश्या जो सबसे बड़े land empires में से एक है और दूसरी तरफ था naval superpower दुनिया का British Empire तो इन दोनों के बीच में ये great game चल रहा है जो कि पूरे एशिया की geopolitics को change इस great game की शुरुवात होती है 1807 में Treaty of Tilsit से योरोप में इस treaty के तहित France और Russia ने आपस में संदी कर ली और इस Franco-Russian alliance से Britain को खत्रा हो गया उन्हें लगा कि ये दोनों मिलकर कहीं इस समुद्री तट के लिए British India पर हमलाना करते हैं जो कि एक बहुत ही legitimate उनका concern था क्योंकि Russia actually मैं प्लान कर रहा था कि या तो परशिया या फिर अफ़गानिस्तान के माध्यम से हम यहां पहुंच जाएं इस तट पर हम अपना कबजा जमा लें यहां से हमें हमिशा 12 महीने समुद्री एक्सेस मिल जाएगा तो होता यह है कि Lord Minto जो उस वक्त भारत में Governor General थे उन्होंने अपने Delegations को बेजा सारे Border Kingdoms में याद रखना उस समय यहां पर Sikh Empire, Sindh, यह सब इनके control में नहीं आया था तो इन दो के पास Afghanistan और Persia, यह सारे जो Border areas हैं, इनके पास British Empire ने यहां Calcutta से अपने दूत को भेजा, किसको कहां भेजा वो इतना important नहीं है, Metcalf Elphinstone, Malcolm, Nicholas Smith आपको बस यह याद रखना है कि किन के पास यह दूत भेजे गए तो Lahore, काबुल, तेहरान और सिंद में अपने दूत को भेज कर सबसे बात करी गई, कि देखो Russia invade कर सकता है, Russia लगातार Central Asia पे भी अपना कबजा जमा चुका है आप देखी रहे हो पिछले 10-20 सालों से क्या चल रहा है तो अभी हमें भी सावधान रहना होता, और अगर कभी कोई खत्रा होता है, तो आप लोग हमारे साथ मिलकर लड़ाई लड़ लेना, तो British India ये कोशिश कर रहा था कि Afghanistan में वो अपना influence अच्छे से जमा ले था तो ये बहुत important था, क्योंकि Iran से जादा उन्हें लग रहा था ना की तेहरान से होकर अब इस समय अफगानिस्तान में किसका शासन था आपको याद है, 1761 में 3rd Battle of Panipat में अहमच शाअबदाली से लड़ाई हुई थी मराठास की, वही अहमच शाअबदाली जिसने modern day अफगानिस्तान की स्थापना करी थी, दुर्रानी empire की स्थापना करी थी उसी का वंच यहाँ पर राज कर रहा था तो अबदाली का जो पोता था शाज, शूजा, दुर्रानी वो 1809 में, 1809 तक गद्दी पर बैठा था, लेकिन इसके बहुत सारे भाई बतीजा थे, तो यह आपस में इनके बहुत चलता रहता था कि कोई किसी को हटा कर तक्त पर बैठ रहा है, कोई किसी को हटा देता है लड़ाई में, मतलब बहुत internal इनमें लड़ाई चल रही थी पूरे खांदान में, और यह आगे अगले 100 साल तक चलती रहेगी, तो शाज शूजा को 1809 में इसी के एक भाई ने गदी से हटा दिया और वो खुद गदी पर बैठ गया, तो शूजा भाग कर कहां आ जाता है पंजाब में, अब वैसे पंजाब में सिख एमपायर और अफगान्स की ट्रेडिशनली बनती नहीं थी, लेकिन अब वो पडोसी थे और दुश्मन थे अफगान्स के, तो भी इनके पास आ जाता है और बोलता है कि मुझे थोड़े टाइम यहां रख लो, तो रंजीत सिंग ने इसको अपने पास पना दे दी, 1813-14 यह रंजीत सिंग के पास रहा, लेकिन रंजीत सिंग ने इससे कोहिनूर ले लिया, तो यह कोहिनूर अपने साथ लेकर आ गया था भाग कर, तो कोहिनूर इससे ले लिया गया, रंजीत सिंग की captivity में था, यह practically इसको घरवर दे दिया रहने के लिए अच्छे से, लेकिन he was a captive of Ranjit Singh, तो इसको एक दो साल में समझ में आ गया कि यह Ranjit Singh जो है यह मेरी मदद नहीं करने वाले हैं, तो I should go and ask for help from East India Company तो शाष हूजा जाते हैं East India Company के पास, पर East India Company तो और जादा समझदार थी, कंपनी ने कहा कि आप एक काम करो, घर बार ले लो हर महीने पैसे ले लो, आराम से रो, शानों शौकत के साथ यहीं रो, पंजाब में, मतलब हमारे वाले पंजाब एरिया में, और जब वक्त आएगा, टाइम देखेंगे, आराम से अभी हम अटाइक नहीं करना है, तो शाषूजा जो है, वो बहुत सालों तक भारत में बैठा रहा, 10-15 सालों तक भारत में रहता है, और उसको लगा कि कभी न कभी तो वक्त आएगा, और धीरे-धीरे वक्त आता भी है, तो देखें अफगानिस्तान में हिंदू कुष पहाडों को क्रॉस करना बहुत मुश्किल है, लेकिन एक बार हिंदू कुष को क्रॉस कर लिया, तो फिर आसानी से यहां खैबर पास या फिर यहां पर सिद बोलन पास से ब्रिटिश इंडिया या फिर पंजाब वाले territory में एंटर किया जा सकता है तो ब्रिटिश ने एक natural border तलाश करने के लिए अफगानिस्तान के अंदर एक influence बनाने की कोशिश करी influence का मतलब यह है कि इन्होंने कोशिश करी कि रश्या जो है अफगानिस्तान में रुप जाए तो इसके लिए ततकाली इंग गवर्णर जनरल लॉड आखलेंड ने सिंद और अफगानिस्तान दोनों के साथ संधी करने की कोशिश करी इस प्रोसेस में इन्होंने आगे चलकर सिंद को तो एनेक्सी कर लिया पूरा आपको मैंने कहानी बताई दी थी अफगानिस्तान जो है इसको अपने कंट्रोल में लाने की पॉलिसी एक करने लगे तो ऑकलेंड का ये विचार था कि मैं फॉरवर्ड पॉलिसी चलाऊंगा क्योंकि ऑकलेंड को बहुत डर था कि रश्या अटैक कर देगा और इसी को बताते हुए कार्टून भी है याँ पर कि कैसे ये भालू ऑकलेंड को नचा रहा है अपनी धुन पर जबकि होना उल्टा चाहिए तो ये ग्रेट गेम को दर्शाते हुए इस प्रकार के कई सारे पोस्टर्स ब्रिटिश मीडिया में 19th सेंचुरी में चपा करते थे तो ऑकलेंड ने क्या तै कि मैं forward policy अपना हूँगा forward policy का मतलब है कि आप दुश्मन को आगे आने से पहले मौकाई मत दो आप खुद आगे चलकर एकदम forward post को acquire कर लो हत्यालो तो ये forward policy जो है इसके दहत इन्होंने ये plan किया कि हम पहले ही अफगानिस्तान में आगे बढ़कर forward बढ़कर रशिया को रोक लेते हैं कि रशिया को आने का मौका नहीं देते हैं हम पहले ही अफगानिस्तान में अपना border तै कर लेते हैं अपना influence वहां बढ़ा लेते हैं और अफगानिस्तान के राजा को अपनी side कर लेते हैं तो इससे क्या होगा कि East India Company कभी भी भविश्य में होने वाले रशिया के हमले को रोक सकती है तो East India Company ने जब अफगानिस्तान के साथ बातचीच शुरू करी तो तदकालीन अमीर अफगानिस्तान दोस्त मुहमद इन्होंने ये कहा कि हमें पिशावर चाहिए पिशावर एक border city रहा है हमेशा से अफगानिस्तान के अंडर में और उस समय उस पर Sikh Empire का control था और पिशावर को जो control करता है वो हिंदु कुष के access को control करता है पिशावर दिलवा तो Sikh Empire से आपकी दोस्ती है और हम आपकी मदद कर देंगे East India Company ने इस offer को reject कर दिया क्योंकि उन्हें पता था कि Sikh Empire कभी भी पिशावर जितने strategically important शहर को नहीं देगा तो जब दोस्त मुहमद के साथ इनकी बातचीत नहीं बनी तो इन्होंने अपना रुख किया किसकी तरफ जो सालों से बैट कर free का माल खा रहे थे शाष हुजा उनकी तरफ तो इन्होंने tripartite treaty sign करी जिसमें तीन लोग थे रंजीत सिंग, Sikh Empire, East India Company और शाष हुजा अब शाष हुजा के पास तो कोई सेना नहीं है कोई power नहीं है लेकिन उसके पास क्या है claim है कि मैं दुर्राणी Empire का वंचज हूँ मैं पहले भी गद्धी पर बैठा था और मेरा यहाँ पर अधिकार है जन्मसिद्ध अधिकार है तो इन्होंने दोनोंने डिसाइड किया कि Sikh Empire और East India Company मिलकर शाषुजा को गद्धी पर बिठाएंगे बदले में इन्हें क्या मिलेगा ब्रिटिश पूरी तरह से आश्वस्ते थे कि शाषुजा जो इतने सालों से हमारे महमान बने हुए है ये राजा की गद्धी पर बैठने के बाद foreign policy तो हमें ही दे देंगे ये इन्से पहले ही deal हो गई थी शाषुजा ने का ओके ले लो मुझे कोई दिक्कत नहीं है और शाषुजा अपना सिंध के उपर claim भी छोड़ देंगे पहले क्या था कि जो सिंध के अमीर थे वो अफगान empire के अधीन आते थे तो ये भी इन्से deal कर ली गई कि अब आप सिंध के अमीर से कोई पैसा वैसा कुछ नहीं लोगे किसी प्रकार की suzerainty आपकी वहाँ पर नहीं है और दूसरी तरफ सिख empire को क्या फाइदा है तो देखो सिख empire और अफगान्स के बीच में पढ़िया था, सब खुश थे शूजा को उसकी गद्धी मिल रही थी सिख empire को शान्ती मिल रही थी और East India Company को अपना buffer state मिल रहा था तो इस ट्राइपार्टाइड ट्रीटी के बाद में सिख empire और East India Company की combined forces 1839 में अफगानिस्तान को यहां से बोलन पास से तो इस सबसे नजदीक यहां पर शहर आता है कंदहार, उसके बाद उत्तर की तरफ आता है गजनी, फिर आता है काबुल तो इन सभी शहरों पर एक एक करके इन्होंने हमला किया तो 1839 में मार्च अप्रेल वाला जो समय होता है spring time उस समय इन्होंने अपनी armies भेजी क्योंके बाकी सरदियों के महीनों में यह सारे passes बर्फ से बंद रहते हैं attack करना सरदियों में अफगानिस्तान में impossible है गर्मी में ही आप कोई भी army campaign चला सकते हो तो ब्रिटिश फॉजों ने कंदार और गजनी तो बड़े असानी से जीत लिए in fact गजनी तक तो उन्हें लगा कि यहाँ पर कोई struggle ही नहीं हो रहा है हमें कोई सामने से opposition ही नहीं मिल रहा है इसके बाद ब्रिटिश आर्मी काबूल की तरफ अपने कदम बढ़ाती है अब आगे बढ़ें उससे पहले आप एक बात यह समझिए कि अफगानिस्तान एक बहुत ही बड़ा tribal country है अफगानिस्तान में एक समान एक ethnic group के एक culture वाले लोग नहीं रहते हैं अफगानिस्तान में बहुत सारे कभिलाई लोग हैं अलग-अलग tribes हैं कईयों की भाषा अलगे, ethnicity भी अलगे उत्तरी एरिया में उस्बेक और ताजिक लोग रहते हैं यहाँ पर पठान या पकतून लोग रहते हैं इस प्रकार के various यहाँ पर tribal groups हैं बहुत सारे tribes हैं तो यहाँ पर कोई भी rule करता है तो वो काबूल से rule कर रहा है उसका मतलब यह नहीं कि उसका हर area में rule है वो इन areas में अपने tribal connections के current rule करता है अफगानिस्तान में कोई भी ruler रहा हो वो tribal groups के साथ जब तक अच्छा तालमेल नहीं रखेगा तब तक वो हमेशा हार जाएगा तो यही होता है किस के साथ दोस्त मोहमत के साथ तो East India Company की फौजें काबूल पहुंच जाती हैं बड़ी आसानी से और काबूल आकर उन्होंने क्या करा कि आस पास की जितने भी tribes हैं उनको सबको पैसा देकर ब्राइब्स देकर अपने support में ले आएए यह भी कहा कि देखो शाह शूजा तो हमारे साथ है यह दोस्त मोहमत तो तुमारी गद्धी हत्यागर बैठा है औरिजनल राजा तो कौन है शाह शूजा ऐसे में दोस्त मोहमत खान चारो तरफ से गिरा हुआ है काबूल में ही सरेंडर्स और शाह शूजा बना दिया जाता है अमीर आफ अफगानिस्तान लेकिन दोस्त मोहमत खान इतनी असानी से हार मानने वालों ने से नहीं है यह क्या करते हैं काबूल से निकल कर उत्तरी एरियास में जाकर नहीं था ना इसमें कोई administrative capacity थी और यह बहुती क्रूर शाह सकता जब आफ इत्यास के क्रूर शाह सकों के नाम सुनते हो ना तो उसमें जितने भी उनमें से गुण होते हैं वो सारे इस वेक्ती के अंदर थे बलब यह इतना short tempered था कि अपने ही good administrator तो actually में शाह शुजा के वल नाम का अमीर था और एक दो सालों के लिए पूरी काबूल की सत्ता British officers ही चला रहे थे तो ऐसे में अफगान ट्राइबल जो है वो इस बात से भी नरास थे कि सारा administration का काम है वो तो अंग्रेज चला रहे हैं इसमें शुजा का क्या रोल है फिर से अफगान जो है वो काबूल को जीत लेते हैं लेकिन जितने असान शब्दों में मैंने आपको ये कहानी सुनाई है ना अभी कि कैसे ट्राइबल्स काबूल को जीत लेते हैं वो उतनी ही दुख भरी कहानी है अंग्रेजों के लिए तो काबूल में उनको लगने लग गया था कि वो हारेंगे तो उन्होंने दोस मुहमत के साथ एक समझोता कर लिया उन्होंने ट्रीटी कर लिया आसपास के जो अफगान चीफ्स थे और दोस मुहमत के साथ जो थे उन्होंने कहा कि हमें यहां से पीस्पुली निकलने दो हम चले जाएंगे हम काबूल में हमारा कोई लेना देना नहीं है तो इनके 5000 कुछ सैनेक और सब लोग थे घर बार बीवी बच्चे भी ले आये थे कही सारे लोग यहां पर क्योंके उनको administration चलाना था दो साल हो गए थे ना 1839 से 41 तो इन्होंने सब ने कहा कि हम आराम से यहां बाहर चले जाएंगे और वापिस भारत की तरफ हम निकल पड़ेंगे आप हमें जाने दो तो एक बार यह काबूल से तो निकल गए लेकिन जो इनकी retreat थी उसमें रास्ते में वो जो सारे tribal groups थे जिनको यह पैसे वैसे दे कर अपनी side कर चुके थे अब यह इनकी तरफ नहीं थे तो रस्ते में इनकी पूरी फॉज को खत्म कर दिया और सिर्फ एक आदमी जिन्दा बचा था एक डॉक्टर जिन्दा बचा था वो पहुंचा था पेशावर तक बागी सब रस्ते में मार दिये गए तो यह ब्रिटिश empire के लिए one of the worst retreats था पूरे इतिहास में उनके बलब इसको जब इसने आके कहानी सुनाई तो इससे पूरे ब्रिटिश empire में खलबली मच गई कि इतनी बड़ी फॉज गई थी अफगानिस्तान और लॉटा केवल एक व्यक्ति और काबूल भी हाथ से चला गया तो इससे इस्ट इंडिया कंपनी काफी बॉखला गई थी और इन्होंने फिर से एक फॉज भेजी 1842 में काबूल पर हमला करने के लिए लेकिन इस बार वो पिछली बार का सबक सीख चुके थे कि काबूल को तो जीत लो लेकिन इस देश को चलाना बहुत मुश्किल है इसको हम यहाँ बैठ कर नहीं चला सकते और इस इंडिया कंपनी काबूल से फिर से विड्रॉ कर लेती तो ये वाला तो खाली इनका एक प्यूनिटिफ केंपेंट था कि किवल पनिश्मेंट देने के लिए हम केंपेंट पर जा रहे है जीत तो गए यह वहाँ पर काबूल में जाकर बस ओ लड़ाई लड़कर दोस्त मुहमत के साथ बातचीत करके ट्रीटी करके वापिस आ जाते हैं ठीक है तो फर्स्ट अंग्लो अफगान वार जो है वो काफी मिक्स सा रहा था शुरुवात में अंग्रेजों को बहुत अच्छी सफलता है मिली पास सैनी लोट कर आया था केवल एक तो इस फर्स्ट अंग्लो अफगान वार से सबक सीख कर अंग्रेजों ने अगले 40 साल तक कभी आँख उठा कर भी अफगानिस्तान की तरफ नहीं देखा इन फाक्ट जॉन लॉरेंस जो 1864 से 69 तक वाइसरोय था उसने तो इसको एक ऑफिशल पॉलिसी का नाम दे दिया उसने कहा कि हम फॉलो कर रहे हैं मास्टरली इनक्टिविटी को कि कुछ ना करके भी हम मास्टर स्ट्रोक खेल रहे हैं और इसके पीछे कारण के आए कि जब तक अफगान ट्राइबस एक जुट नहीं है उनको रूल करने वाला कोई एक अच्छा शासक नहीं है तब तक अफगानिस्तान को होल्ड करना impossible है ये जॉन लॉरेंस जैसे समझदार लोगों को समझ में आ गया था इन फाक्ट ये चाहते तो 1863 में इंटर्वीन कर सकते थे क्योंकि दोस्त मौहमद की मृत्य हो जाती है एक अच्छे लंबे शासन के बाद और दोस्त मौहमद के बहुत सारे बेटे थे सब में जगड़ा हो जाता है कि कौन मनेगा अगला अफगानिस्तान का रूलर तो ये चाहते तो उस समय बड़े अराम स इंटर्वीन करके वहाँ पर ग्रह युद के बहाने अफगानिस्तार पर कंट्रोल जमा सकते थे लेकिन इन्होंने ये नहीं किया लेकिन अंग्रेज इतने भी भोले नहीं थे इन्होंने दोस्त मौहमद के साथ पहले से ही बात कर रखी थी कि अब आप रश्या से मदद नह नहीं मांगोगे तो इनका ये कहना था कि हम तब तक शांत बैठेंगे तब तक इनक्टिविटी वाला फेज रखेंगे जब तक हमारे बॉर्डर पर शांती है इफ दर इस पीस अट फ्रंटियर तब तक अफगानिस्तान के साथ कोई भी छेड़ चार्ट नहीं करेगा अग दोस्त मुहमत की डेथ के बाद उसका बेटा शेर अली बन जाता है अफगानिस्तान का नया शासक शेर अली एक बहुत ही modern सोच वाले विक्ती थे इन्होंने अफगानिस्तान को काफी change करने की कोशिश करी 1863 के बाद से इन्होंने कोशिश करी कि यहाँ पर modern education आये और बहु कर एक नई policy change कर दी इसका नाम था policy of proud reserve कि हम शांत हैं we are reserved लेकिन हम proud हैं हम ऐसे नहीं हैं कि तुमसे डर के चुपचाप बैठे हैं तो लिटन का ये कहना था कि देखो शेर अली से दोस्ती करके आप यह नहीं सोच सकते कि आपका border secure हो गया शेर अली अपनी जगे अपना काम कर रहा है और वो तब तक हमारे support में जब तक उसके लिए चीज़ें favorable है हमें एक proper scientific border की जरूत है scientific frontier चाहिए कि ये पहाड हमारा British India का border होगा या ये नदी हमारा border होगा और हमें अपने sphere of influence को safeguard करना होगा और ये safeguard के वल दोस्ती के मामले से नहीं हो सकता है तो लेटन जो है व पहले तो हम चूप गए अब मौका देखते हैं कि चलो फिर से या अफगानिस्तान में try माल लेते हैं अगर कुछ होता है तो तो रशिया ने क्या करा 1870 की बात है जबरदस्ती अपना एक दूत भेजने की कोशिश करी मतलब शेर अली ने रशिया से ना तो मदद मांगी ना कोई दूत मांगा ना कोई बातचीत करनी चाही जबरदस्ती रशिया ने अपना एक पूरा डेलिगेशन भेजा गिफ्ट के साथ बहुत सारे गिफ्ट थे और अफगानिस्तान के बॉर्डर में वो एंटर हो गया उनको अफगानिस्तान में एंटर होने से रोकने की भी कर लेना लेकिन शेर अली ने मना कर दिया कि नहीं ब्रिटेन का डेलिगेशन नहीं आएगा इससे ब्रिटिश बहुत नाराज हो जाते हैं उनका ये कहना था कि जब तुम रशिया को आने दे सकते हो उनका मिशन उनका डेलिगेशन आ सकता है तुमारे दरवार में तो हमें क आपको एक बात इंट्रेस्टिंग बताता हूँ, आज दिन तक ये बात पता नहीं है, कि जो ये Russian delegation यहाँ पर आया था, उसको lead करने वाला diplomat क्या सही में Russia के जार ने भेजाता है, या वो अपनी मर्जी से आया था, ये बात आज दिन तक इत्यासकारों के बीच में एक चर्च रहा था, और Russia ने अफगानिस्तान में अपना एक mission बेजाता, delegation बेजाता, शेर अली के दरबार में, और British mission को जब मना किया गया, British delegation को मना किया गया, तो लड़ाई छड़ जाती है, तो इस थिती को दर्शाता हुआ एक बहुत शांदार कार्टून है उस समय के अख़वारो उसे, ये बीच में शेर अली है, अफगानिस्तान के लीडर, जो अपने देश को modernize करना चा रहे हैं, और दूसरी तरफ इनके so called मित्र हैं, एक तरफ इनका मित्र British India, जो कहता है कि देखो हम तो 40 साल से दोस्त हैं, और दूसरी तरफ इनका मित्र Zarist Russia, तो ये भालू और एक कंदार के बीच में सारा एरिया असानी से जीत लेते हैं, बिलकुल पहले अफगान बॉर की तरह, यहाँ पर भी जो राजा है शेर अली, वो अपने capital को छोड़ कर भाग जाता है, और इसकी death हो जाती 1879 में, तो ये एक बहुत ही crucial और turning point था लड़ाई का, अब जैसे ही शेर यहाँ पर एक संधी साइन होती है, तब से अफगानिस्तान की विदेश नीती ब्रिटिश के हाथ में आ जाएगी, तो याकूब याकूब खान ने अफगानिस्तान के foreign relations को दे दिया ब्रिटिश के हाथ में, और ये भी तैय किया गया कि एक ब्रिटिश mission हमेशा काबूल में रहेगा, यानि कि एक दूतावास type वहाँ पर रहेगा काबूल में और उसको safe and secure रखना याकूब खान की जिम्मेदारी है, और याकूब खान कुछी महीनों के अंदर अपनी जिम्मेदारी में fail कर जाते हैं, क्योंकि जो ब्रिटिश resident आया था काबूल में उसकी हत्या कर दी जाती है by some rebels, तो कुछ बागी अफगान ट्राइबल्स थे, उन्होंने गुसकर ब्रिटिश officers की हत्या कर दी, इससे बाद से foreign policy जरूर इनके हाथ में आ जाती है, और इन्होंने अफगानिस्तान को ये भी promise कर दिया बदले में, Britishers ने, कि तुम पर अगर कोई हमला करेगा, तो हम तुमारी मदद करने आएंगे और तुम्हें पैसे वैसे भी दे देंगे, और कुछ एरिया जो अफगानिस्ता भी इन्होंने अफगानिस्तान से हमेशा के लिए British हाथों में ले लिया, तो इन्होंने कुछ territories भी ले ली, ये कहकर कि तुमारा और हमारा जो बॉर्डर है उसमें कुछ area हमें देतो, ताकि हम secure महसूस करें, तो ये वाले areas अफगानिस्तान से ले लिये गए, एक mission स्थापि होती है, तो लंडन में स्थित, भारती अमामलो के मंत्राले में खलवली मच जाती है, और वहां से फर्मान जाता है कि ये जो वाइसरोय लिटन है, इसकी policy गडबड है, इसको वापिस बुलाओ, तो लिटन को अफगानिस्तान के कारेंट वापिस आना बढ़ता है, तो काबूल भेजा जाता है, और अब्दुर्रह्मान को बना दिया जाता है, नया अमीर, और पहले अफगान वाड से सबक सीखते हुए, इन्होंने फिर से अपनी आर्मी को यहाँ पर स्टेशन नहीं किया, इनकी आर्मी तुरंद लड़ाई खत्म होते ही वापिस आ जाती है, और रिपन के टाइम पीरिड के दौरान, अफगानिस्तान की जो ट्राइब्स हैं, उनको यह अनुमती देते हैं कि आप अपना इंटर्नल रूल रखो, हम ब्रिटिश आपके इंटर्नल मामलों में कभी भी दखल नहीं देंगे, आप अपने लोकल कस्टम वगेरा फॉलो कर यह बफर बना रहे और इस बफर के बने रहने के लिए आपकी विदेश नीती हमेशा के लिए हम संभालेंगे, कुछ साल बाद एक कमिशन बिठाया जाता है, डुरेंड कमिशन उनको जिम्मा दिया जाता है कि ब्रिटिश इंडिया और अफगानिस्तान के बीच में एक प् अफगानिस्तान का बॉर्डर है, लेकिन यह बहुत ही आर्टिफिशल बॉर्डर है, इस नौट अ नाच्रल बॉर्डर, तो इस बॉर्डर के दोनों तरफ पठान ट्राइब्समें रहते हैं, जो बिल्कुल एक कल्चर, एक भाशा बोलते हैं, तो उनके लिए तो यह बॉर ब्रिटिश बना के चले गए 100 साल पहले, तो हम इसको क्यों माने, हमारे तो लोग दोनों तरफ रहते हैं बॉर्डर के, और वो सच्चाई भी है, क्योंकि जो पक्तून पठान्स हैं, वो mainly इस Northwest Frontier Province और अफगानिस्तान दोनों एरिया में रहते हैं, तो यहाँ पर यह बॉर ब्रिटिश रूल के खिलाब बगावत करते रहते हैं, throughout the 1880s and 1890s, और इनी में से एक बगावत के समय बैटल आफ सारागडी होती है, जो काफी फेमस है, 1897 में इस पर कुछ साल पहले एक मूवी भी बनी थी, केसरी नाम से, तो यह बैटल आफ सारागडी उन्ही ट्राइबल अप्राइजिंग का एक हिस्सा है, ठीक है, इन कभीलों के द्वारा की जाने वाली बगावत को फाइनली कंट्रोल में किया जाता है करजन के द्वारा, करजन जो 1899 में वाइसरोय बनके भारत आया था, उसने आते ही ये प्रोब्लम देखी, कि नॉर्थ वेस्टरन फ्रंट सिख रेजिमेंट्स वगेरा हैं, उनको वहां से हटाओ, जितने भी एडवांस पोस्ट हैं, जैसे की सारा गड़ी वाली पोस्ट थी, वहां पर वो तैनात थे न, उस तरह के फौजें, उन फौजों को वापिस वहां से हटाओ, और इनी ट्राइबल्स में से रिकूट करके हिनी को महाँ पर किलों पर बिठा दो, तो ट्राइबल्स मर्सेनरी इसको इन्हों ने ट्रेन किया, कमांड ऑफिसर, बिटिश ऑफिसर करते थे, लेकिन वहाँ पर एक्च्वल्स किसको बिठा दिया गया, उन्हीं ट्राइबल्स में से सिट्रेक्ट करके लोगों को, ऐस करजन के काल में जाकर फाइनली सेटल होती है, अब सब कुछ बढ़िया चली रहा था, लेकिन तब तक वर्ल्ड वार वन आ जाता है, 1914 में शुरू होता है, 1918 में जाकर ये खत्म होता है, और उसके तुरंद बाद रश्यन रेवल्यूशन या उसके समाना अंतरी रश्यन रे लेकिन उसके हालत काफी खराब है, अभी अभी लड़ाई से उबरा है, बहुत ही कमजोर है, ऐसे में अफगानिस्तान के अमीर को कुछ लोग बढ़काते हैं, कि तो मैं ब्रिटेश इंडिया पे हमला कर दो, अभी ये लोग बहुत कमजोर है, वर्ल्ड वार वन में इनके स शासक को ये भढ़काया, तो ये घटना करम चली रहाता, इस बीच में एक और important development होता है, ततकालीन अमीर, हभी बुल्ला, ये अब्दुर्रहमान का बेटा है, हभी बुल्ला की हत्या इसी का एक बेटा करवा देता है, अमानुल्ला, अमानुल्ला देखता है कि पापा का ल अमानुल्ला बिकम्स दे न्यू रूलर, अब ये अमानुल्ला वैसे एक प्रोग्रेसिव थे, यानि कि ये development वगरा चाते थे, just like शेर अली, ये modern education वगरा लाने की बाते माते करते थे, लेकिन दरबार में conservatives का कबजा था और conservatives इनके खिलाफ थे, उपर से इन्होंने पापा क उपर चड़ाई कर दी, तो इन्होंने ब्रिटिश इंडिया पर हमला करना स्टार्ट तो कर दिया, लेकिन इनको ये नहीं पता था कि अभी तक हावाई-जहास का आविश्कार हो चुका है, और इन एरोप्लेंस की मदद से बम गिराए जाते हैं, फिर्स वर्ल्ड वार में इनको इस्तेमाल भी किया गया था, और क्योंकि ये सारे प्लेन अफ्री हो गये थे, वर्ल्ड वार खत्म हो गया था, तो ब्रिटिश ने इनको डैवर्ट करा, भारत की तरफ और अफगानिस्तान पर जम कर इन्होंने बम बर्सा है, तो ये जो वेस्टरन कंट्रीज हैं, य इसलिए 20 साल से नहीं, बल्कि 100 साल पहले से बम गिरा रहे हैं, तो 1919 में भारतिय उक महद्वीप ने संभवत पहली बार बम वर्षा देखी इन एरोप्लेन्स के माध्यम से, हवाई जास का साइकोलोजिकल इंपक्ट कितना होता है, आप ये बात समझेए, लड़ाई चल रह बहुत जल्दी इस से डाउन हो गया, और केवल 3-4 महीने ये लड़ाई चली थी, मही में शुरू ही थी, और अगस्त में तो खतम भी हो गई, ट्रीटीवीटी साइन हो जाती है, ट्रीटीव रावल पिंडी साइन होती है, और इस लड़ाई में दोनों ही कहते हैं कि हमारी जीत हुई, क्योंकि ब्रिटिश के लिए क्या फाइदा रहा, कि अफगानिस्तान ने जो हमला किया था वो बिलकुल आगे नहीं पड़ पाया, तो अगर आप मिलिटरेरिली देखो तो ब्रिटिश की जीत हुई थी, स्ट्राटेजिक विक्टरी ब्रिटिश की थी, डुरैं अफेर्स को वो हेंडल नहीं करेंगे, और ये विदेश नीती उन्होंने क्यों छोड़ थी, क्योंकि याद करो, रशिया में क्या हो गया था, 1917 में, रशियन रेवल्यूशन, तो वहाँ पर अब जार रहा ही नहीं था, और रशिया में 1919 में, जब ये लड़ाई यहाँ यहा जाता था, तो वाइट्स की वहाँ पर जीत हो जाएगी, और वाइट्स को सपोर्ट करता था, UK और जितने भी USA जैसे देश थे, ये सब वाइट्स को सपोर्ट करे थे, और इनको लग रहा था, इनकी जीत हो जाएगी, तो इन्हें लगा कि जब अगर वाइट्स की जीत हो तो यह तो वैसे भी हमारे favor के हैं, तो रशिया से क्या गवराना, तो अफगानिस्तान के माध्यम से अब attack होना नहीं है, तो इसलिए अफगानिस्तान को दे दो उनकी freedom, ऐसे ही उनकी liability है, इनको पैसे देने पड़ते हैं, आर्मी वगेरा maintain करनी पड़ती है, तो इनको इनकी independence दे दी जाए, तो अफगानिस्तान का जो लक्षे था, यानि अमानुल्ला का जो लक्षे था, वो हासल हो गया, इनको इनकी diplomatic victory मिल गई, इन्हें अपनी पूरी आजादी मिल गई, कि foreign policy अपनी खुद समालेंगे, और दूसरी और, अफगानिस्तान को कोई भी territorial gain नहीं मिला, तो इसमें अगर आपसे कोई पूछे कि लड़ाई का नतीजा क्या निकला, तो आप ये लिखेंगे कि British strategic victory लेकिन अफगान diplomatic victory, ये बहुत ही important है, तो ये तीनों ही Anglo-Afghan wars थोड़े से complex हैं, किसकी हार हुई, किसकी जीत हुई, पहले किसकी जीत हुई, फिर किसकी हार हुई, तो यहाँ पर इतना simple नहीं है, हार के जीतने वाले कोई यहाँ पर बाजीगर कहा जाता है, तो कभी बाजीगर बने दोस्त अली, कभी बाजीगर बने शेर अली, कभी बाजीगर बने British, इन Anglo-Afghan wars के उपर ही Rudyard Kipling ने कई सारी कविताएं लिखी हैं, कभी time होतो पढ़ लेना अभी pause करके पढ़ लेना, और Afghanistan graveyard of empires बनने की शुरुआत कर चुका था, तो British empire इसे कभी control नहीं कर पाया, आगे चलकर USSR नहीं कर पाया, फिर USA नहीं कर पाया, और अभी latest यह news है, जब मैं यह lecture बना रहा हूँ, USA अपनी सेनाओं को, जो थोड़ी बहुत वहाँ पर बची नहीं थे, तो आपको याद ही होगा, Congress की सापना होई थी, 1885 में हमने यह discuss कर लिया है, सूरत split भी हमने discuss किया था, 1907 में Congress 200 में बढ़ जाती है, और इसी समय बंगाल में revolutionary activities, करांतिकारियों की जो activities हैं, उनकी हरकते हैं, वो बढ़नी शुरू होती है, और इसी समय में आप द सरों पर bomb फेकना, और किसी को गोली मार देना, इस प्रकार की हिंसक गति विदियों में यह शामिल थे, इसी लिए इनको हम Congress से अलग तरीके से बढ़ते हैं, क्योंके Congress में भी जो extremist थे, वो हिंसा के समर्थन में कभी नहीं थे, लाल बाल पाल भी जो हैं, वो भी कभी हिंसा का समर्थन नहीं करते थे, 1907 में moderates का जो role है, वो काफी कम हो गया था, अब moderates को हम पूरी तरह से failure नहीं कह सकते, क्योंके जब उन्होंने शुरुवात करी थी, तब सब कुछ zero था, political awakening, राश्ट्रवाद, ये सब कोई बातें करता ही नहीं था, तो starting from zero, उन्होंने थोड़ भी काफी जादा है, क्योंके वो बहुत कुछ अचीव नहीं कर पाया, उनका goal क्या था, politics के अंदर भारतिये लोग आए, administration में भारतिये लोगों को जादा स्थान मिले, तो वो लोग जादा कुछ हासल नहीं कर पाया, तो अगर कभी आपसे पूछा जाता है कि moderates का पतन क्य पाज नहीं रखते थे, इसलिए वो mass movement के तरफ कभी नहीं बढ़े, उनको नहीं लगता था कि अगर rally करके, भीड खटा करके कुछ हासल हो सकता है, जबकि वो बाद में extremist ने दिखाया स्वदेशी अंदोलन के दौरान की नहीं, उससे काफी असर पड़ता है, तो moderates ने grassroot movement नहीं चलाया, they did not work with the masses, pan India campaign उन्होंने कोई भी नहीं चलाया, in fact, स्वदेशी और boycott movement जब चल रहा था 1905 और साथ के बीच में, बंगाल के विभाजन के बाद, उस समय भी moderates उसके बिल्कुल favor में नहीं थे, केवल जो extremist है वो उसके favor में थे, हाँ, Bengal province में कुछ moderate ज़रूर ह जो अपने-पने area में active role play कर रहे थे, लेकिन Congress बड़े स्तर पर या moderate बड़े स्तर पर national level पर एक mass movement के favor में कभी भी नहीं थे, और ना उन्होंने उसको बहुत ज़ादा push किया, अगर कोई favor में था भी personal level पे, तो वो Congress Party की official line कभी भी नहीं बन पाई, उनको लगता था कि Rulers, मनाने का best तरीका यही है कि उनको economic और political reforms के लिए धीरे-धीरे आप persuade करें, उन्हें आप समझाएं कि देखो reform लाओगे तो आपका ही फायदा है, लेकिन इन नर्म दल के निताओं के रवये को British ने कभी भी ज़ादा सराहा नहीं, appreciate नहीं किया, और उल्टा वो जितने भी mass movements उनको दबाने में लगे वे थे, क्योंकि British समझदार थे उनको पता चल गया था कि अगर यह mass movements को हमने ज़्यादा बड़ा होने दे दिया, तो यह हमारे लिए काफी खतरना हो सकता है, तो basically moderate समय के साथ आगे नहीं बढ़ पाए, तो शुरुवाती 10-15 साल के लिए वो ठीक लेकिन जैसे जिससे स्वदेशी आंदोलन आया, तो देश की दिशा और दशा बदलने लगी थी और उसके साथ वो keep up नहीं कर पाए, they could not keep up with the demands of the national movement, with the demands of the people, और खास करके जो जवान पीडी है, जो students हैं, उनको वो attract नहीं कर पाए, Congress में कौन थे, बड़े बड़े 70-80 साल क जो नेता है, पुराने-पुराने lawyers हैं, वही सब थे, दादा भाई नारो जी, grand old man of India, अब आप 1904-1905 में grand old man को अपना leader बताओगे, तो फिर जवान आदमी आपके बीचे कैसे attract होगा, तो younger generation और students को वो attract करने में पूरी तरह से विफल रहे थे, students जो है, वो या तो extremist की तर कारण है, जिसके कारण extremist धड़ा popular होता है, अब British इस movement को कहते थे आतंगवाद, terrorist कहते थे वो इनको, क्यों, क्योंके ये बम फेका करते थे, ये गोलियां चलाते थे, अब देखो, मैं ये term इस्तमाल नहीं करूँगा, एक बार मैंने आपको बता दिया है, क्योंके British जो है, इसको बताते थे, terrorist activity, terrorist movement, और कई पुरानी किताबों में, आज भी आप देखोगे, इसको यही नाम से लिखा जाता है, revolutionary terrorist movement, I think revolutionary is a good enough word, ठीक है, क्योंके देखो, हिंसा का इस्तमाल तो यहाँ पर था, ये बात बिल्कुल भी गलत नहीं है, it's completely true, bomb फिके गए, अभी हम आगे कितने सारे bomb cases हुए है, तो revolutionaries हिंसा का रास्ता अपनाते थे, इसलिए अंग्रेजों ने उने कहा कि यह तो terrorist movement है, तो इस क्रांतिकारी movement की शुरुवात इसलिए होती है, क्योंके moderate fail हो रहे थे, और धीरे-धीरे aggressive nationalism rise हो रहा था, तो extremist नेता, यानि गरम दल के नेताओं के साथ-साथ ये वाला movement भी काफी तेज हो जाता है, क्योंके कुछ लोग तो गरम दल के नेताओं के रवाईये से भी खुश नहीं थे, उनको लगता है कि गरम दल, यानि लाल बाल पाल क्या कहते हैं, कि आंदोलन करो, सड़कों पे उतरो, इससे भी कुछ नहीं होगा, हमे कि ब्रिटिश रूल ना किवल एक political governance को हमारे affect कर रहा है, बलकि देश के जो culture है, देश की जो हमारी धार्मिक स्थिती है, सभी पर वो असर डाल रहा है, it is affecting the overall Indian culture, Indian society और हमारे पूरे राष्ट्रिय जीवन को ये असर कर रहा है, इसी लिए इसको हटाना या उखाड फेकना जरूरी है, इन करांतिकारियों की शुरुवात देश के अलग-अलग हिस्सों में होई थी, तो ऐसा कोई एक संगटन नहीं है, जैसे कि Congress एक संगटन था politics के लिए, तो वैसा यहाँ पर कोई एक संगटन नहीं है, महराष्ट्र में अलग करांतिकारी गतिविदिया शुरू कारियों ने कौन सा रास्ता अपनाया, हिंसा का, वाइलेंस का, बॉम और रिवॉल्वर का, देखो बॉम बनाना उस वक तक काफी एक common हो गया था, कोई भी इसे सीख सकता था, तो कई revolutionaries ने बॉम बनाना सीखा, इसके लिए कई विदेश भी गए, ट्रेनिंग लेकर आये, और इन्होंने बॉम का इस्तमाल करते हुए ब्रिटिश रूल को डराने की कोशिश करी, और ये वाला जो ट्रेंड है, ये इन्होंने पश्चिमी देशों से ही कॉपी किया था, जैसे कि उस समय रशिया के अंदर, जारिस रशिया के खिलाफ एक आंदोलन चल रहा था, और बाद में, इसी प्रकार के कई आंदोलन 19-20 सदी में, कई जगहों पर यूरोप में देखे गए थे, तो फ्रेंच रेवलूशन की मैं बात नहीं कर रहा, लेकिन फ्रांस में 19 सेंचुरी में इस प्रकार की बहुत सारी छोटी-मूटी अप्राइसिंग्स हुई थी, इटली म हुई थी, यूनिफिकेशन चल रहा था, उन देशों का भी जर्मनी का, तो वहाँ पर भी इस तरह की कई अप्राइसिंग्स थी, आइरिश जो है, वो अपने सेल्फ रूल के लिए लड़ रहे थे, बिरिटिश से, तो वहाँ पर भी हिंसा हो रही थी, तो ऐसे कई देशों में, जो हिंसा का रास्ता अपनाया गया, वहीं से ये भी इंस्पायर थे, इन्होंने का, जब वहाँ हो सकता है, तो यहां क्यों नहीं हो सकता, तो इस revolutionary movement को हम 200 में विवाज़त करते हैं, पहला है phase 1 जो 1890 से 1918 तक चला था, इस lecture में हम ये वाला cover करने वाले हैं, और एक और lecture में बाद में बनाऊंगा, जिसमें phase 2 में, जिसमें भगत सिंग जैसे करांतिकारी आएंगे, वह वाला phase 2 हम 1920 के बाद वाला पढ़ेंगे, अलग lecture में, ठीक है, तो इस phase 1 के अंदर बहुत सारे नाम आने वाले हैं, बहुत सारे संगठन आने वाले हैं, तो आपको इनको या एक तो महराष्टर और बंगाल, इन में सबसे जादा था, बाद में पंजाब बन गया था, हब ठीक है, 1910 के बाद में, पंजाब में जादा गतिविदिया हुई थी, लेकिन जो शुरुवाती 10-15 साले, उसमें बंगाल और महराष्टर यहाँ पर revolutionary activities जादा थी, अब revolutionaries मैं secret रखना क्यों जरूरी था, क्योंकि अगर आपने public कर दिया, कि हम यहाँ पर हिंसा का रास्ता अपना रहें, तो British सरकार आपको अगले ही दिन जेल में डाल देती, तो कुछ संगटन है, जिनके नाम आपको याद रखने है, तो मदरास presidency में एक संगटन शुरू होता है, भा इसका reason यह है, कि जब 1818 में पेशवा को समाप्त कर दिया गया, पेशवा के office को खत्म कर दिया गया, तो इससे चितपावन ब्राम्बन काफी नाराज थे, और वो नाराजगी इस समय तक continue रहती है, तो यह चितपावन ब्राम्बन वही है, जिससे पेशवा आते हैं, याद ह अधर चापेकर और बालकृष्ने चापेकर यह दो सगे भाई थे, और इन्होंने पूना के दो ब्रिटिश ओफिसर्स, रैंड और आयस्ट की हत्या कर दी थी, इन्होंने गोली मार दी थी इन दोनों officers को, तो अभी तक ऐसा कभी नहीं देखा गया था, कि दिन दहाडे, मतल से आगई, कि हमारे officers को दिन दहाडे, गोली मारी जा रही है, और गोली क्यों मारी थी, उसके बीचे reason बताता हूँ, पूना में plague फैला था, 1890 के दशक में, plague में 1000 लाखो लोग मारे गए थे, वो बिमारी बहुत ही भेंकर थी, और British ने उसको संभालने के लिए कुछ नहीं क किया, तो उसका बदला लेने के लिए इन दोनों को गोली मार दी गई थी, तो चापेकर बंदू जो है, वो British प्रसासन से पूरी तरह से खफा थे, वो लोग disillusion हो चुके थे, ये देखकर कि British को यहाँ पर लोग मरें, जीएं, इससे कोई फरक नहीं पड़ रहा है, तो चा सुसाइटी की स्थापना करी, जिसका नाम था मित्र मेला, अब देखो विनायक्स, दामोदर सावरकर से जोड़ी वी जितने भी संगठन है, वो काफी important है, डिरेक्टली प्रिलिम्स में वो कूछ लिये जाते हैं, तो इन्होंने सुसाइटी स्थापित करी, नाशिक में जि अबिनाव भारत जो है, ये एक सीक्रेट सोसाइटी थी, रेविलूशनरीस की, तो मित्र मेला और अबिनाव भारत, ठीक है, पहले इन्होंने मित्र मेला स्थापित क्या था, बाद में जाकर अबिनाव भारत की स्थापना करी थी, 1909 में इसी अबिनाव भारत के एक सदस्य अनंत कनारे ने Jackson नाम के एक British जज की हत्या कर दी नासिक में और Jackson की हत्या क्यों करी गई क्योंकि Jackson ने गनेश सावरकर जो विनायक सावरकर के भाई थे बड़े भाई थे इनको सजा दी थी अंडमान की सजा सजाय काला पानी और गनेश सावरकर का जुर्म क्या था कि इन्होंने कुछ patriotic गाने लिखे थे इन्होंने राष्ट्रवाद के गाने लिखे थे और इसी के लिए उन्हें सजा दी गई सजाय काले पानी की और इससे खफा होकर अनंत कनारे ने Jackson की हत्या कर दी तो ये कुछ संगठन है या घटना है महराष्ट्रगी जो आपको याद रखनी है फिर आजाओ बंगाल पे बंगाल revolutionary activities का गड़ बन गया था 1900 वाले दशक में in fact 1918 तक तो जो जाद अतर बड़ी बड़ी हिंसा गटना है हुई है वो बंगाल के revolutionary के द्वारा करी गई थी अब बंगाल में जो जवान लोग थे वो congress के निताओं से बिलकुल disillusion थे उनको लगता था कि ना तो ये moderates से कुछ होगा ना ही ये जो extremist हैं लाल बाल पाल इनसे भी कुछ होगा इनको लगने लगा था कि passive resistance से कुछ नहीं होगा चाहे कितनी भी आहूतियां दे दो विदेशी सामान की अंग्रेजों के कानों में आवाज तभी गुंजेगी जब बॉम की आवाज होगी तो बॉम की गुंज में इनका विश्वास हो गया और इन्होंने कहा कि individual action काफी important है यानि कि भीड को इखटा करके कुछ नहीं होगा एक आदमी जाके भी अगर बॉम फेक्क्या आजाता है या किसी British officer को मारता है तो उससे बहुत ज़ादा हसिल होता है बजाए इसके कि हजारों की भीड इखटा करके नारे लगवा दो ये इनकी सोच थी तो 1902 में कुछ जवान लोगों ने मिलकर एक अनुशीलन समीती की स्थापना करी प्रमतु मित्रा जतेंदरनात बैनर जी और बरिंदर कुमार गोश इन्होंने they were the founding members of अनुशीलन समीती ये समीती बार बार इसका नाम आएगा जिसको star mark कर लो highlight कर लो बंगाल में जितने भी revolutionaries थे वो किसी ना किसी समय पर अनुशीलन समीती से जुड़े हुए थे अब इसका नाम पढ़कर तो आपको लगेगा कि ये तो बिलकुल अनुशीलन शान्ती प्यार महबबत से रहने वाले लोगों की समीती होगी लेकिन ऐसा नहीं था इसका बिलकुल विपरीत था तो इ अनुशीलन समीती एक सीक्रेट सोसाइटी थी कई लोगों को पता भी नहीं होता था कि कौन इससे जुड़ा हुआ है जो इससे लोग जुड़े वेते हैं उनको भी नहीं पता कि दूसरा कौन इससे जुड़ा होगा तो revolutionary activities को शुरुवात की शुरुवात करने का श्रे का श इसी संगटन को जाता है अनुशीलन समीती को बंगाल में एक बात और याद रखेगा कि ये यतिंदरनात बैनर जी जो है ये बागा जतिन नहीं है वो बागा जतिन जो है वो यतिंदरनात मुखर जी है तो दोनों में confuse मत होना अभी आगे उनका भी नाम आ जाएगा और या शिए गरा जाता है युगांतर आगे चलके इन्होंने युगांतर नाम से एक संगटन की भी शुरुबात करी थे अनुशीलन समीती के ही कुех लोगों ने युगांतर नाम के संगठन को भी चलाया था तो पहले अख़़ऩार नाम था युगांतर वीकली न्यूस पेपर अनुशीलन समीती से जुड़े हुए दो इंपोर्टेंट लोग आगे चलकर politics को बिल्कुल छोड़ देते हैं जतिंदरनाथ बैनर जी जो founding member थे और और अरबिंदो गोश औरबिंदो गोश वैसे देखो Congress के साथ काम किया करते थे openly ठीक है ये भी extremist leaders में से एक थे लेकिन underground में ये अनुशीलन समीती को भी लीड किया करते थे इन नेताओं के साथ भी जुड़े वे थे ठीक है तो बाहर कुछ और अंदर से कुछ और तो औरबिंदो गोश और जतिंदरनाथ बैनर जी ये दोनों नाम जरूर याद रखेगा ठीक है तो दोनों ने spirituality के रास्ते पर एक तरह से सन्यास ले लिया सारी गतिविदियों से फिर ढाका में भी एक अनुशीलन समीती स्थापित करीगी देखो कई शहरों में तो आप ये मैप में देख सकते हो ये सब आज बांगलादेश में आता है बारिशाल, चितगॉंग, फरीदपूर, ढाका इन सभी जगाओं पर अनुशीलन समीतीयों की स्थापना करी गई थी अनुशीलन समीती से जुड़े वे एक और revolutionary थे बरिंदर कुमार गोश जो औरविंदो गोश के छोटे भाई थे इन्होंने एक किताब लेखी भवानी मंदिर, अब कई जगे आप ये देखोगे कि भवानी मंदिर को औरविंदो गोश ने लिखा था तो भवानी मंदिर जो किताब है इसको उस समय seditious माना गया था यानि कि ये देश के खिलाफ मानी गई थी अंग्रेजों के द्वारा क्योंकि इसमें इन्होंने इस तरह की बाते लिखी थी कि ये भवानी को वर्षिप करते हुए, मा भवानी को वर्षिप करते हुए, हर जगे एक institution होना चाहिए, इसमें जवान लोग जुड़े होने चाहिए, अंग्रेज सरकार को उखाड फेकने की बातें लिखी हुई थी तो भवानी मंदिर किताब पूछ लिया जाता है कभी-कभी कि किसने लिखी थी तो याद रखना बरिंद कुमार गोश ने, और बरिंद कुमार गोश ने चंद्रा कानूंगो या हेम चंद्रेदास इनका नाम था, इन्हें भेजा था पैरिस की जाकर महाँ पे बॉम बनाना सिखाता था लोगों को, तो उसके पास बेजा गया था चंद्रा कानूंगो को, तो आप देख रहे हो कि कैसे कितना active role था इनका international संगठनों के साथ भी, इन revolutionaries ने कुछ काफी daring attack किये, जिनमें से एक था 1907 में धाका के magistrate पर हमला करना, तो धाका के magistrate train से कहीं जा रहे थे, इन पर गोलियां चला दी जाती है, इन्होंने बंगाल के left net governor को भी assassinate करने की, उनको भी माणने की कोशिश करी, लेकिन fail हो गया, अब revolutionaries के साथ problem ही सबसे बड़ी यह है, कि इन्होंने हमले तो बहुत सारे किये, लेकिन जाहतर हमलों में इनके या तो target इनका खत्म नहीं हु पर bum fake दिया, मुझफरपुर नाम की जगे है बिहार में, वहां का judge था Kingsford, और Kingsford जो है वो बहुत infamous था, revolutionaries को कड़ी से कड़ी सजा देने के लिए, तो इससे नाराज होकर खुडी राम बोस और प्रफुला चाकी ने इस judge के carriage पर, carriage क्या होता है, घोड़े की जो बग्गी हो लेकिन बिहार PCS की कोई तैयारी कर रहा है, तो लिख लेना, एक lawyer था जिसका नाम था Kennedy, उसकी wife और उसकी बेटी की हाँ पर मौत हो जाती है, तो ये दो महिला मर गई, इसके कारण के आए कि अब Britishers को तो एक मौका मिल गया, propaganda का, कि देखो ये तो महिलाओं और बच्चों को मार रहे हैं, जो revolutionaries हैं, तो यही सब कारण थे कि revolutionaries को इतना ज्यादा popular support थोड़ा सा मिल नहीं पाया, तो खुडी राम बोस और प्रफुल्ला चाकी बिलकुल नौजवान यंग थे, इन्होंने ये बम फेका था, लेकिन इनको जब पकड़ने पुलिस जाती है, तो फेमस बंगाली गाना है, एक बार बिदाई दे मा, लेकिन ब्रिटिश सरकार को समझ में आ गया कि ये 17-18 सालों के बच्चों का दिमाग नहीं है, इसके पीछे कुछ और ही फंडा है, कोई ना कोई संगठन है, और इन्होंने जब जाज परताल करी, तो ये पहुँचे गोश बंदुों तक, तो गोश बंदु कौन से, बरिंदर कुमार गोश और अरविंदो गोश, तो इनको समझ में आ गया, अंग्रेजों को, पुलिस को, कि ये दोनों भाई हैं, जो पीछे से सब कुछ हैंडल कर रहे हैं, तो इन्होंने ही, इन प्रॉबिबली इन दोनों इसको पूरा आइडिया दिया है, फिर इनकी मदद करी, बाकी ये दो, 18-17 साल के नौजवान कहां से बंब बनाना सीखे, तो दिरे-दिरे पुलिस, अनुशीलन समीती के मेंबर्स तक पहुंचती है, तो दोनों घोश बंदूं को अरेस्ट कर लिया जाता है, और ये वाला जो केस है, इसको कहा जाता है, अलिपूर कॉंस्पिरेसी केस, क्योंकि अलिपूर जेल जो है क्यलकटा के पास, वहाँ पर इन सारे प्रिजनर्स को रखा गया था, और अरविंदो घोश को भी रखा गया था, और वहीं पर इसका ट्रायल चलता है, तो इसलिए जज़ पर प और अरविंदो घोश को भी फासी होते होते रह गई थी, इनके खिलाव जिस आदमी ने गवाई दीती, उसका जेल में मर्डर हो गया, पता नहीं किसने उसको मार दिया, तो जो एक आदमी था, जो इनके खिलाव गवाई देने वाला था, उसकी जेल में हत्या हो जाती है, और अरविंदो घोश को पुलिस जेल में जज सजा नहीं दे पाए, तो ये छूड जाते हैं इस केस के अंदर, और उसके बाद ये रेवलुशनरी गतिविदियां अपनी छोड़ कर चले जाते हैं, पॉंडी चरी, और महा पर जाकर आश्रम आश्रम खोल लेते हैं, ऐसा य अब इंदो घोश को इस केस में डिफेंड किया था, चितरंजन दास ने, CR दास, इनका एक नाम है, इनकी एक उपादी है, क्या आप लोगों को पता है, आप मुझे बता सकते हैं, कमेंट में ये आपका कुश्यन है आज का, कि चितरंजन दास को क्या नाम से जाना जाता था क्या उपादी दी गई थे उन्हें लोगों के द्वारा, तो इनको अक्विट कर दिया गया, on the lack of evidence, क्योंके मैं आपको बताया, इनके खिलाफ कोई गवाही देने वाला नहीं बचा, बरिंद्र गोश और उलसकर दत, जिनोंने bomb बनाये थे, इनको death penalty दी गई थी, लेकिन ब बेंगॉल में हिंसा जो है वो उस समय भी काफी थी, अब ऐसा लगता है हमें कि नहीं थी, लेकिन जो independence वाला national movement वाला time था, उस समय भी वो हिंसा थी और कहीं ना कहीं वो किसी ना किसी प्रारूप में चाहे, वो left movement के रूप में हो, नकसलबारी movement के रूप में हो, या फिर अ अब आप जो देखते हैं, जो political violence है, उसके रूप में continue हो रही है Bengal के अंदर, तो मैं यह नहीं कहा रहा कि यह directly linked है, but there is a trend of violence, a political violence since the past 130 years in Bengal region, अब आजाते हैं पंजाब और दिल्ली, यानि कि उत्तर भारत में revolutionary गतिविदियों पे, तो देखो Bengal गड था revolutionary गतिविदियों का, लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि पंजाब भी पीछे था, तो पंजाब में 1904 में एक संगठन सापित किया जाता है, जे-म चैटर जी के द्वारा, तो ये बंगाल से ही आये थे, थोड़ा सा influence किया इन्होंने यहां के लोगों को, तो लाला हर्दियाल, अजीत सिंग, सूफी अंब प्रसाद, इन सबने मिलकर पंजाब में revolutionary गतिविदियों की स्थापना करी, एक संगठन बनाया और कोशिश करी के पहले हम किसानों के हग के लिए लड़ते हैं, क्योंकि पंजाब में सबसे ज़्यादा important क्या है, किसान आज भी होई चल रहा है, आप जानते ही हैं, मे अब भगत सिंग तो बाद में आएंगे न, तो इनकी परिवार में सभी revolutionary थे, भगत सिंग के पिता जी हो, इनके चाचा हो, तो अजीत सिंग थोड़े से famous थे, क्योंकि ये मतलब नेता थे, बाकि इनके परिवार में, सारे भाई जो है revolutionary गतिविदियों में शामिल थे, और next ये confused मत हो न, वो भारत मादा संगटन चन्नेई वाला अलाग है, और ये इनका print journal है, ये इनका अकबार है एक तरसे समझ लो, तो इनोंने अपने संगटन के माध्यम से किसानों को ये कहा, कि आप revenue मत दो, क्योंकि आपको पानी वगेरा के लिए जादा चार्ज किया जा रहा इनके संगटन पर government ने काफी अच्छे से crackdown किया और इनकी political meetings को bang कर दिया, लाला लाजपतर आये जो इनसे जुड़े वे थे और सरदार अजीत सिंग दोनों को सजाय काला पानी में भेज दिया गया, लेकिन जब इनको जेल से छोड़ा गया, तो उसके बाद सरदार अजीत मैं notice दे रहे हैं कि आज ओ सब meeting करेंगे, तो जैसे अगर आज के समय में आप देखो तो political rallies वगेरा, ये सब overground होता है, लेकिन कई संगटन underground भी काम करते हैं, तो ये वाला जो संगटन है ये पहले overground activities में शामिल था, जब ये जेल से छूट कर वापिस आया, तो इनको समझ म जाती है, वो और उसका जो assistant था, orderly मतलब की उनका assistant होता है, जो उनका काम अगेरा करता है, तो इन दोनों की हत्या कर दी जाती है, और ये पंजाब में पहली assassination की घटना थी, जिसमें किसी सरकारी officer को मार दिया गया था, दिन धहाडे, December 1909 में, अंबाला के deputy collector के घर के अंदर एक बंफेका जाता है, और उसमें हाला कि उनकी death नहीं होती है, बट बंफेकना वो भी deputy collector के घर में काफी बड़ी बात थी, लेकिन पूरे उत्तर भारत में, या परहाप्स पूरे भारत में, सबसे बड़ा और famous जो bombing case है, वो हुआ था, 23 December 1912 को, जब भारत के viceroy, Lord Harding के रहा था, याद है आपको 1911 का जो दिल्ली दरबार था, उसमें क्या announce किया था, कि दिल्ली capital बना दिया जाएगा, कैलकटा से move करके, तो 1912 में actually में shifting होती है, तो जब दिल्ली में राजधानी स्थापित करी गई तो एक procession निकाला गया, चान्नी चौक से, जो आज का जो President House ह राश्टरपती भवनें वहां तक, तो उस बीच में इस procession के उपर, बम फेका जाता है, राश बिहारी बोस और सचिंद्र सानियाल के द्वारा, बहुत important है, यह नाम भूल के भी आपको भूलने नहीं है, तो राश बिहारी बोस इनका नाम आगे भी आएगा, यह आएने की death नहीं होती है, लेकिन Harding का एक attendant था, एक knocker था, उसकी वहाँ तुरंट death हो जाती है, तो Harding को थोड़ी बहुत चोट लगती है, तो यह मतलब एक बहुत ही important घटना थी, कि नया capital स्थापित हो रहा है, और Calcutta से दिल्ली capital लाने के बीचे, one of the reasons यहीं था, कि Calcutta में या Bengal में revolutionary activities काफी बढ़ गई थी, तो अंग्रेजों को लगने लगा कि थोड़ा शान्ती वाले इलाके में जाते हैं, और जहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर अशान्ती फैल गई, इस bombing के बाद 13 लोगों को हिरासत में लिया गया, और इस case का जो trial चला था, जो court case चला था, उसको कहते ह और यहाँ पर एक व्यक्ति जो इसमें शामिल था, दीना नात नाम का एक सरकारी करमचारी था, वो भी इन revolutionaries के साथ इनकी गधिविदियों में शामिल था, तो इसको सरकार ने pressure में, इसको police ने pressure में सरकारी गवा बना लिया, और बाकी कई लोगों के खिलाफ इसमें करते हैं, तो यह दोनों तो पकड़ में नहीं आया, पुलिस के, लेकिन इन्हों को पकड़ कर फांसी की सदा दे दी जाती है, राश बिहारी बोस्त देश छोड़ कर जापान चले जाते हैं, और जापान में रहते हुए, कुछ समय बाद में यह जर्मनी भी गए, लेकिन ज जापान में रहे अगले 30 साल, इन्होंने बहुत कोशिश करी कि भारत में करांती आया, रेवल्यूशनरी इस एक्टिविटी को सपोर्ट करते रहते थे, और अल्टिमेटली 1940 में यह इंडियन नैशनल आर्मी की स्थापना करने वाले प्रमुख लोगों में से एक बनेंगे जो आईये ने, जिसको बाद में सुभाश चंदर बोस ने संबाला था, उसकी शुरुवात राश बिहारी बोस के द्वारा करी गई थी, क्योंकि जापान में यह बहुत साल रहे थे, तो जापान की सरकार के काफी निकट आ गए थे, तो जब वर्ड वर्ड टू चल रहा थ आपको बताया कौन, और अब इन दो घोष सन्यासी बन गए, और दूसरे थे जतिंदरनात बैनर जी, वो भी चले गए थे, निरलंब स्वामी बन कर है ना, तो निरलंब स्वामी और इन दोनों से टेक ओवर किस ने किया, बागा जतिन ने, बागा जतिन एक बिलकुल जवान व्यक्ति थे, बागा जतिन की एज भी बहुत कम थी, he was just around 20-22 जब इनोंने, मतलब इन गतिविदियों में पाट लेना शुरू किया था, तो ये काफी जवान व्यक्ति थे, और बागा जतिन जो है, इनका नाम था, यतिंद्रनात मुखर जी, ठीक है, अब वो इंग बंगाल, बलकि यूपी और पंजाब में भी इनोंने इन गतिविदियों को आगे बढ़ाया, और ये मेंली इसलिए, क्योंकि जो दो मेजर, जो फिगर्स हैं, वो रिटायर हो चुके हैं, और इनके साथ राश बिहरी बोस, लाला हर्दियाल जैसे लोग जुडते हैं, ये वही राश बिहरी बोस हैं, जो अभी जिनके हमने चर्चा करी थी, तो उत्तर भारत में भी इनोंने रेवलूशनरी अक्टिविटीज को बढ़ावा देने में काफी अपना सहयोग दिया, फिर इनोंने वेस्टन अनुशीलन समीती, यानि कि महराष्ट वाले एरिया में भी उसको स्थापित किया, थोड़ा अक्टिव बनाया, और उसका नाम दे दिया जुगांतर, तो आपको याद है न, वो युगांतर अक्वार निकाला करते थे, उसी के पीछे इसको इनोंने नाम दे दिया जुगांतर, जो वेस्टन एरियास की अनुशीलन समीती थी, और जो जर्मनी के साथ मिलकर एक साजिश रशने की कोशिश करी, जिसको कहा जाता है जर्मन प्लॉट, प्लॉट का मतलब होता है एक साजिश, ठीक है साजिश, तो ये साजिश ये थी के भारत के अंदर जर्मनी के द्वारा हत्यार सप्लाई किये जाएंगे, जर्मनी की सरकार और प्रटिश सरकार दोनों आमने सामने थे वर्ड वार वन में तो जर्मनी की मदद से वहाँ पर कुछ अफसर थे जो इस प्लान को चला रहे थे उसको जिमर्मन प्लान कहा गया था जिमर्मन एक जर्मन ऑफिसर था तो यह यहाँ पर अनुशीलन समी थी और भी इसमें कई लोग ठीक है तो इनका टार्गेट यही था कि जर्मनी से आएगा असला बारूद और यहाँ पर शुरू करी जाएगी करांती तो जुगांतर पार्टी ने इसके लिए कई सारे फंडिंग इखटा करने के लिए डगैती करनी शुरू कर दी छोटे मोटे लूट पार्ट करनी शु तो यहाँ पर कबजा करके इनका टार्गेट है था कि आर्मी में बगावत करवा देंगे और इससे पूरे देश पर अपन कबजा कर लेंगे लेकिन इनका जो यह पूरा प्लान है यह एक इनी के आदमी ने पुलिस को जाकर बता दिया तो यह ख़बर कैसे भी करके गुप् जर्मनी से हतियार आने थे तो यह बाला सोर में इंतजार कर रहे थे वहाँ पर इनको पुलिस ने घेर लिया और यहाँ पर इनके और पुलिस के बीच में एक बहुत जबरदस्त गन फाइट हुई और फाइनली यह यहाँ पर मार दिये गए अरेस्ट हो गए अलग-अलग कोई कहता है कि गन फाइट में इनकी डेथ हो गई थी कुछ रिपोर्ट्स यह भी कहती है कि इनको पुलिस ने अरेस्ट करके बहुत टॉर्चर किया फिर इनको मारा गया तो कुल मिलाकर बागा जतिन 1915 में इनकी डेथ हो जाती है तो बागा जतिन ने स्वामी विवेकानन स इनसे इंस्पायर होकर एक नारा दिया था आमरा मौर्बो जात जाग पे मैं मर जाओंगा लेकिन देश जाग जाएगा तो इस लाइन्स के साथ इनका जो रेवलुशनरी गतिविदियों का चाप्टर है वो समाथ थम करते हैं फिर आ जाते हैं रेवलुशनरी गतिविदिय में जाकर पढ़ते थे चाहे वो सुरिंद्रनाथ टेगोर हो यह सभी महां पढ़ते थे तो इसी लिए जो भी अच्छी पढ़ाय लिखाई करना चाता था उसको भेज दिया जाता था लेकिन इन में से कई लोग पढ़ाय लिखाई के साथ-साथ क्रांतिकारी गतिविदियो शुरू होते हैं जैसे कि मदनलाल धिंगरा, विनायक दामोदर सावरकर, वी वी एस अईयर, टी एस एस राजन और ये सभी क्रांतिकारी विचारों के लोग थे तो ये इखट्टा होकर यहां पर सोचते हैं कि कैसे हम इंगलैंड में रहते हुए क्रांति लेकरा हैं फिर द सबी गतिविदियों की स्थापना करी शाम जी कृष्ण वर्मा ने, he was the main person, तो शाम जी कृष्ण वर्मा थोड़े अमीर थे, तो इन्हों ने एक स्कॉलर्शिप की शुरुवात करी थी, कि जो भी अच्छा बच्चा है, जो पढ़ने में बढ़िया हुश्यार है, तो उसक जी कृष्ण वर्मा ने, होम रूल सोसाइटी की स्थापना करी थी, तो आगे चलकर हम होम रूल के बारे में पढ़ेंगे, तिलक, एनी बीसेंट, इनका जो होम रूल मुव्मेंट था भारत में, वो अलग है, यहाँ पर भी होम रूल, अब यह होम रूल की डिमांड आई क होम रूल, तो इन्होंने लंडन में होम रूल सोसाइटी की स्थापना करी याद रखो, फिर से कहा रहा हूँ, यह भारत वाले होम रूल मुव्मेंट से अलग है, लक्ष दोनों का सेम है, लेकिन यह लंडन में स्थापित हुआ है, और वो दस साल बाद आगे जाकर भारत म स्थापित होगा, उसके में लीडर्स होंगे, गबाल, गंगा, दर, तिलक और एनी भी सेंटीक है, तो जहाँ पर यह रहते थे, उसको कहा जाता था, इंडिया हाउस, और कई बार इस मुव्मेंट को इंडिया हाउस मुव्मेंट भी कहा जाता है, तो यहाँ पर जिन लोग में गदिविदी चला रहा है, तो वो भी कुछ महीनों के लिए आकर यहाँ पर रह रह रहा है, तो इस प्रकार की गदिविदिया है, यहाँ काफी चलती थी, शाम जी कृष्णवार्णबार ने लंडन में रहते हुए, एक अकबार निकाला, इंडियन सोशियोलोजिस्ट, मलब यह मंत्री जर्णल था, अकबार नहीं था, महीने में एक बार चपता था, इंडियन सोशियोलोजिस्ट के माध्यम से इनका लक्षे क्या था कि जो पड़े लिखे अंग्रेज लोग हैं, उनको भारत की व्यथा के बारे में बताया जाए कि भारत के हालत कितनी खराब ह और अंग्रेजी हुकूमत क्यों वहां के लिख गलत है, तो इस प्रकार का अपने अकबार के माध्यम से यहां पर जानकारी फैलाना चाहते थे, तो इंडियन सोशियोलोजिस्ट यही काम करता था, कहां पर लंडन में, अब इंडिया हाउस की गतिविदियों पे वहां की प असिस्टेंट था, एक तरह से आप कह सकतो, he was like a deputy to the secretary for state in India, secretary for state कौन है, यह लंडन में भारती अमामलों का मंत्री है, तो उसके असिस्टेंट की हक्तिया कर दी जाती है, मदनलाल धिंगरा के द्वारा, और तुरंत इनको अरेस्ट करके इनको दो महीने के अंदर-अंदर फ अपनी गतिविदियां चलाने लगे, और लाला हर्दयाल जैसे जो लोग हैं, वो चले जाते हैं, US, और वहाँ पर एक नया movement शुरू करते हैं, जिसका नाम है गदर movement, अब गदर movement की शुरुवात कैसे होती है, देखो, यह है USA, यह है Canada, US और Canada में, कई भारतिये, कई Chinese लोग migrate कर रहे थे, सन 1880, 1890 के आसपास, क्योंके देखो, वहाँ पर labor की जरूत थी, cheap labor, सस्ता labor, तो Chinese लोगों नहीं, in fact, जितनी भी rail line है न, पूरे western USA की, वो सब Chinese लोगों की labor के द्वारा बनाई गई हैं, और भारतिये लोगों की भी वहाँ पर जरूत थी, as labor, वहाँ पर बहुत सारे लोग काम करते थे, तो एक दौर चला था, 1890, 1900 के आसपास, जब कई लोग Canada और US shift हो रहे थे, तो इसी समय, यहाँ पर जादतर लोग settle थे, Seattle शहर और यहीं, border के just pass में शहर है, Vancouver, ठीक है, Vancouver यहाँ आज भी काफी बड़ा शहर है, Canada का, Vancouver और यह है, Seattle, US का, यह दोनों विल San Francisco, Los Angeles, यह California है, basically यह पूरा पश्चिमी तठ है, ठीक है, US और Canada का, तो यहाँ पर गदर मुव्मेंट की शुरुआत होती है, तो गदर पार्टी की establishment होती है, San Francisco शहर में, California में, America में, 1913 में, स्थापना करने वाले सदस्यत है, लाला हर्दियाल, राम चंदर, भगवान सिंग करतार सिंग सराबा, बरकत तुल्ला और भाई पर्मानंद, यह सारे नाम important है, especially करतार सिंग सराबा और लाला हर्दियाल के नाम आपको नहीं भूलने है, बरकत तुल्ला भी बहुत important है, और यह सभी ऐसे लोगे, जिनोंने विदेशों में रहकर भारत की आजादी के लिए, यह कमान समाली थी, ठीक है, तो इनका target क्या था, कि South Asia के जो लोग, दक्षिन Asia के लोग रह रहे हैं, उनके political rights के लिए लड़ा जाए, और एक ऐसा time आ गया था, जब Canada और US immigration को restrict कर रहे थे, तो उन restrictions के खिलाब भी इनोंने आवाज उठाई, यह उनका जंडा था, तो सोहन सि President of Gadar Society, और revolutionary गतिविदियों को करने के लिए, इनोंने स्वदेश सेवक होम, या फिर एक घर जैसा India House था, वैसे ही, यहाँ पर स्वदेश सेवक होम बनाया है, वैंकूवर में, और United India House बनाया है, सियाटल में, नाम भी वैसा ही है, India House, और USA में है, इसलिए United India House, तो यह दोनो घर की सापना यहाँ पर करी गई, और एक इनोंने अखबार निकाला, जो हफते में एक बार छपता था, गदर, इसका नाम था गदर, ठीक है, तो इसको English और Local जो गुर्मुखी स्क्रिप्ट में पंजाबी भाशा होती है, उसमें दोनों में चापा जाता था, इसका लक्ष गदर का नाम भी गदर हो गया, अखबार का नाम भी गदर हो गया, गदर शब्द का मतलब ही होता है कि क्रांती या बगावत, तो इनका जो अखबार था, उसका जो पहला एडिशन चपा था, उसमें यह बहुत ही फेमस एक पोयम चपी थी जिसमें, जिसका मले English Translation यहोगा But today there begins गदर in foreign lands, यानि कि US में, but in our country's tongue, यानि कि हमारी मात्रभाशा में, a war against the British Raj, हमारा नाम क्या है, what is our name, गदर, what is our work, हमारा काम क्या है, गदर, यह गदर आएगा कहां, revolution आएगा कहां, भारत में, और the time will soon come when rifles and blood will take the place of pen and ink, तो rifle और खून बहेगा, ना की pen और ink, ना की pen औ अब गदर पार्टी की स्थापना के तुरंदवाद World War 1 शुरू हो जाता है, 1914 में, और इसमें US और UK एक तरफ थे, और दूसरी तरफ था सामने इनके जर्मनी, तो इन्होंने जर्मनी से मदद मांगने की ठानी, कि इन्होंने गदर पार्टी के जो निता हैं, लाला हरदयाल उनको कहा कि आप वहाँ पर रेडी रखो सब कुछ, हम हतियार वगेरा भेजेंगे, असिस्टेंस भेजेंगे जर्मनी को, तो जर्मनी, लाला हरदयाल, गदर पार्टी, बरकत तुल्ला, ये सब आपस में कॉर्डिनेशन के साथ काम कर रहे थे, और इसमें राश भिहारी ब भनक लग गई, और USA के ऑफिसर्स को भनक लगी थी, और उन्होंने UK वाले अपने काउंटर पार्ट्स को बता दिया, तो UK की जो सरकार है, उसने सभी जगे, चाहे वो लंडन हो, चाहे वो भारत हो, ओडिशा हो, सभी जगे, क्रैक डाउन किया इन रेवलिशनरी स्के उपर एक साथ, तो ये इनकी intelligence का एक बहुत बड़ा successful example था, ठीक है, और सबसे बड़ी problem यही थी, कि इनका plan leak हो गया था, कही ना कहीं से, अब exactly आज दिन तक नहीं पता कि कहां से leak हुआ था, of course ये लोग बताएंगे नहीं, लेकिन intelligence officers को, USA के officers को ये plan मालूम चल गया था, अब दर से directly link नहीं है, लेकिन इसी समय काल का है, तो हमें important ये हमारे लिए हो जाता है, कुमा गाता मारू incident, कुमा गाता मारू एक Japanese जहाज था, उसका नाम है, कुमा गाता मारू Japanese नाम है, तो ये जहाज है, और इसका history में significance क्या है, कि इसका जो पूरा incident हुआ था, ये जो घटना के लिए, तो ऐसा लग रहा था कि कभी भी सरकार को उखाड फिका जा सकता है, तो कुमा गाता मारू एक जहाज था, जिसमें 370 passenger थे, जो mainly sick थे, जो पंजाब एरिया से आते थे, कुछ पंजाबी Muslim भी थे, और इनको जाना था Singapore से Vancouver Canada, तो आपको मैंने map दिखाया था ना, य यह बात आज Canada सरकार स्विकार कर चुकी है, Canada ने officially कुछ साल पहले इसके लिए माफी भी मांगी है, कुमा गाता मारू incident के लिए, तो यहाँ पर Canadian authorities ने इनको जाने से मना कर दिया, और दो महीने तक इनके जहाज को बंदर गहां में रखा, वहाँ पर इतनी परेशानिया जहल इन लोगों ने, ultimately यह जहाज लोटा दिया जाता है, रिटर्न कर दिया जाता है, और यह लोट कर कहां पहुंचता है, Calcutta, ना तो इनको सिंगापूर लेने को तयार, ना इनको वैंकूवर लेने को तयार, तो क्यूंके यह सब originally पंजाब के लोग थे, तो जहाज को बेजा भारत, Calcutta में जहाज डॉक करता है, और वहाँ से ब्रिटिश सर्दार कहती है कि चुपचाब ट्रेन में बैठो और जाओ, आपको पंजाब भीजा जाएगा, लेकिन वहाँ पर लोग प्रोटेस्ट करते हैं, और जब यह 1914 सितंबर 1914 की बात है, जब Calcutta के अंदर यह लोग जगे जाने की कोशिश करें, इन पर आप कैसे गोलियां चला सकते हो, इनके उपर आप हमला कैसे कर सकते हो, तो एक तो World War I चल रहा है, वैसे ही British Army आपर मौजूद नहीं है, उदर वो USM1 गदर लीडर्स ने इसका मौका उठाया, इस मौके का फायदा उठाने की कोशिश कर करी के एक हिंसक आंदोलन British सरकार के खिलाफ शुरू हो जाए, पंजाब में और इनोंने हतियार पहुचाने की भी कोशिश करी, और भारत में जो अनुशीलन समिती और दूसरे संगट हैं, उनके माध्यम से ये बात कही सबको कि आप तयार रहो, बस हतियार आ रहे हैं, जर् पंजाब में situation थी, काफी explosive थी, और बहुत बड़े chances थे उस समय, कि अगर इनका plan मानलो, एक महिना भी अगर पता नहीं चलता British को, तो definitely वहाँ पर एक गदर तो होता, एक क्रांती होती, और एक बड़े स्तर की beauty हो सकती थी, और ये सब कुछ 1915 के आसपास हो रहा है, ठीक है, World War चल रहा है, World War I इस वक्त ongoing है, और इसी पूरे plan को coordinate करने के लिए एक Berlin committee बनाई गई थी, Berlin जो कि जर्मनी का capital है, तो वहाँ पर जर्मनी की सरकार भी पूरा इसको support कर रही थी, तो वहाँ पर Berlin committee for Indian independence नाम से एक समीती बनाई, जर्मन सरकार ने 1915 में, और इसमें कुछ Indian conspiracy भी कई बार कहा जाता है, या German plot भी कहा जाता है, अंग्रेज इसको German plot कहते हैं, और कई लोग इसको Hindu German conspiracy भी कहते हैं, इसका actual नाम Zimmerman plan था, तो यहां से Indian settlers जो दूसरे देशों में रह रहे थे, उनको mobilize करने की कोशिश करी गई, उनको भी भारत वेजो, हतियार वगेरा लेके volunteers को France से, Germany से, Japan से, Singapore से भेजा जाए, तो कई जगे इन्होंने कोशिश करी, कि विदेशी, जो मतलब भारत के लोग विदेशों में बसे हैं, वो भारत जाकर वापिस इस क्रांती में हिस्सा लें, लेकिन जालातर जगे यह successful नहीं रहे, सिवा है Singapore के, तो Singapore में इनका जो plan है, वो थोड़ा सा successful हुआ, एक British Indian Army की टुकडी, जो महाँ पर तैनात थी, उसने महाँ बगावत कर दी, तो 15 February 1915 में, पंजाबी Muslim 5th Light Infantry और 36th Sikh Battalion, जमादार चिष्टी खान, जमादार अब्दुल गनी और सुवेदार दाउद खान के नितरतों में, ये British Rule के खिलाफ बगावत कर देते हैं, आपको पता ही होना चाहिए कि Singapore भी एक British colony था, तो Singapore में ये British Indian soldiers, जो World War 1 में वहाँ तैनात थे, ये भगावत कर देते हैं, और दूसरी जो military टुकडियां है, वो इनके खिलाफ लड़ाई लड़ती हैं, और ultimately इनकी हार हो जाती है, मतलब दो टुकडियां थी, से कानून बनाओ, एकदम टफ कानून जिससे लोग कुछ ना कर सकें, तो 1907 में इन्होंने बनाया prevention of seditious meetings act, seditious का मतलब होता है, देश द्रो, sedition का मतलब होता है देश द्रो, तो देश द्रो ही गतिविदियों के लिए अगर कोई meeting करता है, तो उसको तुरण जेल में डाला अनुशीलन समीती जैसे, उनको रोकने के लिए ये कानून बनाया गया, फिर बनाया explosive substances act, कि कोई भी गोला बारूद इस तरह का सामान नहीं रख सकता, जिससे बम बनाया जा सके, तो ये कानून लाया गया 1908 में, फिर इन्होंने criminal law amendment act 1908 में पास किया, इसमें भी कुछ जो स अखबार चापता है और उसमें देश विरोधी गतिविदियों के बारे में जिक्र करता है, या फिर किसी को भढ़काने की कोशिश करता है, तो वो भी अवे कानूनन जुर्म है, अब आपको याद होगा कि औरोबिंदो घोष को वो अलिपूर conspiracy trial में तो जेल में डाल नहीं पाई, मतलब सजा नहीं हो पाई, तो उन्होंने क्या करा और अब इन दो घोष के छूटते ही, उनको का कि आपने अखबार वगएरा चापे देना, उसके खिलाफ आपको हम जेल में डाल देंगे, लेकिन उससे पहले ही वो पॉंडी चरी जा चुके थे, फिर 1910 में Press Act 1910 ल स्थिती को रोकने के लिए, Defense of India Act पास किया गया, जिसके धहत, कोई भी व्यक्ति, जेल में डाला जा सकता है, अगर उनको हलका सा डाउट भी है कि वो देश विरोधी या फिर राजा के खिलाफ, मतलब King's Rule के खिलाफ, अगर कोई काम कर रहा है, His Majesty's Rule के खिलाफ काम कर रहा है तो उसको जेल में डाला जाएगा, चाहे वो कोई British नागरी की क्यों ना हो, चाहे वो कोई भारतिय आदमी भी क्यों ना हो, कोई भी उसको जेल में डालेंगे, और यही कानून आगे चलकर Rollet Act के रूप में थोड़ा सा modify कर दिया गया था, तो Rollet Act, Rollet सत्यागरा के बारे में माने वाली classes में पढ़ेंगे, और किसी ना किसी प्रकार से इसको Second World War वाला time period है तब भी use किया गया, in fact जो आज हमारे emergency के provisions है न, वो यही से थोड़े थोड़े inspired हैं, ठीक है, directly लिख मत दिना, polity के अंदर यह, क्योंकि directly वहां से नहीं लिए गया है, लेकिन inspired जरूर थोड़ they worked, ठीक है, इनका इस्तमाल करके, पुलिस सारे revolutionary's को jail में डाल जेती थी, अब jail में आब 5 साल, 10 साल रहोगे तो फिर कहां से revolutionary गतिविदी चलाओगे, तो पुलिस का crackdown काफी strict हो गया, और इसी समय, 1915 के आसपास जब World War 1 चल रहा था, Home Rule की बाते होनी शूरू हो गई थी, Responsible Government, Home Rule Movement भारत में चालू हो गया था, बाल गंगादर तिलक, एनी बीसेंट के नितरतों में, तो इसी लिए, लोगों को लगने लगा कि बही ये, क्रांतिकरी का गतिविदिया, बंब वगेरा फेकने से क्या होगा, इससे तो British और जादा सक्त हो जाएंगे, हमारा ही नुकसान है, तो Home Rule Movement मिल तो रहा है, उन्हें लग रहा था उस समय कि Home Rule मिल जाएगा, World War One में British हुकूमत एक समय इतनी कमजोर हो गई थी, मतलब British Government वहाँ पर, Britain में, World War One में, क्योंके वो जीत नहीं रहते न, तो इतनी कमजोर हो गई थी कि लग रहा था कि Home Rule मिल जाएगा, और उन्हो परकार से ये वाला जो पूरा movement है, ये थोड़ा सा slow पड़ जाता है, और फिर second phase इसका आप देखोगे, 1920s में, late 1920s में, भगत सिंग और जो उनके करांतिकारी methods हैं, वो सभाएंगे, तो वो phase 2 हम पढ़ेंगे, तो 1906 का जो साल है, उसमें एक important development होता है, वो ये कि Muslim League की स्था आपना के बाद, जो Muslim League के elite सदस्य हैं, जो सबसे topmost सदस्य हैं, वो शिमला में जाकर भारत में वाइसरोय जो हैं, उससे मिलते हैं, इसको कहा गया शिमला deputation, 1906 में ये शिमला deputation जाकर Lord Minto, जो उस वक्त क्या थे, वाइसरोय थे, तो Lord Minto the second ये थे, क्योंकि याद करो एक पह कहते हैं, कि हमें separate electorate दे दीजिए, इस separate electorate का क्या मतलब है, क्या माइन है, यह आने वाले कुछ मिनिट में आपको पता चलेगा, अभी के लिए आप इतना समझ लो, कि separate electorate ने भारत में एक तो कम्यूनलिजम की नीव रखी, और दूसरा, जो पूरी electorate है, पूरे election process है, उसक थे Secretary of State for India, जो लंडन में office होता है, यानि कि भारती अमामलों के मंत्री, जो लंडन में बैठते हैं, और British cabinet का हिस्सा है, और दूसरी और यहां भारत में, कलकत्ता में थे Minto the second, who is the viceroy in Calcutta, तो Calcutta में है viceroy Minto, 1905 में करजन की रवानगी हो गई थी, करजन ने जैसे ही वापिस बुला लिया गया, तो करजन जस्ट जाने से पहले बंगाल का विभाजन करके गया था, और करजन के जाने के बाद यहां पर अगला viceroy बना कर भेजा जाता है Minto को, तो Minto जो है, यह पहले Governor General of Canada भी रह चुका था, तो इसको अच्छा का सा experience था, administration का, इसने एक देखोगे कि थोड़े सोचे समझे सुलजे हुए निरने लिये गए, दूसरी और जॉन मॉरले जो है, यह UK के अंदर एक बहुत करियर, बहुत बड़े करियर पॉलिटिशन थे, इन्होंने अपना पूरा करियर लंडन में उच्च पदों पर बिता दिया था, और धीरे धी यह मामलो के मंत्री बन गए थे, so he was the Secretary of State for India between 1905 and 1910, अगर आपको याद हो तो इस office की स्थापना हुई थी, 1858 में, जब 1857 की करांती हुई और उसके बाद Government of India Act पास किया गया था, 1858 में, उसी के तहत, यह Secretary of State का पद बनाया गया और इनको assist करने के लिए एक India Council होती थी, यह और यह मैं इसलिए बता रहा हूँ, क्योंकि इस India Council में दो भारतियों को पहली बार शामिल किया जाएगा, via this Minto Morale Reforms, तो यह 15 लोगों की जो Council है, इसमें सदस्य बनना काफी important होता था, इसमें generally, जो हहां के topmost politicians या MPs होते थे, उनको यहां पर स्थान दिया जाता था, तो इ 1862 वाले भी जो कानून है, उनका भी यही नाम है, Indian Councils Act या Government of India Act भी कहा जाता था, दोनों नाम interchangeably used होते हैं, और यहां पर यह तीसरा नाम और जुड़ जाता है, Morale Minto या Minto Morale, जो चाहें आप कहलो, ठीक है, generally Morale Minto कहा जाता है, क्योंकि Morale जो है, उसका पद थोड़ा सा senior है वो Secretary of State है ना, London में, और Minto जो है, वो Vice-Roy है, तो इसलिए इसको Morale Minto कहते हैं, आगे ऐसा ही एक और reform आएगा, Montagu Chemsford reform, उसको भी हम पढ़ेंगे, वो आएगा 1919 में, 10 साल के gap में, तो generally यह 20 या 30 साल के gap में, reform लाया करते थे, लेकिन अब आप देख रहे हो कि थोड़ा सा interval क होता जा रहा है, 1892 के बाद ये लोग 17 साल के अंदर ही नया कानून लेकर आ गए, और उसके 10 साल बाद ही 1919 में, नया कानून फिर से लेकर आ जाएंगे, Indian Councils Act of 1919 के तोर पर, तो अब ये वाला जो कानून है, Morale Minto Reform, इसमें क्या बदलाव किये गए, तो आपको याद होगा कि एक Central Legislative Council हुआ करती थी, उस Council में 16 सदस्य थे, 1892 के Reform ने सदस्य बढ़ा दिया थे न, 16 कर दिया थे, अब इस Council में सदस्यों की संख्या 16 से बढ़ा कर 60 कर दिया जाती है, ठीक है, 60 प्लस 9 Executive है, उनको Executive को अभी हटा दो, Executive एक अलग Council है, जिसके अंदर Vice Roy और जो Topmost लोग शाम 16, 1892 में कितने थे, 16 और अब बढ़ा कर दिये गए, 60, तो आप देख रहे हो, दीरे-दीरे ये Core बनता जा रहा है, और आगे चलके यही एक तरह से Parliament का काम करेगी, अब ये शब्द आप इस्तमाल मत कर लेना, कहीं पर, 1919 हो या चाहे, 1909 वाले Reform हो, उसमें Parliament शब्द का इस्त पर Parliament की तरह ये काम करेगी, लोग इसमें अपने नुमाइंदे चुन कर भेजेंगे, अभी जो यहाँ पर लोग पहुँच रहे हैं, Legislative Council में, वो जनता के द्वारा नहीं चुने जा रहे हैं, मैं आपको बताऊंगा कि क्या process है उसका, लेकिन directly उनको जनता चूज नहीं कर इसलिए इनको आप Elections नहीं करोगे, Elected Member नहीं करोगे, Elections हैं, लेकिन आम जनता उनको नहीं चुन रहे हैं, कुछ specific लोग हैं, जो उनको चुन रहे हैं, ठीक है, तो यहाँ पर 60 Member की Council है, Important है याद रखना, Directly Prelims में ये Fact पूछे जाते हैं, बहुत ही ज़ादा Important है, ठीक है, Policy के तौर पे भी पूछा जा सकता है, और History के तौर पर भी, तो इन 60 सदस्यों में से याद रखेगा, कि 27 सदस्य चुन कर जा रहे हैं, और बाकी के 33 सदस्य मनोनीत होकर जा रहे हैं, तो यह जो Elected Members हैं, 27, इनका चुनाव कैसे होगा, यह थोड़ा सा Important है, आगे समझ लेना, और यह जो बाकी के 33 हैं, जिनको Nominate किया जा रहा है, Nomination का मतलब तो Simple है, of course, जो Executive Council है, या फिर जो सरकार है, जो उस समय की सरकार है, वही इनको मनोनीत करेगी, वही इने Nominate करेगी, तो इनमें से 28 तो होंगे Official सदस्य, यानि कि यह Already सरकार में किसी ना किसी पदपर हैं, कोई Military Officer हो सकते हैं, कोई Civil Servant हो सकते हैं, इनी को यहाँ पर Nominate किया जाएगा, और 5 होंगे Non-Official, जो सरकार का हिस्सा नहीं है, लेकिन इनको सरकार के द्वारा Nominate किया जा रहा है, इस Council में, अब यह जो Principle of Election है, यह Legally पहली बार Recognize किया जाता है, 1909 के कानून में, आपको याद हो त Election शब्द इस्तमाल किया था, लेकिन Election याद रखना, Franchise ही नहीं दे रहा है सबको, सबको Vote देने का दिखार नहीं दे रहा है, बहुत ही Limited Franchise है, कुछ लोगों को Vote देने का दिखार है, और इसका एक सबसे Important Development यह था, कि 1909 के कानून ने Communal Representation को पहली बार OK कर दिया, और Muslims को Separ separate electorate दे दिया जाता है, यह separate electorate class और community के basis पर दिया गया था, इसका मतलब क्या है, यह समझ यह, electorate क्या होता है और separate electorate क्या होता है, यह आपको जानना जरूरी है, देश में आज के example से हम समझते हैं, आज हमारे लोगसभा के अंदर जो seat हैं, उस पर चुना होते हैं, आप लो seat हैं, अब अगर आज भारत सरकार यह सोच ले कि, let's say, Christian आबादी देश की दो प्रतीशत है, लेकिन किसी Christian member of Parliament का चुना जाना constituency में बहुत ही मुश्किल होगा, क्यूंकि यह दो प्रतीशत आबादी ऐसा नहीं कि 1 या 2 seat पर या 4 seat पर सीमित है, यह पूरे देश में फैली कि 2% आबादी के अनुसार, इनके पास 10 seat हैं होनी चाहिए, out of 500, यहाँ पर 10 seat Christian MPs के होनी चाहिए, तो इसलिए सरकार यह कह सकती है कि हम out of 500, 10 seats Christian धर्म के member of Parliament के लिए reserve कर लेते हैं, लेकिन यह reserve करना दो तरीके से हो सकता है, एक तो reserve करना ही हो गया कि चुनाव कौन लड़ स particular caste या tribe के लोग ही उन seatों पर चुनाव लड़ सकते हैं, लेकिन separate electorate में क्या होता है, कि vote देने का अधिखार केवल कुछ particular class को या वर्ग को होगा, तो अब अगर separate electorate होगा, तो यह 10 seatों पर vote केवल Christian minority समाज के लोग, धर्म के लोग जो हैं, वो यहाँ पर इन 10 seatों पर vote and of course जो भी यहाँ पर जीतेगा वो भी Christian ही होगा, यह तो मतलब understood है, तो आज के समय में जो भारत में reservation जिसको आप कहते हैं, वो थोड़ा इससे अलग है, यहाँ पर reservation अगर मानलो यह modern India के अंदर अगर आज ही reservation दे दिया जाए, तो क्या होगा कि इस seat पर चुनाव लड़ने में क्या होता है, कि उस electorate में, electorate का मतलब होता है कि वो constituency जहाँ पर चुनाव हो रहा है, जिस area के लिए, तो मानलो कि जैपूर है, अगर यह जैपूर electorate में मानलेता हूँ, तो जैपूर electorate में अगर मानलो 100 लोग रहते हैं, लेकिन इन में से किवल 15 Christian है, तो किवल यह 15 जो seats होंगी न, यह elected member वाली, इनके अंदर से कुछ seats को reserve कर दिया गया था, Muslim समुदाए के लिए, तो इसलिए Muslims को separate electorate पहली बार मिल जाता है, और आगे चलकर यह अंग्रेजी हुकूमत के लिए बहुत बड़ी problem मन जाएगी, क्योंकि दूसरे community के लोग भी separate electorate demand करना जाता है, तो first time separate electorate दिया गया था, Muslims को by the Model Minto reforms, ठीक है, तो आगया न, आपको separate electorate समझ में, कि यहाँ पर vote देने का अधिकार केवल एक particular community या class होगा, it could be anyone, Model Minto में वो Muslim community थे, और सभी seatों पर नहीं है, कुछ particular electorate को घोशित कर दिया जाता है, पहले ही बता दिया जाता है, कि यह separate electorate रहेगा, ओके, अब आजाओ provincial council पे, province यानी की राज, तो जैसे Bombay, Calcutta, आगरा, यह सारे जो provinces थे, इन में जो council होती थी, इसमें तीन अलग-अलग category बना दी गई, ठीक है, एक category होती थी general, तो जहाँ पर district board और municipalities के सदस्य है, वहाँ से वो सदस्य चुने जाते थे, फिर है special, तो Bombay Corporation, Bombay University जैसे जो area, जो entities हैं, उनको कुछ special vote देने के प्रावधान थे, provinces के अंदर, तो Bombay Corporation अपनी तरफ से vote डाल कर एक नुमाइंदा भेजेगा कहाँ पर, जो Bombay province की, जो council है, उसमें, और वैसा ही अधिकार Bombay University के पास होगा, फिर कुछ Chamber of Commerce हैं, तो जैसे Bombay Chamber of Commerce, या Calcutta Chamber of Commerce, इनके पास ही अधिकार था, कि वो अपने से एक सदस्य चुनकर भेज सकते हैं, और जो Central Council है, जिसके सदस्य मैं अभी आपको आगे बताऊंगा, इसमें एक 4th category और थी Muslims, क्योंकि वो separate electorate category add कर दी गई थी, ठीक है, केंदर के स्तर पर, यानि कि Central Legislative Council के स्तर जो सदस्यों की संख्या है, वो यहाँ पर आपको मैं बता रहा हूँ, bracket में जो सदस्यों की संख्या है, वो लिखी गई है, और उनकी categories भी लिखी गई है, तो देखो, जो Council है, उसके अंदर एक तो होंगे Executive Member, Executive Member कौन है, जो Governor General and Vice Roy का Office है, और उसको Assist करने वाली Executive Council है, इसके जो Military का Commander है, वो इस Executive Council का Member होगा, और इनी को आगे Portfolio Allotment होते हैं, तो यह Department या मंत्री बन जाते हैं इस प्रकार से, तो यहाँ पर है 8 प्लस 1, यह 1 कौन है, Governor General या Vice Roy, देखो जब Vice Roy इस Council में बैठता है, तो he is called Governor General, ठीक है, Governor General in Council उसको कहा जाता है, इसलिए जो पदवी थी पूरी, that was termed as Governor General in Council and Vice Roy, ठीक है, तो यहाँ पर 8 प्लस 1, यह तो हो गई, Executive सदस्यों की Council, Ex-Officio Members हैं यहाँ पर तो, क्योंकि वो Executive Council का Part है, so that is why they make up the Executive Council, दूसरी category है, Nominated Members की, लेकिन Nominated में भी यह Official Member है, Official Member का मतलब है, कि यह Already Government में किसी Senior पद पर मौजूद है, कोई Military Officer हो सकता है, Senior Bureaucrat, Civil Servant हो सकता है, और उनी को Governor General के द्वारा Nominated कर दिया जाता है, Directly इस Council का Member बनने के लिए, तो 28 सदस्य जो है, यह Nominated किये जा रहे हैं, सरकार के द्वारा, तो आप देख रहे हो, 60 में से 28, Almost पूरी Majority, Almost आधी Majority तो, Nominated Members की है, फिर कुछ Nominated Non-Official Member है, Non-Official का मतलब क यह सरकार में किसी मुचे पद पर नहीं है, लेकिन समाज में इनकी अच्छी स्टैंडिंग है, कोई Senior Lawyer हो सकता है, ठीक है, जैसे की, ग्रोपाल कृष्ण गोखले, और फिर Congress के Moderate Leaders है, उनको यहां पर Appoint किया जा सकता है, लेकिन यह भी Governor General ही Appoint करेगा, लेकिन यह सरकारी Officials नहीं है, बस इतना सा फरक है, तो देखो, अब 28 और 5, यह कितने होगे, 33, अब आप समझ रहे हो कि यह वाले जो दोनों सदस्य हैं, यह और यह, यह Governor General के द्वारा नॉमिनेट किये गए हैं, तो यह पहले से ऐसे ही लोगों को चुना जाता था, जो हमेशा सरकार का favor करेंग यह sure है कि यह लोग कभी सरकार के against नहीं जाएंगे, मतलब यह वाले तो कभी भी नहीं जाएंगे, जो government officers हैं, क्योंकि mostly यह British ही थे, यह 5 जो हैं, यह फिर भी कभी कभार जा सकते थे, इसलिए पहले से ऐसे ही लोगों को चुना जाता था, जो सरकार की खिलाफत या सरकार का विरोध नहीं करेंगे, तो इस प्रकार से इस council में Britishers ने हमेशा ensure किया कि majority ऐसे लोगों की रहेगी, 33 out of 60 ऐसे सदस्य रहेंगे, जो हमेशा governor general या British सरकार के favor में vote डालेंगे, तो कभी भी यह council पूरी तरह से भारतिय लोगों से dominate नहीं हो सकती, अब इनके पास कहने को क्या ह हो गया कि देखो 27 तो हमने election वाले members डाल दिये, तो ये British हुकूमत क्या कहती थी उस समय कि 27 election वाले हैं, प्लस ये 5 देखो हमने appoint करती है भारतिय है, तो भारतिय लोगों की majority हो गई 60 में से, लेकिन वो ये नहीं बताते थे कि ये जो 5 हैं, ये हमेशा British की कटकुतली होंगे, तो इसलिए जो actual majority है, वो 28 प्लस 5, यानि कि इन 33 की है, जो कभी भी भारतिय लोगों के favor में नर्ने नहीं लेंगे, ठीक है, तो कहने को ये हमेशा इसका धिंडोरा पीटते फिरते थे कि देखो 27 और 5 हमने 32 की आपको majority देदी, इन्होंने इसको बहुत publicize किया था उस समय, 1909 में जब ये reform लाए गए थे, ठीक है, लेकिन आप अब समझ गए हैं कि अंदर की कहानी क्या है, कि ये nominated है, non-official है, यानि सरकार के सदस्या नहीं है, लेकिन है तो Britishers के favor के लोग, और final category elected members की है, जो भारतिय लोग चुनकर आएंगे यहांपर, election होगा इनका, और ये ऐसे 27 सेंटरल कांसिल में, और ये सेंटरल कांसिल कहां बैठती है, कैलकटा में, 1912 तक कैलकटा में बैठी थी, उसके बाद दिल्ली में दरबार, दिल्ली में shift होगया था capital, फिर वहाँ पर बैठने लग गई थी, लेकिन उसके पहले कैलकटा, तो अब ये जो 27 सदस्या है, सेंट उनको चुनकर भेजेंगे, यानि कि प्रोविंस के, राज्यों के स्तर के भारतिय सदस्या यहाँ पर भारतियों को आगे भेज रहे हैं, इसलिए इसको general electorate का जा रहा है, 6 सदस्या जमिंदारों द्वारा, 6 provinces के जमिंदार जो है, वो elect करेंगे, तो इनको एक तरह से class electorate दे दिया नहीं था तब, लेकिन जमिंदार्स तब भी अपने नुमाइन दे बेजते थे, तो 6 provinces के जमिंदार्स के पास यह power थी के वो, यह 6 members अपने बेज सकते हैं, so this was a class electorate, इसमें धर्म नहीं है, community नहीं है, class है, फिर 6 सदस्ये Muslims के द्वारा चुनकर भेजे जाएंगे, 6 अ हो गया, 27, तो यह तो बात थी, Central Council की, उसके अलावा, provincial, यानि कि राज्यस तरपर भी जो legislative councils थी, उनमें भी सदस्यों की संख्या बढ़ा दी गई थी, और कहां पर कितनी संख्या बढ़ाए गई गई, वो हमारे लिए important नहीं है, कभी कोई नहीं पूछेगा आप से, resolution भी पास कर सकते हैं, क्या आपको याद है कि 1892 वाले act में क्या power मिला था उनको, क्या budget पर discussion कर सकते हैं क्या, comment में बताना मुझे, तो अब यहाँ पर यह budget पर discussion कर सकते हैं, resolution पास कर सकते हैं, supplementary question पूछ सकते हैं, यानि कोई discussion हो रहा है, उसके उपर कोई और सवाल पूछा तो अगर governor general चाहें, तो वो budget के discussion को cancel भी कर सकता था, एक और important development, modelimento reforms में किया गया, कि पहली बार, governor general की जो executive council थी, यानि कि जो 8 member वाली executive council है, उसमें एक सदस्य भारती अपॉइंट किया गया, तो यह first time किया गया है, और यह सदस्य जो अपॉइंट किया गया थे, वो थे सत् time किसी ना किसी इस तरपर आते हैं, they are all either bureaucrats और local politicians from Congress, या फिर हो senior lawyer है, तो सत्येंद्र सिना जो है, यह एक lawyer थे, बहुत famous बेंगॉल के, इनको यहाँ पर appoint किया गया था, Congress से भी जुड़े वे थे, तो इनको यहाँ पर appoint किया गया, executive council में, आगे चलकर यह Montagu Chemsworth reforms भी पास करा आने में, इनका काफी बड़ा role रहा था, in fact, यह तो आगे, Britain चले गए थे, और Britain में जाकर, वहाँ पर House of Lords में भी इनको सदस्यदा दी गई, तो यह मतलब काफी बड़े politician बन गए थे, आगे जाकर, फिर Bombay और Madras की आप बात करें, तो यहाँ पर, जो member है, executive council के, उनकी संख of appointing Indians to these councils began, तो Bombay और Calcutta वाली local councils में भी भारतिय लोगों को appoint किया जाने लगा, दो भारतियों को पहली बार India council में appoint किया गया, जो लंडन में काम करती थी, जो 15 सदस्यों वाली India council थी, उसमें first time किनी दो भारतिय लोगों को भेजा गया, दोनों appointees थे, केसी गुपता और सेय या धुसेन बिलग्रामी, यह दोनों के दोनों civil servants थे, यह दोनों उस समय के ICS officers थे, तो अब आप देख रहे हो कि आम लोग, बिल्कुली आम तो नहीं है, है तो bureaucrat है, लेकिन फिर भी यह कोई राजा माराजा है, नवाबों के घर में पैदा हुए, बच्चे नहीं थे, यह नॉर्मल जमिंदार work के लोग थे, या middle class families के लोग थे, जो ICS में select हुए थे, और यही senior ICS officers को India council में आगे चलकर appoint किया जाता है, तो अब आप कुल मिला कर यह देख रहे हो कि चीज़ें थोड़ी थोड़ी democratize हो रही है, 1862 के समय किन को appoint किया जाता था, उस council में याद करो, क इस तरह के लोगों को नहीं, बलकि अब bureaucrats को in councils में appoint किया जा रहा है, तो यह दोनों नाम आपको याद रखने है, इंडिया council जो लंडन में काम करती थी, उसमें पहली बार दो भारतियों को शामिल किया गया, केसी गुपता और सायद हुसेन बिलग्रामी, अब हम बात करते है elections की, तो यह जित्ते भी elections की मैंने यहाँ पर बात करी है, elected members, जो 27 elected members थे, उनके चुनाव होते कैसे थे, उनके चुनाव में कौन voting कर सकता था, तो देखो उनके चुनाव होते थे indirect, direct यानि कि आम जंता vote कर सकती है, indirect का मतलब है कि already कोई बीच में लोग चुने हुए है, व उनके ही सदस्य प्रोविंशल लेजिसलेटिव काउंसल के सदस्यों को चुनते थे, और ये प्रोविंशल लेजिसलेटिव काउंसल, यानि कि बॉंबे, आगरा, क्यलकटा, मदरास, यहाँ की जो राज्यस्तर की काउंसल है, उन काउंसल, प्रोविंशल काउंसल के सदस्य ह सदस्यों को चुन रहे हैं तो direct election नहीं है लेकिन indirect elections है local bodies के अलावा कुछ vote होते थे chamber of commerce के, जमिनदारों के, universities के, traders community और separate electorate के कारण Muslims के भी राज़स्तर पर भी non official members, यानि कि जो सरकार के नहीं थे वो majority में थे on paper लेकिन क्योंकि कुछ members हमेशा nominate किये जाते थे, तो इसी लिए जो non elected वाले लोग थे, चलती उनीगी थी, उनकी majority ensure होती थी जो central वाला मामला था, वो ही उस एक तरह से province में भी follow होता था अब 1909 के act के drawbacks क्या है, criticism क्या है, और इसके अच्छी चीज़ें क्या थी, इसके positives क्या थे दोनों की चल्चा कर लेते हैं, सबसे पहली बात तो यह है कि इसने parliamentary system की नीव रख दी भारत में, so it laid a groundwork for a parliamentary system, इनका लक्ष नहीं था parliamentary system लाना, लेकिन फिर भी जाने अन जाने उसकी नीव रख दी जाती है, क्योंकि electoral प्रिंसीपल पर इन्होंने विश्वास किया, कि चुनाव हो रहे हैं, चुनाव के माध्यम से ताम हो रहा है सबसे बड़ा criticism यह था separate electorate इन्होंने दे दिया, और आगे चलकर सिख, Anglo-Indians सबने separate electorate मांगा, सबको दे भी दिया गया, और भारत के demand उठी नहीं है, ठीक है, home rule के बारे में हम अगले lecture में discuss करेंगे, लेकिन कोई भी long term political solution इन्हें यहाँ पर नहीं दिया गया, non official यानि कि भारतिये majority जो है, वो nullify कर दी गई, मैंने आपको बताया कैसे जो पूरा game था, मैंने आपको समझा दिया, 27 28 plus 5, 28 plus 5 वाला, यह वाला जो कानून है, इसने भारतिये लोगों के participation को बढ़ाया, legislative council में खास करके, provincial legislation के अंदर, provincial legislatures के अंदर, बहुत फरक पढ़ा, भारतिये लोगों के आने से, और ultimately, इससे फाइदा ही हुआ, भारतिये लोग जो है, वो चुनाओ के लिए, democracy के लिए तैयार होते हैं, लेकिन सबसे बड़ी problem separate electorate की थी, इसने communal problem को दिन कर लेते हैं, पिछले lecture में जब हमने moral mentor reforms की चल्चा करी थी, तो मैंने आपको यह बताया था कि reforms क्यों लाए गए गए थे, लेकिन वो जो points मैंने आपको भोले थे, वो slide पर लिखे वे नहीं थे, ये slide मुझसे गलती से वहाँ delete हो गई थी, तो इसलिए मैंने इस lecture में add कर दिये, ठीक है, तो ये divide and rule policy वाला point याद रखेगा, और moderates को उन्हें कुछ देना था, थोड़ा reforms दे देते हैं, ताकि ये लोग फिर से popular हो जाएं, और दुनिया moderates की तरफ फिर से मुड़ जाएं, तो ये वाले reasons थे, अब देखे, 1909 के बाद में राजनीती थोड़ी सी थंडी पढ़ गई थी, देश की धीमी पढ़ गई थी, क्योंकि जादा तर गरम दल के नेता extremist leader जेल में थे, लाल बाल पाल, इन में से एक तो रेटायर हो गए और दो जेल में थे, तो अभी राश्टर में आजादी का आंदोलन जो है, वो थोड़ा सा ठंडा पढ़ गया है, इसी महौल में दिल्ली दर्बार और्गनाईज होता है, तो हमने वैसे सारे दर्बार एक बार पहले ही पढ़ लिये थे, 1877 वाला जब दर्बार पढ़ा था, फिर से एक बार देख लो तो दिल्ली का जो दर्बार है वो लगता है 1911 में, 12 December इसकी डेट थी King George V, George पंचंग और Queen Mary इनकी जो वाइफ हैं, ये भारत आये थे भारत पर अंग्रेजी हुकूमत के 200 साल के टाइम पीरिड में एक मात्र राजा या रानी ब्रिटिश राजा या रानी, जो भारत आये थे अपनी खुद की कॉलोनी में विजिट करने आये थे वो थे King George V, He was the only sovereign, the only king or queen to have visited India तो King George जब भारत आते हैं भारत में कई जगों पर घूमते हैं, दिल्ली में इनके लिए एक बड़ा दर्बार लगाया जाता है और इसको दर्बार क्यों कहा गया, क्योंकि देश के जितने भी प्रिंसली स्टेट्स के राजा महराजा हैं जो सब सबसेडियरी अलाइंस साइन कर चुके थे लगबख सौ साल पहले वो आते हैं, राजा George V के सामने सर जुकाते हैं, उन्हें कुछ तौफा देते हैं सबने इन्हें हीरे जवाराद बड़े बड़े प्रेजेंट्स दिये और इट वोज लएक दर्बार तो जैसे मुगल बाच्शा का दर्बार लगा करता था या किसी समय में शायद चंद्रगुप्त मौरे का दर्बार लगता था, उस प्रकार के दर्बार को यहाँ पर लगाया गया, इसका नाम ही यही था दिल्ली दर्बार, ठीक है, a court was a royal court was held in honor of George V and Queen Mary तो यहाँ पर आप देख सकते हो, कोई ना कोई important राजाया महराजा हैं, जो आकर इनके सामने सर जुका रहे हैं, और यहाँ पर आप यह जो बच्चे देख रहे हो, यह राजा महराजाओं के बच्चे हैं, जो इनके assistant की तरह खड़े हैं, side में, so एक tradition होता है जो भी राजाया रानी होता है, वहाँ ब्रिटन में British Empire showing off, यह उनकी glory दिखा रहे थे, देखो हमने भारत को colonize कर लिया है, और देश के राजा महराजा, एक हजारो साल पुरानी सभ्धा के राजा महराजा आकर हमारे सामने सर जुका रहे हैं, तो यह उस प्रकार का event था, इसको भारत आये थे, तो जब वो Mumbai में, उस समय के Bombay में land करे थे, जिस जगे पर, वहाँ पर आज Gateway of India स्थापित किया गया है, तो Gateway of India announce कर दिया था कि बनेगा, लेकिन उस समय बनकर तयार नहीं हुआ था, बाद में धीरे-धीरे उसका construction हुआ, World War 1 आ गया था, फिर उसके बाद ultimately World War 1 के खत्म होने के बाद, उसका construction पूरा होता है, तो आज जहां Gateway of India है, वो क्यों बनाया गया था, क्योंकि George the 5th, वो वहाँ land करे थे, और वैसे भी historically, जो भी British जहाज आते थे, वो mostly bombay पर आते थे, तो इसलिए वहाँ पर Gateway of India बनाये गया था, अब इस दिल्ली दरबार में दो important announcement किये गए, Vice Roy Harding ने George the 5th के सानिध्य में, दो important announcement किये, पहला partition of Bengal हम निरस्त कर रहे हैं, लेकिन इसकी कहानी मैं आपको बता चुका हूँ, कि East और West Bengal को तो unite कर दिया, लेकिन बिहार और Odisha को अलग कर दिया गया था, ठीक है, तो new divisions based on language, तो Odia speaking regions को अलग कर दिया गया, और जो Hindi speaking areas थे, उनको बिहार में ले लिया गया, East और West Bengal को एक कर दिया, ठीक है, लेकिन Assam को भी जलग कर दिया, तो कई सारे divisions दूसरे बना दिये, लेकिन धर्म के आदार पर जो partition of Bengal किया था, जिसके कारण एक स्वदेशी आंदोलन उठ खड़ा हुआ था, उसको उन्होंने annual कर दिया, तो on paper लोगों का दिल जीतने की कोशिश करी गई, दूसरा important निर्ने था capital को Calcutta से दिल्ली shift करना, ये काम 1912 में हुआ, finally, तो announce हो गया था 1911 में, लेकिन actual shifting 1912 में होती है, और यही वाली जब shifting हो रही थी, तब फिर से एक procession निकाला जा रहा था, और इसी पर क्या हुआ था, वो bum फेका गया था, याद है ना, मैंने आपको अलकता से train के माध्यम से पहुंच जाते थे, शिमला, तो 1863 से ही शिमला एक summer capital बना हुआ था, और दिल्ली से भी ये tradition continue रहता है, तो हर गर्मियों में 3-4 महीने के लिए सरकार, जो peak गर्मी का मौसम है, उस समय शिमला shift हो जाती थी, अब अगला वाइसरोय आता है, Harding II, Lord Harding II, ये 1910 से 1916 तक वाइसरोय था, Harding थोड़ा सा experience बंदा था, level-headed था, तो पहले करजन की तरह इसने, मतलब ऐसे decision नहीं लिये, बड़े-बड़े जिससे देश के अंदर कुछ अंदोलन उठ खड़ा हो, so he was a bit level-headed, इसके कारेकाल में, दो-तिन important चीजें हुई थी, जिन में से एक important है, Hindu महासभा की स्थापना, तो 1915 में, Hindu महासभा नाम का एक संगठन बनता है, इसको बनाने वाले, जो key लोग थे, जो important लोग थे, उनमें मदन मोहन मालविय शामिल थे, तो मदन मोहन मालविय, पंडित मदन मोहन मालविय, Congress के भी निता थे, और साथ-साथ में, Hindu महासभा के भी बहुत समय तक निता रहे थे, इसके founding members में से एक थे, 1916 में ही, पंडित मदन मोहन मालवे के नित्रित्वे में बनाई गई बनारस हिंदू उनिवर्सिटी की स्थापना करी गई इसका फांडेशन स्टोन लॉर्ड हार्डिंग के द्वारा ही किया गया था उनको बुलाया गया था एस चीफ गेस्ट और मदन मोहन मालवे का यह सपना था कि एक बड़ी उनिवर्सिटी बने जहां पर अच्छी पढ़ाई हो तो इसलिए बनारस हिंदू उनिवर्सिटी बनाई जाती है डेवलप करी जाती है ब्हू आज भी एक बहुत इंपोर्टेंट उनिवर्सिटी है भारत की फिर आजाता है वर्ल्ड वार तो 1914 में फर्स्ट वर्ल्ड वार शुरू होता है पात सालों के लिए वर्ल्ड वार चला इसमें एक तरफ थे ब्रिटन, फ्रांस, रशिया, यूएसे, इटली और जापान और दूसरी तरफ थे जर्मनी, आस्ट्रिया, हंगरियन अंपायर और आटमन तर्की लड़ाई में कई सालों ब्रिटिश कॉलोनी भारत से 13,00,000 सैनिक यूरोप में, मिडल इस्ट में, एफ्रिका में लड़ने के लिए भेजे गए थे तो भारतिया सैनिकों को रिक्रूट किया गया था ब्रिटिश इंडियन आर्मी के तहत और इन सैनिकों को भेजा गया था यूरोप में लड़ने के First World War में अब जब First World War शुरू होता है तो उस समय British ने ये कहा कि हमें सैनिकों की जरूरत है तो सैनिकों की जरूरत है लेकिन सैनिक तो recruit करोगे तब आएंगे और recruitment कब होगा जब देश के लोग आपके साथ हो आज अगर देश में सरकार कहती है कि हमें सैनिकों की आवशक्ता है फॉज में भरती हो जाओ तो वही हमारा देश है हमारा राष्ट्र है हम सेना में भरती होने के लिए लाखों नौजवान उठ खड़े होंगे लेकिन उस समय तो हुकूमत ब्रिटिश की थी ना नेताओं को कहा कि आप कहो थोड़ा कि हमारे लिए रेक्रूट्मेंट हो और देश के नौजवान फॉज में भरती हों तो जो कॉंग्रेस के मॉडरेट नेता थे उन्होंने देश में अपना स्टांस ब्रिटिश सरकार के साथ रखा उन्होंने कहा कि हाँ बिल्कुल हम ब्रिटिश एम्पायर का हिस्सा हैं और हमारी नेतिक जिम्मेदारी है कि हम एम्पायर का हिस्सा है तो जब एम्पायर पर संकट आ पड़ा है तो हमें भी अपने नौजवानों को भेजना चाहिए लड़ाई लड़ने के लिए दूसरी और extremist जैसे की बाल गंगादर तिलक जो अभी जेल चे छूट कर आ चुके थे अभी अभी आये थे First World War जब चालू हुआ था इनको भी लगा कि हाँ हमें British Empire को सपोर्ट करना चाहिए इस लड़ाई में क्योंकि इनको लगता था कि अगर हम British Empire को सपोर्ट करेंगे तो British थोड़ा सा नरम हो जाएंगे हमारे प्रती और इस help की बजाए हमें क्या मिल जाएगा Self Government तो हमें सुराज मिल जाएगा तो तिलक और इनके साथ वाले जो extremist नेता हैं वो भी इस war effort को सपोर्ट कर रहे थे तो First World War के दौरान Moderates और Extremists दोनों Britishers को सपोर्ट कर रहे थे यह काफी important point है Prelims में कई बार पूछा जा चुका है तो इसको याद रखेगा Britishers के against इस समय कौन था सिर्फ एक ही बड़ा धड़ा था वो था Revolutionaries का तो जो Revolutionaries थे जिनके बारे में हमने पढ़ लिया था वो तो चला रहे थे पीछे जिन्दू-जर्मन को सपोर्ट कर रहे थे देश के लोगों को जाकर कह रहे थे कि आप जादा से जादा फौज में भरती हो और Empire पर खत्रा है तो हमें लड़ना चाहिए हमें अपने लोगों को लड़ाई लड़ने के लिए भीजना चाहिए लेकिन ये सभी नेता परदे के पीछे की असली सचाई देख नहीं पाए सचाई ये थी कि एक तरफ लड़ाई में थे UK, France जैसे देश जो खुद colonial powers थे और दूसरी तरफ ता Germany अपने आप में colonial power था और Ottoman Turkey भी एक तरफ से colonial power ही था क्योंकि इतना बड़ा समराज्य था वो Arabs वगेरा उनसे खुश नहीं थे तो वो भी उनसे आजादी चाहते थे तो practically सारे जो parties इस लड़ाई में लड़ रहे थे उन सब की colonies थी और सब एक दूसरे को बुरा बला कहते थे सब ने propaganda launch किया था ये कहते हुए जर्मनी कहता था कि देखो भारत में कितना बुरा बरताव है British rule का Britain क्या कहता था कि Namibia में देखो जर्मनी क्या कर रहा है सब एक दूसरे के खिलाब propaganda चलाया करते थे चाहे वो central powers हों या फिर allied powers हों और allied powers ने शुरू-शुरू में क्या कहा अपनी colony के लोगों को कि आप हमारा साथ दे दो South Africa, Australia, Ireland, भारत ये सभी British colonies थी इनको क्या कहा गया कि आप हमारा साथ दो लड़ाई में आपको हम कुछ स्वराज या थोड़ा self determination थोड़ी democracy दे देंगे तो इन्होंने बादा कुछ नहीं किया लेकिन सपने जरूर दिखा दिये और actually में जो सपने हैं वो सभी के चूर-चूर होने वाले थे क्योंके जब लड़ाई खत्म होती है उसके बाद जो Paris Peace Conference होती है वहाँ पर सबकी आखे खुली के actually में ये तो सिर्फ colonial powers ही लड़ रहे थे और Germany की colonies को इन्होंने आपस में बाट लिया किसी को कोई democracy नहीं मिली किसी को आजादी नहीं मिली सारी colonies आपस में बाट लिये गई आपस की दुनिया का एक चौथाई हिस्सा British Empire का पार्ट था और भारतिय सैनिकों का क्या 13,00,00 भारतिय सैनिकों ने इस युद्ध में हिस्सा लिया as part of the British Indian Army लेकिन इनके योगदान को कभी recognize नहीं किया गया in fact हमारी ना तो इतिहास की किताबें इसके बारे में बात करती है नहीं British किताबें इसके बारे में बात करती है लेकिन ये जो World War I और World War II की लड़ाई है इसमें लाखों भारतिय सैनिक शामिल हुए थे और हजारों इसमें शहीद भी हुए थे वीरगती को प्राप्त हुए थे तो भारत के सैनिक फ्रांस, बेल्जियम, इस्ट आफ्रिका, गैली पॉली जो की टर्की में है, मेसोपोटेमिया, पैलेस्टाइन, इजिप्ट इन सभी जगों पर लड़ाई लडने गए थे और कईयों को Victorian Cross जैसे highest military honors भी मिले थे तो ये देखो, 1915 का अकबार है First Indian to win Victoria Cross तो अब इस इतियास को थोड़ा भुला दिया गया है लेकिन हम इसे नहीं भूले हैं तो इस युद्ध में 50,000 भारतिये सैनिकों ने अपनी जान गवा दी British Empire के लिए लड़ते हुए और बदले में उन्हें क्या मिला ये एक memorial तो memorial जरूर बनवा गया था Britishers ने ये बात तो थी उनकी ऐसी बात नहीं है कि सब कुछ बुरा करके गए ये memorial क्या है India Gate कहां पर है दिल्ली में सभी लोग यहां जाते हैं लेकिन ये बना क्यों है किसी को पता नहीं है ये बनाया गया था as a war memorial First World War और Third Anglo-Afghan War में शहीद हुए British Indian Soldiers British Army में लडने वाले Indian Soldiers, Indian Senikों के लिए उनकी याद में ये war memorial, India Gate बनवाया गया था भारत सरकार ने आजादी के बाद क्या किया एक यहां पर अमर जवान जोती का समारक को और लगा दिया लेकिन अब जाकर finally एक national war memorial बना है जो इसी के पीछे की सतरफ है ठीक है इसी India Gate complex के जस्ट पीछे है तो आप लोग कभी जाएं तो वहाँ ज़रूर विजिट कीजेगा अब आजाते हैं हम Home Rule League movement पर Home Rule का मतलब क्या है तो देखो जैसे स्वदेशी क्या था उसके exact definition नहीं है वैसे ही Home Rule एक movement था जो Ireland से शुरूआ था Ireland जो है वो Britain का ही पडोसी है लेकिन वो United Kingdom का हिस्सा था तो वो United Kingdom of Great Britain and Ireland है तो इसी UK की एक colony था Ireland और यहाँ पर एक Home movement की शुरूआत हो चुकी थी 1880, 1870 के दशक में वो लोग यह कह रहे थे Irish लोग यह कह रहे थे कि हमें हमारा स्वराज देदो Home Rule यानि हमारा अपना खुद का शासन हो स्वायत शासन हो Foreign Policy वगेरा चलो आप लोग देख लो लेकिन इस जो Internal Rule है, Local Administration है Local Government है, वो सारा हमारे पास होना चाहिए अपना तो वहां से Home Rule Movement की शुरूआत होती है और उसी से Inspire होकर भारत में भी Home Rule League शुरू करी जाती है भारत में भी Home Rule की डिमांड आती है और इस डिमांड के पीछे सबसे बड़ी आवाज ही एक Irish महिला की थी और उन Irish महिला का नाम था Annie Besant तो जब हमने समाज सुधार वाले चाप्टर को पड़ा था उसमें वहने आपको Theosophical Society के बारे में बताया था तो Annie Besant एक Irish महिला थी जो काफी जवान उम्र में भारत आ गई थी और क्योंके वो Ireland से आती थी तो उन्होंने वहाँ पर Irish Home Rule Leagues को देखा था तो वहीं से उन्होंने एक आइडिया लेया कि क्यों ना हम यहां भारत में भी इसी प्रकार का मुव्मेंट शुरू करें तो इस Irish Home Rule Leagues मुव्मेंट से इंस्पायर होकर यहां पर भी सुराज को अलग नाम से मांगा जाता है Home Rule के नाम से कि हमें हमारे घर का राज दे दिया जाए तो this is a new trend of aggressive politics और 1907 के बाद से जो भारत की politics ठंडी पड़ी थी राष्ट्रिया अंदोलन काफी ठंडा पड़ गया था धीमा पड़ गया था उसमें अब फाइनली 1916 में जाकर एक क्रांती आती है इस Home Rule League मोव्मेंट के द्वारा अब लगबग इसी समय बाल गंगादर तिलग भी जेल से रहा होकर आ गए थे 1914 में लेकिन जेल में इनकी हालत बहुत खराब होगी थी जेल में थे और वहाँ पर इनकी तवित काफी खराब हो गई हेल्थ रीजन के कारेंट फाइनली इन्हें छोड़ दिया गया जेल से लेकिन इन्हें जेल से जब छोड़ा गया था तो इन्होंने ब्रिटिश गवर्मेंट को यह जरूर का था कि हाँ मैं अपना एक्स्ट्री इन्होंने जरूर क्या दी लेकिन इन्होंने यह भी कहा था कि we want a reform in the administration हम सरकार को उखाड नहीं फेकना चाहते लेकिन हमें क्या चाहिए होम रूल तो दो होम रूल लीक बनती है ठीक है एक अनी बीसेंट के नितरतों में और एक बाल गंगादर तिलक के नितरतों में होम र foreign matters को देख लेना आप army देख लेना लेकिन कम से कम जो internal government है वो सारी हमें भारती लोगों को मिल जानी चाहिए तो हम रहेंगे तो British Empire का हिस्सा ऐसी इनकी demand थी लेकिन शासन हमें हमारा दे दो दूसरी demand linguistic based states तो राज्यों का गठन किया जाए ऐसे नहीं कि मदरास presidency, Bombay presidency आप properly भाषा के आदार पर राज्यों का गठन करो और देश में पढ़ाई जो है वो देश की भाषाओं में होनी चाहिए, vernacular language, regional भाषाओं में अगर तमिल नाडू वाला area है तो मदरास presidency है तो वहाँ पर तमिल भाषा में पढ़ाई हो, अगर उत्तर भारत है तो हिंदी में पढ अगर गुजरात के स्कूल है तो गुजराती में पढ़ाई हो तो ये तीन इनकी major demands थी ठीक है और home rule जो है ये इन्होंने इसले भी मांगा था क्योंके जो white colonies थी white colony का मतलब जहाँ पर major आबादी white Caucasian लोगों की है जैसे कि Australia, South Africa मतलब वहाँ पर major आबादी नहीं थी white की लेक जालो तो काफी हद तक इनको आजादी दे दी गई थी, Australia को तो practically आजादी मिली गई थी, नाम का बस वो British Empire में था, बागी वो हर काम अपना internal government वहाँ का कर लेती थी, तो home rule league वालों को लगा कि जब Australia को दिया जा सकता है, Canada को दिया जा सकता है, तो भारत को स्वायत तशासन क ये campaign launch किया था, और finally, officially, home rule league की स्थापना, यानी संगटरन की स्थापना होती है, April 1916 में, बाल गंगादर तिलक ने पूना में स्थापना करी, और सितंबर 1916 में, Annie Besant ने मदरास में, क्योंकि मदरास में क्या था, Theosophical Society का headquarter था, तो Annie Besant ने मदरास में अपनी home rule league बनाई, औ और दोनों का area भी काफियत तक अलग था, ठीक है, Annie Besant के साथ जो prominent लोग थे, वो उनके Theosophical Society के members थे, तो George Arun Dale का नाम बार बार आता है, George Arun Dale organizing secretary थे, and he was the main force, क्योंकि मैं आपको बता है, Annie Besant की age काफी हो चुकी थी, तो वो इतना actively travel level नहीं कर सकती थी, George Arun Dale काफी काम करते थ था, basically central and peninsular India, Annie Besant का जो movement है, वो बिलकुल दक्षणी भारत, यानि की मदरास presidency और जो बंगाल वाला area है, वहाँ पर उनका, उनकी home rule league जादा popular थी, ठीक है, तो दोनों अलग-अलग areas को cover कर रहे थे, UP में भी Annie Besant वाली जो home rule league है, वो काफी active थी, इसी समय, इनके अकवार आगे बढ़ाने के लिए इन्होंने अकवारों का circulation काफी बढ़ा दिया, तो बाल गंगादर तिलक के दो अकवार थे, मराथा और केसरी, आपका ये home work के पता करना कि कौन सा अकवार हिंदी में आता था, I'm sorry, कौन सा अकवार मराथी में आता था और कौन सा अंग्रेजी में आता था, ठीक है, Annie Besant की जो home rule league थी, उनके भी दो अकवार थे, new India और common wheel, common wealth नहीं है, ये common wheel है, ठीक है, तो शब्द यहीं से आया है, common wealth वाला root word वही है, लेकिन common wheel, तो ये demand क्या आ रही है, कि हम भी common wealth का हिस्सा बन जाते हैं, तो Annie Besant की जो home rule league है, उसकी 200 branches थी, और इनका ज अलग वाली जो league थी, उनके proper division थे, proper branches बनी वी थी, 6 अलग-अलग zones में उन्होंने branches बनाई थी, defined area था, defined activity थी, पर काम दोनों एक ही करते थे, ठीक है, Annie Besant वाला थोड़ा सा व्यापक था संगटन, और उसमें ये छूट दे रखी थी, कि आप 2-4 लोग मिलकर भी, या कुछ मिलकर भी एक home rule league moment चला सकते हैं, ठीक है, तो ये वैसे कभी पूछा जाता नहीं है, अभी तक तो पर फिर भी point add कर दिया है, याद रख लेना, तो इनकी home rule league की जो executive council है, उसमें 7 member होते थे, और यहाँ पर भी चुनाव होते थे, 3 साल के लिए, और 34 founding branches थी, ठीक है, Annie Besant वाल होता था, अब Congress और home rule league moment का क्या लिना देना है, देखो दोनों अलग थे, ये बात अपने दिमाद में बिठा लेना, home rule league moment Annie Besant ने स्टार्ट किया था, तब उनका Congress से कोई लिना देना नहीं था, हाला कि बात में वो Congress में भी गई, वहाँ पर भी President बनती है, सब कुछ होता है, लेकिन home rule league movement Congress के द्वारा नहीं चलाया गया था, तो बस ये स्वदेशिय अंदोलन वाली कहानी यहां पर repeat हो रही है, Congress दो कदम पीछे है देश से, तो moderate congressmen जो हैं, जो Congress की गतिविदियों से संतुष्ट नहीं थे, उनको लग रहा था कि 6-7 साल से कुछ नहीं हो रहा है Congress में वो सब जाकर home rule league के अंदर शामिल हो जाते हैं, और गोपाल कृष्ण गोखले जो पुराने moderate leader थे, जो अब काफी aged हो चुके हैं, काफी बुड़े हो चुके हैं, लेकिन फिर भी active नेता हैं, उनकी servants of India society थी, उन्होंने अपने सदिश्यों को ये कहा कि देखो आप officially home rule league movement में शामिल मत हो, लेकिन हाँ, आप उनकी गतिविदियों को support कर सकते हो, तो they were encouraged to add their weight to the demands of home rule by undertaking tour and publishing pamphlet, यानि कि basically आप support करो, इनके लिए काम करो, बट इसमें शामिल मत हो, अब आप ना अलग रखो, क्योंके याद है, servants of India society के सदस्यों को कोई भी political अंदोलन में part लेने का, part ले December 1916 में Congress का session ते होता है लखनाओं में, तो लखनाओं का जो session था Congress का, वो काफी सरगर्मियों वाला था, क्योंके अब finally देश में फिर से एक अंदोलन चल रहा था, home rule लीग चल रही थी, अपरेल 1916 से लेकर कई महीनों तक देश में फिर से एक क्रांती से आगी थी किया रहे सौधेशी मुव्मेंट के 10 साल बाद, तो इस तरह से लीग काफी popular हो गई थी और Congress को लग रहा था कि लोग लीग की तरफ जादा जा रहे हैं और हमारी तरफ नहीं आ रहे हैं, लेकिन जातर निता मैं आपको बता रहा हूं कि common ही थे, जो Congress से संतुश नहीं थे, वो सारे Congressmen Home Rule League के लिए काम करना शुरू कर चुके थे, ठीक है, और Home Rule League की खास बात और ये भी थी, कि क्योंके उनका ध्यान वरनाकुलर लैंग्वेज पे था, तो वो आम लोगों से बात भी हिंदी में करते थे, वो Congress के पुराने वकील नेताओं की तरह नहीं थे, कि अंग्रेजी में ग्यान दिये जा रहे हैं, किसी को कुछ समझ में ही नहीं आ रहा है, यहाँ पर हिंदी में, मराथी में, गुजराती में, तमिल में, ऐसी भाषाओं में लोगों को समझाया जा रहा था कि भाई साब, Home Rule क्या है और हम क्या चाहते हैं, तो ये दोनों League आपस में cooperate किया करती थ साथ ही साथ Congress से भी थोड़ा बहुत cooperate कर लेते थे, mainly तो 1916 के बाद ही किया था, Muslim League से भी cooperate कर लेते थे, क्यूंकि ultimately नेता कई जगे common भी होते थे, common लोग ही इन सब संगटरों में शामिल होते थे, मलब मैं आपको एक example दे रहा हूँ, it was very common for someone like Mohamed Ali Jinnah to be a part of Congress, to be a part of Muslim League and someone like Pandit Madan Mohan Malviya, जो Congress के भी सदस्य थे, Hindu Mahasabha के भी सदस्य थे, Home Rule League Movement के भी सदस्य थे, तो इस तरह के नेता कई सारे थे जो multiple organizations में शामिल थे, ठीक है, क्योंकि लक्षे तो सबका एक ही है ना, कि देश को आजादी दिलवानी है, या फिर स्वायत त शासन लाना है, अभी आजादी की बात नहीं, अभी स्वायत शासन, Home Rule, स्वराज, तो Home Rule Movement जो है, इससे देश में एक नहीं जाना जाती है, राश्ट्रिय आंदोलन में एक नहीं जाना जाती है, और स्वदेशी आंदोलन के 10 साल बात, finally कोई बड़ा आंदोलन होता है, जिस उसके बिलकुल विपरीत, इनका काम पूरे साल चलता था, तो ये दिन रात Home Rule League वाले काम करते रहते थे, तो December 1916 में लखनव में सेशन होने वाला था, काफी सरगर्मिया थी, कि अरे अब तो finally देश में एक आंदोलन चल रहा है, तो यहाँ पर क्या हुआ कि Home Rule League वालों के प Special Train Organize कर वाई थी, जिसका नाम था Congress Special या Home Rule Special जो Delegates को पश्चमी भारत यानि की महराश्टर गुजरात से लखनव लेकर जाएगी, और इसके बाद हर Congress Session के लिए एक Trend चल गया कि Special Train चलाई जाती थी, तो उसको Congress Special कहा जाता था, जो December में अधिवेशन होता था, उसमें शामि करो, क्योंकि Delegate बनोगे, तो Congress की जो Final Voting अगरा होती है, जो Final Resolution पास होते हैं, उसमें आपका Say रहेगा, उसमें आपकी पहुंच रहेगी, तो आइडिया ये था कि Congress को Home Rule League मूवमेंट वाले लोगों से भर दो, flood कर दो, कि Congress basically Home Rule League बन जाए, ये इनका लक्षे था, और यही ह साइन हुआ था, Congress और Muslim League के बीच में, तो पहले की चर्चा कर लेते हैं, तो देखो, Moderate और Extremist ने था, जो सूरत में 1907 में अलग हो चुके थे, इन्होंने अब तैय किया कि वक्त आ गया है, गिले शिक्वे मिटा कर एक हो जाएं, बाल गंगा दर, तिलग भी थोड़े से, अ जो सूरत स्प्लिट हुआ था, उसको reverse करते हुए, लखनाओ में, Moderate और Extremist एक हो जाते हैं, तो INC के दोनों Factions यूनाइट हो जाते हैं, नरमदल, गरमदल एक हो गए हैं, और दोनों की वैसे चली नहीं, क्योंकि 2-3 साल बाग गांधी जी आ गए हो, और नरमदल, गरमदल स session होता है, December के अंत की बात हो रही है, लखनाओ शेहर की, और ये वाला जो Congress session था, उसकी अध्यक्षता किसने करी थी, अंबिका चरण मजुमदार, AC मजुमदार, इसके President है, इस session के, directly पूछ लेते हैं, exam में, star mark कर लेना, ठीक है, कि लखनाओ पैक्ट जब हुआ था, तब separate electorate दिया गया था, तो वो Congress ने उस वक्त accept नहीं किया था, उन्होंने कहा था कि गलत है, इससे communalism बढ़ेगा, लेकिन अब 1916 में जाकर finally Congress इस separate electorate के लिए okay कर देती है, कि ठीक है, चलो आपको मिल गया तो okay है, अब हम इसके लिए विरोध नहीं करेंगे, लेकिन अब Congress और Muslim League दोनों का agenda एक होगा, दोनोंने आपस में mainly ये तै किया, कि हमारा agenda एक ही होगा, कि हमें चाहिए home rule, हमें चाहिए स्वायत शासन, स्वायत तता, हमें चाहिए स्वदेशी, यानि कि British कुछ हद तक rule या शासन करनी का अधिकार हमें दे दे, ये हम दोनों का agenda रहेगा, ऐसा दो पार्टियों ने तै किया, और एक और अगला important decision था कि हिंदू-Muslim unity देश में बनी रहे, इस separate electorate के कारण हिंदू-Muslimानों के बीच में खाई बढ़नी नहीं चाहिए, जो कि actually में हुआ नहीं, लेकिन फिर भी इन्होंने official agenda अपना ये बना लिया था, Muslims जो हैं, वो काफी नरा लेकिन अब Congress से उन्होंने अपनी नाराजगी खतम कर ली, क्योंकि Congress ने भी तो separate electorate accept कर लिये, दूसरा ही था कि अलिगर्ड युनिवरसिटी को एक umbrella university का दरजा नहीं दिया गया था, उस वक तक बाद में दे दिया गया था, कुछ साल बाद, लेकिन वो एक नाराजगी थी, और तीसरा, लगबग तैय हो चुका था कि Ottoman हार जाएंगे, और Ottomans के हारने के बाद, खलीफा के पद के साथ क्या होगा, इसको लेकर चर्चा अभी से शुरू हो गई थी, तो Ottoman Empire का disintegration होना almost तैय था, और बहाँ पर क्या होगा, Republic बनेगा, नहीं बनेगा, हाला कि वो सब कहा पाशा वाली जो leadership है, वो सब तो 1920 के बाद होगा, लेकिन अभी से यह चर्चा यहां पर जरूर शुरू हो गई थी, ठीक है, तो जो टर्की के World War I के बाद के repercussions है, वो हम आगे और पढ़ेंगे, कहां पर, जब हम खिलाफत movement पढ़ेंगे, उस समय, अब जब हम Home Rule के बारे मे बिका जी कामा ने, तो मैडम बिका जी कामा जो है, यह लंडन में, पैरिस में, यूरोप में रहकर, भारत के आजादी के लिए लड़ाई लड़ रही थी, वहाँ पर awareness पहला रही थी, दुनिया में, यूरोप में, कि देखो भारत के लोगों के साथ क्या हो रहा है, और वह उन्होंने वहाँ पर Indian Home Rule League of America स्टार्ट करी, इनका ये लक्षित था कि अमेरिका में, जो कि आजादी का एक चमकता हुआ सितारा था दुनिया में, वहाँ के लोगों को ये बताया जाए कि भारत में आजादी नहीं है, भारत में भी तो डेमोकरिसी लाओ, आप अपने partner UK प इसका है, कौन से नेता का होगा, तो comment में अभी बता दो, नहीं तो आगे तो पता चली जाएगा, तो ये publication याद रखना, Young India इनका publication था, अमेरिका में, ठीक है, Indian Home Rule League of America का publication है, अब एक important question, हर आंदोलन में आपसे पूछा जाएगा, UPSC Prelims में, कि इस आंदोलन में किसने हिस नहीं लिया था, तो सबसे पहले हैं, Anglo-Indians, अगर Home Rule मिल जाता, तो भारतिय लोगों के हाथ में शासना जाएगा, तो Anglo-Indians का थोड़ा सा नुकसान था, तो इन्होंने इसमें हिस्सा नहीं लिया, जादातर Muslim, Common Muslims जो थे, उन्होंने इसमें हिस्सा नहीं लिया, हाला कि मुहम इसमें शामिल नहीं हुए, क्योंकि एक image बन चुकी थी कि Congress या उससे जुड़े वे जितने भी निता हैं, वो सभी elite Brahman work के हैं, और अगर Home Rule आ गया, तो यही Brahman work जो है, यह शासन करेगा, और हमारा तो शोशन होगा, तो इसलिए यह इसमें शामिल नहीं थे, और ultimately इसी नाइकर, इनके बारे में हम आगे चलकर पढ़ेंगे, इवी परियार के बारे में हम पढ़ेंगे, ठीक है, इवी रावन स्वामी नाइकर के बारे में, तो उस समय इनको डिसकस करेंगे, बट मैं आपको एक background दे रहा हूं, कि इसी समय, लगभग यही टाइम था, जस्टिस severe repression दिखाया गया, खास करके मदरास के एरिया में जहां पर movement काफी popular था, students को, खास करके college के students को साफ मना कर दिया गया, ban कर दिया गया, कि आप किसी political meeting में हिस्सा नहीं लोगे, वरना आपको college से निकाल देंगे, बाल गंगादर तिलक को restrict करने की कोशिश करी गई, तो पंज अपने सर की उपादी जो थी, SIR वाला सर, he was called Sir G. Subramanian Iyer, वो तक उन्होंने renounce कर दिया, वो उपादी वापिस दे दी, क्योंकि इन्होंने कहा कि ये गलत arrest हुए है, तो ये Annie Besant और इनके जो associate है, ये भी काफी popular हो गए थे, क्योंकि इन्होंने home rule league movement चलाया था, तो इनको भ लोगों को शान्त करने के लिए कुछ भी नहीं दिया थो, तो 1917 अगस्त के महिने में, Secretary of State Montague, Edwin Montague, इनका नाम था, ये कौन थे, लंडन में बैटने वाले British cabinet के भारतिय मामलों के मंतरी, इन्होंने एक declaration जारी किया, publicly, और ये कहा कि भारतिय लोगों को हम self government देने की रहा पर aggressor कर देंगे, इसके word बहुत carefully choose किये थे, इन्होंने, ये नहीं कहा था कि self government दे देंगे, ये नहीं कहा कि स्वरास दे देंगे, लेकिन क्या कहा, कि there will be a gradual development of self governing institutions in India, यानि कि भारत में स्वायत शासन वाले institutions धीरे धीरे develop किये जाएंगे, अब इसका क्या मतलब है, स्वायत श इसको बिल्कुल साफ शब्दों में नहीं कहा, ये कहा कि इस और aggressor कर देंगे, हम धीरे धीरे इस रास्ते पर भारत को ले जाएंगे, लेकिन ये declaration ही काफी था, तो लोग थोड़े शान्त हो गए, तो home rule लीग वाले जो जितने भी नेता हैं, उन्होंने मान लिया कि हाँ ठ जिनको हम अगले lecture में पढ़ेंगे अभी, तो उसमें home rule नहीं दिया गया, थोड़ा सा self-governing institutions की रहा दिखा दी गई, self-governing institution आये भी, काफियत तक चुनाव जैसी विवस्ता भी ला दी गई, लेकिन पूरी तरह से स्वायत्तता नहीं दी गई, ठीक है, तो Montague के इस declaration से home rule movement समापत हो जाता है, क्योंकि नेताओं को लगा home rule मिल जाएगा, हलाकि home rule मिला नहीं, तो इसलिए हम इसको successful आंदोलन नहीं कह सकते, लेकिन फिर भी इसके कई सारे achievements थे, सबसे बड़ा achievement home rule league movement का यही था, कि इसने Congress में एक नई जान फूब दी, Congress जो almost एक खत्म हो चुगा organization था, 7-8 साल से बिलकुल ठंडा पड़ा था, उसमें एक नहीं जान आ जाती है, and it becomes an effective instrument of Indian nationalism, और आने वाले कुछ सालों में मात्मा गांदी आ जाते हैं, तो मात्मा गांदी ने भी उसके अंदर एक और नहीं चेतना ला दी, और एक दूसरा important achievement था कि Congress के moderate और extremist धड़े जो ह था, company का शासन था, 1858 में क्या पास हुआ था, Government of India Act 1858, और उसके बाद शासन किसका आ गया, British Rani का, महरानी Victoria का, तो इसलिए इसको हम कहते है crown rule, तो 1858 onwards भारत में क्या शुरू होता है, अंग्रेजों का crown rule, तो इस crown rule के अंदर भी आम किसान की समस्याएं solve नहीं हुई थी, कि जमीन जिस पर खेती कर रहे थे, उसका उन्हें किराया देना पड़ता था, जो काफी जादा था, illegal उन पर tax या levies लगाये जाते थे, arbitrary eviction, कभी भी उन्हें जमिनदार द्वारा उनकी जमीनों से निकाल दिया जाता था, चाहे वो जमिनदार हिंदुस्तानी हो, या फिर अं अंतर भारत में, तो ये बेगार वाला काम इनसे करवाया जाता था, यानि कि बिना पैसा दिये काम, heavy land revenue in रहयतवारी एरिया, रहयतवारी वाले सभी एरिया में land revenue काफी जादा था, अब आपके लिए question है, रहयतवारी कौन से provinces में लागू किया गया था, हमने एक अलग lecture मे सारे land revenue acts के बारे में पढ़ा था, reforms के बारे में पढ़ा था, जो अंग्रेज लेकर आये थे, तो मैं आपको रहयतवारी के specific areas बताये थे, वो आप comment में मुझे इस वक्त बताएंगे, जिसको याद है, जिसको नहीं याद है, वो जाकर revision करें, तो किसान उपर क्या समस्य आए देना जरूरी है, ऐसे में वो money lender से उधार लेते थे, पैसे, सूध पर पैसे लेते थे, high interest rate होती थे उसकी, और उसके लिए उन्हें कई बार अपनी जमीने गिरवी रखनी पड़ेती थी, mortgage का मतलब होता है, गिरवी रखना, तो अपनी जमीन या फिर अपना पशु धन, cattle क गिरवी रखकर, वो पैसे लेते थे, money lender से, और किसको देते थे, जमिनदार को, और इससे क्या है कि वो एक cycle में फस जाते थे, जिसमें money lender और जमिनदार के बीच में ये किसान, गरीब किसान फस जाता था, और कई बार इतना कर्ज हो जाता था, कि किसान अपने जीवन में त आते थे, और बहुत जादा पैसा, interest पर उनसे वसूला जाता था, और इस प्रकार के loan contract होते थे, जिसमें जमीन कुछ ही सालों में किसान के हाथ में रहा रहकर, money lender के हाथ में आ जाएगी, तो ये जो money lenders हैं, ये loan contract इस प्रकार से बनाते थे, कि अनपढ़ किसान उसको समझन पाए, किसान अक्सर अनपढ़ ही होता था, school में जाकर उसने अक्सर ग्यान नहीं लिया था, जबकि contract में इस प्रकार से साफ लिखा होता था, legally, कि अगर ये दो साल, चार साल में अगर आप पैसा नहीं चुका पाए, तो ये जमीन आपकी नहीं रहेगी, money lender की हो जाएगी, तो इस तरह से कई जमीने इनके हाथ से चीन ली गई, लेकिन कई बार ये जमीन इनसे चीन कर उन्हें वहाँ से निकाला नहीं जाता था, उसी जमीन के मालिक को, यानि किसान को अब वहाँ पर किरायदार के रूप में काम करवाया जाता था, तो tenant at will बन गया, तो अब तुम काम कर रहे हो, किसान हो, लेकिन काम किस की जमीन पर कर रहे हो, मनी लेंडर की, जिसने तुम्हें पैसा दिया था किसी समय उधार पर, और अब उसी की जमीन है, और उसी की जमीन पर तुम काम कर रहे हो, और किसान के पास अब वो जमीन नहीं रही है, उसको कभी भी वहाँ स निकाला जा सकता है उसके उपर वो eviction की तलवार हमेशा लटक रही है जब भी चाहे वो money lender उसे वहाँ से निकाल सकता है तो इनी सब कारणों से 1857 के बाद कई जगे किसान उठ खड़े होते हैं इस व्योस्था के खिलाफ लेकिन इस लड़ाई की खास बात यह है 1857 के बाद कि यह लड़ाई जो है इस बार अंग्रेजी हुकूमत के खिलाफ नहीं थी यह immediate enemies of the peasants के खिलाफ थी यानि कि जो उनकी मुश्किलों के लिए directly जिम्मेदार हैं local level पर जैसे की foreign planters कई सारे अंग्रेज जो है वो खेती बाड़ी के लिए जमीने खरीद कर plantation का का काम करवाने वर्ग को या उस समाज के हिस्से के खिलाफ या अंदोलन देखा गया था 1857 के पहले एक और खास बात यह थी किसान अंदोलन का नित्रत्व जमिनदार करा करते थे लेकिन अब ऐसा नहीं है जमिनदार इस अंदोलन का नित्रत्व नहीं कर रहे हैं खुद किसान अपने economic issues के कारण ये अंदोलन होंगे इनके जो struggle थे वो specific थे यानि कि कोई local reason है particular जैसे कि सूध पर पैसा बहुत जादा लिया जा रहा है तो उसके खिलाफ अंदोलन हुआ है या फिर इंडिगों की खेती जबरदस्ती करवा ही जा रही है तो उसके लिए अंदोलन हो रहा है तो limited objective ह objective उसका target ही बहुत limited है कि हमें जबरदस्ती खेती नहीं करनी या फिर सूध खोनों का पैसा जो सूध पर पैसा लिया है वो माफ किया जाए इस प्रकार के limited objective होते थे particular grievance का redressal अगर हो गया तो फिर वो अंदोलन खत्म हो जाता था तो किसी भी प्रकार से विदेशी हुकूम इस तीस साल नहीं चल रहा है limited दो या तीन साल के लिए ये struggles चल रहे है एक और development यह हुआ कि 1857 के बाद कई किसान court में जाते हैं अपने कानूनियन हग के लिए तो जमीन के लिए वो court में गए और कई जगे court में जीत भी गए और कई जगे out of court settlement में भी उन्हें जमीने मिल तो सबसे पहला revolt जो है वो indigo से संबंदित है 1858 और 60 के बीच में एक indigo revolt होता है तो indigo क्या चीज है देको indigo एक natural dye है एक organic compound होता है जो एक distinct blue color देता है तो processed indigo कुछ इस प्रकार का नजर आता है और ये indigo के processing के सारे system है जो आपको यह नजर आ रहे हैं तो जो plantations हैं वहाँ से ये dye process करी जाती थी factories में इस प्रकार से इसकी factories होती थी तो ये नील की खेती पहले एक पौधा होता है जिसका नाम है indigo fera उससे नील की खेती होती है indigo fera tintoria और उसकी जो पतियां है उनसे ये color निकलता है तो ये color जो है इसको बनाने के लिए इन पतियों को यहाँ पर इस प्र जा जाता था Europe वहाँ पर इसकी सबसे आदा डिमांड थी Europe और USA में क्योंके jeans वाला जो कपड़ा है वो blue color जो है इसी से आता था तो denim जो है modern jeans उसका आविश्कार होता है 1870 के आसपास उसके पहले भी blue color की pants काफी common थी लेकिन ये jeans material जो आज आप पहनते हो ये 1870 या 71 में develop हु तो इंडीगो फेरा ये नाम याद रखना आप पौदेगा इंडीगो फेरा से ये natural dye निकलती है तो इस dye को बनाने के लिए किसानों का खून पसीना एक हो गया तो ये नीली डाई जो है किसानों के लाल लहू से रंगी हुई थी जवाल लाल नहरू की एक बहुती मोटी और to carry on trade in Indigo. They made very hard terms with their tenants about the cultivation of the Indigo plant. The tenants were compelled to grow the Indigo in certain part of their holdings and then had to sell this at a fixed rate to the English landlords or planters. This system was called the plantation system. तो 19-वी सदी की बीच में 1850 के आसपास एक system developed होता है जिसको plantation system कहा जाता है. तो plantation system का ये मतलब है कि कई अंग्रेज जिनोंने यहाँ पर जमीने खरीद लीती वो अब बन चुके हैं landlords और वो क्या कर रहे हैं कि किसानों से यानि कि tenant से जबरदस्ती Indigo पौदी की खेती करवा रहे हैं. चाहे Indigo पौदा उन्हें नहीं हुगाना तो भी उनसे हुगाया जा रहा है और ये कंपल सरी है. क्योंकि देखो किसान तो चाहेगा कि चावल या गेहू जैसी फसल हुगा हूँ जो मैं खुद खा सकूँ. अपने घर में अपने घर के बच्चों का पेट भर सकू लेकिन Indigo तो कोई खा नहीं सकता, Indigo तो एक कमर्शल क्रॉप है उसको तो आपको बेचना पड़ेगा और जो भी रेट मार्केट में उसका मिलेगा वो आपको देना पड़ेगा. है ना चावल गेहू इनको तो आप लोकली भी बेच सकते हो लेकिन Indigo की खरीद है वो सिर्फ अंग्रेज एजेंटी करते थे जो कमपनियों के लिए काम करते थे. तो ये Indigo की खेती जो है किसानों के लिए फायदेगा सौधा नहीं थी लेकिन ये जो प्लांटेशन वाले लाइनलोड्स थे, जो अंग्रेज थे इनके लिए बहुत ही फायदेगा सौधा था क्योंकि इ जिस्से की किसानों के लिए इंडी को प्लांट करना कमपलसरी हो गया था, तो किसान इन प्लांटेशन ओनर्स की बात माने, इसके लिए कुछ कानून भी पास कर दिये गये थे, और अगर एक बात कोई नहीं मानता था, तो उस किसान को पनिश किया जाता था, इस प्रकार से किसान एक तरह से बिलकुल गुलाम बन गए थे, they became the slaves of the planters, तो जैसा medieval Europe में होता था, सर्फडम होता था, कि वहाँ पर किसान गुलाम था, landlord का, जमिंदार तो नहीं, वहाँ landlord होता था, तो इसी प्रकार से, वो medieval वाला system फिर से यहाँ पर modern India में देखने को मिल ग खेती काफी बड़े स्तर पर होने लगी थी, जब अंतराष्ट्य मार्केट्स में Indigo के price गिर जाते थे, तो भी किसान को Indigo ही उगाना पड़ता था, क्यूंकि जो Indigo के agents थे, जिनको British चरकार का support हसल था, उनका बकायता आतंक होता था किसानों के उपर, कि आपको Indigo ही उगान नहीं होती है, तो Indigo के किसानों की हालत इतनी खराब हो जाती थी, कि लाखों की संख्या में लोगों की मृत्य होती थी, बंगाल में किसानों की आर्थिक हालत इतनी अच्छी नहीं रही, इसी महल में Indigo revolt होता है, तो 1857 की करांती के दो साल बाद ही Indigo खेती करने वाले किसान अंग्रेजी हुकूमत के खिलाफ उठ खड़े होते हैं 1859 में और ये मेंली नदिया डिस्टिक्ट में शुरू हुआ था और बंगाल के कई जिलों में ये फैल गया था 24 परगना, जसोर, खुलना, डाका, पना, राजशाही, मालदा इन सभी डिस्टिक्ट में ये बगावत होती है इसके जो में लीडर थे, वो थे दिगंबर विश्वास और बिश्नु विश्वास नादिया डिस्टिक्ट से बिलॉंग करते थे तो ये दोनों इस इंडिगो रिवोल्ट के में लीडर्स हैं तो इस revolt के दोरान बगावत कर दी indigo के किसानों ने और कहा कि हम indigo नहीं हुगाएंगे और चाये आप हमारे साथ कुछ भी कर दो physically आप हमारे साथ मार पीट कर दो तो भी हम indigo की खेती नहीं करने वाले और literally उनके साथ physically मार पीट करी गई physically उन्हें मजबूर किया गया इंडी को होगा और नहीं तो तुम्हें यहां से निकाल के fake देंगे और कई सारे जमिंदार या जो अंग्रेजी plantation landlords थे वो लठैत रखते थे या लठ्याल रखते थे यह ऐसे लोग हैं जो लठ लेकर किसानों को मारने के लिए आते थे दे वे लाइक muscle men प्राइवेट मिलेशिया था इनका अपना इनका इस्तमाल करते हुए या फिर पुलिस का इस्तमाल करते हुए भी किसानों को मजबूर किया गया लेकिन किसान इस बात के लिए नहीं माने और बदले में जो किसान थे उन्होंने अपनी खुद की एक force बनाई ताकि वो planters या plantation owners पर हमला कर सके हैं या फिर उनसे अपना बचाव कर सके हैं mainly बचाव के लिए ही था हमला वगेरा तो इतना हुआ नहीं था ठीक है तो इसमें बहुत जादा हिंसा नहीं होती है लेकिन हाँ या अंदोलन काफी व्यापक था तो अब यह जो planters हैं इन्होंने क्या करा कि किसानों को निगालना शुरू क्या eviction कर दिया rent बढ़ा दिया कि तो मैं दूसरी खेती कर नी है तो जादा किराया तो लेकिन जो किसान है रहियत है उसने कहा कि नहीं हम तो जमीन का rent भी नहीं देंगे they refuse to pay the rent and physically resisted eviction attempts कई किसानों ने अदालत का दर्वाजा भी खट-कट आया और अपने planters के खिलाफ वो case जीतने में successful रहे अब इस इंडीगो आंदोलन की खास बात ये थी कि इसको lead तो कर रहे थे किसान लेकिन जो बंगाल का पढ़ा लिखा वर्ग था क्योंकि आपको याद है कि बंगाल में सामाजिक करांती काफी जल्दी आ गई थी राजा राम मोहन रोय और उसके बाद जो बहुत सारी societies थी हमने सब पढ़े थे social reform movements में वो जो बंगाली intelligence या है वो इस movement को support कर रहा था तो आंदोलन हो रहा है गाओं में लेकिन उसको support पूरा मिल रहा है शहरों में तो जो शहरों के intelligence या वाले लोग हैं वो newspaper campaign चला रहे थे mass meetings organize कर रहे थे और किसानों की जो पुकार है उसको अपने अकबारों के through British हुकूमत तक पहुचाने की पूरी कोशिश कर रहे थे और उनकी legal मदद भी कर रहे थे क्योंके किसान तो पढ़ा लिखा नहीं था लेकिन ये work पढ़ा लिखा था तो इन्होंने किसानों की काफी मदद करी legal battles में भी कई जगे वकीलों ने इनकी मदद करी किसानों की तो ये देखने को मिलता है कि पहली बार Intelligentsia और किसान एक साथ एक मूर्चे पर आकर एकटा होते हैं ये एकता 1857 में नहीं देखी गई थी ये भी याद रखना 1857 में जब सिपाहियों ने विद्रो किया था उस समय ये वाला वर्ग उनके साथ नहीं खड़ा था लेकिन किसानों के साथ ये दो साल बाद खड़े थे इसी समय एक play लिखा गया एक किताब लिखी गई थी 1859 में जिसका नाम था Neil Darpan और The Indigo Planting Mirror तो Neil Darpan originally Bengali में लिखी गई किताब थी एक play था दीन बंदू मित्रा के द्वारा लिखा गया था और ये इतना famous हो गया कि अंग्रेजों ने इस किताब को और इसके basis पर होने वाले play को ban कर दिया तो ये जो नाटक है ये गाओं गाओं में करा जाता था और इसी के मात्यम से ये किताब इतनी famous भी हो गई थी इसको अंग्रेजों ने ban कर दिया क्योंकि इसके अंदर क्या बताया गया था कि कैसे Indigo के किसानों पर अत्याचार करे जाते हैं plantation landlords के द्वारा और ये किताब जिसने अंग्रेजी में translate करी थी उनको भी jail में डाल दिया publisher को भी jail में डाल दिया और काफी समय तक ये किताब ban रही थी 1860 में finally British government जो है इसने एक Indigo Commission बनाया उनने लगा कि नहीं सही में दिक्कत है इसलिए लोग withdraw कर रहे है तो अब्दुल लतीफ ने एक initiative लिया था अंग्रेज सरकार को कहा था कि आप क्यों नहीं reforms लेकर आते हो और इनकी बाते सुन क्यों नहीं रहे हो किसानों की तो finally ये Indigo Commission बनाया गया कि जो भी इनके साथ cruelty हो रही है उसके लिए कुछ ना कुछ कानून लाया जाए या कुछ बदलाव किया जाए तो इस Commission में शामिल थे EWL Tower जिन्होंने अपनी Commission की रिपोर्ट में ये बात लिखी थी Not a chest of Indigo reached England without being stained with human blood बंगाल के किसानों से बंगाल के किसानों के खून से संकर ये Indigo England पहुँच रहा है ये बात इन्होंने अंग्रेज ऑफिसर ने खुद ने अपने रिपोर्ट में लिखी थी Indigo Commission ने As a result, the government issued a notification that riots would not be compelled to grow Indigo and that it would ensure that all disputes were settled by legal means तो अब सरकार ने ये कहा कि कोई भी किसान को force नहीं किया जाएगा 1862 में Indigo Act पास किया गया और इसका target यही था कि forced labor पूरी तरह से बंद हो तो जहां पर भी किसान बेगारी कर रहे थे, forced labor था या फिर Indigo होगाने के लिए मजबूर किया जा रहा था ये सारे काम इस Indigo Act 1862 से खत्म हो जाते हैं 1870 के दशक तक Indigo Europe में बहुत ही popular था लेकिन फिर 1870 में जर्मनी के एक व्यक्ती ने artificial chemical dye बना ली जो बिल्कुल Indigo जैसी थी, तो Alfred Von Bear ने बनाई ये artificial dye और उसके बाद से बंगाल के जो Indigo किसान है उनके लिए और दिक्कत होगी क्योंके Indigo का rate और जादा घट गया और जब तक जर्मनी ने ये dye नहीं बनाई थी, तब तक इसको Europe में कहा जाता था Devils dye, ठीक है, तो it was superior to the German Indigo और इसको भारत से आने वाली Indigo को कहते थे Devils dye, यानि कि ये शैतान की dye है इस तरह से इसको नाम दिया जाता था क्योंकि आप अक्सर देखो कि शैतान को blue color में दिखाया जाता है जो western mythologies है, उनमें फिर आजाओ, pubna agrarian leagues पर तो pubna एक जगे है जो आज के समय में आता है, बांगला देश में उस समय आता था, East Bengal में और यहाँ पर कई सारे किसानों के संगठन बन गए थे, जिनको कहा जाएगा agrarian league तो यह agrarian league जो है यह 1870 और 80 के दशक में बनती है East Bengal में बनती है और कारण क्या था, जमिंदार के द्वारा हो रहा operation, तो जमिंदार जो परिशान करते थे किसानों को, उसके खिलाफ किसानों ने संगठन बनाया, यह संगठत होते है और इनका यह कहना था कि जमिंदार हमसे बहुत ज़ादा किराया वसूल कर रहे है और यह legal limit से बाहर है क्योंकि 1859 में एक tenancy act लाया गया था, act 10 जिसके तहरत किराया fix कर दिया गया था लेकिन किसानों का कहना था कि जमिंदार उससे आगे चलकर किराया ले रहे है और जो किराया नहीं देता उसको जबरदस्ती जमीन से निकाला जाता है, forceable eviction होता है उसके पशुधन को seize कर लिया जाता है जमिंदार सारा पशुधन ले ले लेते हैं और अगर कोई crops हैं, तो उनको भी ले लिया जाता है पकी फसल को जमिंदार उठा के ले जाता है पूरा तो इस प्रकार से हमारे पास कुछ बचता नहीं है और कानूनन रूप से हमें court जाना है लेकिन court में जाने के हमारे पास पैसे नहीं है हमारे लॉयर नहीं है, तो कुल मिला के हम करें क्या तो इन्होंने बनाई अपनी agrarian league पबना के किसानों ने और अंदोलन करना शुरू किया तो यह है पबना जो आज बांगलादेश में आता है तो यहाँ पर यूसुफ शाही परगना एक एरिया है पबना डिस्ट्रिक्ट है, यहाँ पर इन्होंने जमिनदारों के खिलाफ यह लीग बना कर आंदोलन शुरू किया रेंट स्ट्राइक पर चले गए, यानि कि हम किराया नहीं देंगे जो जमीन का इनसे किराया लिया जाता था खेती के लिए वो इन्होंने देने से मना कर दिया जमिनदारों को so they went on a rent strike और जो भी पैसा इन्होंने इखटा किया आपस में मिलकर उससे वो court cases लड़े जहाँ जहाँ पर भी court case चल रहे थे किसानों के जमिनदारों के खिलाफ तो यहाँ पर जो main form of struggle है in Pubna Agrarian League का वो है legal resistance तो इन्होंने court में बहुत जगे cases लड़े इसलिए legal resistance सबसे important रास्ता बन गया और violence यहाँ पर नाम मात रगा था बिलकुल कम violence था most of the cases were solved by persuasion of जमिनदार by British official तो जादतर जगाओं पर अंग्रेजी officers जो हैं वो जमिनदारों को समझा देते थे कि out of court settlement कर लो क्यों जबरदस्ती लंबा case खीच रहे हो और ऐसे में कोई ना कोई settlement हो जाता था इस प्रकार से भी कई जगे किसानों की जीत हुई और कई किसान अपने जमीन को फिर से occupy कर पाए occupancy rights उन्हें मिलती हैं और जो बड़े हुए किराये हैं वो कम कर दिये गए तो यहाँ पर काफी successfully किसानों ने यह आंदोलन चलाया 1885 में सरकार पास करती है Bengal Tenancy Act और इससे जमिनदारों का जो oppression है वो काफी कम हो गया पूरी तरह गायब नहीं हुआ लेकिन जो problems यहाँ पर थी उसको solve करने के अंग्रेजों ने कोशिच करी वाया दे Bengal Tenancy Act और इस पूरे आंदोलन के दोरान कई intellectuals जैसे की बंकिम चंदर चैटर जी, RC, Dutt और Indian Association जिसकी शुरुआत करी थी सुरिंदरनाथ बैनर जी ने इन्होंने किसानों के मुद्दों को बढ़ चड़ कर आगे बढ़ाया और जोर शोर से आगे बढ़ाया और साती सात इनका support भी किया तीसरा है Deccan riots Deccan ये वो एरिया है जो महराष्टर का core एरिया है तो महराष्टर वाले एरिया में ये आंदोलन हुआ था और यहाँ पर इसको riots कहा जाता है क्योंकि कई जगे ये आंदोलन दंगों के रूप में सामने आया था कई जगे loot part भी हुई थी तो इसके पीछे reason क्या था रहियतवारी system जो है उसमें taxation बहुत ज़ादा था और taxation ज़ादा होने के कारण किसानों को लेना पड़ता था उधार और उधार किस से लेते थे ये जो सूध पर पैसा देता है ज़ाद तर money lenders या तो गुजराती थे या मारवाडी थे और इसलिए इनके किलाफ एक और factor ये था कि ये तो बहार के लोग हैं आउटसाइडर हैं महराष्टर में तो इसलिए इनके किलाफ और जादा भावनाय भढ़क गई थी किसानों की हालत खराब होने के पीछे एक और कारण ये था कि American Civil War जो है उसके कारण cotton prices में crash आ गया था American Civil War जैसे ही खत्म हुआ तो वहाँ पर cotton की खेती फिर से शुरू होती है और 1865 के बाद में cotton जो है अमेरिका में supply होनी शुरू हो गई अमेरिका से दूसरे देशों में भी जानी शुरू हो गई तो cotton के prices नीचे जले गए जब civil war चल रहा था अमेरिका में यानि वहाँ पर युद्ध था तो वहाँ से cotton export नहीं हो पा रहा था तो उस वक्त cotton के prices बढ़ गए थे British government ने land revenue 50% बढ़ा दिया था 1867 में और इस समय कई draught यानि अकाल भी होते हैं जिसके कारण कई सारी फसलें खराब हो जाती है 1874 में money lenders और किसानों इनके अगर कोई जमीन है तो महाँ पर लोग किसानी करना नहीं पसंद करेंगे बारबर, वाशर मैन, शू मेकर यानि गाओं का हर वो व्यक्ती जो कोई ना कोई service प्रोवाइड कर रहा है वो इन money lenders को service देने से मना कर देता है तो एक तरसे इनका social boycott हो गया सामाजिक भाहिशकार होना शुरू होता है तो ये भाहिशकार कई districts में हुआ पूना, एहमदनगर, सोलापोर, सतारा ये सारा core territory है जो आज महाराष्टर का area कहलाता है उसकी core region से हैं सब तो यहाँ पर ये protest काफी बड़े सतर पर हुआ लेकिन कई जगहों पर ये सामाजिक भाहिशकार एक स्टेप आगे बढ़कर दंगों के रूप में सामने आता है तो agrarian rights होते हैं और इसमें money lenders के घरों को और दुकानों को लूटा जाता है कई जगे जो उधार लेने पर agreement sign होता था उन काफ़ों को ढून ढून कर जलाया गया तेजोरियों को आग लगा दिया गया और उनको publicly जलाया जाता है कई जगे उन काफ़ों को लाकर और गाउं के बीच में चोराये पर जलाया जाता है government जो है इस movement को repress करने के लिए कोशिश करती है पुलिस वगेरा से इसको दबाने की कोशिश करी जाती है लेकिन ultimately अंग्रेजी हुकुमत को समझ में आता है कि हमें किसानों को कुछ relief देनी पड़ेगी तो 1879 में Deccan Agriculturalist Relief Act पास किया जाता है जो किसानों के कई समस्याओं का हल कर देता है अब इन सभी आंदोलनों की weakness क्या थी इनकी कमजोरी क्या थी पहली बात ये colonialism को नहीं समझ पाए ये सारे किसान आंदोलन जो हुए 1857 के बाद बड़े बड़े इन में local कारण ही सब कुछ था ना तो इनके अंदर colonialism की कोई समझ थी ना इनको ये पता था कि कोई नई ideology चलानी है इनका target बस एक limited target था और अगर वो अचीव हो गया तो उनका काम हो गया और वो बंद कर देते थे आंदोलन को तो कोई नई ideology, कोई नया social economy या political program नहीं था इस प्रकार के leaders नहीं थे जो स्वराज की बाते करें अभी तक नहीं थे लेकिन आगे चल कर लोग आ जाएंगे और ये जो appraisings है जिनके अंदर हिंसा हुई भी थी ये भी एक old societal order के अंदर हुई है जैसे आप deccan rights को ही देख लो तो यहाँ पर क्या था कि किसान एक particular समाजिक तबके के खिलाफ ये अंदरन कर रहे हैं तो यहाँ पर जो society का जो अभी framework है जो धाचा है वो अभी पुराने वाले ताने बाने में ही चल रहे हैं यहाँ पर कोई बराबरी का अधिकार या सब के लिए एक नई society हो इस प्रकार का कोई सोच नहीं है कोई विचार नहीं है जैसा आप राष्ट्री आंदोलन में देखोगे इसी लिए हम ये सारे आंदोलन को राष्ट्री आंदोलन में नहीं देखते ये बगावत है ये rewards है या फिर ये appraisings है ये आंदोलन है लेकिन ये राष्ट्री आंदोलन नहीं है क्योंकि इनके जो target है वो limited थे इनकी reach limited है ये एक limited area में हो रहे है यहाँ पर मैं एक बहुत अच्छा कथन add करना चाहूँगा France Fanon जो West Indies के एक बहुत अच्छे political विचारक है 20th century के उन्होंने ये कहा था for a colonized people the most essential value because the most concrete is first and foremost the land जमीन किसी भी उस work के लिए important है जो colonized है गुलाम लोगों के लिए सबसे important उनकी जमीन है जमीन का अधिकार है क्योंकि जमीन से ही उन्हें खाना मिलता है और सबसे उपर dignity मिलती है उनसे जमीन से इज़त जुड़ी है हर colony में आप ये देखोगे तो जमीन से इज़त और खाना दोनों चीजें जुड़ी है इसलिए जमीन पर अधिकार बहुत जरूरी है तो इन सब आंदोलोनों को पढ़ने के बाद अब हम आगे चलेंगे national movement में 1917 में हमने discuss कर लिया था कि क्या announcement किया गया था Montagu के द्वारा और Montagu के announcement के बाद उसी समय भारत की politics में entry होती है महत्मा गांदी की तो उस समय गांदी जी वोस नोट महात्मा he was just महंदास करमचंद गांदी और 46 साल के उमर में ये lawyer South Africa से लोट कर आता है भारत और यहाँ पर आकर किस तरह से राश्ट्रे आंदोलन का एक नायक बन जाता है जाएगी अब आते हैं हम महंदास करमचंद गांदी के जीवन पर तो महत्मा गांदी का original नाम ये है महंदास करमचंद गांदी MK गांदी इनका जन्म होता है 1869 में गुजरात के पोरबंदर नाम के शहर में टाउंड में तो पोरबंदर स्टेट में जब ये पैदा हुए तो ये वहाँ पर लॉफ फैमली इनके पिताजी करमचंद गांदी पोरबंदर स्टेट के दिवान थे दिवान यानि के एक प्रकार से प्राइम मिनिस्टर टाइप पोजिशन हो जाती है राजा के जो काम काज संभालते हैं तो ये वस फ्रम वेल उफ फैमली इसलिए इन्हें पढ़ने के लिए इंगलाइंड भी बेजा गया तो ये वहाँ पर law की पढ़ाही करने जाते हैं और 1891 में वापिस आते हैं लेकिन इस 22 साल के नौजवान की प्रैक्टिस ना तो बॉम्बे में चलती है और ना ही गुजरात के राजकोर्ट में दोनों ही जगे इनकी law प्रैक्टिस हो जाती है बुरी तरह से फेल लेकिन इस मुश्किल हालात में इन्हें साथ आफरिका से एक ओफर आता है काम का दादा अब्दुल्ला नाम के गुजराती व्यापारी जो साथ आफरिका में रहते थे उन्होंने गांदी को ओफर दिया कि आप आकर यहाँ पर मेरे कंपनी के legal matters को handle करो तो कंपनी का legal काम वगेरा देखो तो इस आफर को स्विकार करते वे यह चले गए साथ आफरिका क्योंकि इनकी practice इंडिया में fail हो गई थी तो 1893 में यह डर्बन पहुंचते हैं और उस वक्त साथ आफरिका की स्थिती समझने के लिए आपको यह map देखना होगा अब इस lecture को समझने के लिए आपको साथ आफरिका के इतियास और geography को थोड़ा सा समझना होगा अभी जो साथ आफरिका के borders हैं वो आप यहाँ पर देख सकते हो South African जो देश है उसके border है लेकिन आज से 120-130 साल पहले 1890s में South Africa ऐसा नजर नहीं आता था यहाँ पर दो तरह की colonies थी कुछ colonies थी ब्रिटिश की जिसके अंदर main था नटाल और Cape Colony ठीक है Cape Colony क्योंके यह Cape Town जो है इसी के पीछे इसको पूरा Cape Colony कहते थे और कुछ यहाँ पर ऐसी colonies थी जो originally Dutch settlers की थी लेकिन धीरे धीरे वो क्या होते हैं कि Europe वाले जो Dutch country है वहाँ से independent हो जाते हैं और इसलिए आप इनका नाम देखोगे Orange Free State तो यहाँ रहने वाले लोग Netherlands से आये settlers के वंशष थे Dutch East Indies जो company थी उसकी originally यह colony थी लेकिन अब यह अजाद हो चुकी थी इस time थक 1890s थक तो Orange Free State और Transvaal यह वाला जो area है इसमें रहते थे Dutch origin के लोग जिनको कहा जाता था Boyer ठीक है तो यह Boyer जो है यह Dutch शब्द है जिसका मतलब होता है किसान तो यहाँ पर लोग जो जाकर settle हुए थे वो किसानी करते थे इसलिए इनको Boyer कहा जाने लगा लेकिन सब कुछ change हो जाता है Diamond मिलने के बाद आप जानते हो कि South Africa में बहुत बड़ी-बड़ी Diamond Mines है आज तो जब 1860s, 70s में Diamond मिलना शुरू होता है तो इनके बीच में British colony और Boyers के बीच में तनाव शुरू होता है और इसी कारण से दो Boyer Wars होते हैं तो First Boyer War होता है 1881 में जिसके अंदर Boyers जीत जाते हैं और दूसरा Boyer War होता है 1899 से 1902 के बीच में तो ये काफी decisive लड़ाई है इसके अंदर अंग्रेज की जीत होती है ब्रिटिश की जीत होती है और ब्रीफ हिस्ट्री समझ गए होगे कि यहाँ पर अभी Transvaal और Orange Free State exist कर रहे हैं जब महात्मा गांदी वहाँ पहुंचे है और दूसरी तरफ British colonies है जिनमें प्रमुक हैं Natal और यहाँ पर Cape Colony तो ये जो Second Boyer War है इसका जिक्र फिर से आएगा इसलिए मैं आपको थोड़ा सा ब्रीफ ली हैं बता रहा था तो ये बोयर्स हैं आज भी आप South Africa की लोगों में देखोगे तो आपको Dutch जैसे सरनेम बहुत देखने को मिलेंगे खासकर के Cricket Team देखा करो South Africa की उसमें आपको जैसे बोथा ये वाला जो सरनेम है अब ये एक टिपिकल Dutch सरनेम है जो आपको South African Cricket Team में रगबी टीम में बहुत सारे प्लेयर्स का सरनेम मिल जाएगा अब जो दो British colonies थी Natal और Cape Colony इसमें Minority White Population यानि कि British Population राज करती थी और इन्होंने एक बहुत ही Strict Segregation का सिस्टम लागू कर रखा था यानि कि हर चीज अंग्रेजों की अलग है चाहे वो Minority में हैं लेकिन उनके रहने के एरिया अलग है उनकी स्कूल अलग है In fact कई सडकों पर तो Local African लोगों को चलने की इजाज़त तक नहीं थी अगर गलती से आप उस रोड पे चले गए जो केवल वाइट लोगों के चलने के लिए है तो लोगों को जेल में डाल दिया जाता था इतना ज़ादा restriction था Public life में पूरी तरह से separated areas होते थे ऐसा भी हो सकता था कि एक वाइट बच्चा कभी किसी black African बच्चे को देखे तक ना कई महीनों तक इस तरह का separation इतना strict segregation था Africa में South Africa की colonies में उस समय अब मेरे मुँसे कई बार South Africa निकलेगा आप समझ जाना मैं Natal और Cape Colony की mainly बात कर रहा हूँ तो इसके कारण क्या होता है कि वहाँ पर तीन काटेगरी के लोग society में डिवाइट हो जाते हैं एक थे हैं white जिसके अंदर mainly British या Dutch boyer ancestry के लोग हैं दूसरे हैं blacks जो वहां के native हैं और तीसरे हैं colored जिनको अंग्रेज उस समय colored कहते थे यह सब terminology उस समय की है तो यह mixed race लोग थे farms वगेरा पर काम करने के लिए लाए गए थे तो तीन category बन जाती है white, black और colored की इन colored लोगों में भारत के लोगों की जनसंख्या भी अच्छी खासी थी भारत से लोग यहाँ पर कब migrate होना शुरू होते हैं 1860 के दशक में कई सारे भारतिये लोगों को अंग्रेज लेकर जाते हैं वहाँ पर एक agreement के थे इन agreement को sign करने वाले लोगों को कहा जाता था भारत में गिर्मिटिया तो यह term वैसे mostly उत्तरप्रदेश और भिहार में use होता था इसका actual English term है indentured labor ठीक है तो indentured labor का मतलब है कि आप एक contract sign कर रहे हो कि आप 10 साल 20 साल खेतों पर काम करोगे या जो भी काम होगा उसको करोगे तो यह जो indentured labor है यह भारत से migrate करते थे और कई देशों में ले जाये गए जैसे आज का जो West Indies वाला area है North America में जो islands हैं वहाँ पर भी बहुत सारे indentured भारती के लोगों को ले जाया गया था as laborers उनके भी वंचाजाज वहाँ पर रहते हैं भारती समुदायक उनी से बना है तो यहाँ पर South Africa में जो indentured labor था वो दक्षिन भारत से ले जाया गया था 1860s में जबकि West Indies या फिर जैसे Fiji जैसे जो देश हैं वहाँ पर जो indentured labor हैं वो mostly उत्तरप्रदेश और बिहार वाले areas को belong करते थे इसके बाद एक दूसरी migration की wave आती है जिसमें व्यापारी work वहाँ पर जाकर settle होता है और अपना व्यापार शुरू करता है तो इसी में दादा अब्दुल्ला जैसे लोग शामिल थे और इनमें बहुत बड़ी संख्या थी पश्चिमी भारत में रहने वाले मेमन मुसल्मानों की तो मेमन मुसलिम्स जो है ये केरल, महराष्ट्रा सभी जगे रहते हैं इनफाइक मुंबई में भी आपको बहुत बड़ी मेमन कम्यूनिटी देखने को मिलेगी और इनी मेमन मुसलिम्स के वंचा जो में से एक है हाशिम अमला जो साथ आफ्रिकन क्रिकेट स्टार है तो मैं आपको बस एक लिंक बता रहा हूँ कि कैसे भारतिय लोग जो हैं वो साथ आफ्रिका में जाकर सेटल हुए फिर भारतिय लोग का एक तीसरा वर्ग था ये वो लोग थे जो इंडेंचर्ड लिबर के बच्चे थे ये अब indentured labor नहीं है ये किसी bond में नहीं है कि इनको काम करना पड़ेगा लेकिन अब ये भारत जाने की बज़ाए वहीं पर सेटल हो जाते हैं क्योंकि इनका पूरा बच्पन साथ आफ्रिका के ये खेतों में अपने माता पिता को काम करते हुए देखते हुए बीचा है तो ये वही पर सेटल होना शुरू हो जाते हैं जब इनके contract एक्सपायर होते हैं तो भी कई लोग यहां सेटल होते हैं और इनके बच्चे भी अब यही पर धीरे-धीरे सेटल होते हैं तो इस प्रकार से 1890s में जब गांदी जी वहाँ पर जाते हैं पहुँचते हैं तब तक एक अच्छी-कासी भारतिय कम्यूनिटी वहाँ पर काम कर रही है अब यही लोग कई सारे माइन्स में काम कर रहे हैं और खेतों में काम कर रहे हैं इंडेंचर नहीं है लेकिन इसके बावजूद लेबर वर्ग में एक बहुत बड़ा पार्ट इंडियन कम्यूनिटी का गांदी जी जब साथ आफ्रिका पहुँचे तो इन्होंने पहुँचते ही रंग भेद वाली नीती का सामना किया अपार्थेट इसको कहा जाता था ये एक एफिकान वर्ड है जो भाशा है वहाँ की जिसमें कई सारे डच शब्द हैं अपार्थेट का लिटरल मीनिंग है ये कि लोगों को अपार्ट रखना लोगों को दूर रखना दोनों में दूरियां बनाए रखना तो ये जो रंग भेध वाली नीती है ये इनोंने first hand experience करी क्योंकि नाक्यवल local black population बलकी जो Asian population है उसके खिलाफ भी ये अपार्थेट policy follow करी जाती थी गांदी जी पहुंचते ही डर्बन से Pretoria जा रहे थे और इस बीच में इनोंने बहुत सारी नसले वेधी टिकपणियां सुनी और एक बहुत famous incident होता है जिसमें गांदी जी को train से बाहर फेक दिया जाता है तो उनका जो politics के प्रती रुजहन आता है या फिर अधिकारों के लिए लड़ने का जो सिलसला शुरू होता है वो यहीं से शुरू होता है इस गटना से शुरू होता है तो Peter Maritsburg नाम याद रख लेना हो सकता है किसी exam में पूछ लें वैसे UPSC में पूछे जाने की संभावन के लिए लड़ने में व्यतीत किये और 1914 तक गानी जीमा रहते हैं 1914 डिसेंबर में महां से वो निकल पड़ते हैं भारत के लिक तरफ और 9 जन्वरी 1915 को भारत पहुंशते हैं और इस दिन को आज सेलिबरेट किया जाता है ऐस प्रवासी भारती दिवस हर साल एक बहुत बड देखोगे कि वेश भूशा बदल जाती है और शकल बदल जाती है तो कहां एक टाई सूट पहनने वाला वकील आगे चलकर किवल एक धोती पहन कर पूरे देश में करांती ला देता है तो यहां पर गांधी जी इंग्लिश सिखाना शुरू करते हैं भारतिय मूल के लोगों उनको लगता है कि जब तक English नहीं सीख सकते है तब तक उप्रेसिव लॉज या उप्रेसिव कानूनों से कैसे लड़ सकते हो उसके बाद ये भारतिय लोगों को भारतिय समुदाय को एक करना शुरू करते हैं संगठन बराना शुरू करते हैं क्योंकि इन्हें लगता है कि तब तक संगटित नहीं होंगे तब तक इस भेदभाव से लडएंगे कैसे। इसी बीच 1899 में Second Boyer War की शुरुवात होती है। तो मैं आपको पहले ही पता चुका हूँ कि Boyer War का Background क्या है। Overall, British Colonies का Target ये था कि जो ये बीच में दो Orange Free State है या फिर Transwall है, इनको अपने कंट्रोल में ले लिया जाए, तो Boyers और British Colony के बीच में ये लड़ाई होती है, तीन साल चलती है लड़ाई और इसमें Ultimately British की जीत होती है। लेकिन इस लड़ाई के दौरान गांदी जी को ये लगता है कि अगर हम यानि की भारतिय समाज अंग्रेजों को सपोर्ट करें, अंग्रेज गवर्मेंट को सपोर्ट करें, तो हो सकता है कि हमें हमारे अधिकार दे दिये जाएंगे। तो गांदी जी बनाते हैं Natal Indian Ambulance Corps, तो इस युद्ध में जो सैनिक गाहल हो रहे थे, उनको होस्पिटल तक पहुँचाने के लिए एक Ambulance Corps बनाई जाती है, जिसमें कई वार लोग बैल गाडियों पे, कई वार पैदल गाहल सैनिकों को युद्ध के मैदान से होस्पिटल तक लेके आते हैं और इसमें भारतिय लोग शामिल थे, इस Ambulance Corps में, कई भारतिय सेना में भी शामिल होते हैं और इस लड़ाई में भी हिस्सा लेते हैं और गांदी जी मेंली इस Ambulance Corps पे अपना focus रखते हैं, तो इसमें जो indentured भारतिय लोग हैं, वो इसको support कर रहे थे और इसके लिए पैसा भी भारतिये community ने दिया था लड़ाई खत्म होने के बाद इस ambulance core के उतकरष्ट कारियों के लिए इसे और गांधी जी को एक medal भी दिया गया था, medal का नाम है Queen's South Africa Medal for serving the British Empire, तो गांधी जी को British Empire से medal मिला था South Africa में क्योंकि इने तब ये लग रहा था कि अगर हम British War effort को support करेंगे तो British Government हमारे साथ sympathy की नजर से देखेगी, वो देखेगी कि हाँ भारतिये मूल के लोगों की जो समस्या हैं उनको हम solve करें, लेकिन ultimately ऐसा कुछ होता नहीं है, जिन भारतिये मूल के सैनिकों ने Boyer War में अपनी जान गवाई थी, उनके लिए आज एक memorial यहां बना हुआ है जोहानसबर्ग में और आपको ये जानकर हरानी होगी कि कई prisoners of war को भारत लाया गया था, भारत के military camps में उनको युद्धबंदी के तोर पर रखा गया था, तो गांदी जी के South Africa में जो शुरुवाती 12 साल थे, ये इनका वहाँ पर moderate phase था, 1906 तक वो एक moderate के रूप में देखे जा रहे थे, क्यूंकि इन्होंने अभी तक British सरकार के खिलाफ ऐसी आवाज नहीं उठाईए कि सरकार उखाड फेकेंगे या civil disobedience चलाएंगे नहीं, इस समय में ये किवल चिठ्धियां लिख रहे थे, petition कर रहे थे South African legislature को कि हमारे अधिकार हमें दिये जाएं भारतिय मूल के लोग या Asian लोगों के प्रती भेदबाब ना हो, segregation ना हो कई चिठ्धियां इन्होंने London State Colonial Secretary को भी लिखी, तो आपको याद होगा कि जैसे एक Secretary of State for India होता था, वैसे ही South Africa की Colonies के लिए भी Colonial Secretary होता था, और British Parliament को भी इन्होंने कई चिठ्धियां लिखी, तो शुरू में इनको लगता था कि ये जो British लोग हैं They have a sense of justice और जो भी यहाँ पर कानून लागू होंगे, वो सबके लिए बराबर होंगे ऐसा इन्हें लगता था, तो इसलिए इन्होंने लगातार 10 साल तक, 12 साल तक इसी मोड में काम किया, कि नहीं हम सरकार के खिलाफ नहीं है, हम सरकार इसी समय एक और important development है जो आपको याद रखना है, गांधी जी ने नटाल Indian Congress की स्थापना करी, वहाँ पर कुछ local भारतिय लोग थे उनके साथ मिलकर और एक अकवार च्षापना शुरू किया Indian Opinion, और इसी Indian Opinion को च्षापने के लिए इन्होंने एक प्रिंटिंग प्रेस थापित करी और दीरे दीरे उस प्रिंटिंग प्रेस के आसपास इन्होंने एक settlement बना दिया जहां पर भारतिय मूल के लोग आकर रहने लगे, उनका परिवार भी रहने लगा, इसको कहा जाने लगा Phoenix settlement, तो ये Phoenix settlement जो है डर्बन शहर के पास में है, और पिछले साल, यानि 2020 में South Africa की government ने इसको एक important national heritage site गोशित किया है तो ये national heritage site की जो list है, South Africa देश की, आज उसमें इसको शामिल कर लिया गया है Phoenix settlement को, और Phoenix settlement कहा है, इसकी location भी याद रखना, डर्बन शहर के पास में, तो गांधी जी ने South Africa में दो important settlement बनाया है एक तो था ये Phoenix settlement जो 1934 के आसपास स्थापित होता है और इसको स्थापित करने के बीचे है main लक्षे ये था कि ये जो printing press थी इसको चलाया जाए, Indian opinion अकबार को बनाया जाए, और साथी साथ डर्बन में plague फैल रहा था, तो plague से बचने के लिए, शहरों से दूर इस प्रकार के settlement में कई लोग रहना prefer कर रहे थे, 1910 में गांधी जी ने एक और settlement बनाया था, जिसका नाम है Tolstoy Farm Tolstoy Farm जो है, ये बनाया है आप पूरा नाम लिख लीजेगा, तो Tolstoy Farm और Phoenix Settlement, इन दोनों के नाम आपको याद रखने है, 1906 से गांधी जी ने अपने प्रोटेस्ट के तरीके में बदलाव लाया, और अब ये moderate तरीकों से नहीं, बलकि थोड़े उग्र तरीकों से प्रदर्शन करने लगे जिसमें सबसे important था, civil disobedience जिसे हम हिंदी में कहते हैं सविनय अवग्या, तो इसी प्रकार का अंदोलन आगे भारत में भी चलेगा, 1930s में लेकिन उसकी शुरुवात कहां से होती है, South Africa से गांदी जी ने इस method को नाम दिया सत्याग्रे है, तो ये पहला सत्याग्रे है इनका South Africa में होता है या तकना भारत में नहीं होता है अगर भारत में पहला सत्याग्रे पूछा जाएगा तो फिर हम आगे पढ़ेंगे, लेकिन अगर कभी कुशन आ जाता है कि गांदी जी का पहला सत्याग्रे कहां था, तो that was in South Africa और शुरुवात इसकी कब हुई, 1906 में तो सत्याग्रे करनी की जरुरत क्यों आन पड़ी South Africa की सरकार ने एक कानून बनाया कि जो भी भारतिय मूल के लोग महाँ पर रह रहे हैं उनको एक certificate लेना जरूरी है, जिसमें उनके fingerprint होंगे, एक प्रगार का identity card होगा, जो उनको अपने पास हर समय रखना होगा, कभी भी कोई भी उनसे वो ID card मांग सकता है, पूछ सकता है उस ID card के बिना वो कहीं पर भी आजा नहीं सकते हैं, भारतिये लोगों ने कहा कि हम इस कानून को नहीं मानेंगे, क्योंकि ये specifically हमारे लिए बनाया गया है जो British मूल के लोग है और जो white लोग है, उनके लिए ऐसा कोई कानून नहीं है, उन्हें कोई ID card जेब में लेकर नहीं गुमना है, तो हमारे लिए ये क्यों लाया जा रहा है, इस registration कानून का विरोध करने के लिए गांदी जी ने passive resistance association की स्थापना करी और नाम में आपको बता रहा होगा passive resistance यानि की विरोध करना है, लेकिन उगर तरीके से नहीं passive तरीके से, शांत तरीके से विरोध करना है सरकार की policy का और इसी तरीके से पहला सत्यागरे शुरू होता है, विरोध अंग्रेजी सरकार को पसंद नहीं आया, सरकार ने गांदी जी और उनके अनुयाईयों को जेल में डाल दिया, तो पहली बार गांदी जी जेल जाते हैं, लेकिन इतने लोग जेल जाने को तैयार हो गए, कि जेल पूरी फुल हो गई, और लोगों में जेल का भै खत्म हो गया, जेल को लोग कहने लगे, होटेल है ये तो, जाना यहाँ पर अच्छी बात है, King Edwards Hotel नाम दे दिया गया जेल को, तो भारतिय मूल के लोग जेलों में अराम से जाने लगे, they were arrested, और कोई भागने की कोशिश नहीं करता था, ऐसे में सरकार को लगा कि ये तो policy ही फेल है, अगर जेल का डर ही लोगों में खत्म हो गया, तो फिर हम इनको कहाँ पर भेजेंगे, तो उस समय जो लोकल administrator थे, General Smuts, जो आगे चल कर, South Africa के Prime Minister भी बनते हैं, he was a politician, तो ये आगे चल कर दो बार Prime Minister रहे थे, और apartheid policy को काफी आगे बढ़ाया था इन्होंने, और actually 1910 में registration करने के लिए भारतिय समुदाय को प्रेरित करो, तो गांधी जी ने बात मान ली, गांधी जी ने का ठीक है, सबसे पहले मैं खुद register करता हूँ, तो he was the first one to sign the register, उन्होंने ये deal General Smuts से ले ली, लेकिन General Smuts ने यहाँ पर एक चालाकी कर दी, Smuts ने इस कानून को फिर भी ratify करवा दिया तो ये बात तै हो गई थी कि voluntary होगा, registration compulsory नहीं होगा, लेकिन फिर भी ये कानून pass करवा दिया जाता है, compulsory के तोर पर और जिन लोगों ने register कर दिया था गांधी जी के कहने पर उनसे प्रेरित होकर भारतियों ने registration अपना शुरू कर दिया था उन्होंने अपने registry card या ID cards को जलाना शुरू कर दिया, तो अब आप देख रहे हो आपको एक parallel मिलना शुरू हो जाएगा non cooperation movement या फिर civil disobedience movements है, तो उन्होंने publicly अपने ID certificates को जलाना शुरू कर दिया अब ये वाला अंदोलन चली रहा था, इसी बीच British सरकार एक और नया कानून लेकर आती है, जिसके तहट भारतियों मूल के लोगों के immigration पर रोक लगाई जाएगी, यानि कि भारतियों लोग ना तो South Africa में आ सकते हैं, ना यहाँ पर बस सकते हैं, और जो existing लोग हैं, वो भी एक से दूसरी कॉलोनी में नहीं जा सकते हैं, उस पर भी कुछ restriction इन्होंने लगाए थे, तो जो अंदोलन पहले से चली रहा था, उसमें इसका विरोध भी शुरू हो जाता है, अगस्त 1908 में गांदी जी के नित्रत्व में कई भारतिये लोग नटाल से जाते हैं, ट्रांसवाल में, यानि कि एक कॉलोनी से दूसरे कॉलोनी में बॉर्डर क्रॉस करते हैं, या दखना अभी भी ये कॉलोनी अलग हैं, 1909 में यूनिफिकेशन का प्रोसेस वहाँ शुरू होता है, तो इस 208 में, गांधी जी को जेल भेजा जाता है, और इस बार जो ये जेल है, ये किंग एडवर्ड्स होटल नहीं थी, इस बार की जो जेल थी, उसमें इनको कड़ी से कड़ी सजा दी गई, कि मेहनत करनी पड़ेगी, पत्थर उत्थर तोड़ने पड़ेंगे, हाड फिजिकल लेबर था, तो इन्हें पॉलिटिकल प्रिजनर की तरह ट्रीट नहीं किया गया, इस बार इन्हें एक आम कैदी की तरह ट्रीट किया जाता है, और काफी खराब कंडिशन्स थी जेल की, क्योंकि ब्रिटिश सरकार इन पर जाता है, और जेल से उन्हें छोड़ दिया जाता है, लेकिन उसके बाद गांदी जी डिसाइड करते हैं कि अब समय आ गया है कि लोगों को थोड़ा आत्म निर्भर बनाना होगा, तो ये टोल्स्टोय फार्म की स्थापना करते हैं, और टोल्स्टोय फार्म में इनकी मदद करी थी, इनके एक जर्मन आर्किटेक्ट फ्रेंड ने, जिनका नाम था हर्मन कैलनबाक, हर्मन कैलनबाक के द्वारा दिये गए, पैसो से ही ये जमीन खरी दी गई, जोहानेसबर्ग शहर के पास में, और यहाँ पर इन्होंने स्थापित किया टोल्स्टोय फार्म, टोल्स्टोय नाम किसके बीछे रखा था रशियन राइटर लियो टोल्स्टोय, जिनकी कहानिया बहुत फेमस हैं, इनसे गांदी जी काफी inspired थे, तो इनके पीछे नाम रखा गया था टोल्स्टोय फार्म, तो यहाँ पर गांदी जी का लक्षे ये था कि जो सत्याग रहे के लिए लोग तयार कर रहा हूं मैं, इनको थोड़ा सा hard बनाया जाए, इनको सक्त बनाया जाए और भविष्य में कोई अंदोलन होता है तो ऐसे में ये घबराया नहीं, जेल वेल से ना डर जाएं तो फीनिक्स सेटलमेंट और टोल्स्टोय फार्म्स जो है, ये भविष्य में भारत में बनने वाले उनके आशरम के precursor थे, भारत में भी गांदी जी ने आकर साबरमती आशरम, वर्दा आशरम कई जगे स्थापित किये, इस प्रकार के आशरम स्थापित किये, वहीं पर वो रहते थे, तो इस community living के पीछे मकसदी यही था कि लोगों को थोड़ा ऐशो आराम से दूर ले जाया जाए, आत्मे निर्वर बनाया जाए, और मान लोग अभी जेल वेल हो जाती है, तो यह जेल से ना घब रहे हैं, जेल की practice यहीं पर करा लो, यह थोड़ा सा इनका target था, तो Tolstoy farm was a precursor to later Gandhian आशरम्स, और अब 1910 का जो यह समय है, इस समय तक गांधी जी थोड़े famous हो चुके थे भारत में भी, और भारत के कई लोग इनको वित्य साहता भी प्रदान कर रहे थे, जैसे की Tata Group के जो अध्यक्षत है उस समय, रतन Tata यह अभी वाले रतन Tata नहीं है, यह अभी वाले help करते थे, contributions भेजते थे 1911 में British Empire में एक नए राजा की ताज़कोशी होती है King Edward की death के बाद King George V राजा बनते हैं, यह वही George पंचा में जो दिल्ली में दरवार भी लगाएंगे अपना, तो King George V के coronation पर पूरे British Empire में बड़े-बड़े function रखे जाते हैं और ऐसा ही एक function South Africa में रखा जाता है, जहां पर भारत के Congress के नेता गौपाल कृष्ण गोखले को invite किया जाता है British सरकार इनको invite इसलिए करना चाती थी, क्योंकि इनका target यह था कि गोखले की मदद से एक agreement पर आया जाए यह जो Indian community प्रोटेस्ट कर रही थी बार-बार आंदोलन कर रही थी, जिनके leader थे मात्मा गांदी, इनके साथ बैट कर बातचीत करी जाए, तो गोखले गांदी जी के संपर्क में पहले से थे, चिठ्ठियों के माध्यम से, और यही से आगे इनकी जो यह political friendship है, यह आगे बढ़ती है, गोपाल कृष्ण गोखले को कई बार गांदी जी का mentor भी कहा जाता है, तो गोखले जब साथ आफरिका आते हैं, तो यह सब बैट कर बाचीत करते हैं, और इनके बीच में एक agreement होता है, जिसके तहित, South Africa की सरकार यह तहिक करती है, कि ठीक है, हम जितने भी racist कानून है, भेदभावपूर्ण वाले कानून है, इनको हटा देंगे, लेकिन एक साल के अंदर-अंदर ही सरकार अपने वादे से मुकर जाती है, तो 1912 तक यह वादा इनोंने निभाया, उसके बाद यह कानून फिर से लागू कर दिये जाते हैं, तो यह फोटो है उस समय का, जब गोपाल कृष्ण गोखले आय थे, South Africa, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यह गांदी जी बैठे हैं, यह रहे गोखले, लेकिन जैसे ही ब्रिटिश सरकार अपने वादे से मुकर जाती है, फिर से वो पुराने कानून लागू कर देती है, तो गांदी जी भी अपना सत्याग्रह 1913 में, फिर से चालू कर देते हैं, इस बार सत्याग्रह के लिए एक और कारण मिल गया है, इनको कारण क्या था? एक नया टैक्स लाया जाता है, कहा जाता है कि जितने भी भारतिये मजदूर हैं, जो पहले indentured labor थे, यानि कि पहले bond period में सेवा कर रहे थे हैं, आपर 10-20 साल उन्होंने अपना bond period पूरा किया, अब वो free हैं, लेकिन उनको एक tax देना होगा, अगर उनको यहाँ पर रहना है, यहाँ पर vote देना है, तो उनपर एक poll tax लगाए गया, कि 3 pound दोगे, तभी आप vote डाल सकते हो local जो भी elections होते हैं उसमें, और यह 3 pound देने के लिए उनके पास थे नहीं, तो ऐसे में यह सत्याग रहे है जो है, इसमें गांदी जी के साथ बहुत सारे labor work के लोग शामिल होते हैं, और यह एक जन आंदोलन बन जाता है, it becomes a mass movement in 1913, अब यह अंदोलन चली रहा था, इस बीच South Africa के Supreme Court की तरफ से एक judgment आता है, जिसमें यह कहा गया कि जो भी शादी, Christian तोर तरीकों से नहीं हुई है, या जो registered नहीं हुई है, वो invalid है, null and void है, तो इस प्रकार से जितने भी भारतिय मूल के लोग थे, जो हिंदू, मुस्लिम, पार्सी तरीकों से जिन्हों ने शादियां करी थी, उन सब की शादियां registered ही नहीं है, South Africa में, तो उनकी शादियां निरस्थ हैं, उनके जो बच्चे हुए हैं, वो सब नाजायस बच्चे हो गए, इस कानून के अनुसार तो, तो ऐसे में अब मामला personal हो गया था, तो गांधी जी के आंदोलन में अब महिलाएं भी शामिल हो जाती है, क्योंकि अब तो महिलाओं की insult हो गई, इस कानून के कारण, तो इस प्रकार से लोग उनके साथ जुड़ते जाते हैं, और कई महिलाएं इस अंदोलन में अब हिस्सा लेती हैं, तो गांधी जी एक और सत्याग्रह शुरू करते हैं, final struggle, अब कहते हैं कि यह जितने भी कानून है, चाहे वो शादी वाला कानून हो या उससे पुराने वाले कानून थे, इन सब को हटाने के लिए हमें एक बड़ा सत्याग्रह करना ज़रूरी है, तो इस बार गांधी जी अपने सत्याग्रह में 16 सत्याग्रहों के साथ में मिलकर, जिन में से कस्तूरवा भी एक हैं, बॉर्डर क्रॉस करते हैं, फिर से पुराने वाले उस कानून को तोड़ते हुए, इनको अरेस्ट कर लिया जाता है, इन्होंने फीनिक्स सेटलमेंट से ट्रांसवाल के बॉर्डर तक की यात्रा करी, दूसरी और, ट्रांसवाल में स्थित टोल्स्टोय फार्म से 11 महिलाओं का ग्रुप नटाल टेरिटरी में एंटर करता है, और यहाँ पर यह न्यू कासल नाम के माइनिंग टाउन पर पहुंचते हैं, यहाँ पर बहुत सारे भरती मूल के वरकर्स थे, जो माइन्स में काम क जाते हैं, लेकिन इनके परिवारों को परिशान करने के लिए, जो माइन ओनर्स हैं, वो बिजली और पानी की सप्लाई काट देते हैं, और इसके कारण माइन वरकर्स को अपना घर छोड़ के जाना पड़ता है, इन में से कई माइन वरकर्स के परिवारों को गांधी जी के टोल्स्टोय आश्रम में शरंड दी जाती है वहाँ पर गांधी जी कहते हैं कि आओ यहाँ पर रह लो जमीन है टोल्स्टोय फार्म में आप रही है और गांधी जी 2000 लोगों का एक मार्च लेकर चलते हैं और फिर से बॉर्डर क्रॉस करते हैं लेकिन इस बार इन्हें ट्रांसवाल में जेल में डाल दिया जाता है और इस बार जो जेल की सजा है वो काफी यातनाओ भरी होती है इन्हें जेल में भूका रखा जाता है मार पीट करी जाती है इनके साथ और खास करके जो माइन वर्कर्स हैं उनके उपर बहुत सारे जुल्म ढ़ाय जाते हैं, गांदी जी को भी एक काल कोटरी में रखा जाता है उनको जब कोट ले जाते हैं तब एक आम कैदी की तरह किसी हत्यारे की तरह उनके हातों में बेडियां ड़ाली जाती हैं, इसके फोटोस जब छपते हैं अकबारों में, तो जो पूरा भारतिय समुदा है वो नाराज हो जाता है और कई सारे अन्य माइनर्स भी स्ट्राइक पर चले जाते हैं। ये पूरा आंदोलन जब साथ आफरिका में चल रहा होता है उसी वक्त गोपाल कृष्ण गोखले इस आंदोलन के बारे में, यानि साथ आफरिका में भारतियों पर हो रहे हैं जुल्म के बारे में भारत को बताने के लिए पूरे भारत की यात्रा करते हैं, भारतीय समुदाय के द्वारा इस पर जाच कमिशन बैटना चाहिए फाइनली भारतीय समुदाय और ब्रिटिश सरकार के बीच में बाचीट शुरू होती है इस बाचीट का हिस्सा थे गांधी जी भारत के वाइस रोय हार्डिंग, सी एफ एंड्रियूस जिनको कई बार दीन बंदू एंड्रियूस भी कहा जाता है, ये एक क्रिश्चन मिशनरी थे जो आगे चलकर भारत के आजादी के अंदोलन में शामिल हो जाते हैं और सौथ आफरिका की सरकार की तरफ से जनरल समट्स जो अब बन चुके हैं प्राइम मिनिस्टर, जो यूनिफाइड सौथ आफरिका है उसके ये प्राइम मिनिस्टर थे, तो इनके बीच में एक एग्रिमेंट होता है सौथ आफरिका की सरकार जादा तर भारतिये डिमांड्स को मान लेती है जो भारतिय समुदाय की डिमांड्स थी और इस प्रकार से गांधी जी का सत्यागरे काफी हद तक सफल रहता है इस एग्रिमेंट के कुछ समय बाद गांधी जी भारत की तरफ प्रस्तान कर जाते हैं लेकिन साथ आफरिका में जो ये पूरा स्ट्रगल है इसके कुछ की पॉइंट्स हैं आगे चलकर ये गांधियन वे ओफ स्ट्रगल का ब्लूप्रिंट यहां पर तयार हो चुका है उसी को फॉलो किया जाता है भारत में भी इसलिए हम इसके बारे में आज पढ़ रहे हैं तो सबसे पहला पॉइंट यहां पर यह था कि यहां पर कोई भी प्रकार की हिंसा नहीं देखने को मिली थी और यहां पर तयार होता है और यहां पर तयार होता है गांदी जी को यहां पर सबसे में एक्सपिरेंस जो मिला था वो यह कि गरीब लोगों को साथ लेकर वरकर्स लेबरर्स इन लोगों को साथ लेकर कैसे आंदोलन बनाया जाता है एक बड़ा जन आंदोलन कैसे लीड किया जाता है उसका एक्सपिरेंस मिलता है भारत में आपको यादी होगा कि कॉंग्रेस शुरुआत के 20 सालों तक कोई जन आंदोलन नहीं चला पाती है तो सभी को एक साथ लेकर चलना, सभी के मुद्दों के लिए लडना, ये भी यहाँ पर गांधी जी देखते हैं, experience करते हैं, बाशाई तोर पर भी South Africa में कई प्रकार के लोग थे, गुजराती मर्चंट्स थे, तमिल वरकर्स थे, इंडेंचर्ड लेबर्स थे, ये सभी South Africa छोड़कर अपने देश आता है, तो at the age of 46, उसके पास बहुत experience है, अंदोलन चलाने का, जन अंदोलन कैसे चलाया जाते हैं, और किस प्रकार से अंग्रेजी हुकूमत से negotiate किया जा सकता है, तो overall ये जो South African experiment है, ये भारत के लिए बहुत फायदेगा सोधा रा, क्योंकि इस बार fail भी होते हैं, लेकिन कई बार successful भी रहते हैं, तो इसी की पूरी कहानी आगे हम पढ़ेंगे, यहाँ पर एक ऐसी general fact है, याद रखेगा, South Africa और भारत के बीच का जो cricket match होता है, test series जो होती है, उसका एक particular नाम है, पहले इसको Gandhi Mandela Cup कहा जाता था, लेकिन गांदी जी की ज इसी प्रकार से भारत और और Australia के बीच में होने वाले test series में जो trophy दी जाती है, उसका नाम क्या है, उसका नाम क्या है? UKSC 2019 के prelims में एक question पूछा गया था, इन में से सही स्टेटमेंट कौन सा है आपको बताना है इसका अंसर मैं आपको दूँगा लेक्चर के अंत में अगर आप लेक्चर ध्यान से देखेंगे तो आपको इसका अंसर वैसे ही आ जाएगा तो गांदी जी का भारत के स्वाधीनता संग्राम में बहुत बड़ा रोल था अब दुनिया में चाहे वाट्साप फॉर्वर्ड कुछ भी कहते हूं लेकिन सच्चाई यही है कि रोल बहुत बड़ा था उसके पीछे कारण क्या है मास मुवमेंट यानि कि भारत के राष्ट्रिय आंदोलन को एक जन आंदोलन बनाने में गांदी जी का बहुत बड़ा हाथ था तो यह जो तीसरा फेज है हमारे राष्ट्रिय आंदोलन का यह कहलाता ही गांदियन एरा है क्योंकि इसकी शुरुआत होती है 1917 से तो जो होम रूल लीक वाला मुवमेंट था वहां तक आकर सेकेंड फेज खत्म हो जाता है और आपको याद हो तो होम रूल लीक के बाद एक गांदियन एरा कहते हैं और इस समय में जो सबसे बड़े राष्ट्रिय नेता थे पूरे देश के वो महत्मा गांदी ही थे इनके प्रिंसिपल्स जो थे वो थे अहिंसा, नौन वाइलेंस और सत्याग रहे के और ये दो अलग ही प्रकार के हत्यार थे जो पहली बार दुनि लिए ये आंदोलन इतना important है, तो गांदी जी ने सबसे बड़ा जो योगदान दिया अपना वो यही था कि राष्ट्रिय आंदोलन को एक सच्चे जन आंदोलन के रूप में बदल दिया, it was a mass movement under मात्मा गांदी, गांदी जी 1914 तक सौथ आफरिका में थे, वहाँ पर उन्ह से पहले politics में नहीं जाते, गोपाल कृष्ण गोखले जिनसे वो काफी सालों से संपर्क में थे, तो उनके कहने पर वो पूरे भारत का दौरा करते हैं, गोखले उनको कहते हैं, भारत आते ही कि तुम अभी politics मत जोईन करो, actively ना तो Congress जोईन करो, कोई संगठें जोईन मत करो Just take a tour of the country, पूरे भारत को घूमो, देखो, लोगों से बात करो, जानो की लोग क्या चाहते हैं, देश की क्या परिस्तिती है, तो इनी के कहने पर गांदी जी लगबाग डेड़ साल तक पूरे भारत में घूमते रहते, इन्होंने एक डेड़ साल तक कोई बहुत बड़ा अ आश्रम में थे, South Africa में, वो भी लॉट कर आये थे, तो उनके रहने के लिए एहमदाबाद में साबरमती नदी के किनारे एक आश्रम की स्थापना करी जाती है, जो एक तरह से Phoenix आश्रम का ही यहाँ पर उन्होंने फिर से उसी जैसा एक आश्रम स्थापित करने की कोशिश कर थी, आज इसको हम साबरमती आश्रम कहते हैं, एहमदाबाद सिटी में यह स्थित है, बहुत इंपोर्टन लैंडमार्क है, कोई भी विदेशी प्रदान मंत्री राश्टरपती आते हैं तो अकसर इस साबरमती आश्रम में जाते हैं, it is converted into a museum nowadays, तो गांदी जी जब भारत आ करके लेबर को भेजा दाता है दूसरे देशों में, यह समस्या इनको लगी, क्योंकि यह एक प्रकार की modern day slavery थी, देखो, slavery को England ने अपने देश में या अपने colonies में illegal करार दिया था, लेकिन यह उसका एक loophole निकाला गया था, कि अगर कोई व्यक्ति agreement साइन करके अपने आप स slavery में जा रहा है, तो वो गलत नहीं होगा, तो इसको indentured labor कहते थे, और इसको sign करके भारत के कई लोग दूसरे देशों में जाकर काम कर रहे थे, तो सबसे पहली जो दिक्कत समझ में आई गांदी जी को वो यही थी indentured labor वाली, उन्होंने देखा कि जो गरीब है, ignorant labor है, उनको पढ़ना लिखना नहीं आता, उनसे ये agreement sign करवा के उनको भेजा जा रहा है British colonies में, तो यही समस्या उन्होंने वहां South Africa में भी देखी थी और अब यहां भी वापिस देख रहे थे, कि यहां भी परिवार उसके कारण परिशान है, तो उन्होंने सबसे पहले इसके बारे में आपको option में मिलता है, तो indentured labor वाला लगाईएगा more correct ये वाला है, ठीक है, तो इस तरह की छोटी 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 चीज़ें आपको समझनी जरूरी है, तो गांधी जी ने क्या किया, इन्होंने जाकर सबसे पहले Vice Roy से मुलाकात करी, Vice Roy ने कहा कि ठीक है इसको हम बंद कर दें और सबसे पहले इस मामले को लेकर उन्होंने लोगों का support चाहा, तो support बहुत अच्छा था, गांधी जी की उमीदों से परे उनको support मिला, बहुत जादा support मिला in fact, और उन्होंने सरकार को ultimatum दिया कि आप 31 मई 1917 तक indentured labor को देश में खत्म कर दो, तो इनका response इतना अच्छा थ लोगों का इस मुद्दे के प्रती की वाइसरोय ने इस तारीक से पहले ही indentured labor system को समाप्त कर दिया, और ये जो पूरा मामला था, ये गांधी जी जब देश भर में घूम रहते हैं 1915-1916 में, उस समय ये मामला जो है, इनके काफी दिल के करीब भी था और ये एक तरह से testing the waters वाला काम था, यानि कि वो देख रहे थे कि क्या लोग उनको support करेंगे, क्या लोग एक जन अंदोलन के लिए तैयार हैं, तो इस मामले में जब उन्हें support मिला तो उन्हें लगा की नहीं, हाँ देश में लोग जो है वो थोड़े से जागरत हैं, और 20-30 साल से जो Congress काम कर रह है, someone who is insisting on truth, कि वो सत्य के लिए काम कर रहा है, सत्य चाहता है, लेकिन इसका real meaning ये नहीं था, कि कोई government से सच बुलवाना नहीं चाहते थे, इसका actual meaning ये था, in practice इसका meaning ये था, कि आप passive resistance दें, passive resistance और civil disobedience, ये दो घांदी जी के हतियार थे, इसको अगर विलकुल simple भाशा में आपको समझाओं कि इनका मतलब क्या है, तो एक scenario imagine करो, कि आपके घर पर आपकी माता जी ने आपको कहा है, कि बेटा तुम जाकर दुकान से ये सामान ले आओ, अब आप बैठ कर अपना टीवी देख रहे हैं, या कुछ भी काम कर रहे हैं, आपको नहीं जाना दुकान पे, तो passive resistance ये होगा, कि आप अपनी मम्मी की बात को ना माने और कहें कि मैं नहीं जाओंगा, ये काम आपको जिससे करवाना है, आप करवाईए, बट ये काम मैं नहीं करने वाला हूँ, दूसरा होता है civil disobedience, civil disobedience ये होगा, कि मैं तो दुकान जाओंगा नहीं, और मैं किसी को ज खड़े हो जाओ, कि ना तो मैं जाओंगा, ना मेरे भहिया, ना मेरी बहन, कोई भी नहीं जाएगा, घर का कोई साथ से दुकान पे जाकर ये सामान नहीं लेकर आएगा, तो this will be called civil disobedience, यानि कि आप सरकार को disobey कर रहे हो, और passive resistance होता है, कि active form में नहीं, बिना उग्र हुए बिना हिंसक हुए, अगर आप किसी को resist कर रहे हो, बेसिकली सरकार की खिलाफ हो आप, लेकिन कहीं पर भी हिंसा नहीं हो रही है, you are not aggressive, it is passive, तो इसको कहा जाता है, passive resistance, तो passive resistance हमें देखने को मिला था, non cooperation movement, अ सहयोग आंदोलन में, जहाँ पर गांदीजी ने कहा, लोगों को कि देश में आप सरकार का सहयोग ना करो, तो यह बिल्कुल वैसा है example है, जैसा कि आप अपने मम्मी का सहयोग ना करें, सामान लेकर ना आए, और दूसरा होगा, सविनय अवग्या, civil disobedience movement, जो हम देखेंगे 1930 में, civil disobedience में यह होगा, कि आप actively सरकार को कोई काम करने से रोक र सरकारी कामों को करने से रोक दिया, mainly वो salt सत्यागरह था, वहाँ से उसकी शुरुआत होगी, आगे कहानी पढ़ेंगे उसकी, तो यह passive resistance और civil disobedience, यह दो हत्यार थे, जिनके माध्यम से सत्यागरह किया जा रहा था, तो सत्यागरह को कई बार define करने की कोशिश करी गई है, गा कभी भी हिंसा का उप्योग नहीं करेगा, there would be no violence on the path of passive resistance और civil disobedience, यह बात सबसे important थी, अहिंसा इसका एक बहुत ही integral हिस्सा था, South Africa वाले time period में सत्यागरह की जो रूप रेखा तयार हुई थी, उसके अनुसार एक सत्यागरह से ये 3-4 उमीदे रखी जाती है, सबसे important है कि हमेशा सत्ये के mark पर रहो, अहिंसा का उप्योग करो, कभी भी हिंसात्मक नहीं होना है, जो गलत है, उसके सामने जुकना नहीं है जो भी consequence हो, चाहे jail जाना पड़े, चाहे फांसी चड़ना पड़े, लेकिन गलत के सामने जुकना नहीं है, जो भी suffering है, चाहे jail में डाला जा रहा है, यातना है दी जारी है, वो सब सहना पड़ेगा, जो भी evil doer है, उसके against, यानि कि यहां पर basically सरकारी होगी, British government होगी, और ये सब जहलने के बावजूद कभी भी हिंसा को नहीं अपनाना है, इन यातनाओं को सत्याग्रह का हिस्सा बनाना है, जो भी हो, सामने वाले से हमेशा प्रेम की भावना बनाए रखनी है, कभी भी उससे नफरत नहीं करनी है, hatred would not be part of his nature, it would be alien to his nature, only the brave and strong could practice सत्याग्रह, जो वाइसरोई चेमसवर्ड भारत में important नेताओं को invite करते हैं एक meeting के लिए और कहते हैं कि Britain का साथ दो इस Great War में, World War I उस समय चल रहा था, Britain और France, almost हार के कगार पर थे, ये बात है मार्च अपरेल 1917 की, जर्मनी ने कई जगे उनको बहुत करारी शिकस दी थी, खास करके Flanders campaign में Flanders Belgium में एक जगे है और वहाँ पर British Senik इतनी बुरी तरह से हा रहे थे कि English की भाषा में एक term introduced हो गया, Flanders Blues, इसको आज हम Post Traumatic Stress Disorder कहते हैं PTSD, लेकिन उस समय ये term नहीं था, तो कई बार ये शग्द इस्तमाल किया जाता है, आज भी Flanders Blue, तो Flanders जगे का नाम है, ठीक है, it ऐसे में जब उन्हें लग रहा था कि वो हार रहे हैं, तो उन्हें अपनी colonies का support सही है था, Britain ने US से मदद मागी थी, US ने कहा था कि हम शामिल हो जाएंगे युद्ध में, लेकिन अभी तक उनके सैनिक लड़ाई के मोर्चे तक पहुंचे नहीं थे, दूसरी और उनका साथ कि रशिया, वहाँ पर Russian Revolution शुरू हो गया था, तो Revolution से लग रहा था कि किसी भी समय रशिया इस लड़ाई से पीछे हट जाएगा, तो ऐसे में UK और France अकेले रह जाएंगे, तो इन्हों ने क्या करा कि British Army को reinforcement की ज़रूरत थी, तो colonies की तरफ अपने हाथ बढ़ा है, भारत में Vice-Roy ने सभी बड़े-बड़े नेताओं को नियोता दिया कि आप आओ, मुझसे मिलो, और इनका टार्गेट यही था कि नेताओं को बोलेंगे कि हिंदुस्तानी लोग रेकूरूट हो, आर्मी में जादा से जादा आर्मी के लोग वहाँ पहुंचें, ताकि हमारा campaign पाते करता आ रहा है इतने सालों से, उसको ये बोला जा रहा है कि हिंसा करने के लिए अपने देशवासियों को तुम बेजो, यानि कि अपने देश के नौजवान लड़कों को, 18-20 साल के लड़कों को फॉज में बेजा जाया किसी दूसरे देश में लड़ाई लड़ने क पाते हैं उस समय चल रही थी, यह secret treaties world war के पहले और उस समय world war के समय काफी चर्चा में चलती थी, इसके बारे में हम किसी दिन पढ़ेंगे जब हम world war के बारे में जानेंगे, तो यह secret treaty होते हुए भी हम इंग्लैंड का support कैसे करें, हम European powers एक दूसरे से लड़ रहे हैं, उसमे private secretary से करी और Champsward ने कहा कि जितना आप जानते हूँ अकवारों से उतना इंग मुझे पता है मैं थो secret treaty करी नहीं है तो secret treaty अगर हुई भी है तो मुझे उसके बारे में कोई जानक ही नहीं है मेरा काम यहाँ पर यह है कि मैं कि मुझे लगता है कि जो आदमी अहिंसा अहिंसा की बाते कर रहा था वो अचानक हिंसा के लिए लोगों को कैसे करता है तो I looked it up और मुझे ये बात इनकी आत्मकता के अंदर यहां पर मिली थी ठीक है तो वाइसरोय ने गांदी को कैसे convince किया Chemsford ने कहा कि अगर आपको लगता है कि British Empire overall एक सही काम कर रहा है It is a power for good अगर आप बड़े picture को देखते हो और भारत के लिए beneficial रहा है तो फिर मैं आपसे request करता हूँ कि भारत के लोगों को आप कहो कि आर्मी में recruit हो Empire को इनकी जरुरत है ठीक है तो इन बातों से गांदी जी संतुष्ट हो जाते हैं और Viceroy को अपना support देने का बादा कर देते हैं और गांदी जी इस तरह से World War 1 में अंग्रेजों को support करते हैं ये वाले fact directly पूछ लिये जाते हैं कि World War 1 में British government को कौन support कर रहा था कौन नहीं तो जहां जहां पर भी इनका जिक्रा आएगा बहुत ध्यान से इनको याद रखना highlight कर लेना, mark कर लेना तो गांदी वस supporting the British government during World War 1 लेकिन World War 2 में ऐसा नहीं होगा अब वाइसराय को वादा कर दिया था तो गांदी जी जाते हैं अपने गरह राज्य गुजरात और वहाँ पर खेडा district में जो एहमदाबाद के पास में इस्तित है वहाँ जाकर ये कई जगे प्रचार करते हैं, गाओं गाओं जाते हैं, लोगों से कहते हैं, नौजवानों से कहते हैं कि तुम आर्वी में शामिल हो और भारती लोगों को मदद करनी चाहिए British Empire की गांदी जी की उस वक्त ये belief थी कि अगर हम British Empire का support करते हैं, तो ultimately लड़ाई के बाद British सरकार हमारे मकसद के प्रती थोड़ी sympathetic रहेगी हमारा मकसद क्या है, भारत में नागरिकों को अधिकार मिले, याद रखना अभी भी इंडिपेंडेंस की बाते नहीं हो रही है, nobody is talking about पूर्ण स्वराज, कोई भी बात नहीं कर रहा है कि पूरी आजादी देदो, अभी तो बात इतनी हो रही थी, होम रूल लीग की, या फ और ये लॉर्ड चेम्सवर्ड वाली जो कॉन्फरेंस है, इसके दौरान मैंने अपनी नहीं लेकिन अपने देश के, अपने राज्य के लोगों को बोला कि जाकर अंग्रेजों की मदद करो, आर्मी में शामिल हो, और इस खेडा वाले के दौरान तो गांधी जी की खुद क की तब इत काफी खराब हो गई थी, और इन्होंने लिखा है कि मुझे लग रहा था कि मैं तो खुद मर जाओंगा इस समय, बट स्टिल वो रिकवर हो गए, और उन्हें लगता था कि इतनी मुसीवतों में जब हमने साथ दिया है ब्रिटिश एंपायर का, तो वो हमें बरा जी का पहला अंदोलन है भारत में, जो मैंने आपको पहले बताया था, indentured labor वाला अंदोलन, वो इतना बड़े स्तर पर नहीं था, और जादा तर जगे जब वो question पूछा जाता है, तो उसके answer में आपको चंपारन सत्यागरे ही मिलेगा, ठीक है, अगर कभी भूले भटके indentured labor वाला सवाल आ जाए, तो उसको भी लिख देना, दोनों का time period थोड़ा सा मिलता जुलता है, लेकिन वो 1916 में हुआ था, और ये 1917 में होता है, तो चंपारन सत्यागरे क्या है, civil disobedience moment है, जो राश्टर व्यापी civil disobedience सभीने अवग्या अंदोलन होगा, वो कब होगा, 1930 में, ल यहाँ पर दो चंपारन है, आज के समय में, west चंपारन और east चंपारन, तो यह west चंपारन district है, यह east चंपारन है, तो इस area में, नेपाल border के पास वाला जो area है, यहाँ पर यह अंदोलन हुआ था, these are the chंपारन districts, तो चंपारन district में क्या था, indigo की खेती होती थी, अब आपको याद होगा, मैंने एक पिछले lecture में आपको indigo revolt के बारे में पढ़ाया था, और उसमें मैं आपको बताया था कि indigo की खेती ना करने के लिए कानून पास कर दिया गया था, तो वो कानून mostly follow हो रहा था, लेकिन जब world war छिड़ता है, तो जो जर्मनी से artificial indigo आता था ना, उसकी supply रुख गई, यह synthetic dye जो है, जिसने replace कर दिया था natural indigo को, इसकी supply रुख गई, तो फिर से जो European planters हैं, वो किसानों को मजबूर करने लग गए कि आप indigo गाओ, तो 1914 के बाद से यहाँ पर indigo की खेती फिर से बड़े रूप में करी जाने लगती है, और उसके लिए European plantation owners किसानों को मजबूर करते हैं, और मजबूर करते हैं कि आपकी जमीन के 3 बटा 20 हिस्से पर, यानि कि 3 by 20 part of your land, उस पर indigo की खेती करनी कमपल सरी है, इसको कहा जाता था 3 कठिया system, यानि कि जमीन के अगर 20 हिस्से कर दो, तो 3 part में, यानि मानलो अगर 100 एकड की जमीन है, तो उसमें आ Europeans के हाथ में इसकी prices होती थी, indigo का पौधा जमीन की fertility को भी थोड़ा कम कर देता है, और सबसे important European plantation owners किसानों से बहुत जादा जमीन का rent लिया करते थे, और अगर कोई किसान indigo नहीं उगाता या देरी से उन्हें पैसा देता है, तो उस पर illegal dues भी लगाया जाते थे, तो किसान चमपारन के बड़े परिशान थे, और इनी परिशानियों को लेकर, राजकुमार शुकला, जो कि इस एरिया के खुद एक बहुत बड़े money lender और किसान वहा करते थे, ये जाकर मिलते हैं गांदी जी से, actually इनकी गांदी जी से मुलाकात हुई थी, 1916 में जो Congress का devotion हुआ था, तो इन्हों ने गांदी जी को जाकर convince किया, कि आप गुजरात छोड़ो पहले यहां हो, चमपारन में आकर देखो कि क्या हो रहा है, गांदी जी ने अपनी आत्मगता में लिखा है कि मैंने तो जीवन में कभी चमपारन का नाम ही नहीं सुना था, कि चमपारन कहां पर है, म पैसे rent देना बंद कर दो, जो जमीन का rent होता है वो मत दो, और इंडी गो उगाना बिलकुल बंद कर दिया जाए, तो इस प्रकार का एक आंदोलन गांदी जी महाँ पर शुरू करते हैं, किसानों से जाकर हर गाओं में मिलते हैं, तो ये सब जब चल रहा होता है, तो थोड़ा सा जुकती है, और प्रशासन ये तै करता है कि एक कमिटी घटित करी जाएगे, और इस कमिटी में गांदी जी को भी शामिल किया जाएगा, और ये देखेंगे कि किसानों की समस्या actually में क्या है, और अगर कुछ उसका निवारन किया जा सकता है, तो किया जाएगा तो कुल मिलाकर यहाँ पर प्रशासन थोड़ा सा जुकता है इस civil disobedience के सामने है, passive resistance के सामने है, क्योंकि इन्होंने ये सब कभी देखा ही नहीं था कि किसान कुछ उगाई नहीं रहे हैं, तीन कटिया system को following नहीं कर रहे हैं, tax दिने से मना कर रहे हैं, मार पीट का कोई असर नहीं हो रहा है, उनको धमकाया जा रहा है, तो वो धमकी देने पर भी कुछ नहीं कर रहे हैं, तो ये सारी बातें civil disobedience movement को एक unique movement बनाती हैं, तो ये जो अंदोलन था, इसमें कुछ वकील भी शामिल होते हैं, पटना के prominent वकील थे जैसे राजेंदर परसाद, तो ये उन किस इस आंदोलन में शामिल होते हैं, और इन से inspire होकर permanently देश के आजादी के आंदोलन में शामिल हो जाते हैं, तो finally गांदी जी authorities को convince कर देते हैं, कि ये तीन कठिया system तो गलत है, इसको हटाओ, तो वो जो committee है, वो भी अपनी report में यही कहती है, कि तीन कठिया system गलत है, और इसम शुरू हो जाती है, और लगबग 10 साल बाद सारे plantation owners ये area छोड़ कर चले जाते हैं, तो इस प्रकार से गांदी जी आते ही अपने पहले बड़े political आंदोलन को सफलता पूरवक अंजाम पर पहुँचाते हैं, दूसरा आंदोलन है खेडा सत्यागरे, ये हुआ था गुजरा अला area है, तो खेडा district जो है, यहां पर हुआ था non-cooperation movement, अब याद रखना जो देश व्यापी non-cooperation movement है, वो होगा 1920 में, लेकिन जो ये localized non-cooperation movement है, असायोग आंदोलन, ये हुआ था 1918 में, इसके बीचे कारण क्या था, खेडा district में एक बहुत बड़ा अकाल पड़ा था, 1918 मे फसलें हुई नहीं थी अच्छे से, crops had failed, तो किसान चाते थे कि उस साल का tax ना देना पड़े, अब जब ये आंदोलन शुरू आता, उस समय गांदी जी जो है, वो चंपारन में थे, तो ground पर इस आंदोलन को lead करने वाले जो प्रमुख नेता थे, वो सरदार वल्लब भाई पटेल थे, पटेल भी इस समय तक गांदी जी के संपर्क में थे, लगातार वो लोग कम्यूनिकेशन में रहते थे, चिट्टियों के माध्यम से, और गांदी जी ने पटेल से कहा था कि आप इसको lead करो, तो कहने को देखो leadership गांदी जी की थी, लेकिन ground पर जादा काम सरदा शामिल हुए थे, ठीक है, अब यहाँ पर हुआ यह था कि जब फसलें fail हुई थी, तो किसानों ने कहा कि आप 1918 में tax मतलो, 19 के लिए भी कम लो, अगले साल भी कुछ पता नहीं है, तो यहाँ पर organization जो था उसका नाम आपको याद रखना है, गुजरात सभा, यह गुजरात गुजरात में, इसमें mainly किसान और कुछ किसान नेता शामिल थे, तो गुजरात सभा ने सरकार से कहा था कि आप revenue जो है, इस साल का मतलो, अगले साल का कर लेना, 1919 का, लेकिन जो Bombay Presidency की सरकार थी, उसने मना कर दिया कि नहीं, कोई प्रकार की छूट आपको नहीं मिलेगी, तो कई किसानों की जमीने जब्त कर दी गई, और सरकार ने auction कर दिया उनको, किसी और को बेज दी, जिसने भी उची बोली लगाई, उन्हें बेज दी गई, तो कई किसानों की जमीने यहाँ पर seize कर दी जाती है, इस आंदोलन की एक और खास बात ये थी, कि पहली बार, मान जाती है, कि हाँ ठीक है, टाक्स को हम कम कर देंगे, तो यहाँ पर अगेन अंदोलन सक्सेस्फुल रहता है, 1918 का टाक्स तो हटाई दिया गया, और 19 और 20 का भी टाक्स सस्पेंट कर दिया गया, और आगे भी कुछ सालों के लिए टाक्स में बढ़ोतरी नहीं होगी, यह अगरी पारिक, मोहनलाल पांडया, रवी शंकर व्यास, यह सभी important नेता थे, और आपको जानकर यहाँ पर यह काफी हरानी होगी, कि सेम राजेंदर प्रसाद की तरह सरदार पतेल भी एक बहुत ही successful lawyer थे, in fact he was one of the highest paid lawyers in एहमदाबाद, लेकिन यहोंने अपनी एक बहुत साथ दिया था, तो इसके बाद यह पूरी तरह से politics में आ जाते हैं, आगे चलकर Congress में, यह President भी बनेंगे, and he became a big part of the Indian National Movement, तीसरा आंदोलन है, एहमदाबाद मिल स्ट्राइक, अब एहमदाबाद मिल स्ट्राइक जो है, यह पहली भूखड़ताल थी, गांदी जी ने बहुत भूखड़ताल करी अपने पूरे करियर में, और इन में सबसे पहली भूखड़ताल यहाँ पर एहमदाबाद मिल स्ट्राइक के केस में होती है, एहमदाबाद शहर में बहुत सारी textile मिले थी, इन textile मिल्स में जो मजदूर थे, उनका owners के साथ एक dispute हो गया था, dispute क्या था, plague ब बढ़ाई जा रही थी, तो मजदूर जो है, मिल मजदूर वो कह रहे थे कि हमारी तंखाओं को बढ़ाया जाए 50%, ताकि जो महंगाई बढ़ी है, वर्ल्ड वार वन के कारण काफी महंगाई हो गई थी, उससे हम उससे निपट सकें, हमारी daily जरूरतों को हम पूरा कर सकें, लेकिन जो मील ओनर हैं, वो कह रहे थे कि हम केवल 20% बोनस देंगे, तंखा 50% नहीं बढ़ाएंगे, मील मजदूरों की हरताल के बावजूद मील के मालिक पैसा बढ़ाने को तयार नहीं थे, इनफाक्ट उन्होंने बॉम्बे से लोगों को बुला कर यहां पर काम करवाना शुरू कर दिया, ऐसे में जो मजदूर हैं, वो अनुसुया सारा भाई की तरफ जाते हैं मदद के लिए, अनुसुया सारा भाई जो हैं, वो खुद एक मील ओनर की बहन थी, छोटी बहन थी, अंबालाल सारा भाई, he was one of the richest meal owners of Ahmedabad, और यह सारा भाई family बहुत famous है, अंबाला सारा भाई, यह मजदूरों को support करती थी, इन्होंने पहले भी एक हड़ताल में मजदूरों की मदद करी थी, इस सारा भाई family के friend गांदी जी भी थे, तो गांदी जी को अनुसुया बेन ने जाकर बुलाया कि आप इस मामले में mediation कर लो, आप शामिल हो, तो गांदी जी जो में अहिंसा के पत पर रहना है, हिंसा का रास्ता नहीं अपनाना है, कभी भी factory में तोड़ फोड या मील के अंदर कोई हिंसा नहीं होनी चाहिए, तो मील ओनर इस 35 प्रतिशत के लिए भी नहीं माने, तो उसके बाद गांदी जी ने भूह अड़ताल करी, वो भूह अड़त ये हड़ताल बंद हो जाती है, मजदूरों को 35 प्रतिशत तंखा में इजाफा मिल जाता है, और गांदी जी का जो स्टैचर है, वो भी थोड़ा सा बढ़ जाता है, गांदी जी का कद यहां पर बढ़ गया, क्यूंकि बिलकुल ही अहिंसात्मत तरीके से इन्होंने इस strike को resolve करवा दिया था, आगे चलकर अनुसुया बेन एहमदाबाद टेक्स्टाइल लेबर असोसियेशन की स्थापना करती है, 1920 में, ये भारत में महिलाओं के मजदूर अंदोलन का पहला संगटन था, और इसको कई बार मजदूर महाजन संग, इस नाम से भी जाना जाता था, य लिख लेना, मैंने या PPT में लिखा हुआ नहीं है, तो ये गांदी जी के तीन शुरुवाती मुवमेंट्स थे, अब इसके बाद अगले लेक्चर में मैं आपके साथ डिसकस करूँगा, जलियावाला बाग, मैसेकर, नॉन कॉपरेशन मुवमेंट, पूरा 1919 के आगे का घ वन और थ्री करेक्ट हैं, तो इसका आंसर हो जाए, बाच को जॉइन करना है, दोस्तों इस सीरीज के लेक्चर नंबर 35 में हमने होम रूल लीग मुवमेंट के बारे में जाना था, ये होम रूल लीग मुवमेंट 1916 में 17 में अपने चरम पर था, लेकिन मॉन्टागू के ड भारतिय मामलो का मंत्री है, that was Montagu at that time, तो अगस्त 1917 में Montagu declaration के बाद, जो भारत में होम रूल लीग मुवमेंट चलाने वाले नेता हैं, उनको ये आश्वासन दे दिया गया था, कि आपको थोड़ा सा स्वायत शासन मिल जाएगा, एक self-governing institution की शुरुवात होगी भारत में एक responsible government होगी, जो किसके प्रती responsible होगी, जनता के प्रती responsible, जैसा आज की सरकारे हैं, क्योंकि हमारे जो चुनेवे नेता हैं, वो कहां जाते हैं, लोग सवा में, और जो executive है, वो responsible होता है, किसको लोग सवा में बैटे, members के प्रती, तो बिलकुल वैसा system नहीं, लेकिन उसकी श स्वदेशी आंदोलन के पहले है, जिसमें moderates काफी हावी थे, उसके बाद extremist नेताओं का वाला जो दौर है, 10-12 साल ये चलता है, और अब गांधियन फेज शुरू होने वाला है, तो हमने गांधी जी के बारे में पहले ही lecture number 37 और 38 में जान लिया है, आज हम आगे बढ़ें कौन सी वो इवेंट्स थे, जिनके बाद गांधी जी इस राश्ट्रिय आंदोलन में बड़े स्तर पर शामिल होते हैं, तो देखें, अब मॉन्टागू चेम्सफर्ड रिफॉर्म्स की तैयारी चल रही थी, क्योंके मॉन्टागू ने प्रॉमिस कर दिया था, 1917 में की 1918 में इसको पारित करने का पूरा प्लान था, कर भी दिया गया, और 1919 में इसे भारत में लागू कर दिया गया, मॉन्टागू चेम्सफर्ड रिफॉर्म्स को, इसके बारे में हम नेक्स लेक्चर में पढ़ने वाले हैं, लेकिन इस रिफॉर्म से पहले, अंग्रेजी सरकार दो और कानून लेकर आती है legislative council में, और ये कानून क्यों लाए गए थे, क्योंकि militant nationalism 1910 के दशक में अपने चरम पर था, क्या आपको याद है, मैंने आपको बताया था, एक German-Indian conspiracy थी, उधर अमेरिका में भी कई लोग plan कर रहे थे, कि society बना रहे थे, कि भारत को आजादी द पर था, British इसे आतंगवाद कहते थे, लेकिन हम इसे militant nationalism कहते हैं, तो इसी nationalism को रोकने के लिए, दो कानून पास किये गए, और ये कानून किसके suggestion पे पास किये गए थे, Rollet Commission के, तो एक British judge थे Sydney Rollet, तो sir Sydney Rollet ने एक committee बिठाई गई, एक commission बिठाई गया, इनकी अध्यक्षता मे और इनसे पूछा गया कि कानून में किस प्रकार से बदलाव किये जाएं, ताकि सरकार के खिलाफ काम करने वाले, देश-दुरो का काम करने वाले लोगों को सजा दी जा सके, तो ये जो seditious conspiracy चली थी, बेसिकली वो जो जर्मन वाली conspiracy थी, उससे चिंतित होकर British सरकार Rollet Commission को ब कर दिया गया, लेकिन दूसरा वाला पास कर दिया गया, जिसको आगे चल कर कहा गया, Rollet Act, Rollet Commission के दो मेन सुझाव थे, सबसे पहला सुझाव ये था कि कानून ऐसा हो जिसमें किसी को भी बिना अदालत ले जाए, दो साल जेल में रखा जा सके, कोई भी activist, जिसके पास अगर अखबार भी मिल जाता है, कोई seditious newspaper मान लो, मैं उस समय का एक भारत में रहने वाला व्यक्ति हूँ, मेरे घर पर कोई ऐसा अखबार आता है, जिसमें अंग्रेजी सरकार को हटा देने की बाते लिखी गई है, तो वो एक seditious, यानि कि देश-द्रोही newspaper माना जाएगा, और वो अखबार भी किसी के घर पे मिल जाता है, तो भी उसको guilty मान लिया जाएगा, चाहे उसने किसी गतिविदी में हिस्सा लिया हो, या नहीं लिया हो, उसने bomb बनाए हो, नहीं बनाए हो, लेकिन किवल अखबार मिलने जैसी छोटी सी चीज़ पर भी किसी को भी guilty माना जा सकता ह तो basically अदालतों में कुछ प्रूव करने के आवशकता नहीं थी, दो साल तक बिना trial के किसी को भी jail में रखा जा सकता है और deport किया जा सकता है, deport का मतलब है आम तोर पर किसी और देश भेज देना, लेकिन दूसरा पास कर दिया गया और इसको आगे चलकर कहा गया रॉलेट act, इसका official नाम क्या था, एनर्कियल and revolutionary crimes act, तो आप देख रहे हो जो revolutionaries थे, उनको सजा देने के लिए, उनसे निपटने के लिए, और एनर्किय से बचने के लिए, सरकार ये कानून पास करती है, अब इस कानून के जादातर जो प्रावधान थे, वो 1915 में पास किये गए Defense of India Regulation Act से मिलते जुलते थे, आपको याद होगा तो मैंने उस लेक्चर में बताया था, कि Defense of India Act जब आया था, उसके बाद इन गतिविदियों पर काफी हद तक लगाम कस्दी गई थी, क्योंकि ये बहुती strict कानून था, World War I के समय ये लाया गया था, इन सभी conspiracies के खिलाफ, अब इसी कानून को और strict बना दिया गया, तो इसी के जाला तर प्रावधानों को रखकर और कुछ एड़ करकर, एनार्कियल एन्रेवल्यूशनरी क्राइम्स एक्ट लाया गया, जिसको हम आम तोर पर रॉलिट एक्ट कहते हैं, तो आपको ये वाला नाम याद रखना बहुत ज़रूरी है, इसको स्टार माक कर लो, डिरेक्टली प्रिलिम्स में ये नाम से पूछा जा सकता है, एनार्कियल एन्रेवल्यूशनरी क्राइमस एक्ट को किस नाम से जाना जाता है, तो मार्च 1919 में ये कानून लाया जाता है, भारत में पास किया जाता है, और ये इतना draconian था, यानि कि इसमें बिना किसी evidence के, केवल शक के बिना पे लोगों को दो साल जेल में रखने की बातें थी, तो इससे जो भारतिया members थे, जो elected थे इस legislative council में, वो नाराज हो गया और उन्होंने इस्तिफा भी दे दिया, तो मुहमद अली जिन्ना, मदन मुहन म मजरूल हक, जैसे कई prominent नेताओं ने इस legislative council से अपना इस्तिफा दे दिया, इन्होंने कहा कि ये तो बिलकुल इस draconian कानून है, ये हमारे लोगों के बिलकुल खिलाफ है, लेकिन फिर भी roll attack पास कर दिया जाता है, तो roll attack लाने के पीछे सबसे बड़ा कारण क्या था, militant nationalistic activities जो 1907 के स्वदेशी आंदुलन के खत्म होने के बाद जादा बढ़ गई थी, और पिछले 10 सालों से British इस से काफी परिशान थे, इसमें सबसे बड़ा point ये था कि किसी को भी शक्त के basis पर, suspicion के आधार पर देश-दुरो का मुकदमा उसके उपर चलाया जाएगा, और मुकद करके ले जा सकती है, without any warrant, कोई भी आप appeal नहीं कर सकते है अदालत में, नहीं कोई petition कर सकते हो, ऐसे arrest के खिलाफ दो साल तक, अब कानून लाया तो militant nationalist के खिलाफ था, यानि कि जो हिंसा का रास्ता अपना कर सरकार को उखाड फेकना चाहते थे, लेकिन इसके दाएरे में कानून के दाएरे में आता था, और इनके साथ भी वही बरताव हो सकता था, जो militant nationalist के साथ हो रहा था, तो ये इस कानून का सबसे बड़ा problematic aspect था, रॉल अट आट के तहट दर्ज हुए cases को सुनने के लिए एक special अदालत बनाए गई जिसमें तीन high court judges होते थे, और इस अदाल साल आप जेल में रहेंगे, इस special अदालत को इतना power दिया गया कि Indian Evidences Act के तहट जो चीज़ें आम तौर पर सबूत के तौर पर okay नहीं थी, जिनको accept नहीं किया जाता है सबूत के तौर पर, उनको भी यहाँ पर accept कर लिया गया, तो यानि कि आपको मैंने बताया, अकभार मिल पुलिस किसी व्यक्ति को शक्त के आधार पर उठा कर ले गई, उसे 15 दिन जेल में रखा, लेकिन अदालत में नहीं पेश किया गया है, या फिर कोई FIR भी officially दर्ज नहीं करी गई है, तो ऐसे मैं आप अदालत का दर्वाजा खट-कटा सकते थे, habeas corpus writ के तहट और कह सकते थ कि उसको court में पेश किया जाए, अगर आपने Indian polity पढ़ी है तो आप जानते ही होंगे कि हमारे समयधान में भी ये writ है, और ये अंग्रेजों के समय में भी थी, तो ये वाली writ suspend कर दी गई, basically world war one के दोरान, जो भी सक्त कानून लाए गए थे, कई जगे लाए गए थे, ऐसा न आनून continue किये गए, और इनको permanent law बना दिया गया वाया roll attack, और इसी roll attack के तहट, press पर भी काफी सारी restrictions को लगाया गया था, roll attack को describe करता हुआ, उस समय का एक बहुत famous नारा था, ना दलील, ना वकील, ना अपील, तो अगर आप पर roll attack के तहट case किया जाता है, तो ना तो आप आप कोट में दलील दे सकते हो, evidence act आपके खिलाफ काम करेगा, ना तो कोई वकील hire किया जा सकता है, और ना ही किसी उच्च अदालत में अपील करी जा सकती है, तो अगर बिलकुल एक line में इस roll attack का अगर आप जिस्त चाहो तो यही था, और यही उस समय नारा दिया गया, इस चंद लोगों के लिए आप पूरे देश में इस प्रकार का draconian कानून पास नहीं कर सकते, कई लोग हैं हमारी तरह या Congress की तरह, जो इस वक्त बिलकुल अहिंसा के पत पर चलकर, आजादी या फिर कुछ स्वायतता की demand कर रहे हैं, तो उनका यह कहना था, not everyone should get punishment in response to isolated political crimes, तो और देश व्यापी प्रोटेस्ट की घोशना करी, यह गांदी जी का पहला national protest था, पहला देश व्यापी सत्यागरह था, रॉलट सत्यागरह इसका नाम दिया गया, इस रॉलट सत्यागरह को सफल बनाने के लिए गांदी जी ने सबसे पहले एक सत्यागरह सभा बनाई, और गई मेंबर्स को शामिल किया गया, क्योंकि इन Home Rule League मेंबर्स ने अभी दो साल पहले ही एक आंदोलन चलाया था, उनको काफी experience था, इनकी सहायता ली गई, Pan-Islamist को भी इसमें शामिल किया गया, ये वो लोग थे जो Ottoman Empire के विभाजन के खिलाफ थे, और Ottoman Emperor के, यानि कि खलीफा क हटाये जाने के खिलाफ थे, तो इनका जो रोल है, वो हम जादा detail में discuss करेंगे, non cooperation moment जो आने ही वाला है अगले lecture में, इस सत्याग्रह में, actually मैं करना क्या था, तो सबसे पहले गांदीज ने कहा कि एक हड़ताल होगी, देश वे आपी हड़ताल का आयोजन किया जाएगा, द लोग अपने आपको अरेस्ट करवाएंगे, अगर सरकार उन्हें अरेस्ट करने आती है, पुलिस अरेस्ट करने आती है, तो कोई मना नहीं करेगा, खुशी-खुशी लोग जेल जाएंगे, तो इस प्रकार से रॉलर्ट सत्याग्रह ने देश के राष्ट्रिय आंदोलन की दिशा बदल दी, कैसे? स्वधेशी आंदोलन के समय, लोग अपने आपसे ही कारेकरम चला रहे थे, लेकिन इस बार एक पर्टिकुलर डिरेक्शन था, गांदी जी ने कुछ स्पेसिफिक बाते कही थी, कि इस प्रकार की बाते हैं, इस प्रकार के आक्ट आपको करने हैं, तो इस बार केवल बातचीत नहीं थी, वरबल एक्सप्रेशन नहीं था, बलकि कुछ करके आपको अपना विरोध दिखाना था, और दूसरा सबसे important fact ये था, कि इस आंदोलन में किसान, artisans और गरीब लोग भी पहली बार शामिल हो रहे थे, स्वधेशी आंदोलन में किसा आने वाले 30 सालों के लिए एक जन आंदोलन बन जाएगा, अभी तक राश्ट्री आंदोलन केवल कुछ लोगों तक, हजार, कुछ लाग लोगों तक सिम्टा हुआ था, अब ये करोडो लोगों का आंदोलन बन जाएगा, it turns into a proper mass movement, तो स्वधेशी आंदोलन भी एक जन आं nationalism काफी चरम पर था, और इसी समय में जब रॉलर्ट आक्ट आया, तो लोगों को लगा कि ये तो हमारे साथ गलत होगा, बेद भाव होगा, तो रॉलर्ट सत्यागरे की अपील पर यहां पर बहुत लोग इखटा हो गए, और सरकार को भी ये लगने लगा, ब्रेटिश सरका को पंजाब में बुलाना शुरू कर दिया, अब इस समय पंजाब में दो कैरेक्टर्स हैं जिनके नाम आपको पता होने चाहिए, दोनों के नाम थोड़े मिलते जुलते हैं, इसलिए कई बार लोग कन्फ्यूस भी हो जाते हैं, तो यहां पर अभी इस पश्ट कर लो, मिलिटरी को लीड कर रहे थे ब्रिगेडियर जनरल रेजिनेंट डायर, रेजिनल डायर जो है यह वो आदमी है जिसने ओन ग्राउंड जलिया वाला बाग में गोली चलाने का आदेश दिया था, और उस समय पंजाब का लेफनेट गवर्नर था माइकल ओडवायर, थोड़ा किया था, कि जो भी डायर ने एक्शन्स लिये, उसमें मेरी सहमती थी, इस तरह की बातें ओडवायर ने कही थी, तो जलिया वाला बाग मैसेकर के लिए इन दोनों को जिम्मेदार माना जाता है, तो डायर ने तो ओन ग्राउंड गोली चलाने का आदेश दिया, और माइकल ओडवायर का इन एक्शन्स के लिए पूरा सपोर्ट था पीचे से, ठीक है, तो ये दोनों नाम आप याद रखेगा, अब जलिया वाला बाग नरसनहार के बारे में बात करने से पहले आपको दो घटनाओं के बारे में जानकारी होनी चाहिए, इसका बैक्राउंड है, दो important घटनाए हैं जो आपको बता होनी चाहिए, देखे जब रॉलेट सत्याग्रह की अपील करी गई थी गांदी जी की तरफ से, तो पंजाब में कॉंग्रेस के दो नेता थे जो काफी active थे इस सत्याग्रह को ground level पर organize करने में, उनमें थे डॉक्टर सहफुद्दीन किचलियू जो कि एक मुस्लिम वकील थे और डॉक्टर सत्यपाल जो कि एक हिंदू डॉक्टर थे, ये दोनों ही नेता साथ में मिलकर काम करते थे और endeavor very active, तो सरकार को लगने लगा, प्रशासन को लगने लगा कि इनको अगर जेल में डाल दिया, तो काफी हद तक ये movement दीरे पड़ ज लिया गया, तो इन्हें धोके से एक तरह से रात को अरेस्ट करके बेज दिया गया जेल में, इससे लोग काफी नाराज होगे जो इनके supporters थे, उन्होंने तै कि 13 अप्रेल को इसके खिलाफ प्रदर्शन किया जाएगा, और 13 अप्रेल बैसाखी का दिन भी था, इसी बीच 11 एक और घटना होती है, जिससे ब्रिटिश प्रशासन और खास करके जनरल डायर काफी गुसा हो जाते हैं, 11 अप्रेल को क्या होता है, कि मार्सेला शेर्वूड नाम की एक इंग्लिश मिशनरी जो स्कूल चलाया करती थी, एक काफी एजेड महीला थी, ये 600 बच्चों का स्क स्कूल चलाती थी, और जब महुल खराब होता, दिख रहा था, प्रदर्शन, स्ट्राइक, हड़ताल की बाते हो रही थी, तो ऐसे में स्कूल बंद कर दिया गया, और बच्चों को उनके घर बेजा जा रहा था, तो ये जब बच्चे एक गली से निकल रहे थे, तब उन प पहुचा दिया, सेफली, लेकिन इससे डायर काफी नराज हो जाता है, डायर क्या करता है, उसके बाद उस गली में जाता है, जहां पर यह हमला हुआ था, और वहाँ पर सभी लोगों को इस प्रकार से सड़क पर रगड कर चलवाया गया, as a punishment, डायर के इस सक्त रवेए के क पहुच नहीं पाया, क्योंकि ये 12 तारिक के बाद ही रिलीस किया गया था, और 13 तारिक को पहले से एक प्रोटेस्ट बैंड प्लैंड था, और साथी साथ बैसाखी का दिन भी था, तो ऐसे में लोगों को इस order के बारे में पता नहीं था, कि भीड इखटी करने पर सरकार ब अज के समय में ऐसा नहीं होता था तब, अब आता है 13 अपरेल 1919 का दिन, जलियावाला बाग जो कि अमरित सर शहर के बीचो बीच थित है, हर्मंदर साहिब मंदर जिसको हम गोल्डन टेंपल भी कहते हैं, उसके नस्दीक ही है, तो यहाँ पर लोग इखटा होते हैं, क्योंक बीड इखटी होती जा रही थी, तो वहाँ पर जो लोग मौजूद थे, वो सभी उस प्रोटेस्ट में हिस्सा नहीं ले रहे थे, जातर लोग को इन प्रोहिबिटरी ओर्डर के बारे में पता नहीं था, कई लोग तो केवल बैसाखी के मौके पर अपने गाउं से शहर की तरफ आये थे, मेले वगेरा में गूमने फिर ने, तो ऐसी भीड भी यहाँ पर एकटा थी, लेकिन साथ ही साथ एक यहाँ पर प्रोटेस्ट रैली भी चल रही थी, इस जलियाँ वाला बाग में, रैली क्यों चल रही थी, मैंना आपको बताया, सैफुदिन किचलू और ड और कुछ देर बाद यहाँ पर फाइरिंग शुरू कर दी जाती है, लगबक 10 मिनिट तक यह गोली बारी चली थी, और 1650 राउंड यहाँ पर फाइर कर दी गए 10 मिनिट में, और इनकी सारी गोलियां खत्म हो गई, तब इन्होंने गोली बारी करना बंद किया, आज भी प्रिटार के ओफिशल आंकडों में 380 लोगों को मृत बताया गया और 1100 लोग घायल हुए थे, लेकिन जो लोकल सोर्सिस थे उन्होंने सब ने यह बात कई थी, कि मरे हुए लोगों की संख्या कम से कम हजार से उपर है, मिनिमम 1,000 प्लस डेट बॉडिज वहाँ पर उस द ना गरी, लेकिन House of Lords जो कि बिटेन की Parliament है, वहाँ पर क्या होता है, जनरल डायर की तारीफ है करी जाती है, जनरल डायर के लिए स्पेशल तारीफ करी गई और इससे लोग और ज़्यादा गुस्सा हो जाते हैं, और इसके तुरंद बाद एक कानून पास किया जाता है, Indemnity Act इसमें Indemnity Act में ऐसे प्रावधान बनाये गए, जिससे कि जो भी Army Officer इस हत्याकान्ड में इस जलियाँ वाला बाग नरसनहार में involved थे, उनको सजा नहीं होगी, उन्होंने जो भी वहाँ पर किया, उसके लिए उन्हें कभी सजा नहीं हो सकती, ये protection उन्हें मिल गया, तो इस Ind Indemnity Act को White Washing Bill भी कहा जाता है, लेकिन देश में लोगों का गुसा बढ़ता ही जा रहा था, और London के अकबार तक अपनी सरकार के खिलाफ हो गए थे इस बार, कई बड़े लोगों ने British सरकार से मिले सम्मान को वापिस कर दिया, जैसे कि Rabindranath Tagore ने अपना Knighthood return कर दिया, टेगोर कहा जाने लगा, गांधी जी को भी एक कैजरे हिंद मेडल मिला था, टाइटल नहीं था, ये मेडल था, जो इन्हें बोयर वार के दौरान दी गई सेवाओं के लिए मिला था, ये भी इन्होंने British सरकार को लोटा दिया, जलिया माला बाग नरसन हर के 5 दिन बाद ही गांधी जी ने रॉलट सत्यागरए वापस लेने की गोशना कर दी, क्योंकि वो हिंसा के खिलाफ थे, और देश में ऐसा महल था, कि शायद हिंसा भढ़क सकती थी, लोगों में इतना गुसा था, कि उन्होंने रॉलट सत्यागरए को वापस लेना ही ठीक समझा, तो अगर आपसे पूछा जाए कि रॉलट सत्यागरए सक्सेस्फुल था या नहीं, तो आंसर होगा नहीं, तो रॉलट सत्यागरए गांधी जी का पहला ऐसा सत्यागरए बनता है, जिसमें उन्हें जीत नहीं मिलती है, पहले जितने भी जो हमने तीन बड़े सत्यागरए और एक ओ indentured labor वाला जो movement उनका पढ़ा था, उन सभी में सरकार ने उनकी बात मान ली थी, तो ये पहला सत्यागरए बन जाता है, जहां पे गांधी जी अपना target अचीव नहीं कर पाते, अब इस नरसनहार को लेकर इतनी निंदा हुई British सरकार की, कि ultimately इन्हें एक inquiry committee बिठानी पड़ी, लोगों का गुसा शांत करने के लिए, October में जाकर इन्होंने एक Disorders Inquiry Committee की घोशना करी, और ये घोशना करी थी, Edwin Montagu ने, जो Secretary of State था उस वक्त, इस committee के अध्यक्षता कर रहे थे, Lord William Hunter, जो की Scotland ये पूर Solicitor General रहे थे, यानि कि एक senior legal figure थे, England के, लेकिन तीन भारतिय लोगों Member of Legislative Council of UP, और सरदार सहिब जादा सुल्तान एहमद खान, a lawyer from Gwalior, तो इस Hunter Committee में तीन भारतिय लोग शामिल थे, ये बात याद रखेगा, और Hunter Committee की स्थापना क्यों करी गई थी, जलियाँ वाला बाग नरसनहार की जांच करने के लिए, इस committee ने जब अपनी inquiry करी, और General Dyer को गुलाया गया, पूछताच के लिए, तो Dyer ने वहाँ पर साफ कहा, कि मैं अपना काम कर रहा था, I was doing my duty, और Dyer ने ये कहा, कि मेरा मकसद ये था, कि पंजाब में जो भी बगावत करने वाले लोग हैं, बागी लोग हैं, उनके दिल में एक डर बैठ जा, I wanted to strike terror in Punjab, ये Dyer क सकता था, I could have dispersed the crowd without firing, लेकिन वो फिर से वापिस आ जाते और मुझ पर हसते, और मैं एक बेवकूफ लगता, तो इसलिए मैंने गोलियां चलवा दी, ये Dyer का कथन था, इस inquiry committee के सामने, जो final report थी, hunter committee की, उसमें General Dyer को unanimously, इसके लिए responsible माना गया, सभी members ने माना कि General Dyer के कारेण ये गोलियां चलाई गई, डायर चाते, तो बिना गोली चलाए भी, इसको निपट सकते थे, इस situation से, report में ये बात भी सपश्ट तोर पर सामने आई, जो कई लोग आरूप लगा रहे थे सरकार पर, कि अगर गोली चलती है, तो उसके पहले हमेशा चेतावनी दी जाती है, जल्यावाला बाग में उस दिन किसी भी प्रकार की चेतावनी नहीं दी गई थी, गोलियां बिना किसी चेतावनी के चलाई गई थी, अमूमम जब भीड हिंसक हो रही होती है, या भीड काबू में नहीं आती, तो हमेशा पुलिस एक वार्निंग देती है, कि अगर आप लो में जरूर थी, लेकिन वो तीन साल पुराना हो चुका था, 1919 में, अप्रेल 1919 में कोई भी conspiracy उस वक्त पंजाब में नहीं पाई गई, जो सरकार को उखाड फेकने के लिए रची जा रही हो, कोई साजिश नहीं थी, लेकिन हंटर कमिटी जो है, इसकी inquiry report पर कोई कारवाई नह नहीं लिया गया, क्योंकि Dyer को एक तो indemnity act बचा रहा था, और दूसरा Dyer के जो army में superiors थे, वो Dyer के action से पूरी तरह सहमत थे, जो army council थी, उसने कासाफ तोर पर कहा था कि general Dyer ने जो भी किया वो सही था, तो ना तो Dyer को suspend किया गया, ना ही कोई penalty लगाई गई उस वक्त, लेक चलकर ये Britain के Prime Minister बनेंगे World War II के दौरान, तो इनका भी काफी दबाव था, और इन्होंने कहा कि कम से कम Dyer को dismiss तो किया ही जा सकता है, finally March 1920 में नरसनहार के लगभग एक साल बाद, general Dyer को अपने पद से हटाया गया, और वापिस UK बुला लिया गया, लेकिन उसके बावजूद Dyer पर कोई legal action नहीं लिया गया, और जब तक वो retirement की उम्र पर नहीं आ गया, उसको आधी तंखा मिलती रही, और बाद में पूरी pension भी मिली, तो pension तक नहीं रोकी गई Dyer की, जलियावाला बाग नरसनहार का बदला लेने के लिए, पंजाब के एक नौजवान उधम सिंग ने लेक्चर नमबर 34 में हमने इनको पढ़ा था, अगर आपको देखना है तो आप उस लेक्चर को भी एक बार देखिए, पहले अगर नहीं देखा है तो, और अगर भूल गए हैं तो थोड़ा से रिवाइस कीजिए, तो moralimento reform से जादतर देश के politicians खुश नहीं थे, क्योंकि इ इसने elected members की संख्या तो बढ़ा दी थी, लेकिन जादतर members अभी भी indirectly elect होते थे, और उसमें हावी कौन रहता था, British सरकार, तो वो क्यों हावी रहता था, उसका पूरा formula में आपको समझाया था, उस lecture number 34 में उसको जरूर समझिए, कुल मिलाकर moralimento reforms असली रूप से भारत के तो बढ़ा दी गई, representation बढ़ा गया लेकिन थी अभी भी ये advisory bodies, जो British हुकूमत चाहती थी, होता वही था, तो moralimento reforms का जो असली मकसद था, वो governance में भारतिय लोगों को शामिल करना नहीं था, बलकि communal disharmony बढ़ाना था, यानि कि आपस में समाजों के बीच में, धर्मों के बी पूरियां है, वो बढ़ती जाए, और political disharmony फैल जाए, in fact, John Morley, जिनके बीचे moralimento reforms नाम दिया गया था, Secretary of State थे, इनसे जब पूछा गया था, कि क्या आप ये reforms इसले लेकर आया थे, ताकि भारत में स्वायत्तिता मिले, लोगों को democracy की पत्थ पर aggressor किया जाए, तो इन्हों मिलाकर moralimento reforms जो भारत को Parliament के रूप में दिये गए थे, यानि कि ऐसा कहा गया था, कि ये तो gift दिया जा रहा है, Parliament दी जा रही है भारत को, वो उनका उद्देश्य नहीं था, John Morley ने खुद ये बाद British Parliament में कही थी, कि हमारा लक्षे parliamentary system की स्थापना करना बिलकुल भी नहीं थ अगर बाई चांस हो गया हो तो अलग बात है, बाकी हमारा उद्देश्य ऐसा नहीं था, तो moralimento reforms के कुछ साल बाद ही फिर से demand शुरू हुई कि नए reforms लाए जाए जाए, Parliament जैसी संस्था बनाई जाए, तो British हुकुमत ने जादा कुछ नहीं किया, कुछ छोटे मोटे resolution पास क लेकिन असली हकीकत यह थी कि जो रिपन के समय में powers दिये गए थे local bodies को, वही continue रहे, कुछ भी change नहीं आया, फिर home rule league movement जब समाप्त हुआ था, उस समय Montagu का declaration आया था, 1917 अगस्त में, तब Montagu ने कहा था कि हमारा उद्देश्य यह है कि self government भारती लोगों को दे दी जाएगी, यानि कि आप अपनी government खुद समालेंगे, एक responsible सरकार होगी, which would be responsible to the people of India, ऐसी संस्थाएं, ऐसे government institutions हम स्थापित करेंगे, basically Parliament की तरफ इशारा था, साफ शब्दों में Parliament नहीं कहा था, लेकिन self-governing institution यह शब्द इस्तमाल किये गए थे, इस declaration के बाद home rule league movement समाप तो जाता है, उन्हें लगता है कि Montagu अपना काम करेंगे, तो Montagu ने एक resolution of May पास किया, 1918 मई के महिने में, इसी Montagu declaration पर आगे बढ़ते हुए, इन्होंने एक resolution आगे पास किया, कि local bodies को representative बनाया जाए, जितना भी हो सकता है, उनको real authority दी जाए, जादा-जादा power हो local bodies के पास में, फिर Montagu ने किये लंबे चोड़े, और इन्होंने अपनी एक report बनाई, जिसको कहा जाता है, Montagu Chemsford report, इसी report को British Parliament में प्रस्तुत किया जाता है, 1918 में, और finally यही report बनाती है, कानून, कानून का नाम था Government of India Act, 1919, तो लंबा process था, 2-3 साल लग गए, 2 साल लग गए, इस पूरे process को खत्म होन में, आखिरकार 1919 में, यह कानून पास किया जाता है, British Parliament में, Government of India Act, यह जो report थी, इसकी मुखे बात यही थी, कि भारतिये लोगों को मंत्री बनाया जाए, और इन मंत्रियों को जिम्मेदारियां दी जाए, ताकि यह responsible रहे, किसके प्रती, electorate के प्रती, electorate कौन होता है, जो उ Department में, दूसरा, भारत अभी अलग नहीं हो सकता, भारत इंडिपेंडेंट नहीं हो सकता, इसको British हुकूमत का, British Empire का एक अभिन अंग बनकर रहना होगा, लेकिन इस British Empire के अधीन रहते हुए, दीरे-दीरे, progressively हम इनको जिम्मेदारियां देते रहेंगे, responsible government बढ़ती रहेगी, तो दीरे-दीरे, responsible government की तरफ भारत कदम रखेगा, लेकिन रहेगा British Empire के अधीन, तो responsible government जो है, वो successive stages में दी जाएगी, एक-एक करके कदम बढ़ाये जाएगे, ऐसा नहीं है कि एक दिन अचानक हम Prime Minister बना दिया और Vice Roy की सारी जिम्मेदारियां हटा दी, नहीं, successive steps में इस प् इस report को discuss करने के लिए, और उसकी अध्यक्षता करी थी, Barrister सायद हसन इमाम ने, तो ये नाम याद रख लेना कि इस special session की अध्यक्षता कि इस ने करी थी, कभी पूछ सकते हैं Prelims में, फिर आता है 1919 में, Montago Chamisford reforms, इसके तीन नाम है, Montford reforms भी कहते हैं, Government of India Act 1919 भी कहते हैं, कई स 1935 में, वो भी Government of India Act कहा जाएगा, तो इस Montford reform का सबसे बड़ा aspect ये था, कि इसने benevolent despotism को खत्म कर दिया, इन दोनों शब्दों को समझो, despotism का मतलब हुता है, ताना शाही, एक ताना शाही तरह British हुकूमत राज कर रही थी, जो वो चाहते थे, वो करते थे, लेकिन वो benevolent मानते थे, benevolent का मतलब है, जो किसी का भला चाहता है, किसी का अच्छा चाहता है, तो थे ताना शाह, लेकिन अच्छे वाले काम चाहने वाले ताना शाह, Hitler की तरह नहीं है, लेकिन मानते तो ताना शाही में ही थे, तो इसलिए इस कानून ने इस benevolent despotism को खत्म कर दिया, क उन डिबार्टमेंट्स या विभावों को संभालने वाले जो लोग हैं वो भारतिय होंगे तो यहाँ पर ताना शाही नहीं है, ऐसा नहीं है कि जो चाहे ब्रिटिश हुकूमत कर सकती है तो इसका अंत हो जाता है, तो अब responsible government है, वो जिम्मेदार है किसके परती, electorate के परती, तो यह सबसे बड़ा बदलाव आता है Montford reforms से, तो अगर एक लाइन में आपसे पूछा जाए कि Montagu Chemsford reforms ने क्या हसिल किया, तो आप इसको कह सकते हैं कि benevolent despotism ताना शाही को खत्म करके responsible government की शुरुवात करी नाम इसको Montagu Chemsford क्यों कहते हैं, क्योंकि Secretary of State for India जो लंडन में भारती अमामलो का मंतरी होता था, वो उस वक्त था Edwin Montagu और भारत में वाइसरोय था Chemsford, इसका पूरा नाम था Frederick John Napier Thessigar, लेकिन सब इसको Lord Chemsford कहते हैं क्योंकि यह इसका family name था Chemsford, तो इस कानून के highlights आपको बहुत अच्छे से याद होने चाहिए, prelims में तो यह बहुत बार पूछे जाते हैं, और mains के लिए भी यह बहुत important topic है, तो सबसे पहली line इस कानून की यह थी, कि भारत अभी आजाद नहीं हो रहा है, it will remain an integral part of British Empire, तो भारत British हुकूमत का हिस्सा बना रहेगा, लेकिन दीरे-दीरे हम decentralization करेंगे, तो केंदर सरकार, जो उस वक्त दिल्ली से काम कर रही थी, कॉलकता से, कैलकता से राजधानी दिल्ली शिफ्ट हो चुकी थी, तो वाइसरोय जो दिल्ली में बैठता था, उससे power लेकर दीरे-दीरे प्रांतों को, यानि की provinces को दिया जाएगा, तो supreme hold of central government जो है, इसको हम कम करेंगे, तो थोड़ासा decentralized system होगा, लेकिन ऐसा नहीं है कि America की तरह United States of America बन जाएगा, नहीं, unitary form of government तो रहेगी, तो आप 1919 में उन्होंने ये कानून बनाया, वैसे ही हो सकता है, 10-20 साल बात फिर से एक नया कानून बनाया, और हम तै करेंगे कि कितना responsibility भारती लोगों को दी जाए, प्रांतों में partial responsibility इंडियन्स को दे दी जाएगी, लेकिन central government में कोई बदलाव नहीं आया, ये काफी important point है, कि central government में किसी भी प्रकार की डायार की नहीं आती है, लेकिन provinces में हम देखेंगे, दो तरह का शासन आ जाता है, उसको हम डायार की कहेंगे, और ये डायार की आपको आने वाले कुछ मिनिट में समझ में आ जाएगी, इंडियन legislative council जो है, उसको replace करके, अब दो council बनेंगी, तो अब bicameral system की भारत में शुरुआत होती है, पहली बार, एक होगी council of state और एक होगी legislative assembly, तो ये दोनों ही संस्था हैं, हमारी आज की लोगसभा और राजसभा की precursor हैं, इनके लिए शब्द इस्तमाल मत करना, लोगसभा, राजसभा कभी भी अपने answer में, इनका official नाम यही था, council of state और legislative assembly, आगे चलकर आजादी के बाद हमें ने कहेंगे लोगसभा और राजसभा, लेकिन ये उनके precursors हैं, ठीक है, पूरवर ररती जो उनकी सभाएं हैं, वो यही वाली हैं for the first time, central and provincial budgets were separated, पहली बार केंद्र और राज्यों के budget को separate किया गया, अलग किया गया, और प्रांतों के पास अभी या authority भी demand कर रही थी, कि हमें भी separate electorate दिया जाए, और ये demand इनकी मान ली गई, तो basically तुष्टी करण की राजनीती बढ़ाई करी जाती है, और जो आपस में धर्मों के बीच में खाई है, उसको बढ़ाने का काम यहां पर अंग्रेजों ने किया, divide and rule policy को extend किया गया, आईए बात करते हैं provincial government की, तो सबसे जाला changes, 1919 का act यहां पर राज्य के स्तर पर लेकर आया था provinces में सरकार के दो हिससे कर दिये गए, डायार की system आ गया, डाय का मतलब होता है दो, ठीक है तो दो तरह का राज आ गया, पहला किसका राज था, governor यानि कि British हुकूमत का और दूसरा जो भारत के elected members हैं उनका, इसको भी ढंक से समझेंगे, तो डायार की में दो class of administrator बना दिये गए, एक executive counselor कहलाते थे और दूसरे minister कहलाते थे, executive counselor सरकार के द्वारा, यानि कि मंत्राले जिनको कहते हैं, इनको दो हिस्सों में divide कर दिया गया, reserve list और transferred list, transfer list भारतिये लोगों को transfer कर दी गई, वो वाले विभाग हैं, जो भारतिये मंत्रियों को transfer कर दिये जाते हैं, तो reserve list के अंदर, governor in charge है और executive counselors को विभाग बाटे जाएंगे, तो इसमें जालातर important विभाग अभी भी रखे गए, जैसे law and order, irrigation, finance, land revenue सबसे important देखो, finance और law and order होता है, ठीक है, आज भी आप देखो गे भारत के जालातर राज्यों में, जो chief minister होते हैं, वो law and order अपने हाथ में रखते हैं, home minister को बहुत जादा power देते नहीं है, ठीक है, हमेशा नहीं होता, जाला तर राज्यों में आप यही system देखोगे और finance minister भी बहुत important portfolio होता है, आज के समय की बात कर रहा हूँ उस समय भी ऐसा ही था तो यह वाले जो महत्वपूर्ण विभाग है यह reserved list में रखे गए, यानि कि यह reserved थे अंग्रेजों के लिए अंग्रेज कौन से, जिनको governor appoint करेगा, जिनको ब्रिटिश हुकूमत appoint करेगी, लेकिन कुछ transferred list के subject हैं, जिनका in charge बनाया जाएगा भारती लोगों को और यह चुनकर आएंगे, elected members होंगे council के, जिनको education local government, health, excise industry, public works, religious endowment जैसे विभाग सौपे जाएंगे यह मंत्री जो है, जनता के प्रति responsible होंगे, जिन्होंने इनको चुनकर बेजा है और legislature के माध्यम से यह responsibility निभाई जाएगी तो यह जो ministers हैं, इनको nominate किया जाएगा, करेगा governor ही लेकिन उन members में से जो चुनकर आएं elected members of the legislative council जो होंगे उन में से ही कुछ members को governor के द्वारा यहाँ nominate किया जाएगा executive counselors जो हैं, वो legislature के प्रति जिम्मेदार नहीं है they are not responsible, तो मान लोग कि अगर law and order में कुछ problem आजाती है तो भारत के जो लोग हैं, या फिर भारत के जो चुने हुए members हैं, वो इनसे सवाल नहीं पूछ सकते, executive counselors से, लेकिन अगर इन मामलों का इन departments का मामला है, तो उनसे सवाल पूछा जा सकता है, क्यूंकि वो legislature के प्रति जिम्मेदार हैं, तो executive counselors को तो कोई जिम्मेदारी नहीं दी गई थी, बस power दिया गया था, तो इनको मिला है बढ़िया सा power, इनको मिला है power, लेकिन साथ में जिम्मेदारी भी है, कि legislature की प्रति आपको जिम्मेदार रहना है, एक और important point था कि transferred list के मामलों में, governor को हस्तक shape करने का अधिकार था, लेकिन बहुत ही limited तरीके से, reserved list में तो governor जब चाहे हस्तक shape कर सकता था, क्योंकि ये executive counselors basically उसी के appointed व्यक्ती थे, appoint यहाँ पे भी governor करता था, लेकिन ये लोग चुनेवे होते थे, अब बात करते हैं legislature की, तो ये सारे मंत्री आते कहां से थे, ये legislative assembly जो प्रांत की थी, वहीं से आते थे, तो इन legislative assemblies का size बढ़ाया गया, सभी राज्यों में, और अब इन में 70% members elected होते थे, तो elected members की संख्या बढ़ाई गई, communal और class electorate यहां पर भी था, केंदर में भी होता था, और राज्यकिस्तर पर भी होता था, direct elections होता था members का, लेकिन चुनाव में vote देने वाले लोगों की संख्या बहुत ही restricted franchise था, आगे आपको सवाल पूछ सकते हैं, और bill pass करने के लिए governor की assent जरूरी थी, तो चाहे वो assembly से pass हो गया वो bill, लेकिन जब तक governor उस पे sign नहीं करेगा, तब तक वो pass नहीं होगा, और governor के पास veto अधिकार था, और वो ordinance भी issue कर सकता था, तो यह ordinance वाला system, आपको मैंने पहले ही बता दिया, कब शुरू हुआ था, मुझे comment में बता सकता है, कि यह ordinance system कब start हुआ था, तो उस समय से यह चला आ रहा है, और अभी भी जारी रहा है, legislative councils जो है, यह budget को reject कर सकती थी, लेकिन governor के पास यह अधिकार था, कि वो चाहे तो उस rejected budget को भी अप्रूव कर सकता था, तो ultimately आप देखोगी, जो finance वाला power है, वो अभी भी governor के पास ही है, यानि कि अंग्रेजों के पास ही है, भारत के ministers के पास नहीं है, फिर आते हम केंदर सरकार पर, central government पर, central government में भी दो हिस्से हैं, executive और legislature, तो executive में यहाँ पर topmost कौन है, अफकोर्स, governor general या viceroy, ठीक है, हम बोलते viceroy हैं, लेकिन पद का पूरा नाम governor general भी होता था, उसके title में governor general शब्द भी आता था, तो chief executive authority इसी के office में west करी गई थी, यहीं पर था, यहाँ पर दो list बनाई गई administration के लिए central और provincial, तो यह diarchy नहीं है, ठीक है, इसको confuse मत करना, diarchy के वल state के level पर है, province के level पर है, केंदर के स्थर पर नहीं आई है, लेकिन यह जो list है, यह कैसे है, जैसे आज के समिधान में आप देखोगे union list, concurrent list, state list होती है, उस प्रकार से दो list बनाई गई, central और provincial, provincial list में जो भी subject है, उस पर राज्य कानून बनाएंगे, और केंदर की list में जो भी subject है, उन पर कानून बनाएगा, center, वाइसरोय की executive council में, आठ सदस्य होते थे, इन में से तीन भारतिय होना कंपलसरी है, तो commander in chief के अलावा, जो सदस्य हैं, उन में से तीन भारतिय हो सकते हैं, तो कभी भी army का chief भारतिय नहीं हो सकता, दूसरी किसी भी post पे भारतिय व्यक्ती को appoint किया जा सकता था, executive में अभी भी जाला शक्तियां, वाइसरोय के पास ही थी, जैसे कि वो ordinance issue कर सकता था, house को summon करना, dissolve करना उसके हाथ में था, और ऐसे bill, जिनको legislature reject कर चुका है, यानि कि जो इस legislative assembly में reject कर दिये गए हैं, उनको भी viceroy okay कर सकता था, उनको भी pass करवा सकता था, अगर वो चाहे तो, फिर आते हैं legislature पर, यहाँ पर बहुत बड़ा बदलाव देखने को मिला, bicameral system लाया गया, bicameral का मतलब है कि दो हिस्सों में विभाजित, तो पहले आपको याद हो, 1919 तक एक ही assembly होती थी, लेकिन अब इसको दो हिस्सों में विभाजित कर दिया गया है, पहले legislative assembly, जिसको lower house कहा गया, यह आगे चलकर लोगसभा के रूप में तबदील हो जाएगा, लेकिन जब भी आप pre-1947 words यूज करें, तब तक लोगसभा शब्द का इस्तमाल कभी मत करना, अपने mainz के answer में इसको हमेशा legislative assembly ही कहा जाएगा, क्योंकि लोगसभा इसका ना तो नाम था, और ना है इसका true character ऐसा था, कि आज की लोगसभा से मिलता जुलता हो, लेकिन फिर भी उसका precursor है, दूसरा था council of state जो upper house बना, और यह आज की राज्यसभा का forerunner है नाम से ही आपको पता चल रहा होगा, council of state में प्रांत का, यानि states का representation होगा, अब legislative assembly का अगर हम breakdown देखें तो यहाँ पर 145 सदस्य होते थे इसकी size बढ़ा दी गई, 104 elect होकर आएंगे, 41 direct nominate किये जाएंगे, 104 में से आप देख सकते हो कि यहाँ पर class और community को representation दिया गया है, जैसे Muslims, Europeans, landlords, Sikh इन सभी को यहाँ representation दिया गया, और जो nominated members है, यहाँ पर भी कुछ Anglo-Indian और Indian Christians को directly governor general के द्वारा nominate किया जाता था, यहाँ पर जो भी सदस्य थे, उनका कारेकाल 3 साल का होगा, तो आज के समय लोगसभा का कारेकाल 5 साल का होता है, लेकिन उस समय यह जो legislative assembly है, इसके members का कारेकाल केवल 3 साल का था, अगर हम council of states की बात करें, तो यहाँ पर 60 members थे, यह numbers ज़रूर याद रखेगा, 145 और 60, बहुत ही important है, आगे चलकर इनको थोड़ा बढ़ाया जाएगा, 1935 में लेकिन अभी 145 और 60, तो council of state, जो की राज्यसभा का precursor है, यहाँ पर 60 members हैं, जिन में से 33 elected और 27 nominated हैं, यहाँ पर केवल male members आ सकते थे, कोई भी महिला इसकी सदस से नहीं बन सकती थी, technically legislative assembly में महिला सदस से हो सकती थी, यहाँ पर कारेकाल 5 साल का था, और 5 साल के बाद में कुछ seat है, vacant हो जाएगी, तो वही rotation वाला formula है, यहाँ पर चलता था, अगेन यहाँ पर भी Muslim, Europeans और Sikh को separate electorate दिया गया था, official और non-official में क्या फर्क होता है, मैं आपको पिछले lectures में खास करके जो मिंटो मॉडले reforms वाला lecture है, उसमें समझा चुका हूँ, अब आते हैं, election में हिस्सा कौन ले सकता था, vote कौन डाल सकता है इस point पर, सबसे जरूरी यही है, क्योंकि हम बार-बार यह कह रहे हैं कि responsible है electorate के प्रती, लिगने electorate है कौन, तो देखो franchisee, यानि कि vote देने का अधिकार किसको दिया गया था, बहुत ही कम लोगों को, केवल ऐसे लोग, जो सालाना 50 रुपे का land revenue पे करते हों, 50 रुपे उस समय बहुत बड़ी रकम थी, बेसिकलिए आप जमीन का tax दे रहे हो, 50 रुपे का, तो आप land holder हो, दूसरा, जिनके पास rental property हो वर्थ 180 रुपीज, तो देखो जो शेहरों में लोग रहते थे, उनके पास खेत वेट तो है नहीं, तो वो land revenue नहीं देते थे, तो उनकी rental property की calculation करी जाती थी, मान लोग इसी के पास Bombay शेहर के अंदर 4-5 घर हैं, तो उनकी अगर value 180 रुपे किरायगी आती है, तो वो व्यक्ति वोट दे सकता था, और तीसरा criteria था, कि अगर आप 2000 रुपे का income tax दे रहे हो, तो आप eligible हैं, तो ये तीन criteria टै किये गए थे, ऐसे ही लोग vote दे सकते हैं, in short आप समझी गए होगे कि किवल अमीरों को vote देने का अधिकार था, और जो council of state है, वहाँ पर तो और जादा restricted थी franchise, यानि ये तो मैं legislative assembly के लिए बता रहा हूँ, जो council of state है, वहाँ पर ऐसे लोग दे सकते हैं, जो title holder हैं, जिनके बाद राय बहाद्दूर, नवाब, इस तरह के बैठे लोग, तो इस प्रकार से franchisee बहुत ही limited थी, और भारत की उस समय की लगबख 26 करोड के आबादी में से केवल 15 लाख लोग ही eligible थे, यानि इन सभी criteria को पूरे करने वाले सिर्फ 15 लाख लोग थे, जो vote दे सकते थे, लेकिन फिर से मैं आपको इस बात बताऊंगा, शुरुआत तो हुई है, 15 लाख से शुरुआत हुई, धिरे-धिरे franchisee बढ़ती जाएगी, जो चुनकर member बनते थे legislature के, उनको सवाल पूछने का अधिकार था, और budget के उपर जो vote होता था, उसमें भी वो हिस्सा ले सकते थे, लेकिन अभी भी पूरा budget votable नहीं था, किवल 25 प्रतिशत budget पर voting allowed होती थी, military मामले या फिर जो सरकार को लगता था कि बहुत ही important aspects हैं, उन पर कोई voting नहीं होती थी, तो 3-4 बजट पर कोई voting नहीं होती थी, किवल 1-4 बजट पर voting होती थी, किसी भी बिल को कानून बनने के लिए दोनों सदनों में पास होना ज़रूरी था, अगर कोई deadlock आ जाता है, तो दोनों सदनों के बीच में joint committees, joint conference या joint sitting का प्रावधान आता है, तो ये भी एक नया development है, joint sitting का प्रावधान यहाँ पर रखा गया, governor general या viceroy के पास बहुत सारी powers थी, सबसे important power यही था कि उसके sign के बिना कोई भी बिल, कानून नहीं बन सकता था, और अगर वो चाहे, तो ऐसा कानून भी पास करवा सकता था, जो legislature ने reject कर दिया हो, यानि कि assembly में उस पर negative vote हुआ हो, लेकिन फिर भी viceroy चाहे, तो उसको approve करके कानून बना सकता था, और अगर वो चाहे, तो किसी बिल को कानून बनने से रोक भी सकता था, अगर उसे लगे कि वो देश की शान्ती के लिए खतरनाक हो सकता है, तो मान लोगी दोनों ही सदनों ने उसे पास कर दिया है, लेकिन अगर viceroy को लगा कि नहीं, इससे शान्ती भंग हो जाएगी देश में, तो फिर वो उस कानून को रोक सकता था, viceroy के पास कुछ और ताना शाह जैसी पावर्स थी, जैसे कि वो सदन में पूछे गए, किसी भी question को reject करवा सकता था, adjournment motion को reject करवा सकता था, या कोई भी debate चल रहा है, उसे भी बंद करवा सकता था, इसके बाद हम बात करते हैं London State Indian Council की, इस Indian Council को भी थोड़ा expand किया गया, minimum 8 और maximum 12 सदस्य होने या जरूरी हैं, भारतिय सदस्यों की संख्या 2 से बढ़ा कर 3 कर दी जाती है, तो अब minimum 3 members भारत के होंगे, भारतिय मूल के होंगे, और जितने भी ये total सदस्य हैं, मानलो इस Council में 12 सदस्य हैं, तो उन में से कम से कम 6 सदस्य के ऐसे होने चाहिएं, जिन्होंने भारत में public service करी हो, यानि कि basically British officers, जिन्होंने भारत में कम से कम 10 साल का समय व्यतीत किया हो, तो चाहे वो civil services के हो, police officer हो, कोई भी officer है, भारत में 10 साल अगर व्यतीत करके आया है, तो ही वो इस council का member बन सकता है, यानि कि आधे member ऐसे होने जरूरी थे, ठीक है, half of the members should have 10 years of experience of public service in India, इस कानून के तहद London में एक नया office भी स्थापित किया जाता है, High Commissioner for India यानि कि भारत की तरफ से London में बैठा भारत का राजदूत, अब राजदूत ये independent इंडिया का नहीं था, उस समय जो governor general या वाइसरोय था है भारत में जो दिल्ली में बैठता था, उसके agent के रूप में ये काम करेगा, तो ये High Commissioner का नया office बनाया जाता है एक और important बदलाग था, कि Secretary of State की जो salary है, अब वो भारत की सरकार भारत से नहीं, बलकि British government अपने budget से देगी, तो 1793 के Charter Act के समय से ही एक प्रावधान चला आ रहा था, कि London में बैठे जितने भी officers या officers हैं, उनकी तंका भारत वाले budget से आती थी, इसको अब बदला गया, और Secretary of State, जो एक तरह से भारती अमामलों का मंत्री है, British cabinet का हिस्सा है, उसकी salary finally British की सरकार अपने budget से देगी, अगला महत्वपून बदलाव था कि एक Public Service Commission की स्थापना करी गई, तो भारत में पहली बार exams को करवाने के लिए एक commission बठाया जाता है भारत में, ना कि England में, और ये भी तैय किया गया कि जो भी Civil Services के exam है, वो भारत और England में simultaneously, यानि कि एक साथ, एक समय पर करवाये जाएंगे, एक तिहाई recruitment को भारत से किया जाएगा, और धीरे धीरे इसको बढ़ाया जाएगा, तो पहले भारत के लोग शामिल हो, ये इस कानून का धेय था, तो इसी recommendation के अधार पर भारत में Central Public Service Commission की स्थापना करी गई सन 1926 में, भारत के आजादी के बाद में ये बन जाता है, Union Public Service Commission, जिस exam की तैयारी आप कर रहे हैं, उसको यही लोग सेवा आयोग करवाता है, तो भारत में लोग सेवा आयोग की स्थापना याद रखना 1926 में हुई थी, तब इसका नाम हुआ करता था Central Public Service Commission इस कानून की एक बहुत अच्छी बात ये थी, कि Local Self Government को जातर जगे Transferred Subject की लिस्ट में रखा गया था, यानि कि Local Self Government किसके अधीन था? भारतिय लोगों के अधीन रहता था इससे जितने भी प्रोविंस थे, वहाँ पर Local Self Government को बहुत बढ़ावा मिला और कई राज्यों में इस प्रकार की संस्थाएं बनी, जो आज भी बहुत strong हैं, इसका best example मैं आपको दूँगा, मुंबई की जो municipal corporation है ब्रहन, मुंबई, महानिगर, पाली काजस का ये headquarter आपको दिखाया जा रहा है, इस photograph में ऐसी संस्थाएं काफी powerful हो गई क्योंकि ये सब transferred subject की list में आते थे, local self government जो है, वो भारतिय माम लोग को बारतिय मंत्रियों को सौप भी आ गया था लेकिन एक परेशानी अभी भी बनी हुई थी कि finance एक reserved subject था और executive counselor उसके in charge होते थे, यानि कि British सदस्य finance को handle करते थे, तो कुल मिलाकर इन स्वायत्त संस्थाओं को budget नहीं मिल पाता था, finance से उतना ही budget आयेगा जितना ये executive counselors चाहते थे, तो हमेशा इनको funds की कमी रहती थी और इसलिए ये उतना खुल कर काम नहीं कर पाये, जितना probably आज कर पा रहे हैं फिर इस कानून के अंदर एक important प्रावधान ता कि 10 साल बाद ये देखा जाएगा कि ये reforms कितने कारगर सिद्ध हुए हैं और 1929 में हम अगले reforms की दिशा पर बढ़ेंगे, इसलिए 1927 में Simon Commission की स्थापना करी गई और Simon Commission भारत आया उसने देखा कि ये जितने भी Montague-Champsford reforms हैं, ये कितने कारगर हैं इसने पूरे देश को टूर किया और अपनी report आगे submit करी थी, ठीक है तो इसके लिए भूमिका यहीं से बननी शुरू हो गई थी 10 साल पहले से ही तो अगर हम 1919 के act की कुछ pros के बारे में discussion करें कि इसकी अच्छाईयां क्या है, तो आप सबसे पहला point यहीं देखोगे कि इसमें responsible government की शुरुवात हो जाती है इसा concept पहले भारत में नहीं था responsibility अंग्रेजों के पास में थी लेकिन वो ज़्यादा responsible थे नहीं पहली वार भारतिये मंत्रियों को भारतिये लोगों को मंत्रा ले दिये गए और वो responsibility के साथ काम कर रहे थे और यह हो पाया था क्यूंके राज्यों के स्तर पर डायार्की का concept आया था इस कानून के साथ ही हम देखते हैं कि भारत में एक federal structure की स्थापना हो जाती है लेकिन unitary bias यानि कि केंदर जादा ताकतवर है यह यहीं से शुरू हो जाता है आज भी काफी हद तक यह सिस्टम हमारे मौजूद है हाला कि इसमें बहुत चीज़ा एड हो चुकी है इतना simple नहीं रहा है जितना 1919 के act में था आप जानते ही होगे अगर आपने quality पढ़ी है तो तो federal structure की शुरुवात है लेकिन unitary bias है प्रशासन में भारतिये लोगों की जो participation है वो काफी बढ़ गई उनको important portfolio भी दिये गए जैसे labor, health यह ऐसे मुद्धे हैं जो directly जनता से जुड़े वे हैं तो इसमें भारतिये लोगों ने काफी काम किया भारतिय मंत्रियों ने बहुत काम किया और चुनावों के कारण चाहे वो केवल अमीर लोग वोट दे सकते थे लेकिन फिर भी एक राजनेतिक चेतना जागरत होती है लोगों में political consciousness develop होती है और अब कई लोग demand करने लगेगी हमें भी वोट देने का अधिकार दिया जाए अगर कोई महीला tax pay करती है तो उसको भी वोट देने का अधिकार था तो theoretically महीलाओं को भी पहली बार वोट देने का अधिकार भारत में इस कानून के बाद में मिल जाता है लेकिन इस कानून के कई सारे limitations थे इसके कई सारे cons भी है, तो हमने pros discuss कर लिए, तो अब इसके कुछ negative हम discuss करते हैं, सबसे पहला इसका negative aspect यही था, कि इसने communal representation को बढ़ावा दिया, Anglo-Indians, Sikh, इन सबको भी separate electorate दे दिया जाता है, vote देने का अधिकार बहुत ही सीमित था, जिनके पास property है, जो high income tax देते हैं, केवल उ उपर जाकर भी वो कानून बना सकते थे, जो allocation of seat किया गया था, central legislature में, वो आबादी के अनुसार नहीं था, तो जैसे अगर United provinces है, उसके आबादी जादा है, तो उसको जादा seat नहीं दी गई है, अगर अंग्रेजों को लगता है कि Bombay presidency हमारे लिए जादा important है, तो उसको जा रोड मैप नहीं लगाया गया, एक रोड मैप नहीं दर्शाया गया कि कैसे भारत में responsible government आएगी, किस प्रकार से लोगों को जादा अधिकार दिये जाएंगे, ये निरने पूरी तरह से British हुकूमत के उपर था कि वो कैसे भारत में responsible government का रास्ता तै करेगी, और इस बात से कि लोग खास करके Congress काफी नाराज थी कि ये कौन तै करेगा, कि British तै करेंगे कि क्या भारतिये लोगों के लिए अच्छा है, क्या बुरा है, यानि कि हम responsible government या फिर vote देने के अधिकार के लिए तैयार है या नहीं, ये तै करने वाले British कौन होते हैं, ये तो भारतिये लोगो अगर आप महिपाल कोड का इस्तमाल करते हैं, तो Iconic और प्लस दो प्रकार के subscription है, Iconic में आपको one-on-one mentorship मिलती है, जो आपको simple plus plans में नहीं मिलेगी, plus में आपको बाकी बहुत सारे benefits मिलने वाले हैं, और इन सभी prices पे आपको 10% discount मिल जाएगा if you are using this code, और Prelims 2023 के लिए हम ए एक अलग सा subscription plan, यानि कि 9 month का plan launch कर रहे हैं, इसको आप अवेल कर सकते हैं, 24 October तक इस पर एक early bird offer है, यहाँ पर CSAT की तयारी करने के लिए भी हमने एक special offer आपके लिए जारी किया है, जो CSAT की तयारी करना चाहते हैं, they can also avail this special batch, हर अफते नए batches बनते हैं, इन batch courses को आप join कर सकत हैं कि आपकी knowledge कितनी है, thank you very much, have a great day.